हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को बिजनेस वैल्यूएशन चैप्टर के सारे कंसेप्ट डिटेल में रिवाइज करवाने वाला हूं और इसके साथ ही इस चैप्टर के अंदर अपन ने जितने भी क्वेश्चंस क्लास में सारे सॉल्व करे हैं क्यूबी के, उन क्वेश्चंस में जो स्पेशल टाइप के क्वेश्चंस होंगे वो भी मैं आपको इस लेक्चर के एंड में रिवाइज करवा दूंगा ताकि आपको क्वेश्चन सॉल्विंग में भी हेल्प मिल जाए। तो इस चैप्टर को अपन ने टोटल चार पार्ट्स में पढ़ा था। सबसे पहला पार्ट था introduction to business valuation, second part में approaches of valuation, third part में ईवी एंड MVA और फोर्थ पार्ट में अदर टॉपिक्स, जिसमें मैंने आपको बताया था सेकंड और थर्ड पार्ट, ये दो पार्ट है, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम्स के लिए और इन्हीं में से क्वेश्चन बनता है आपके जनरली, तो इन दोनों पे ही अपना मेन फोकस रहता है। तो ये चैप्टर बहुत ही आसान था, छोटा सा चैप्टर था, अपन ने रेगुलर लेक्चर्स में किया था, कहीं कोई दिक्कत नहीं आई थी। तो अब अपन इसको फटाफट से अपना रिविजन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस चैप्टर में आपको सीखना क्या था, उसी के लिए मैंने एक फर्स्ट पार्ट बनाया था इंट्रोडक्शन टू बिजनेस वैल्यूएशन की। ये चैप्टर आपको सिखाएगा क्या, क्या सीखना है इस चैप्टर में, क्या पर्पस है इस चैप्टर का, उसके लिए मैंने आपका फर्स्ट पार्ट बना के दिया इंट्रोडक्शन टू बिजनेस वैल्यूएशन। तो समझिए बिजनेस वैल्यूएशन होता क्या है। सबसे पहली चीज ये है कि बिजनेस वैल्यूएशन क्या है, एक बार अगर ये समझ में आ गया तो पर्पस अपने आप आपका क्लियर हो जाएगा। तो बिजनेस वैल्यूएशन का सिंपल सा मीनिंग है, आपको बिजनेस की वैल्यू पता करनी है, बिजनेस का वैल्यूएशन करना है, एक पर्टिकुलर बिजनेस की वैल्यू पता करनी है। बिजनेस का मतलब एक कंपनी, एक पूरी कंपनी की वैल्यू पता करनी है, एक कंपनी की वैल्यू पता करनी है। ये वाला प्रोसेस इस चैप्टर में आपको सीखना है कि किसी बिजनेस की कंपनी की अगर आपको वैल्यू पता करनी है तो वो किस तरीके से आप करने वाले हो, वो इस चैप्टर में आप सीखते हो। तो सर किसी कंपनी की या बिजनेस की वैल्यू पता करनी क्यों है हमें? ऐसे ही हमारे पास खाली टाइम था तो हम ऐसी वैल्यू पता कर लेंगे? नहीं, कोई भी चीज़ हम टाइम पास के लिए नहीं करते, हमें किसी चीज़ की जरूरत होती है तो ही करते हैं। तो बिजनेस का वैल्यूएशन करने का भी पर्पज होता है। पर्पज क्या होता है? सबसे मेन पर्पज है merger and acquisition. Merger and acquisition को आप बहुत अच्छे से जानते हो, आपने इंटरमीडिएट में अमालगमेशन के नाम से इसकी अकाउंटिंग पढ़ी है और फाइनल लेवल पे आप इसे एफआर के अंदर बिजनेस कॉम्बिनेशन नाम से इसकी अकाउंटिंग पढ़ते हो। मान लीजिए सामने एक रिलायंस लिमिटेड है और मेरा बचपन से मेरे सर पे जुनून था कि एक दिन रिलायंस लिमिटेड को मुझे अपना बनाना है, पूरा का पूरा अपना बनाना है, रिलायंस लिमिटेड पे मुझे मेरा कंट्रोल चाहिए, ये मेरा बचपन से जुनून था मेरे सर पे। तो रिलायंस लिमिटेड को यानी मैं खरीदना चाहता हूँ, रिलायंस लिमिटेड को मुझे अक्वायर करना है, मर्जर एंड एक्विजिशन करना है। तो अब रिलायंस लिमिटेड को अगर मुझे अपना बनाना है, अगर आप किसी भी चीज़ को अपना बनाना चाहते हो तो फ्री में कोई अपना नहीं बनता है, पैसा लगता है उसके लिए। तो रिलायंस लिमिटेड को मुझे कुछ कंसिडरेशन देना पड़ेगा। कितना कंसिडरेशन? जितनी उसकी वैल्यू होगी। तो रिलायंस लिमिटेड की वैल्यू यानी पूरी कंपनी की वैल्यू यानी रिलायंस लिमिटेड की बिजनेस की वैल्यू। तो आप समझ में आया पर्पज, आपको किसी बिजनेस की वैल्यू पता करनी है यानी कंपनी की वैल्यू, क्योंकि मुझे रिलायंस लिमिटेड को अपना बनाना है तो मुझे रिलायंस लिमिटेड की वैल्यू पता करनी पड़ेगी कि उसके पूरे बिजनेस की कंपनी की वैल्यू क्या है, ताकि मैं उतना कंसिडरेशन उसे देके उस कंपनी को अपना बना लूं। समझ में आई ये बात? यही चीज आप अमालगमेशन बिजनेस कॉम्बिनेशन यानी अकाउंटिंग वाले पार्ट में करते हो। तो सर अकाउंटिंग वाले सब्जेक्ट में हम पढ़ते हैं और यहाँ एफएम सब्जेक्ट में भी पढ़ रहे हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है? सेम ही चीज़ है क्या? क्योंकि हमारी बहुत गंदी आदत है हर चीज़ को ज़बरदस्ती लिंक करने की। समझ में आई ये बात? क्योंकि हम सोचते हैं दोनों सेम टॉपिक है, सेम ही चीज़ पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। दोनों सब्जेक्ट अपने आप में डिफरेंट है, ये मैं हमेशा बोलता हूँ, आप कभी भी एक सब्जेक्ट को दूसरे से लिंक मत करना। तो अकाउंटिंग अलग सब्जेक्ट है, ये अलग सब्जेक्ट है। अकाउंटिंग में तो क्या होता है, अमालगमेशन बिजनेस कॉम्बिनेशन यानी मर्जर एक्विजिशन हो चुका होता है, और मर्जर एक्विजिशन होने के बाद आप अकाउंटिंग वाला पार्ट करते हो, बुक्स में एंट्रीज पास करके रिकॉर्ड करते हो। और यहाँ पे अभी मर्जर एक्विजिशन हुआ नहीं है, मर्जर एक्विजिशन से पहले वाले फेज के अंदर अभी ट्रांजैक्शन होने वाला है, प्रोसेस के अंदर है। अभी तो हम वैल्यू पता कर रहे हैं कि उसकी वैल्यू कितनी है, उसको कंसिडरेशन कितना दिया जाए, उस प्रोसेस के अंदर है, अभी मर्जर हुआ नहीं है। तो एफएम क्या है, डिसीजन मेकिंग का सब्जेक्ट है। तो यहाँ पहले वैल्यूएशन वाला ये सारा पर्पस करते हो, सारी चीजें करते हो, ट्रांजेक्शन को पूरा कंप्लीट करने के लिए आप प्रोसेस के अंदर वर्किंग करते हो। तो ये मर्जर से पहले वाला फेज है जो आपके इस सब्जेक्ट के अंदर डील हो रहा है, एफएम के अंदर। और मर्जर हो जाएगा उसके बाद वाला फेज अकाउंटिंग सब्जेक्ट में चला जाएगा, क्योंकि आपको वहां एंट्रीज पास करनी है। तो ये मैं पहले ही आपको क्लियर कर दिया हूं ताकि आपको ये फालतू डाउट तो ना आए। इसके बाद आपका BUSINESS VALUATION करने का और कोई पर्पस, बिल्कुल एक और पर्पस है सेल ऑफ बिजनेस। जैसे अभी मैं किसी कंपनी को खरीदने की बात कर रहा था, लेकिन अब की बार मैं अपनी कंपनी बेचना चाहता हूं, मैं अपनी कंपनी बेचना चाहता हूं तो मैं कितने में बेचूं, लोगों से बेचूंगा तो उनसे पैसा कलेक्ट करूंगा तो कितना पैसा लूं, उसके लिए उन्हें पैसा बताना पड़ेगा। तो पहले मैं अपने बिजनेस की वैल्यू पता कर लेता हूँ, मेरे को अपने बिजनेस की वैल्यू पता चल गई तो मैं बोलूंगा भाई इतना पैसा दे दो और मेरी कंपनी ले जाओ। तो ये एक पर्पज ये है। और एक पर्पज और होता है BUSINESS VALUATION का, स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग। आपको अपने बिजनेस में कोई नई स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट करनी है। आपने सोचा कि अब से मैं इस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करूंगा, इसको नहीं करूंगा, मार्केटिंग इस तरीके से करूंगा, प्रोडक्शन इस तरीके से करूंगा, यानी अब आप अपने बिजनेस में कोई नई स्ट्रेटेजी लगाना चाह रहे हो। तो आपको अब डिसीजन मेकिंग करनी है कि क्या ये नई स्ट्रेटेजी मैं अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करूं कि नहीं करूं। तो वो आप किस तरीके से करोगे, देखोगे बेनिफिट कितना है, वो सब चीज़ें हम इस चैप्टर में डिटेल में सीखेंगे। तो स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग के लिए भी आपको अपने बिजनेस की वैल्यू निकालने की जरूरत पड़ती है, जो कि आपको डिटेल में मैं बताने वाला हूँ। तो ये है इस चैप्टर का पर्पस कि इस चैप्टर में आपको बिजनेस की यानी कंपनी की वैल्यू निकालना सीखना और क्यों जरूरत है, सबसे मेन रिक्वायरमेंट है मर्जर एंड एक्विजिशन के पर्पस से। समझ में आ गई बात। अब आगे चलिए, बेसिक्स ऑफ BUSINESS VALUATION. आपका इंट्रोडक्शन वाला फेज ही चल रहा है इस चैप्टर का कि BUSINESS VALUATION का अपन इंट्रोडक्शन देख रहे हैं। मीनिंग मैंने आपको समझाया, लेक्चर्स रेगुलर लेक्चर्स में भी मैंने आपको बताया था। जो फर्स्ट पार्ट है वो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है, तो इसमें कोई क्वेश्चन नहीं बनता। ये जो बेसिक्स है ये सब मैंने डेवलप करके आपको दिए हैं ताकि आप क्वेश्चंस में हेल्प ले सको। तो इनसे कोई डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं आते, ये आपको समझने की जरूरत है। तो बेसिक्स ऑफ BUSINESS VALUATION यानी अब आपको BUSINESS VALUATION करना सीखना है। तो जब BUSINESS VALUATION करना सीखो उससे पहले कुछ बेसिक्स बातें जान लो। BUSINESS VALUATION के कुछ बेसिक्स होते हैं, अगर ये बेसिक आपको नहीं पता होंगे ना तो ये चैप्टर कभी भी जिंदगी में समझ में नहीं आएगा। मैं आपको बता देता हूँ, ये बेसिक्स वाली जो चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूँ ना, मार्केट में बहुत से लोग हैं, बहुत स्टूडेंट और जो कर रहे हैं एक्चुअल में, उनको भी इन बेसिक्स में आपस में मिक्स होते रहते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि ये मेथड क्यों लग रहा है, ये फॉर्मूला क्यों लग रहा है, ये इक्वेशन क्यों लग रही है, क्योंकि उनके इस चैप्टर के बेसिक्स क्लियर नहीं है। तो इस चैप्टर के बेसिक्स आप पढ़ लो, उसके बाद इस चैप्टर पे आपकी बहुत अच्छी कमांड आ जाएगी, सारी चीजें आप समझ पाओगे। तो बिजनेस वैल्यूएशन पढ़ने से पहले आपको बेसिक्स पता होने चाहिए। कुछ बेसिक्स ऐसे थे जो कि पूरी की पूरी एएफएम में आपके काम में आने वाले थे, तो वो तो सबसे पहले बैच स्टार्ट हुआ था तो अपने उन्हीं बेसिक्स की बातें करी थी। स्टार्टिंग के दो लेक्चर्स उसी को अपन ने दिए थे ताकि जो आप पूरी एएफएम पढ़ोगे वो कहीं ना कहीं काम में आएंगे। लेकिन अब ये चैप्टर स्पेसिफिक बेसिक्स है, बिजनेस वैल्यूएशन पढ़ने से पहले ये बेसिक्स आपको पता होने चाहिए। अब ये क्या क्या है, सबसे पहले सबसे पहली चीज है Value of Firm, जिसे आप Enterprise Value या बिजनेस वैल्यू भी बोलते हो, वो क्या होती है। देखो सबसे पहले आपको मैं इस बेसिक से क्लियर कर दूं, बिजनेस वैल्यू का मतलब क्या है, पूरी कंपनी की वैल्यू, कंपनी की वैल्यू यानी फर्म की वैल्यू, इसे आप Value of Firm भी बोल सकते हो। और फर्म की वैल्यू यानी पूरी एंटिटी यानी एंटरप्राइज की वैल्यू। तो value of firm, enterprise value और वैल्यू ऑफ बिजनेस, तीनों वर्ड का सेम मीनिंग है। सबसे पहले तो ये आप अपने दिमाग में बैठा लेना। क्वेश्चन में बोले Value of Firm बताओ या Enterprise Value बताओ या वैल्यू ऑफ बिजनेस, तीनों का सेम मीनिंग होगा, तीनों का सेम मीनिंग है, सिनोनिम की तरह ये यूज में लिए जाते हैं। बाकी प्रैक्टिकल लाइफ में जनरली Value of Firm अपन वर्ड यूज में लेते हैं और एग्जाम में भी अपन जनरली अब Value of Firm से ही पढ़ने वाले हैं। Value of Firm वर्ड क्या होता है, ठीक है, Value of Firm वर्ड के अकॉर्डिंग ही पढ़ेंगे। तो सर फर्म यानी पूरी कंपनी की वैल्यू, तो सर पूरी कंपनी की वैल्यू होती क्या है वो बताओ। तो सर वो तो आप ही बताओ, आप ही समझाओगे कैसे निकालोगे, वैल्यूएशन कैसे करोगे, तो वो तो मैं समझाऊंगा, पर एक बार आप अपने लेवल पे सोचिए पूरी फर्म यानी पूरी कंपनी की वैल्यू होगी क्या, पूरी कंपनी की अगर आपको वैल्यू पता करनी है तो वो होगी क्या। तो इसको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ, बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा। पूरी फर्म या कंपनी की वैल्यू क्या होने वाली है। सर मैं रिलायंस लिमिटेड को अपना बनाना चाहता था, बचपन से मेरे सर पे जुनून सवार था कि रिलायंस लिमिटेड को पूरा का पूरा अपना बनाना है, पूरा का पूरा अपना बनाना है, यानी मैं नहीं चाहता उसको कोई और आंख उठा के भी देखे या उस पर कोई हाथ टच करके चला जाए, क्योंकि मैं पूरा का पूरा उसे अपना बनाना चाहता हूँ, किसी और की उस पर नजरें पड़ना नहीं चाहता, मैं मैं नहीं चाहता कोई और उस पर नजरें डाले। तो मैं अगर किसी कंपनी को अगर पूरा का पूरा अपना बनाना चाहता हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा सर, उसके सारे के सारे इक्विटी शेयर्स ले लूं मैं, उसके सारे के सारे इक्विटी शेयर्स ले लूंगा तो पूरा कंट्रोल मेरे पास आ जाएगा, कोई और बंदा उस कंपनी में नहीं होगा। तो सर उसके इक्विटी वालों की वैल्यू ले लो, उसके इक्विटी वालों की वैल्यू ले लो, यानी value of equity, value of equity. लेकिन क्या ये Value of Equity से वो पूरी कंपनी पे मेरा कंट्रोल हो गया? सर कंट्रोल तो हो गया, लेकिन अभी भी कोई लोग उस पर नजर उठा के देख सकते हैं, वो पूरी की पूरी मेरी नहीं बनी है। क्यों? क्योंकि हो सकता है रिलायंस लिमिटेड ने मार्केट से कोई लोन उठा रखा हो, कोई डिबेंचर या बॉन्ड से पैसा रेस कर रखा हो, यानी जिसे आप डेट के नाम से जानते हो। तो रिलायंस लिमिटेड ने मान लो कोई डेट भी ले रखी है, भाई एक बिजनेस को अगर अपना धंधा चलाना है तो वो इक्विटी या डेट दो जगह से पैसा लेता है। एफएम के पर्पज से पहले ही बताया था, किसी के माइंड में प्रेफरेंस वगैरह आ रहा हो दिमाग से निकाल देना, एफएम के पर्पज से यही होता है, प्रेफरेंस तो वैसे भी प्रैक्टिकल लाइफ में नहीं होती। तो रिलायंस लिमिटेड ने इक्विटी से पैसा उठाया होगा, डेट से पैसा उठाया होगा, मैंने इक्विटी को तो अपना बना लिया, पर उसके बिजनेस में कोई डेट भी आ रही है जहां से उसने पैसा उठाया था, तो डेट से अगर पैसा उठाया होगा तो डेट वाले भी बीच बीच में कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस करते होंगे बिजनेस में, नहीं ऐसा नहीं ऐसा करो, क्योंकि उन्होंने भी लोन दिया हुआ है, उनका पैसा भी लगा हुआ है बिजनेस में, इंटरफेरेंस तो करेंगे। और मैं चाहता हूँ रिलायंस लिमिटेड को पूरा का पूरा अपना बना लूँ, एक बंदा भी मुझे बाहर वाला दिखना नहीं चाहिए। अगर कोई बंदा बाहर वाला दिखता है तो मेरे को बहुत तकलीफ होती है।
तो यानी मैं क्या करूं, डेट वालों को भी पैसे देके रफा दफा करूं कंपनी से, ये लो पैसा और बाहर निकलो कंपनी से, ऐसा मैं बोलना चाहता हूं क्योंकि उस पर मेरे को पूरा हक जताना है। तो यानी value of equity plus value of debt, equity वालों को पैसा देके इक्विटी अपनी बना लो, डेट वालों को पैसा देके कंपनी से बाहर निकालो, ये हो गई सर पूरी कंपनी की वैल्यू। अरे इक्विटी और डेट मिला के यही तो पूरी कंपनी की वैल्यू हुई, इनका ही तो पैसा कंपनी में लगा हुआ था, तो सर ये कंपनी की वैल्यू हो गई। लेकिन सुनना, अब सुनना एक और चीज़ है, जैसे ही रिलायंस लिमिटेड पे मेरा कंट्रोल आया, इक्विटी को मैंने पे किया, डेट वालों को पे किया, पैसा पे करते ही उसका बॉस मैं बन गया, उस कंपनी का जो ताज है मेरे सर पे आ चुका है, यानी उस पूरी कंपनी का कंट्रोल मेरे हाथ में हो चुका है, मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ उस कंपनी के साथ, कोई बंदा भी मेरे को आके कुछ नहीं बोल सकता, एक परसेंट बंदा भी, क्योंकि पूरा कंट्रोल अब मेरे पास है। जैसे ही उस कंपनी का पूरा कंट्रोल मेरे पास आया तो सुनना क्या हुआ, उस कंपनी के पास एक तिजोरी थी, उस कंपनी के पास एक तिजोरी रखी हुई थी ऑफिस में, और उस तिजोरी में कुछ कैश रखा हुआ था। हो सकता है वो कैश के फॉर्म में हो या बैंक बैलेंस के फॉर्म में हो, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। तो बताओ जैसे उस कंपनी पे मेरा कंट्रोल आया, उस तिजोरी पे हक किसका है, मेरा। वो तिजोरी मेरी ही तो हो गई भाई, मैंने उसके इक्विटी वालों को पैसा दिया, डेट वालों को पैसा देके रफा दफा किया, तो कंपनी मेरी, कंपनी जैसे ही मेरी हुई उसकी तिजोरी का कैश बैलेंस भी मेरा हो गया, बैंक बैलेंस भी मेरा हो गया, यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट पे पूरा का पूरा हक मेरा हो गया। यानी मैंने इक्विटी और डेट को अपना बनाने के लिए पेमेंट किया, और पेमेंट करने के बाद कंपनी मेरी हुई तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट जो उसकी तिजोरी में रखा हुआ था वो मेरे पास आ गया। तो सर अल्टीमेटली आपके फॉर्म की वैल्यू क्या हो गई, value of equity plus value of debt minus surplus funds cash and cash equivalents. Cash and cash equivalents को सरप्लस फंड्स भी बोलते हो क्योंकि ये ऐसा पैसा है जो बिजनेस में लगा हुआ नहीं था। भाई बिजनेस में लगा हुआ होता तो कहीं आपके इन्वेस्ट हो रखा होता कैपेक्स वगैरह में कहीं पे भी, लेकिन ये पैसा तो तिजोरी में रखा हुआ है तो सरप्लस रखा हुआ है, इसलिए cash and cash equivalent surplus fund होता है। तो ये वापस आ गया भाई, इक्विटी वालों को डेट वालों को पेमेंट किया पर उसकी तिजोरी पे कंट्रोल आया तो वो पैसा तो मेरे को मिल गया, तो वो आपने लेस कर दिया। तो यही है पूरे फॉर्म की वैल्यू, यही है आपके बिजनेस या एंटरप्राइज की वैल्यू। तो Value of Firm यही है। तो सर Value of Firm आपने सिखा दी इस चैप्टर में बेसिक्स के अंदर ही। आप बोल रहे हो अभी तो इस चैप्टर में और डिटेल में सब बातें करनी है और बेसिक्स में ही पूरा फॉर्मूला बता दिया तो चैप्टर कंप्लीट क्या? अभी कोई चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ। ये बेसिक इक्वेशन है, इसे मैं फॉर्मूला नहीं बोल सकता, इसे आप बोलोगे बेसिक इक्वेशन। क्या रोल है वो आपको लेक्चर, रेगुलर लेक्चर में तो देखा ही है, अभी रिवीजन में मैं आपको और वापस से रिवाइज करा देता हूँ कि इसका रोल क्या था। देखिए क्या होगा एग्जाम में, एग्जाम में और प्रैक्टिकल लाइफ में आपके साथ क्या होगा। पहले प्रैक्टिकल लाइफ की बात करते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ की अगर मैं बात करूं तो देखो आपके सामने एक कंपनी है और उस कंपनी की जो बैलेंस शीट है, उस कंपनी की जो बैलेंस शीट है उसमें लाइबिलिटीज और असेट। लाइबिलिटी साइड में इक्विटी से पैसा उठा रखा है आपने वन करोड़, डेट से पैसा उठा रखा है फिफ्टी लाख, बिजनेस में पैसा लगा हुआ है। और उस कंपनी की बैलेंस शीट में, यानी रिलायंस लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ, मेरे एग्जाम्पल में मैं रिलायंस को अपना बनाना चाहता हूँ, और रिलायंस की बैलेंस शीट में कैश आ रहा है ट्वेंटी लाख का, यानी सरप्लस फंड।
तो देखिए प्रैक्टिकल लाइफ में आपके सामने बैलेंस शीट होगी कंपनी की, तो आपको मालूम है उसके पास कैश बैलेंस कितना है, वो तो फिक्स है ना, जो उसकी बैलेंस शीट में आ रहा होगा, तिजोरी में आ रहा होगा। डेट का बैलेंस भी आपको दिख रहा है फिफ्टी लाख, यानी डेट वालों को फिफ्टी लाख दो, लाइबिलिटी खत्म, यही होता है, बात खत्म। लेकिन सर इक्विटी का जो बैलेंस है ना वो प्रैक्टिकल लाइफ में आपको डायरेक्टली नहीं मिलता। सर मिल तो रहा है बैलेंस शीट में एक करोड़ की इक्विटी आ रही है, भाई ये तो शेयर कैपिटल आती है, इक्विटी फेस वैल्यू पे आती है। जब आप इक्विटी वालों के शेयर्स खरीदने जाओगे रिलायंस लिमिटेड के, उनको ये बोलोगे ये लो फेस वैल्यू का दस रुपया और शेयर सब हमको दे दो, वो गालियां देंगे आपको, बोलेंगे दस रुपये वगैरह छोड़ो, फेस वैल्यू से मतलब नहीं है, फेयर वैल्यू पे आओ। तो इक्विटी वालों की आपको फेयर वैल्यू की जरूरत पड़ती है। तो बस यही पॉइंट है। आपको एग्जाम में भी क्या होगा, कंपनी के पास कैश होगा तो क्वेश्चन में गिवन होगा, कंपनी के पास डेट होगी तो क्वेश्चन में उसका बैलेंस गिवन होगा, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको फर्म की पूरी कंपनी की वैल्यू निकालनी है ना, बस आपको क्या करना पड़ेगा, इक्विटी की वैल्यूएशन करना पड़ेगा, इक्विटी की वैल्यू पता करनी पड़ेगी, इक्विटी का वैल्यूएशन करना पड़ेगा, जिसके लिए बहुत सारे मेथड्स हैं जो इस चैप्टर में अपने को पढ़ने हैं। बहुत सारे बोल रहा हूं मैं, वेरियस मेथड्स। इस चैप्टर में हमें वेरियस मेथड्स पढ़ने हैं जिनसे आप इक्विटी की वैल्यू निकाल पाओगे, क्योंकि हमें इक्विटी वालों की ही तो वैल्यू पता करनी है वो कितनी है। इक्विटी की वैल्यू मिल गई, डेट या कैश का बैलेंस क्वेश्चन में गिवन होगा अगर कंपनी के पास होगा तो, प्रैक्टिकल लाइफ में तो वैसे ही मिल जाता है। तो बस आपको इक्विटी की वैल्यू निकालनी है, डेट कैश अवेलेबल होगा तो आपको इस इक्वेशन में डेटा डाल दो, Value of Firm मिल जाएगी। समझ में आया? तो ये तो बेसिक इक्वेशन है। हमें इस चैप्टर में मेजर पार्ट जो पढ़ना है ना वो ये पढ़ना है, इक्विटी की वैल्यू निकालना, कि इक्विटी की वैल्यू कैसे निकालें, जिसके लिए बहुत सारे मेथड्स हैं। तो इस चैप्टर का जो सेकंड पार्ट है ना Approaches of Valuation, उसमें अपन यही पढ़ने वाले हैं कि इनके मेथड्स, अप्रोचेस मतलब मेथड्स, तो उसमें आप इक्विटी की वैल्यू निकालने के मेथड्स पढ़ोगे। तो जैसे ही मैं अगर ये पॉइंट बोल रहा हूँ ना, आपके मन में एक पॉइंट आएगा, सर ऐसा कुछ हमने पढ़ा हुआ है, आपने पढ़ाया था पहले, कहाँ, सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में। सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में भी तो हम इक्विटी शेयर की वैल्यू पता करते थे, फेयर वैल्यू क्या होनी चाहिए, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होनी चाहिए, पता करते थे ना सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में। तो क्या सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में जो मेथड्स है इक्विटी शेयर की वैल्यू के, क्या वही मेथड यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके पढ़ाने वाले हो आप? ऐसा नहीं है, यहाँ पे कुछ अलग मेथड पढ़ोगे। तो सर अलग पढ़ेंगे, वहां अलग, उस चैप्टर में, इस चैप्टर में अलग, ये क्या हो रहा है? दोनों ही आप इक्विटी शेयर्स की वैल्यू की बात कर रहे हो, उस चैप्टर में भी इसमें भी फर्क है। आप ध्यान से सुन लेना फर्क क्या है, जिसके लिए आपको डिटेल नॉलेज चाहिए, जो कि आपको पता होना चाहिए, वरना आप एग्जाम में बस कंफ्यूज होते रहते हो, फिर कोई भी आपको कुछ भी बोल देता है कि पेपर टफ है ऐसा वैसा। तो सुनो होता क्या है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में हमारा पर्पस अलग था, वहां हम किसी कंपनी को अपना नहीं बनाना चाहते थे। वहां मैं नॉर्मल इन्वेस्टर ट्रेडर था, मुझे दस बीस पचास सौ शेयर खरीदने थे किसी कंपनी के, तो मैं ये देख रहा था क्या इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्या कंपनी का शेयर मार्केट में ओवर वैल्यूड है कि अंडर वैल्यूड है, क्या शेयर आज बाय करूं कि सेल करूं, ये डिसीजन मेकिंग के पर्पस से आप वहां पे Value of Equity करते थे। और इस चैप्टर में आपका पूरा पर्पस चेंज हो चुका है। इस चैप्टर में आपका पर्पस है सामने वाली कंपनी को अपना बनाना है, सामने वाली कंपनी को खरीदना है, खरीदने के पर्पस से इक्विटी का वैल्यूएशन करना है। जब आपका पर्पस बदल जाता है ना, तो उसी वक्त आपकी सोच बदल जाती है, और सोच बदल गई तो मेथड बदल जाता है। सिंपल सी बात है, सब खेल पर्पस का है। आपका पर्पस क्या है, आप उस अकॉर्डिंग वर्किंग करते हो। अगर आपका पर्पस है फाइनल में रैंक लाने का, तो आप उस अकॉर्डिंग मेहनत करोगे। आपका पर्पस है कि चलो बस धक्के देके चालीस पचास नंबर हो जाएं, पास आ जाएं, तो आप कोई भी जुगाड़ बैठाओगे। और आपका पर्पस है फेल होने का, तो आप कुछ भी नहीं करोगे, अय्याशियाँ करोगे। होता है बहुत लोगों का पर्पस फेल होने का, आप सोच रहे हो कैसे होता होगा, होता है, बुरा मत मानना, होता है कुछ लोगों का, टेंशन मत लो आप लोग, आपका तो पढ़ने का पर्पस है तभी आप वीडियो देख रहे हो, तो आप लोग डेडिकेटेड हो। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। तो ये बेसिक इक्वेशन है, ध्यान रखना, Value of Firm ये कोई फॉर्मूला नहीं है, ये बेसिक इक्वेशन है, क्योंकि आपको डेट या कैश का बैलेंस अवेलेबल होगा, इक्विटी की वैल्यू वेरियस मेथड्स है उनसे निकाल लेंगे, इस इक्वेशन में डालो, पूरी फर्म की वैल्यू मिल जाएगी, क्वेश्चन में पूछेगा तो। क्लियर। अब देखिए कई बार क्या होगा, कई बार क्या होगा ना क्वेश्चन में, आप सुनना, क्वेश्चन में Value of Firm आपको दे देगा, डेट या कैश कंपनी के पास होगा तो वो भी बता देगा, आपको बोलेगा इक्विटी की वैल्यू निकाल के दो, तो आप थोड़ा सा दिमाग चलाओ, जो बेसिक मैथमेटिक्स मैंने आपको बेसिक्स ऑफ AFM में बताई थी, बेसिक्स ऑफ AFM जो बताए ना, वो सबसे पहले आप पढ़ो, वो सबसे पहले रिवाइज करो, वरना आपको कोई भी चैप्टर में कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि उसके अंदर पूरा क्रक्स है जो हर चैप्टर में कहीं ना कहीं काम में आएगा। तो बेसिक मैथमेटिक्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ये आपके पास अवेलेबल है, ये अवेलेबल है और ये अवेलेबल है। तो क्या Value of Equity नहीं निकाल सकते क्या? नॉर्मली आप इक्वेशन सॉल्विंग करना सिखाया था बेसिक मैथमेटिक्स में मैंने, Value of Equity क्या हो जाएगी, सामने वाली साइड में है Value of Firm, वो ले लिया, इधर से वैल्यू ऑफ डेट इधर गया तो प्लस वाला सामने गया तो माइनस में, और ये माइनस वाला सामने गया तो प्लस में, तो minus value of debt plus surplus fund यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, आपको मिल जाएगी Value of Equity, आपको इक्विटी वालों की वैल्यू मिल जाएगी। यानी उस बेसिक इक्वेशन में कोई नई इक्वेशन, नया फॉर्मूला नहीं बनाया मैंने, उसी इक्वेशन से Value of Equity निकाल दी। तो ये कब लगाओगे, मान लो आपको क्वेश्चन में Value of Firm दे दी, या फिर साथ में वैल्यू ऑफ डेट और कैश का बैलेंस भी दे दिया, और आपको पूछा Value of Equity, तो बस ये लगा दो, काम कंप्लीट हो जाएगा आपका। समझ में आ गई ये बात आपको, इसमें आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इसका रोल एक और जगह आता है, क्या होता है कई बार क्वेश्चन में, मान लो अब मैं आपको एक बार सोचना है, इमेजिनरी एक सिचुएशन बनाना जो आपके दिमाग में मैं बैठाना चाहता हूँ। आपको क्वेश्चन में डेटा दे रखा है और क्वेश्चन में डेटा दिया हुआ खूब सारा, और लास्ट में पूछिए Value of Equity, तो सर जो डेटा दे रखा है उसके अकॉर्डिंग आप मेथड पढ़ाओगे, उनमें से वेरियस मेथड में से एक मेथड लगा देंगे, Value of Equity आ जाएगी। ये आप कर लोगे, डेट और कैश दे रखा होगा तो Value of Firm पूछेगा तो वो भी निकाल देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखना एक और क्वेश्चन है आपके सामने, आपके सामने ऐसे ही डेटा दिया हुआ है नॉर्मली खूब सारा कैलकुलेशन के पर्पज से, इसके बाद आपको डेट का बैलेंस दे रखा है, कैश का बैलेंस दे रखा है, और आपसे पूछा है इक्विटी की वैल्यू निकालो। तो सर इक्विटी की वैल्यू के मेथड पढ़ाने वाले हो ना, वो लगा लेंगे। मैं आपको बताऊं जितने भी मैं मेथड पढ़ाने वाला हूँ उनमें से कोई भी मेथड इस डेटा पे लग ही नहीं सकता। जैसा डेटा इस क्वेश्चन में गिवन है ना, उस डेटा पे कोई भी मेथड लगा ही नहीं सकते जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। तो सर यानी क्वेश्चन गलत है? क्वेश्चन गलत नहीं है। कुछ मेथड मैं ऐसे पढ़ाऊंगा, कुछ मेथड मैं इस चैप्टर में ऐसे पढ़ाऊंगा जो डायरेक्टली आपको डेटा से Value of Firm निकालना सिखाएंगे। कुछ ऐसे मेथड होंगे जो गिवन डेटा से डायरेक्टली Value of Firm आपको निकाल के दे देंगे। तो इस क्वेश्चन में क्या होगा, इस क्वेश्चन में Value of Firm वाला मेथड लग रहा होगा जो मैं आगे पढ़ाऊंगा। तो Value of Firm वाला मेथड लगेगा, Value of Firm मिल जाएगी। Value of Firm मिल गई वेरियस मेथड लगा के। इसके बाद डेट और कैश गिवन है, इस इक्वेशन में डालो, Value of Equity आ गई। बस यही पॉइंट मेरे को समझाना था, ये क्लियर होना चाहिए। ये पॉइंट किसी का अगर क्लियर नहीं होगा तो वो इस चैप्टर को कभी नहीं समझ पाएगा, जो आज के दिन मार्केट में कोई नहीं बता रहा। ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो value of firm, enterprise value या वैल्यू ऑफ बिजनेस भी बोलते हैं, value of equity plus value of debt minus surplus funds, जिसमें Value of Equity के वेरियस मेथड्स हैं वो अपन अप्लाई करेंगे तो आप फिर वो इस इक्वेशन में डालिए, Value of Firm मिल जाएगी।
ऐसे Value of Equity निकालनी है तो value of firm minus value of debt plus surplus fund. तो Value of Firm निकालने के भी वेरियस मेथड्स हैं जो इस चैप्टर में मैं पढ़ाऊंगा, जो डायरेक्टली आपको Value of Firm निकाल के देते हैं, तो वो इसमें डाल देंगे आप डेटा में तो Value of Equity मिल जाएगी। बस अब आगे देखिए बेसिक्स में अब कुछ नहीं है। इसके बाद value of equity per share आपसे पूछी जाए, सर इक्विटी की वैल्यू आपने निकाल ली, जो मेथड्स वगैरह मैं पढ़ाऊंगा उससे आप Value of Equity निकाल लेना, डिवाइड बाय कंपनी में total number of equity shares कितने हैं तो आपको मिल जाएगी पर शेयर इक्विटी वालों की वैल्यू कितनी है, एक शेयर की कितनी वैल्यू है वो मिल जाएगी, बस खत्म ये point. Next point, if there is no debt and surplus fund यानी cash and cash equivalent, then value of firm is equal to value of equity. Sir ये क्या चीज है? देखिए अगर कंपनी में डेट भी नहीं है और ना ही कैश है, मान लीजिए प्रैक्टिकल लाइफ में सोचिए कंपनी जिसमें कोई डेट नहीं है, उस कंपनी ने कोई डेट से पैसा नहीं ले रखा, ना इस कंपनी में कोई सरप्लस फंड यानी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आ रहा, तो बताओ ऐसी कंपनी की Value of Firm और Value of Equity क्या होगी? दोनों सेम हो जाएंगी सर। आप सोचो ना, जब डेट नहीं है कैश नहीं है तो बेसिक इक्वेशन में डालो, बेसिक इक्वेशन में डेट और कैश की जगह जीरो जीरो डालोगे तो value of firm value of equity के बराबर नहीं आएगी क्या? मैथमेटिकली प्रूव होता है। आप वैसे भी सोचो इस फर्म में बस केवल इक्विटी है तो बस इक्विटी वालों की वैल्यू पूरी फर्म की वैल्यू हो गई। तो कोई कंपनी ऐसी है जिसमें डेट और कैश नहीं है तो उस कंपनी में फर्म की वैल्यू ही इक्विटी वैल्यू के बराबर हो जाएगी। मान लीजिए ऐसा कोई एग्जाम में क्वेश्चन आ गया और एग्जाम के क्वेश्चन में आपको नहीं बता रखा डेट का अमाउंट, ना ही कंपनी के पास कितना कैश है वो नहीं बता रखा, तो समझ जाओ इस कंपनी में कोई डेट और कैश नहीं है, ऐसी अजम्पशन लेना। अब आप बोलो सर जबरदस्ती मैं तो अज्यूम करके आऊंगा 10 लाख की डेट है 5 लाख का कैश है, तो फिर आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। ये गलती तो कभी भी ज़िंदगी में मत करना। अगर कोई आपको कितना ही ज्ञान देने वाला मिल जाए, बहुत सारे ज्ञान देने वाले दुनिया में हैं, उनका ज्ञान मत लगाना। ज्ञान लगाओगे तो फिर इंस्टीट्यूट अपना ज्ञान लगाएगा और अपना ज्ञान लगा के वो जीरो मार्क्स देगा। तो आप बिना बात के अजम्पशन नहीं लोगे, डेट कैश दे नहीं रखा तो यानी कंपनी में डेट कैश नहीं है, और डेट और कैश कंपनी में नहीं है तो इस कंपनी की Value of Firm और Value of Equity दोनों ही बराबर होंगी। तो क्वेश्चन में बोले Value of Firm निकालो, आप बोलो सर मेथड तो Value of Equity का लग रहा है, अरे इस क्वेश्चन में तो value of equity value of firm होगी क्योंकि डेट और कैश नहीं है। तो ये बेसिक्स पता होना सबसे जरूरी चीज है। आगे चलिए लास्ट बेसिक्स के अंदर cost of capital of company, जिसे आप weighted average cost of capital या WACC भी बोलते हो, जो कि आप इंटरमीडिएट में पढ़ के आए हो पर इस चैप्टर में बहुत काम में आएगी। ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, फाइनल का पहले बता दूं कि भाई ca final के सिलेबस का पार्ट है, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा WACC कैलकुलेट करिए, नहीं ये काम में आएगी क्वेश्चन में। कैसे काम में आएगी आगे बताऊंगा मैं आप लोगों को। तो ये काम में आएगी तो आपको WACC cost of capital of company निकालना आना चाहिए। तो ये होती क्या, बस उतना ही रेलिवेंसी के साथ मैं बताऊंगा जितने आपके काम की है, क्योंकि सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो देखिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब क्या है, एफएम के पर्पज से कैपिटल का मतलब केवल इक्विटी कैपिटल मत समझ लेना, यहाँ कैपिटल का मतलब है कैपिटल एम्प्लॉयड, कि बिजनेस ने पैसा कहाँ से लिया। मान लीजिए मैं एक कंपनी हूँ तो मुझे अपने धंधे में पैसा डालना है, तो मैं इक्विटी और डेट दो जगह से पैसा रेज करता हूँ और इस पैसे को बिजनेस में इन्वेस्ट कर देता हूँ। सिंपल सा प्रोसेस है।
तो सर इक्विटी और डेट, यही तो मेरी कैपिटल एम्प्लॉयड है, बेसिक्स ऑफ AFM में लिखवाया था। इक्विटी से भी पैसा लेता हूँ, डेट से भी पैसा लेता हूँ, तो यही कैपिटल एम्प्लॉयड है। यहाँ कैपिटल एम्प्लॉयड की बात हो रही है। तो मैंने जो बिजनेस में कैपिटल एम्प्लॉयड ले रखी है, जो पैसा उठा रखा है, उस पैसे पे मेरी कॉस्ट क्या आ रही है। आप जब पैसा उठाते हो मार्केट से तो फ्री में नहीं मिलता, आपकी कॉस्ट आती है, आपको कुछ उनको कॉस्ट इंकर करनी होती है उस पैसे पे। तो बस वही कॉस्ट आपको बतानी है कि बिजनेस की कॉस्ट क्या आ रही है कैपिटल पे। तो सर बिजनेस की जो कॉस्ट आती है कैपिटल पे उसे आप WACC बोलते हो, जिसे KO से डिनोट किया जाता है। के का मतलब कॉस्ट, ओ का मतलब ओवरऑल, यानी कॉस्ट ऑफ ओवरऑल कैपिटल, ठीक है, ओवरऑल कॉस्ट बिजनेस की। वो कैसे आएगी सर? इक्विटी वाले पे क्या कॉस्ट आ रही है और डेट पे क्या कॉस्ट आ रही है। इक्विटी की कॉस्ट को हम बोल देते हैं K E cost of equity, K D cost of debt, ठीक है, ये आपकी हो गई कॉस्ट। तो sir K E plus K D कर दे तो हमें WACC मिल जाएगी नहीं। के ई प्लस के डी में तो आपने डायरेक्टली सिंपली एडिशन कर दिया, जबकि कॉस्ट परसेंटेज के टर्म्स में होती है, आप सिंपली एडिशन नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते सर सिंपली एडिशन? ध्यान से देखना। अभी देखिए ये वाला, ये मैं अगर एग्जाम्पल लूँ जो अभी आपके सामने था, इस एग्जाम्पल में मैंने इक्विटी से वन करोड़ रुपीज़ उठा रखे थे और मैंने डेट वालों से फिफ्टी लाख उठा रखे थे। अब बताओ मेरी जो कॉस्ट है, जो मेरी कॉस्ट आएगी सर इक्विटी पे तो एक करोड़ रुपए पे आएगी, एक करोड़ पे कॉस्ट इंकर करनी है और डेट वालों पे फिफ्टी लाख रुपीस पे कॉस्ट इंकर करनी है। और जो मैं कॉस्ट निकालता हूँ वो परसेंटेज के टर्म में पर एनम निकालता हूँ। तो सर दोनों की कॉस्ट का सिंपली एडिशन नहीं कर सकता मैं, मेरे को वेटेड एवरेज करना पड़ेगा, वेट लेना पड़ेगा। सर कंपनी में इक्विटी कितनी है तो इक्विटी का वेट दो टोटल कैपिटल में से, और डेट वाली कॉस्ट के लिए कंपनी में डेट कितनी है आउट ऑफ टोटल कैपिटल उसका वेट दो। तो सर आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी को वेट ऑफ इक्विटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, प्लस कॉस्ट ऑफ डेट को वेट ऑफ डेट से मल्टीप्लाई करने का WACC आ जाएगा। किसी के मन में आ रहा हो सर प्रेफरेंस हो तो पहले ही बता दिया, प्रेफरेंस होता ही नहीं है, ना मिलेगा आपको, तो दिमाग चलाना नहीं है एक्स्ट्रा अपना। इसके बाद देखिए ये सारी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन कर दी। के यानी कॉस्ट ऑफ इक्विटी जो कि CAPM से आप निकालते हो, R F plus beta of equity R M minus R F. अब सर इस इक्वेशन का लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक बहुत बार पोर्टफोलियो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में डिस्कस हो चुका है, तो वहाँ से रिवाइज करो। तीन चार घंटे दिए अपन ने पूरे रेगुलर लेक्चर में और रिवीजन वीडियो में भी पूरा समझा है, तो वहाँ से आप रिवाइज करना है इस चीज़ को। वो चीज़ दोबारा मैं यहाँ नहीं एक्सप्लेन करने वाला, इसलिए मैं बोलता हूँ सिक्वेंस में क्या करो, मेरे लेक्चर्स पूरे सिक्वेंस में ही चलते हैं, हर एक चीज़ कनेक्टेड चलती है, ऐसा नहीं यहाँ से उठा के कुछ भी ऐसे कॉपी पेस्ट डाल दिया, ऐसी वाली चीज़ अपन नहीं कर रहे। इसके बाद केडी, केडी क्या है? कॉस्ट ऑफ डेट। डेट पे कॉस्ट क्या आ रही है सर? ये पोस्ट टैक्स लोगे। डेट पे कॉस्ट क्या आती है सर? डेट वालों को आपको इंटरेस्ट पे करना होता है, तो इंटरेस्ट रेट ऑन डेट। लेकिन जैसे ही आप डेट को इंटरेस्ट पे करते हो ना, वो इंटरेस्ट इनकम टैक्स में अलाउ हो जाता है, डिडक्शन मिल जाती है। अलाउ होता है यानी इनकम टैक्स का बेनिफिट मिल जाता है, खर्चा अलाउ हो जाता है यानी जितना इंटरेस्ट का अमाउंट है उस पर आपकी टैक्स रेट की छूट मिल जाती है। तो सर नेट खर्चा क्या हुआ? Interest rate on debt one minus tax rate, ये हुआ नेट खर्चा और यही है केडी कॉस्ट ऑफ डेट। क्योंकि डेट पे जैसे इंटरेस्ट पे करोगे उसकी टैक्स सेविंग भी तो होगी, तो आप नेट खर्चा लो ना, नेट कितना खर्चा आ रहा है वो आपने ले लिया।
डब्ल्यू यानी वेट ऑफ इक्विटी जो कि होगा E divided by E plus D, और वेट ऑफ डेट यानी D divided by E plus D. अब ई का मतलब क्या है, टोटल इक्विटी कितनी है, यानी equity share capital plus reserves and surplus. जब इक्विटी की हम बात करते हैं ना तो इक्विटी के साथ रिजर्व्स ऑटोमेटिक आ जाते हैं, क्योंकि रिजर्व्स पे हक इक्विटी वालों का होता है, वो लेना है, यानी एक तरीके से मैं नेटवर्थ ले रहा हूँ। बस एक एक्स्ट्रा पॉइंट ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन में ऐसी कोई इंटेंजिबल एसेट दे रखी है जैसे पेटेंट और वो बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है, कई बार क्या होता है ना, कोई ऐसी इंटेंजिबल एसेट होती है जो कंपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं कर पाती किसी भी रीजन की वजह से या अकाउंटिंग रूल की वजह से, लेकिन वो एक्चुअल में उनकी इंटेंजिबल एसेट है। तो सर वो भी यहाँ पार्ट बनाओ ना नेटवर्थ का। सर वो नेटवर्थ का पार्ट क्यों बनेगी, नेटवर्थ निकालने का बेसिक्स में एक तरीका और बताया था, total assets minus total liability, तो भी तो नेटवर्थ ही आती थी। तो सर अगर ये इंटेंजिबल एसेट बुक्स में होती तो टोटल एसेट बढ़ती ना, तो बस ऐड करो इक्विटी में, इक्विटी वालों का हक यहाँ से बढ़ जाएगा, नेटवर्थ बढ़ जाएगी। डी यानी डेट कैसे आएगी, लॉन्ग टर्म डेट यानी जो भी कंपनी ने बोरोइंग्स कर रखी है, debentures, long term loan borrowing, वो सब ले लेना। तो वेट में ये ध्यान रखना। जब भी मैं इक्विटी डेट के वेट्स वगैरह की बात करूंगा ना, हर चैप्टर में अलग अलग टॉपिक में वेट्स में थोड़ा थोड़ा चेंज होता है, ये ध्यान रखना, ये आपको याद रखना है। ये बहुत बार मैं पहले ही बता चुका हूँ, जब पोर्टफोलियो चैप्टर में अपन ने असेट बीटा की बात करी थी वहां पे भी वेट लेना होता है, पर वो अलग तरीके से लिया जाता है। तो वेट हमेशा इस चैप्टर में भी दो तीन जगह लेंगे, हर जगह अलग अलग होंगे, वो ध्यान रखने पड़ेंगे, आगे मैं आपको बता दूँ। अब देखिए डब्ल्यू के अंदर ही अगर आपको क्वेश्चन में लॉन्ग टर्म डेट है, पता है क्वेश्चन में लॉन्ग टर्म डेट दे रखी है, लेकिन कॉस्ट ऑफ डेट ही अवेलेबल नहीं है, केडी अवेलेबल ही नहीं है क्वेश्चन में, तो सर डब्ल्यू कैसे निकालें? तो हमारा महान इंस्टीट्यूट डब्ल्यू CAPM से निकाल देता है डायरेक्टली। क्या फॉर्मूला लिखा है इंस्टीट्यूट ने, R F plus beta of asset R M minus R F. Beta of asset यानी असेट का बीटा, जो कि पोर्टफोलियो चैप्टर में डिटेल में समझाया हुआ है, तो वहीं रिवाइज करना। असेट बीटा को हम क्या बोलते हैं, बिजनेस की रिस्क, बिजनेस रिस्क को रिप्रेजेंट करता है। तो इंस्टीट्यूट क्या समझता है, यार CAPM इक्वेशन में हम इक्विटी का बीटा डालते हैं तो हमें केई मिल जाती है कॉस्ट ऑफ इक्विटी, क्योंकि हम देख रहे हैं इक्विटी वालों की कितनी रिस्क है तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी आई। तो अगर इसी इक्वेशन में हम पूरे बिजनेस की रिस्क डाल दे, बिजनेस की रिस्क का मतलब बीटा ऑफ असेट काम में ले लें, तो हमें बिजनेस की कॉस्ट मिल जानी चाहिए, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पूरी कंपनी की कॉस्ट ऑफ कैपिटल मिल जानी चाहिए। तो बस इंस्टीट्यूट ये असम्पशन से सॉल्व कर देता है जब केडी क्वेश्चन में अवेलेबल ना हो। क्वेश्चन में पता है कंपनी के पास डेट है पर डेट की कॉस्ट गिवन नहीं है, तो ये काम में ले लेता है। पर मैं आपको बताऊं ये तरीका बिल्कुल भी सही नहीं है, ये तरीका एकदम गलत तरीका है जो इंस्टीट्यूट फॉलो कर रहा है, तो बस अपन करेंगे, क्योंकि इस तरीके से जो आंसर आएगा डब्ल्यू का और इससे जो आंसर आएगा दोनों डिफरेंट होते हैं, क्योंकि ये तरीका है ही नहीं डब्ल्यू के लिए। CAPM इक्वेशन तो cost of equity required return on equity निकालने के लिए होती है, ना कि weighted average cost of capital निकालने के लिए। तो ये तरीका एकदम गलत है, बस इंस्टीट्यूट फॉलो करता है ऐसे क्वेश्चन में जब केडी अवेलेबल नहीं हो, चॉइस ना हो, तो हमारे पास कोई चॉइस ना बचेगी तब जाके हम इस फॉर्मूला को यूज में लेंगे डब्ल्यू वाले को। इन जनरल आपको डब्ल्यू निकालनी है तो इस नॉर्मल फॉर्मूला से निकालना। कोई स्टूडेंट सोचे कि मेरे पास टाइम कम है एग्जाम में ये शॉर्टकट लगा दूँ, तो बस आपका फिर मार्क्स भी शॉर्टकट में ही आएंगे। तो ये वाली चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसी के साथ इस चैप्टर के अपने बेसिक्स वाला पार्ट पढ़ लिया। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था ये, बेसिक्स आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, बेसिक्स पे कमांड है तो बाकी इस चैप्टर में आपको कहीं दिक्कत नहीं आएगी। ये बेसिक्स आपको सबसे पहले पता होने चाहिए, क्योंकि ये बेसिक्स ही स्टूडेंट्स को पता नहीं होते मेजरली। मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा, इस लेक्चर को नहीं सुना होगा, जो मेरे स्टूडेंट होंगे वो 90% इस चैप्टर में घूमते रहते हैं, इधर से उधर चीज़ों को मिक्स करते रहते हैं, कभी उनको क्लैरिटी नहीं आती। और पढ़ाने वालों के भी यही हाल है। मैं आपको बताऊंगा क्या क्या हाल हो रखे हैं अभी इस चैप्टर में, क्योंकि इस चैप्टर में बहुत मेहनत लगी है ये नोट्स देने में भी। देखना second part approaches of valuation, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, मेजरली क्वेश्चन इसी पार्ट से बनते हैं, अप्रोचेस ऑफ वैल्यूएशन। अप्रोचेस का मतलब मेथड्स ऑफ वैल्यूएशन। मैंने बोला था इस चैप्टर में बहुत सारे मेथड पढ़ने हैं जो कि आपको इक्विटी की वैल्यू निकालना सिखाएंगे, और कुछ ऐसे मेथड भी होंगे जो डायरेक्टली Value of Firm निकाल के भी देंगे। तो वो सारे मेथड अपने को इसी पार्ट में सीखने हैं। तो सर इस पार्ट में अप्रोचेस ऑफ वैल्यूएशन में कितने मेथड है? मेथड तो मैं बाद में बताऊंगा, सबसे पहले मैं बताऊं पांच मॉडल है। फाइव मॉडल पढ़ने हैं आपको जिसके बेसिस पे आपका वैल्यूएशन होने वाला है। फाइव मॉडल्स हैं जिसके बेसिस पे आप वैल्यूएशन करोगे, और हर मॉडल के अंदर दो तीन दो तीन मेथड है। तो कुल मिला के दस बारह मेथड आप मान के चलो इस चैप्टर में आपको पढ़ने हैं, जिनके बेसिस पे हमारे सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। बहुत आसान है अगर आप लॉजिकली समझते हो, जो आपने लेक्चर रेगुलर लेक्चर में किया होगा तो कोई दिक्कत ही नहीं आई होगी। बाकी यहाँ पे भी मैं आपको पूरा डिटेल में रिवाइज करवा देता हूँ, तो आपको वो पूरा लिंकेज बैठ जाएगा वापस से। तो वो मेथड्स अपन सीखेंगे। तो ये मेथड्स पढ़ाने से पहले कुछ और मैं आप लोगों के साथ बातें करता हूँ जो आपको जानना जरूरी है, उससे आपके सारे लॉजिक्स क्लियर होंगे। एग्जाम के लिए वो काम की नहीं होती चीज़ें, फिर भी मैं बता रहा हूँ रिविजन वीडियो में। सबसे पहली चीज़, मैं इतने सारे आपको मेथड पढ़ाऊंगा तो सर बहुत सारे मेथड हैं जो Value of Equity के, जो मैंने आपको बोला था छः सात मेथड सपोज मैं आपको Value of Equity के पढ़ाऊंगा जिनसे Value of Equity निकलेगी। तो सर जितने भी आप Value of Equity के मेथड पढ़ाने वाले हो जिनसे Value of Equity मिलेगी, तो क्या हर मेथड से सेम Value of Equity आएगी? नहीं, सेम Value of Equity नहीं आएगी। कोइंसिडेंटली सेम हो जाती है तो अलग बात है, वरना हर मेथड अपनी एक डिफरेंट वैल्यू देगा। हर मेथड से आपको वैल्यू डिफरेंट मिलने वाली है, सेम नहीं हो सकती। सेम इत्तेफाक से कोइंसिडेंटली कुछ भी हो सकता है, बाकी मेथड से वैल्यू अलग अलग ही आएंगी। जैसे कि जितने भी मेथड Value of Firm वाले होंगे, हर मेथड से Value of Firm अलग ही आएगी, कोइंसिडेंटली सेम हो सकती है, क्योंकि हर मेथड की अपनी थियरी होगी, अपनी अजम्पशन पे टिका होगा मेथड। समझ में आई बात? हर मेथड में कुछ ना कुछ कमियां होती हैं। हर मेथड में मैं आपको बताऊंगा कुछ ना कुछ कमी है जिसकी वजह से नए नए मेथड मार्केट में आए। तो सर फिर आपको डायरेक्टली वो मेथड बताना चाहिए ना जिसमें कमी नहीं हो, जो सबसे एक्यूरेट वैल्यू देता हो। मैं आपको बता दूं ऐसा कोई भी मेथड प्रैक्टिकल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करता जिसमें कमी ना हो। अभी मैं आपको पढ़ाऊंगा सब समझ में आएगा। ऐसा कोई भी मेथड नहीं है जिसमें कमियां नहीं है, हर मेथड में कमी है और कोई भी मेथड एकदम एक्यूरेट वैल्यू कभी दे ही नहीं सकता। जो वैल्यूएशन वाला पार्ट है ना, BUSINESS VALUATION, ये बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क है प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, बहुत सब्जेक्टिव टास्क है, इसमें कुछ फिक्स नहीं होता प्रैक्टिकल लाइफ में। एग्जाम के लिए इससे आसान कुछ नहीं है अगर आपने फॉर्मूलाज जो सब मैं आपको दूंगा लॉजिकली समझ लिए तो। और प्रैक्टिकल लाइफ के लिए सबसे कॉम्प्लेक्स चीज़ ये है, अभी आपको धीरे धीरे समझ आएगा। तो ये जो चीज़ है एक्यूरेसी वाली चीज़ कोई नहीं है। तो सर फिर प्रैक्टिकल लाइफ में कौन से मेथड से वैल्यू निकाली जाती है जब आप बोल रहे हो कोई भी मेथड एक्यूरेट नहीं है और हर मेथड से वैल्यू अलग अलग आएगी? तो सर प्रैक्टिकल लाइफ में तो क्या किया जाता है, तीन चार मेथड से वैल्यू निकाल लेते हैं। मान लो Value of Equity चाहिए तो तीन चार मेथड यूज में ले लेती है कंपनी, और तीनों चारों मेथड से जो Value of Equity आई ना उसका एवरेज आउट कर देती है, उसे फाइनल वैल्यू मान लेते हैं। तो सर एग्जाम में हम कैसे करेंगे? सेम ऐसे ही नहीं, एग्जाम में जो बोले वो करना है। एग्जाम में बोला ये पर्टिकुलर मेथड लगाओ तो बस वो लगा के सॉल्व करना है, अपना ज्यादा दिमाग नहीं चलाना।
सर किसी क्वेश्चन में अगर नहीं बोला कौन सा मेथड लगाना है तो अपनी मर्जी से करें, नहीं, उस क्वेश्चन में आप डेटा देखना, क्वेश्चन का जो डेटा है वो देख के ही आपको समझ में आ जाएगा इसमें तो ये मेथड लगना है। डेटा देख के ही समझ में आ जाएगा, जो क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन होगी ना वो देख के समझ में आ जाएगा। और अगर इन्फॉर्मेशन देख के सर हमें नहीं समझ आता कौन सा मेथड लग रहा है तो वो आपकी गलती है फिर पूरी, किसी और की कुछ भी गलती नहीं है, वो आपकी गलती है क्योंकि आपने ढंग से नहीं पढ़ा। अगर आपने ढंग से पढ़ा होता तो आप देख के क्वेश्चन देख के खुद ही बता देते थे कि इसमें तो यही मेथड लग सकता है, अगर आपने पढ़ा होता तो। ये सिंपल सी बात है। तो बहुत आसान है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो क्वेश्चन में लिख दे कि एवरेज करो इन दो मेथड से आई हुई वैल्यू का और उसे फाइनल वैल्यू मानो, तो वो मान देना। यानी क्वेश्चन में तो जो बोल दे वो वो फाइनल है, उसके अलावा दिमाग नहीं चलाना। ये बात मेरे को कुछ एक्स्ट्रा आपको बतानी थी। अब स्टार्ट करते हैं अपना वैल्यूएशन। सबसे पहला मॉडल है मार्केट बेस्ड मॉडल। बहुत आसान मॉडल है, कुछ भी नहीं है मार्केट बेस्ड मॉडल के अंदर। आपको मार्केट बेस्ड डेटा उठाना है। मैंने क्या बोला, कुछ बेसिस है आपके वैल्यूएशन के, कुछ मॉडल्स हैं, टोटल पांच हैं, जिसमें से पहला है मार्केट बेस्ड मॉडल। आपको कंपनी का मार्केट बेस्ड डेटा उठाना है, उसके बेसिस पे वैल्यू पता करनी है। तो इस मार्केट बेस्ड मॉडल में पहला मेथड है मार्केट प्राइस मेथड। ये मेथड आपके माइंड में बहुत बार आया भी होगा जब मैं इतनी देर से एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ तब भी। ये मेथड क्या बोलता है, कंपनी की शेयर की मार्केट प्राइस पता कर लो। भाई मार्केट प्राइस तो शेयर की होती है सिर्फ, तो कंपनी के शेयर की मार्केट प्राइस पता कर लो और उस मार्केट प्राइस को मल्टीप्लाई कर दो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से। तो बताओ इस मेथड से कौन सी वैल्यू मिलेगी, फर्म की वैल्यू की इक्विटी की वैल्यू। तो अब आप खुद जज कर पाओगे कि ये मेथड आपको इक्विटी की वैल्यू देगा कि फर्म की वैल्यू देगा। आपको किसी के भरोसे नहीं बैठना। मैं आपको बता रहा हूँ इस मेथड में जब मैं मेथड पढ़ाता रहूंगा ना, आपको बताऊंगा कि बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन कहाँ आते हैं। आधे से ज़्यादा जनता को इस चैप्टर में नहीं पता कि इस मेथड से इक्विटी की वैल्यू मिलेगी कि फर्म की वैल्यू मिलेगी, जो बिल्कुल लॉजिकल है। और इवन पढ़ाने वालों की यह हाल है, मैं आपको बता सकता हूँ, किसी को नहीं पता इस चैप्टर में क्या पढ़ाना है, सब हवा में कुछ भी करे जा रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा क्या क्या होता है इस चैप्टर के अंदर। सबसे बुरी हालत है क्योंकि मॉड्यूल जो है ना इंस्टीट्यूट का वो एकदम कचरा है, मॉड्यूल में कुछ नहीं मिलने वाला आपको, जो मैंने यहाँ स्ट्रक्चर दिया है हर चीज लिंक से। तो MPS into number of shares करो, आ गई Value of Equity. बस इतना सा मेथड, हाँ इतना सा मेथड एग्जाम में आ गया तो फ्री के मार्क्स हैं, आपको Value of Equity मिलेगी इस मेथड से डायरेक्टली, ये तो आपको समझ आ गया, MPS into number of shares. तो सर Value of Equity इस मेथड से आ गई। मान लो क्वेश्चन में आपको Value of Firm पूछिए, सर कैसे निकलेगी। अब आपका बेसिक वाला रोल आएगा, मैं लिंक करवा रहा हूँ आपको। आपको डेटा दे दिया एमपीएस और नंबर ऑफ शेयर्स का, पूछा Value of Firm, तो सर इस मेथड से तो Value of Equity आती है, गलत है क्या क्वेश्चन? नहीं, इस मेथड को लगाओ, Value of Equity निकाल दो। फिर क्वेश्चन में डेट दे रखी होगी वो ऐड कर देना, कैश दे रखा होगा वो लेस कर देना, ये Value of Firm हो जाएगी। डेट और कैश नहीं होगा तो दोनों सेम ही होंगी। समझ में आई बात? बेसिक इक्वेशन का रोल सबसे लास्ट में होगा, ठीक है। वो बेसिक इक्वेशन पता होनी चाहिए ताकि आप इस चैप्टर को लॉजिकली समझ सको। अब आपको लिंकेज मिलेगा, वरना सब लोग इसमें कंफ्यूजन में डालते रहते हैं, मिक्स करवाते रहते हैं। इवन प्रैक्टिकल लाइफ में जो काम करते हैं वो भी मिक्स करते रहते हैं। उनको नॉलेज है, बिल्कुल परफेक्ट नॉलेज है कि इससे क्या कैलकुलेट होगा, पर वो भी मिक्स कर जाते हैं इन चीज़ों को। एक स्ट्रक्चर तरीके से कोई बता ही नहीं पाता है, तो वो पूरे रिसर्च लगती है उसके लिए, वो मैंने आपको यहाँ करके दी है।
Second method market based model में P ratio method. P ratio method कुछ नहीं है, मार्केट प्राइस मेथड का ही एक एक्स्ट्रा वर्जन बना दिया इंस्टीट्यूट ने, कोई मेथड थोड़ी है ये। पी रेशियो मेथड में क्या है, Value of Equity निकालनी है तो पी रेशियो मेथड में पी रेशियो का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, MPS by EPS basics of AFM में लिखवाया था। तो एमपीएस निकालनी हो इसी फॉर्मूला से, तो कैसे आएगी पी रेशियो इंटू ईपीएस। तो Value of Equity इस मेथड से आप डायरेक्टली पर शेयर भी निकाल सकते हो, पी रेशियो इंटू ईपीएस कर दो, आ गई value of equity per share. और इस मेथड से चाहो तो टोटल Value of Equity भी निकाल सकते हो। Value of Equity टोटल कैसे आएगी, पी रेशियो को ईपीएस से मल्टीप्लाई करने के बजाय total earnings available to equity share holder से मल्टीप्लाई कर दीजिए। कैसे सर, पी रेशियो का फॉर्मूला होता है एमपीएस डिवाइड बाई ईपीएस। तो न्यूमरेटर में नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करो, डिनोमिनेटर में नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करो। एमपीएस को नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगी, टोटल Value of Equity. और ईपीएस को टोटल नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, earning available to equity share holder. तो आपको directly value of equity total भी निकाल सकते हो, आपकी मर्जी है, जो पूछा उस अकॉर्डिंग डायरेक्टली कर भी सकते हो इस मेथड के अंदर। तो मार्केट बेस्ड मॉडल सबसे आसान, सबसे ईजी मॉडल्स है, इनमें कुछ है ही नहीं, मतलब फालतू के मॉडल है। बाकी भी आसान है पर ये तो बिना बात के मॉडल्स है। तो बस कंप्लीट यही है मार्केट बेस्ड मॉडल, क्वेश्चन आएगा तो आराम से आप कर सकते हो। अब देखिए मार्केट बेस्ड मॉडल, आपने बताया था हर मेथड में कमी है, हर मॉडल में कुछ ना कुछ कमी है, इस वजह से नए नए मेथड आते चले गए। तो इनमें कमी क्या थी, हमें तो एकदम परफेक्ट लग रहा है, तो कमियां सुन लो आप। पहली बात तो ये मार्केट प्राइस मेथड और पी रेशियो मेथड दोनों सेम ही मेथड है, दोनों में मार्केट प्राइस को यूज में लिया जा रहा है, तो दोनों मेथड की सेम कमियां हैं। कमी क्या है sir, market price per share. Market price per share, मान लीजिए मेरे को एक ऐसी कंपनी का वैल्यूएशन करना है जो मार्केट में लिस्टेड है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसके इक्विटी की वैल्यू निकालनी है। लेकिन मान लीजिए मेरे को एक ऐसी कंपनी का वैल्यूएशन करना है जो शेयर मार्केट में लिस्टेड ही नहीं है, सर लिस्टेड ही नहीं है तो उसकी मार्केट प्राइस पर शेयर नहीं पता, कैसे लगाओगे, ये मॉडल लगेगा ही नहीं। इस मेथड में एक और कमी है, दूसरी कमी सुनिए। दूसरी कमी क्या है, मार्केट प्राइस पर शेयर जो है ना वो डिमांड और सप्लाई की वजह से आती है। मान लीजिए कंपनी बहुत बर्बाद है, उसकी कोई एसेट वगैरह कुछ भी नहीं है, पचास हजार रुपए की एसेट भी नहीं है मुश्किल से, पर उसका शेयर मार्केट में लोगों ने डिमांड बढ़ा बढ़ा के, जो ट्रेडर लोग हैं ना जिनका धंधा बस मार्केट से चलता है, ठीक है, धंधा चलता हो नहीं चलता हो, बस जो मार्केट में टाइम पास करते हैं, कुल मिला के ऐसा बोल दो, वो लोगों ने डिमांड बढ़ा बढ़ा के उसके शेयर की प्राइस दो तीन हज़ार पहुंचा दी है। आज मार्केट में ऐसी कंपनी जिसके पास पचास हज़ार रुपये की एसेट भी नहीं है, वो कंपनी मार्केट में दो तीन हज़ार रुपये का उसका शेयर ट्रेड कर रहा है, जो कि वर्थ नहीं है, वो बिल्कुल गलत प्राइस है, क्योंकि वो डिमांड और सप्लाई से आई है, डिमांड बढ़ गई है, किसी दिन वो एकदम से शेयर बेचेंगे, प्राइस वापस गिर के खत्म ही हो जाएगी। समझ में आई? यानी मार्केट में जो प्राइस है वो फेयर वैल्यू को रिफ्लेक्ट नहीं कर रही है। आप क्या इस कंपनी के लिए वो दो तीन हज़ार रुपये जितना पर शेयर दे, देना चाहोगे, जो कंपनी एकदम बर्बाद है? तो मार्केट में जो प्राइस है वो कभी भी फेयर वैल्यू को रिफ्लेक्ट नहीं करती है, वो डिमांड सप्लाई से आती है, तो मार्केट प्राइस एक सही मेजर नहीं है। तो सर मार्केट बेस्ड मॉडल में बहुत गलतियां हैं, इसको सुधारने के लिए नया मॉडल आया असेट बेस्ड मॉडल। नया मॉडल आया asset based model. Sir asset based model क्यों आया? क्योंकि हमने अभी बात करी मार्केट प्राइस में क्या है, किसी कंपनी की जिसकी असेट भी नहीं है उस कंपनी का शेयर भी हाई प्राइस पे हो सकता है, तो सही वैल्यू नहीं देगा। तो सर एक काम करते हैं ना, फिर हम कंपनी की असेट को ही बेस बना के उसकी वैल्यूएशन कर लेते हैं। अगर हमें किसी कंपनी का वैल्यूएशन करना है तो हम उसकी असेट को ही बेस बना लेते हैं, हम उसकी असेट्स का ही बेस बना लेते हैं, असेट्स को बेस बना के हम वैल्यूएशन कर लेते हैं। हमने जो कमी थी वो दूर करनी चाहिए। पूरा स्ट्रक्चर में ही मिलेगा आपको ये चैप्टर, हर चैप्टर में स्ट्रक्चर में ही पढ़ाता हूँ, वही चीज़ इस चैप्टर में है। तो इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बस ये है, ये आपको लिंक करना आना चाहिए। तो sir asset based model, asset based model में पहला मेथड है नेट असेट वैल्यू मेथड, जिसे आप बुक वैल्यू मेथड भी बोलते हो। सर नेट असेट का मतलब क्या होता है? नेट असेट वैल्यू पता कर लो। नेट असेट वैल्यू का मतलब है total assets minus total liabilities. Company की टोटल असेट ले लो और उस कंपनी की जितनी भी लाइबिलिटीज है टोटल लाइबिलिटीज लेस कर दो, तो सर वही होंगी नेट असेट, जिसे आप बुक वैल्यू के नाम से भी जानते हो, नेटवर्थ भी बोलते हो। बेसिक्स ऑफ AFM में चले जाओ, टोटल असेट्स में से टोटल लाइबिलिटीज माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा sir? Net worth, book value. इसी वजह से इसे बुक वैल्यू मेथड भी बोला जाता है। तो सर नेटवर्थ या बुक वैल्यू तो सर इक्विटी वालों की होती है, हाँ, तो यानी इस मेथड से वैल्यू क्या आएगी? इक्विटी की वैल्यू आएगी। आपका बस कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, आप खुद बता दोगे कि ये मेथड कौन सी वैल्यू देने वाला है। तो ये मेथड देगा Value of Equity. तो Value of Equity ये मेथड कैसे देगा? नेट असेट्स को बुक वैल्यू पे लेना है, यानी नेट असेट निकालने का तरीका क्या है, नेटवर्थ निकालने का तरीका total asset minus total liability. एक दूसरा शॉर्टकट भी है, share capital plus reserve and surplus. Equity share capital plus reserve and surplus करोगे तो भी सेम चीज आएगी ना। आप सोच रहे हैं एक बार, ये मैंने बेसिक में आपको बताया हुआ है। ये मेरी बैलेंस शीट है जिस कंपनी का मुझे वैल्यूएशन करना है। तो इस कंपनी की लाइबिलिटी साइड में इक्विटी आ रही है, डेट आ रही है, अदर लाइबिलिटी, तो इधर असेट। तो नेट असेट्स का मतलब total assets minus total liability. Total मतलब डेट प्लस अदर जितनी भी लाइबिलिटीज है सब सब लेस कर दो तो सर बचेगा क्या? इक्विटी वालों की वैल्यू। इक्विटी की वैल्यू यानी share capital plus reserve and surplus. Reserve and surplus हमेशा इक्विटी के साथ रहता है, रिजर्व पे हमेशा हक ओनर यानी इक्विटी वालों का रहता है, ये बताया हुआ है आपको बेसिक्स के टाइम पे बता दी थी, वो चीज दोबारा अपन रिपीट नहीं करते बस। तो equity share capital plus reserve and surplus. बस एक एक्स्ट्रा पॉइंट ध्यान रखना है, वैल्यूएशन, BUSINESS VALUATION के पर्पज से असेट बेस्ड मॉडल लगाओगे तो इसमें से आपको माइनस करनी है, अगर उस कंपनी में कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी है तो, कोई कंटिंजेंट लाइबिलिटी है तो वो भी यहाँ पे माइनस कर देनी है। सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, ध्यान से सुन लेना रीजन। जब मैं रिलायंस को खरीदने पहुंचा तो मुझे उसकी वैल्यू पता करनी है, नेट असेट वैल्यू मेथड लगाया, उसकी बैलेंस शीट में जो टोटल असेट्स आ रही थी उसमें से मैंने टोटल लाइबिलिटीज हटा दी, ठीक है सर। फिर मेरी नजर गई उस कंपनी की बैलेंस शीट के नीचे एक फुट नोट था, फुट नोट में कंटिंजेंट लाइबिलिटी दिख रही थी। वो लाइबिलिटी बैलेंस शीट में नहीं आती कभी भी कंटिंजेंट, ये तो आपको पता होगा अगर आप फाइनल के स्टूडेंट हो, और अगर ये भी नहीं पता तो तो फिर बहुत गड़बड़ वाली बात है, दिक्कत आएगी आपको। तो कंटिंजेंट लाइबिलिटी फुट नोट में थी, तो मेरी जैसे ही नजर गई, मैंने सामने वाले को बोला देख यार तेरी बुक्स में कंटिंजेंट लाइबिलिटी आ रही है, अभी एक्चुअल लाइबिलिटी नहीं है, पर इन फ्यूचर अगर ये एक्चुअल लाइबिलिटी में कन्वर्ट हो गई तो मेरे तो नुकसान हो गया ना, मेरे को तो लाइबिलिटी पे करनी पड़ जाएगी, क्योंकि तेरी कंपनी में खरीद लूंगा तो लाइबिलिटी भी मेरी हो गई। समझ में आई बात? तो सर एक काम कर, इस कंटिंजेंट लाइबिलिटी को आज ही के दिन तू एक्चुअल लाइबिलिटी मान, एक्चुअल लाइबिलिटी की तरह ट्रीट करके तो इसमें से माइनस कर, ठीक है, एक्चुअल लाइबिलिटी की तरह। भाई हम सारी लाइबिलिटीज माइनस करते हैं ना टोटल असेट्स में से, तो कंटिंजेंट लाइबिलिटी को भी एक्चुअल लाइबिलिटी मान के आपको यहाँ माइनस करना पड़ेगा अगर क्वेश्चन में कुछ दे रखी है तो, बस ये ध्यान रखना।
तो ये हो गया sir asset based model, net asset value method. इतना आसान सा मेथड देख लो अब क्या है इस चैप्टर में, कुछ नहीं है। अगर लॉजिकली सही तरीके से पढ़ो तो सब कुछ आसान है, वरना टफ बनाना चाहो तो आप हर चीज़ को टफ बोल दो, आपका मन करता है कि मैं तो इस कोर्स को टफ बोल दूँ तो मेरे को खुशी मिलती है, जो लोग करते हैं अपने सेटिस्फेक्शन के लिए, जबकि बाहर से उसको कभी सीए बनने का सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता ये सब करने के चक्कर में, तो वो आपकी मर्जी है। तो ये आ गया मेथड, बस कंप्लीट इसी के बेस पे क्वेश्चन होता है। अब देखिए नेक्स्ट मेथड पढ़े, उससे पहले सर इस मेथड की कमी की बात करते हैं। मैंने बोला हर मेथड में कमी है, तो sir net asset value method या बुक वैल्यू मेथड में क्या कमी है? सर इसमें बहुत बड़ी कमी है। कमी क्या, आप जो नेट असेट्स ले रहे हो यानी टोटल असेट ले रहे हो, उनको हिस्ट्रिकल कॉस्ट बैलेंस शीट में जितने अमाउंट पे आ रही है वो ले रहे हो। मैं मैं तो बुक्स का अमाउंट उठा रहा हूँ ना, तभी तो इसे हम बुक वैल्यू बोलते हैं। तो मैं तो बुक्स में असेट जिस अमाउंट पे आ रही है वो उठा रहा हूँ, तो सर हिस्ट्रिकल कॉस्ट क्यों उठा रहे हो? बुक्स जो असेट्स है उनकी मार्केट वैल्यू में कुछ चेंज हुआ होगा, मार्केट वैल्यू के बेसिस पे लो ना, क्योंकि आज के दिन अगर मान लो इन असेट को बेचना पड़े तो क्या पैसा मिले वो कंसिडर करना ज़्यादा बेटर है कि बुक्स वाली वैल्यू वो कंसिडर करो जो आज के दिन बेचने पे पैसा मिले, भाई वही तो एकदम रियल फेयर वैल्यू को रिफ्लेक्ट करेगा। तो सर उस तकलीफ को दूर करने के लिए नया मेथड आया असेट बेस्ड मॉडल में, नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड, जिसे आप लिक्विडेशन वैल्यू मेथड भी बोलते हो, कि भाई इस असेट से आपका रियलाइज कितना पैसा कर लोगे वो काम में लो, यानी लिक्विडेशन वैल्यू की बेचने पे क्या पैसा मिल जाएगा, एक तरीके से मार्केट प्राइस की बात चल रही है। तो सर इस मेथड से भी वही Value of Equity आएगी, बेसिक लॉजिक तो वही है, नेट असेट्स यानी total asset minus total liability लेनी है, लेकिन किस पे, रियलाइजेबल वैल्यू पे। ध्यान रखना लाइबिलिटी की रियलाइजेबल वैल्यू सेम ही होती है जो बुक वैल्यू है, असेट्स की अलग होती है रियलाइजेबल वैल्यू, ठीक है। लाइबिलिटी तो बुक्स में अगर 100 करोड़ की लाइबिलिटी दिखा रहा हूँ तो यानी 100 करोड़ ही पे करना है, बात खत्म। लेकिन असेट की वैल्यू हिस्ट्रिकल कॉस्ट पे होती है बुक्स में, जिसको आपको फेयर वैल्यू पे लेना है, बस यही बोलता है ये मेथड। तो यानी इसमें आप पता है क्या करोगे, आप सबसे पहले बुक वैल्यू पे जो नेट असेट आ रही है ना वो उठा लो बैलेंस शीट में, यानी एज it is ये जो आपने किया था ना equity share capital plus reserve and surplus minus contingent liability, ये एज it is ले लो सबसे पहले तो, यानी बुक वैल्यू में आ गई नेट असेट्स, बुक वैल्यू पे अपन ने ले ली। अब हमें इसे फेयर वैल्यू पे करना है, रियलाइजेबल वैल्यू पे करना है। तो अब आप देखो बुक्स में कोई ऐसी असेट है क्या जिसको बेचने पर जिसको बेचने पे आपको एक्स्ट्रा अमाउंट रियलाइज होगा बुक वैल्यू से ज़्यादा। मान लीजिए कोई एसेट बुक्स में आ रही थी हंड्रेड रुपीज़ की और उसे अगर मैं आज के दिन बेचने जाऊँ तो वन फिफ्टी रुपीज़ रियलाइज होंगे। सर फिफ्टी रुपीज़ ज़्यादा मिलेंगे बुक वैल्यू से, तो सर इसमें फिफ्टी रुपीज़ का अमाउंट एक्स्ट्रा जो है वो ऐड कर दो, क्योंकि हम बुक वैल्यू पे तो नेट असेट ले चुके हैं, जो एक्स्ट्रा अमाउंट रियलाइज होगा बुक वैल्यू से ज़्यादा असेट पे वो ऐड करो। असेट का बैलेंस बढ़ेगा तो भाई नेटवर्थ बढ़ेगी ना, बात खत्म। इसके अलावा कोई ऐसी असेट है जिसको बेचने पे आपको बुक वैल्यू से कम अमाउंट रियलाइज होने वाला है, लेस अमाउंट रियलाइज होने वाला है, तो सर जो लेस अमाउंट रियलाइज होने वाला है ना उतना अमाउंट आप लेस करो। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई असेट मेरी बुक्स में हंड्रेड रुपीज़ की आ रही है और उसको अगर मैं आज के दिन बेचने जाऊँ तो एट्टी रुपीज़ ही मिलेगा बेचने पे, तो सर ट्वेंटी रुपीज़ कम मिलेंगे ना, तो इसमें ट्वेंटी रुपीज़ लेस करो। बुक्स में वो असेट हंड्रेड पे आ रही थी, आनी एट्टी पे चाहिए थी, वो लेस करो। तो बस इस मेथड से भी आपको Value of Equity मिल जाएगी, बहुत आसान से मेथड थे। और इसी के साथ असेट बेस्ड मॉडल भी कंप्लीट। आप खुद देख लो क्या ही था इसमें, एकदम आसान है।
तो बस यही पॉइंट है इसके अंदर, इस चैप्टर में आप लॉजिकली समझिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये पॉइंट भी अपना कंप्लीट हो गया। अब इस पॉइंट के बाद net realisable value, net realisable value मैंने आपको समझाया है। तो सर अब इस इस वाले मेथड में क्या कमी है जिससे कि हमें और मेथड पे जाना पड़ा, क्योंकि आगे और भी मेथड है। तो नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड में भी एक बहुत बड़ी कमी है, बहुत बड़ी कमी है, बहुत मेजर कमी है, जिसको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ, उससे आपको एकदम आसानी से आप लिंक कर पाओगे। मैं अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट की बात करता हूँ, AIR1CA institute. मान लीजिए मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट है, इसका आप बिजनेस वैल्यूएशन करना चाहते हो क्योंकि आपका मन कर रहा है कि आप AIR1CA institute को खरीद लो। तो आपने लगाया नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड। आपने बोला सर मार्केट प्राइस तो बेकार है, हम तो असेट बेस्ड मॉडल लगाएंगे, वो भी मार्केट वैल्यू के according net realisable value method. आपकी नेट असेट्स के बेसिस पे वैल्यू निकालते हैं। आपने वैल्यू निकाली, आपने वैल्यू निकाली तो पता आपने क्या निकाली? मेरे बिजनेस में बताओ असेट क्या होंगी? मेरे बिजनेस में सर एक राइटिंग पैड होगा, एक पीसी होगा, कैमरा होगा, और क्या ही असेट है मेरे बिजनेस में? मेरे बिजनेस की तो यही लिमिटेड असेट है। तो आपने वैल्यू कैलकुलेट करी डेढ़ दो लाख रुपए, हद मार के मान लो दो लाख रुपए, ठीक है, इससे ज़्यादा तो वैल्यू नहीं है असेट्स की। तो आपने बोला सर हमने नेट रियलाइजेबल वैल्यू मेथड लगाया है आपके बिजनेस के लिए और आपके बिजनेस की दो लाख रुपए वैल्यू बन रही है, टू लाख रुपीज़। तो आप ये लीजिए टू लाख रुपीज़ और ये बिजनेस हमारे नाम कर दीजिए। मैं बोलूँगा भाई हाथ जोड़े तुम्हारे आगे, नहीं करना मुझे। दो लाख रुपए मेरे बिजनेस की जो भी वैल्यू है, पर दो लाख रुपए तो नहीं है, इतना आपको भी पता है और मुझे भी पता है। दो लाख रुपए का तो मेरे बिजनेस में डेली खर्चा ही हो जाता है, इतने तो एक्सपेंसेस हो जाते हैं, तो भाई रहने दे। समझ में आई बात? तो सर मिस्टेक कहाँ करी आपने? सर आपने मिस्टेक ये करी कि आपने मेथड गलत चूज करा, क्योंकि मेरा जो बिजनेस है ना, मेरा बिजनेस ऐसा बिजनेस है, कुछ ऐसे बिजनेसेस होते हैं जिनमें असेट्स कम होती है, लिमिटेड असेट्स में होती है, पर उन बिजनेस में इनकम या अर्निंग जनरेटिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। कुछ ऐसे बिजनेसेस होते हैं जिनके असेट्स तो बहुत लिमिटेड होती हैं, पर उन बिजनेसेस में इनकम या अर्निंग जनरेट करने की कैपेसिटी ज़्यादा होती है, और मैंने वही चीज़ को कंसीडर नहीं किया। Asset Based Model सिर्फ असेट्स को कंसीडर करता है बिजनेस के, लेकिन उसकी इनकम या अर्निंग जनरेट करने वाली कैपेसिटी को तो कंसीडर करता ही नहीं। भाई मेरे कोचिंग वाले बिजनेस में मेरी असेट्स तो लिमिटेड है, पर मेरी जो इनकम या अर्निंग जनरेट करने वाली कैपेसिटी है जिसके बेसिस पे मेरा वैल्यूएशन होना चाहिए था, उसको तो कंसीडर किया ही नहीं। मेन फैक्टर तो वही है ना कि मेरे बिजनेस में इनकम या अर्निंग कितनी जनरेट कर रहा हूँ। असेट्स तो है ही नहीं मेरे बिजनेस में, असेट स्पेसिफिक बिजनेस तो है ही नहीं मेरा कि जहाँ असेट से मेरा बिजनेस चलता हो। समझ में आई बात? तो सर ये मेथड मेरे लिए अप्लाई नहीं हो सकता, ये कमी थी इस मेथड की। तो सर इसको दूर करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? नेक्स्ट मॉडल इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल। ठीक है भाई, इसमें कमी थी, इनकम या अर्निंग के बेस पे हम वैल्यूएशन नहीं कर रहे थे, तो नेक्स्ट मेथड ले लो। अब आप नेक्स्ट मॉडल बना दिया इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल। मार्केट में नए नए लोग आते हैं, अपनी थियरी देते हैं, वो देखते हैं कि एग्जिस्टिंग थ्योरी में क्या कमी है, उसके अकॉर्डिंग वो अपनी नई थियरी बना देते हैं। तो कुछ लोग आए, उन्होंने बोला लो इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल पे वैल्यूएशन कर लो।
तो आप देखते जाओ, हर एक चीज़ मैं लिंक करवा रहा हूँ आपको। पहले मार्केट प्राइस से चालू किया, उसमें कमी क्या थी, असेट को बेस बनाना चाहिए भाई, असेट बेस्ड मॉडल पे आए। उसमें कमी पता चली कि इनकम को बेस बनाना चाहिए, तो हम इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल पे आए। तो हर एक चीज़ स्ट्रक्चर में है। तो यहाँ पे मैं चाहे दो मिनट लूंगा, लेकिन आपको बता रहा हूँ ये स्ट्रक्चर में जिस तरीके से दे रहा हूँ ना, बस यही फॉलो करना आप। ये फॉलो करोगे तो कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए बार बार बोलता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट नोट्स होते हैं, ये आप फॉलो कर लो तो कभी भी कोई क्वेश्चन में गलती नहीं करोगे। कंसेप्ट नोट्स याद करो। कुछ स्टूडेंट्स की आदत होती है डायरेक्ट क्वेश्चंस करने की, तो डायरेक्ट क्वेश्चन करने की आदत है ना, उसको बदल दो। यूट्यूब पे इस फलाना का वीडियो देखा, उसने क्वेश्चन सॉल्व करा दिया, खुश हो गए कितने फ्री में क्वेश्चन सॉल्व करा दिया। वो फेल करा रहा है फ्री में और कुछ नहीं कर रहा, क्योंकि उसके चक्कर में क्या होता है, वो क्वेश्चन सॉल्व करा देता है एक आधे, अब वो एज it is आ गया तो छाप दोगे और थोड़ा सा भी पॉइंट एडजस्ट किया, बस हो गई दिक्कत। और फिर वही आके बोल देंगे पाँच हज़ार क्वेश्चन कैसे करे, दस हज़ार कैसे करे, फिर आपको बोलेगा हाँ पेपर टफ आ गया, और फिर मैं बोलूँगा पेपर ईजी आया, क्योंकि मेरे को तो मालूम है कि पेपर नॉर्मल है। तो वो आपकी गलती है, आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जब तक आप अपनी गलती एक्सेप्ट नहीं करोगे ना, तब तक अपन आगे नहीं बढ़ सकते। तो अपनी गलती एक्सेप्ट करना स्टार्ट करो, अपने आप आप लाइफ में आगे बढ़ोगे। तो कंसेप्ट पढ़ना स्टार्ट करो, कोई भी क्वेश्चन कभी गलत होगा ही नहीं आपका, इनसे बाहर आ ही नहीं सकता। इसीलिए बहुत मेहनत से बनाए जाते हैं कंसेप्ट नोट्स। आज देखो हर एक चीज़ स्ट्रक्चर से देता हूँ मैं आप लोगों को, और ये कंसेप्ट नोट्स की मैं गारंटी दे रहा हूँ। आपको लगेगा कि मैं थोड़ी अपनी बड़ाई कर रहा हूँ, पर मैं आपको बता दूँ यहाँ मेहनत लगी है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, और आप लोगों का भला हो जाए इसलिए बोल रहा हूँ। ये कंसेप्ट नोट्स मैं बता रहा हूँ, इस चैप्टर के नोट्स बनाने में जितनी रिसर्च और मेहनत लगी ना, किसी में नहीं लगी होगी। बाकियों में भी टाइम लगा, हर चैप्टर में दो दो तीन तीन महीने लगे हैं मुझे नोट्स बनाने में, दिन रात दस बारह घंटे जागता था मैं। इस चैप्टर में तो मेरे को नोट्स बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगा, इतनी रिसर्च लगी है, क्योंकि इस चैप्टर का मार्केट में जो लोग एक्चुअल में बिजनेस वैल्यूएशन करते हैं उनको प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं पता कि किस तरीके से चीज़ें वर्क कर रही है। बस उनको मालूम है कैलकुलेशन कैसे करनी है, पर स्ट्रक्चर उनको भी नहीं पता। तो ये जो नोट्स दिए ना, मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कहीं आपको मिल जाए तो ना मॉड्यूल में ना ही कोई और आपको दे पाएगा। और बस मैं मिक्स करवाते रहेंगे, ये value of equity, value of firm, इसमें ये कर दिया इंस्टीट्यूट ने गलत कर दिया, कोई इंस्टीट्यूट गलत नहीं करा, बस हमारा पढ़ने का तरीका गलत रहता है, इसलिए हम बस सारा ब्लेम इंस्टीट्यूट पर डाल देते हैं। हर जगह इंस्टीट्यूट गलत नहीं होता, एक दो जगह होता है जो मैं भी बताऊँगा और वो आप लॉजिकली खुद भी वेरीफाई कर पाओगे। समझ में आई बात? तो स्ट्रक्चर से पढ़ो, नोट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर सब कुछ क्रक्स है। कुछ ऐसी फैकल्टीज भी है मार्केट में जिन्होंने तो कॉपी भी करे हुए हैं मेरे नोट्स। मतलब एफ मैं बात कर रहा हूँ इस चैप्टर के सब्जेक्ट का जो प्रीवियस बैच था मेरा, उस बैच के दो फैकल्टीज ने तो डिट्टो नोट्स छापे हुए, बस मैं उनका नाम नहीं लूँगा, ऐसे हाल है उनके कि बस छाप दिए और बच्चों का चलो भला हो रहा है, लेकिन बोल तो दें कि आपके नोट्स यूज़ में ले रहे हैं। मेहनत लगती है, बुरा लगता है, मैंने टाइम दिया, आप भी टाइम दे के मेहनत करो, मेहनत होती नहीं है, रिजल्ट चाहिए, वो मिलेगा कैसे फिर, स्टूडेंट तो कैसे जाएगा, ठीक है। वही वाली चीज़ है कि आप लोग भी मेहनत करोगे तो आपको भी रिजल्ट मिलेगा। बिना मेहनत आप सोचो कि डायरेक्टली बस शॉर्टकट से मैं दो तीन क्वेश्चन ये रट के चला जाऊँ, ये कोई यूट्यूब पे सॉल्व करा रहा है वो देख के चला जाऊँ पास हो जाऊँगा, नहीं, कोई मतलब नहीं है, फिर पढ़ना बेकार है। फिर क्या आपका पेपर जरा सा भी ऊपर नीचे हुआ, टफ टफ पेपर करने लग जाओगे। टफ पेपर अगर आपको देखना है ना तो चार पाँच साल पहले के पेपर जाके देखना, और वो पेपर जब उठाओगे ना तब मालूम पड़ेगी असलियत क्या होते थे टफ पेपर। आज के टाइम पे तो कुछ नहीं आते पेपर का लेवल, ठीक है। आगे बात करते हैं हम अपन इस टॉपिक पे अपने आते हैं।
देखिए अब इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल्स के अंदर सबसे पहला है dividend growth model. Dividend growth model जो है ये आपको वैल्यू देगा। अब इस मॉडल से आप वैल्यू कैसे निकालोगे? हमें अपनी इनकम या अर्निंग्स को बेस बनाने की बात करें, इनकम या अर्निंग्स को बेस बनाना है तो सर मैं अगर किसी कंपनी के इक्विटी शेयर में पैसा डालूँ तो मेरे दिमाग में अर्निंग्स के नाम पे एक ही चीज आती है, डिविडेंड। तो सर एक काम करता हूँ, फ्यूचर में जो डिविडेंड मिलेगा उसके बेसिस पे वैल्यूएशन कर लेता हूँ। डिविडेंड ग्रोथ मॉडल याद करिए, सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में भी सेम मॉडल था, बस वहाँ डिटेल में था कांस्टेंट ग्रोथ वाला, एक वेरिएबल ग्रोथ वाला, एक टाइम तक एक फिक्स ग्रोथ, फिर अलग एक फिक्स ग्रोथ जिंदगी भर, इस तरीके से अपन ने देखा था। तो वही चीज यहाँ पे आ रही है, वही फॉर्मूला है जो हमने सिक्योरिटी वैल्यूएशन में देखा था, डिट्टो वही मॉडल है, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। तो आप सोचो डिविडेंड किस पे मिलता है, इक्विटी शेयर्स में, यानी यहाँ पे जब आप वैल्यूएशन करोगे तो किसकी वैल्यू मिलेगी, Value of equity. भाई हम अर्निंग्स को बेस बना रहे हैं तो मेरे दिमाग में आया कि इक्विटी शेयर खरीदूंगा तो अर्निंग्स पे डिविडेंड मिलेगा, तो चलो डिविडेंड के बेस पे वैल्यू पता कर लें, और किसी कंपनी से डिविडेंड मिलेगा तो यानी इक्विटी की वैल्यू, तो इक्विटी की वैल्यू पता कर रहे हो। बस यहाँ पे केवल एक ही अजम्पशन वाला पढ़ना है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में अलग पर्पज से अपन ने पढ़ा था इसलिए ज्यादा मेथड थे। तो यहाँ पे आपको कौन सी अजम्पशन पढ़नी है, कांस्टेंट ग्रोथ वाली, जिंदगी भर एक फिक्स ग्रोथ रेट के साथ डिविडेंड मिलता रहेगा। सर पीवी वाला कंसेप्ट लगाओ, यहाँ पे पीवी वाला कंसेप्ट पूरा अप्लाई होगा जो बेसिक्स ऑफ AFM में पढ़ाया था और सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी रिवाइज कराया था, क्योंकि वहां पे भी उसकी एप्लीकेशन आ रही थी। बेसिक्स ऑफ AFM में अगर पीवी नहीं पढ़ रखा तो कोई मतलब की बात नहीं है, यहाँ पे अपन डिटेल में उसका लिंकेज की बात नहीं करेंगे कि ये फॉर्मूला बना क्यों। अगर किसी का डाउट आ रहा है फॉर्मूला बना क्यों, तो मेरा पीवी वाला जो बेसिक्स का चैप्टर है, बेसिक्स का लेक्चर है सबसे पहला एफएम का, वो लेक्चर देखना तो क्लियर होगा ये आपको। तो सर फ्यूचर में डिविडेंड मिलेगा तो ऐसे केस में आपको क्या करना होता है, कांस्टेंट ग्रोथ के साथ पीवी कैसे करते हो, first perpetual cash flow divided by discounting rate minus growth rate. First perpetual cash flow क्या होगा, dividend at the end of first year, expected dividend at the end of first year जिसे डी वन बोलते हैं, divided by discounting rate. Sir cash flow किसका है, इक्विटी वालों का, तो डिस्काउंटिंग रेट भी इक्विटी की होगी जिसे आप केई बोलते हो कि इस इक्विटी वालों में क्या रिटर्न चाहिए, इक्विटी शेयर होल्डर्स को क्या रिटर्न चाहिए, रिक्वायर्ड रिटर्न, जो कि केई आप निकालते हो, जिसे कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से कॉस्ट ऑफ इक्विटी भी बोला जाता है, ये मैंने आपको समझाया हुआ है, माइनस ग्रोथ रेट। तो डी वन गिवन होगा, नहीं हो तो D zero one plus G कर लो आप। जी यानी ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट कौन सी लोगे, देखो ग्रोथ रेट आफ्टर मर्जर या एक्विजिशन के बाद वाली आपको लेनी है। इसका मतलब क्या है, ध्यान से सुनना। देखिए जो कंपनीज है, मान लीजिए सामने रिलायंस लिमिटेड है, आज के दिन रिलायंस लिमिटेड 15% पर एनम से ग्रो कर रही है, पर मैंने सोचा जैसे ही मैं उसे अपना बना लूंगा ना, मेरे अंदर इतना दिमाग है जो उसके एग्जिस्टिंग मालिक में भी नहीं है, सोचो इतनी मेरे अंदर काबिलियत है, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। तो जैसे ही मैं उसे अपना बना लूंगा ना, उसके अगले दिन से ही रिलायंस में 18% पर एनम की ग्रोथ आने लगेगी। अभी कितनी आ रही है, 15% पर एनम, लेकिन जैसे ही मैं खरीद लूंगा 18% पर एनम की ग्रोथ आने लगेगी। तो सर जब आप वैल्यूएशन करोगे ना, तो इस फॉर्मूला में ग्रोथ आप कौन सी लोगे, आफ्टर मर्जर आपको कौन सी ग्रोथ मिलने वाली है। भाई सिंपल सी बात है, मैं वैल्यू पता कर रहा हूँ एक्विजिशन के पर्पज से, ठीक है, तो यानी वैल्यू एक्विजिशन के पर्पज से पता कर रहा हूँ, तो जो फ्यूचर में कैश फ्लो मिलेगा वो तो मेरे एक्विजिशन मर्जर होने के बाद ही तो मिलेगा।
ये जो फ्यूचर का डिविडेंड होगा वो मर्जर होने के बाद का ही तो होगा, तो सर उस टाइम की ग्रोथ रेट काम में लो ना, इस कैश फ्लो में तो फ्यूचर की ग्रोथ रेट ही तो लेनी है, तो ग्रोथ रेट आफ्टर मर्जर या एक्विजिशन आपको लेनी है, बस ये ध्यान रखना है। क्वेश्चन में दो ग्रोथ रेट दे तो कौन सी लोगे, आफ्टर मर्जर वाली। तो केई यानी कॉस्ट ऑफ इक्विटी, यानी यूजिंग सीएपीएम इन्वेस्टर को क्या रिटर्न चाहिए, जो कि आप RF plus beta of equity RF minus RF से निकालते हो, भाई इन्वेस्टर को जो रिटर्न चाहिए कंपनी के लिए वही कॉस्ट है, तो फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहेगी। पर सर क्वेश्चन में आपको केई दे नहीं रखी और ना ही सीएपीएम का डेटा दे रखा, अब क्या करें सर, क्वेश्चन गलत है क्या नहीं। अब आपके पास सेकंड प्रायोरिटी है, दूसरे तरीके से आप निकालोगे कॉस्ट ऑफ इक्विटी, और ये दूसरा तरीका जो है ना ये भी अपने सिक्योरिटी वैल्यूएशन चैप्टर में पढ़ा है और वो इसी फॉर्मूला से आया है, ये जो सेकंड प्रायोरिटी में मैंने फॉर्मूला लिखा है। क्या फॉर्मूला है, D one divided by current market price multiply by hundred plus G, और यहाँ पे जो जी यानी ग्रोथ रेट होगी वो करंट ग्रोथ रेट होगी कंपनी की। ध्यान से सुनना यहाँ पे क्या हो रहा है सेकंड प्रायोरिटी वाले में। केई का मतलब कंपनी की कॉस्ट क्या आ रही है इक्विटी के ऊपर, ये है केई का मतलब, यानी कंपनी जो इक्विटी से पैसा ले रखी है उस पर कॉस्ट क्या आ रही है, उस पर कॉस्ट क्या आ रही है। तो सर कंपनी के जो आज के दिन मार्केट प्राइस है शेयर की, कोई भी इन्वेस्टर अगर मान लो शेयर में पैसा डालेगा आज की मार्केट प्राइस पे डालेगा और उसको डिविडेंड के नाम पे क्या मिलेगा, डी वन मिलने वाला है हर साल, यही तो मिलने वाला है। तो डी वन किस पे मिलेगा, इन्वेस्टमेंट क्या होगा, करंट मार्केट प्राइस मिलेगा क्या डी वन, तो D one by current market price. Company के लिए तो करंट मार्केट प्राइस जितना पैसा आएगा और जाएगा क्या डिविडेंड, तो यही तो कंपनी के लिए खर्चा है। तो D one divided by current market price into hundred, D one कैसे आएगा, D zero one plus G करके, plus growth rate. Growth rate plus क्यों करी, कंपनी के लिए खर्चा निकाला, पर ये खर्चा हर साल एक फिक्स ग्रोथ रेट के साथ बढ़ा बढ़ा के देना है ना, क्योंकि कंपनी हर साल एक फिक्स ग्रोथ रेट के साथ डिविडेंड देगी, ऐसा हमारी अजम्पशन है इस मॉडल के अंदर। समझ में आई? तो यहाँ पे सर करंट ग्रोथ रेट ही क्यों काम में ले रहे हैं, आफ्टर मर्जर वाली क्यों नहीं? क्योंकि सर हम करंट कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकाल रहे हैं। भाई कंपनी की जो करंट मार्केट प्राइस आ रही है शेयर में, वो बताओ कैसे आ रही होगी? जो ट्रेडर लोग हैं वो डिमांड सप्लाई कर रहे थे, तो उन लोगों को थोड़ी ना पता है कि अभी इस कंपनी का मर्जर होने वाला है, ये ये कंपनी का मर्जर हो गया, अभी तो कोई मर्जर हुआ नहीं, अभी तो प्रोसेस चल रहा है। तो उन लोगों के मन में तो जो एग्जिस्टिंग 15% पर एनम, 15% पर एनम वाली ग्रोथ रेट ही है उनके दिमाग में, तो उन लोगों को थोड़ी पता है कि इसको कोई ऐसा बंदा खरीदने वाला है जो 18% पर एनम की ग्रोथ रेट कर देगा, वो तो केवल मुझे पता है। तो वो लोग तो 15% पर एनम की ग्रोथ रेट ही सोच रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग ही मार्केट प्राइस आ रही है मार्केट में, वरना 18% के अकॉर्डिंग जैसे मर्जर अनाउंस हो जाएगा ना तो मार्केट में देखना मार्केट प्राइस भी बदलती है, वो सब रीजंस होते हैं जो अपने सिक्योरिटी एनालिसिस इन सब में बहुत डिटेल में डिस्कशन किया है इनका। तो इसलिए यहाँ पे केई निकालने के पर्पज से आप करंट ग्रोथ रेट लोगे और जब वैल्यूएशन करना होगा तो ग्रोथ रेट आफ्टर मर्जर लोगे। डिटेल में बाकी लेक्चर में पूरा आपको प्रूफ भी करके दिखाया हुआ है, तो उस पर आपको अभी जाना नहीं है रिवीजन के अंदर। अब देखिए इसमें एक और चीज़ बताऊं, इस फॉर्मूला से इक्विटी की वैल्यू आएगी क्योंकि हम अर्निंग्स इक्विटी वालों के डिविडेंड ले रहे हैं तो इक्विटी की वैल्यू आएगी, फर्म की वैल्यू निकाली है तो बेसिक इक्वेशन में चले जाना है इस इक्विटी की वैल्यू को लेके, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस फॉर्मूला में एक स्पेशलिटी और है, इस फॉर्मूला में अगर डी वन आपने पर शेयर ले लिया तो directly value of equity per share मिलेगी, और अगर इस फॉर्मूला में आपने डी वन जो है वो टोटल लिया तो आपको Value of Equity टोटल मिल जाएगी। सिंपल सी बात है, बस ये आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम में जो भी पूछा हो, पर शेयर पूछा हो तो डिविडेंड पर शेयर ले लेना, और टोटल पूछा हो तो डिविडेंड टोटल अमाउंट ले लेना, तो Value of Equity भी टोटल आ जाएगी। ये हो गया आपका डिविडेंड ग्रोथ मॉडल कंप्लीट।
सर डिविडेंड ग्रोथ मॉडल समझ में आ गया, अर्निंग बेस्ड मॉडल था, तो इस मेथड में क्या कमी है जिसकी वजह से हम अगले मेथड पे जाएंगे? सर इस मेथड में भी बहुत अच्छी बड़ी कमी है जो कि आप खुद भी पहचान सकते हो। आप देखो, मैं कंपनी को खरीदने की बात कर रहा हूँ, ठीक है, मैं कंपनी को सामने वाले को खरीदने की बात कर रहा हूँ, उस कंपनी को अपना बनाने की बात कर रहा हूँ। जब कंपनी अपनी हो जाएगी, वो कंपनी अपनी हो जाएगी तो बताओ क्या मैं ये टुच्चा डिविडेंड पे नजर डालूंगा कि उस कंपनी की पूरी अर्निंग्स पे नजर डालूंगा? आप सोचो, मैं कोई छोटा मोटा ट्रेडर इन्वेस्टर नहीं हूँ जो केवल डिविडेंड देखूं। ये काम तो सिक्योरिटी वैल्यूएशन में होना चाहिए था जब आपका इन्वेस्टमेंट नॉर्मल इन्वेस्टमेंट पर्पज हो। अभी मेरा नॉर्मल इन्वेस्टमेंट पर्पज नहीं है, अभी तो पर्पज है उस कंपनी को अपना बनाना। सर कंपनी अपनी बना लोगे तो उस कंपनी की पूरी अर्निंग्स ही मेरी है, उस कंपनी की पूरी अर्निंग्स पे ही मेरा हक होना चाहिए, केवल डिविडेंड पे थोड़ी ना हक होगा, पूरी अर्निंग्स पे मेरा कंट्रोल होगा, पूरी अर्निंग्स पे मेरा हक होगा। तो सर आप यहाँ डिविडेंड क्यों डिविडेंड के बेस पे वैल्यू निकालो, पूरी अर्निंग्स के बेस पे वैल्यू निकालो। इसलिए बस next method earning based model में earnings capitalisation method, earnings capitalisation method. Sir पूरी अर्निंग्स को कैपिटलाइज करो, डिविडेंड को कैपिटलाइज मत करो। कैपिटलाइज करने का मतलब, अरे ये जो आप पीवी करते हो ना परपेचुअल कैश फ्लो का, इसे हम बोलते हैं कैपिटलाइज करना। D one divide by K E minus G, इसका मतलब क्या, कैपिटलाइज कर दिया आपने डिविडेंड को। तो ऐसे ही आप केवल डिविडेंड को कैपिटलाइज मत करो, पूरी की पूरी अर्निंग्स को कैपिटलाइज करो, क्योंकि कंपनी अपनी बना लूंगा तो अर्निंग्स पे हक हो जाएगा, ना कि सिर्फ डिविडेंड पे। तो सर इस कंपनी की पूरी की पूरी अर्निंग्स को मुझे कैपिटलाइज करना है, पूरी की पूरी अर्निंग्स आप कैपिटलाइज कर दोगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। तो सर अभी तक हमने जितने मेथड देखे वो Value of Equity दे रहे थे, पर अभी ये जो अर्निंग्स कैपिटलाइजेशन मेथड है ना, ये आपको डायरेक्टली वैल्यू ऑफ बिजनेस देने वाला है। वैल्यू ऑफ बिजनेस यानी Value of Firm, पर इस मेथड से वैल्यू आएगी उसे हम वैल्यू ऑफ बिजनेस बोल देते हैं इंस्टीट्यूट, तो एक ही बात है, हम वैल्यू ऑफ बिजनेस के नाम से जानेंगे। क्वेश्चन में बोलेगा value of business earnings capitalisation method, नहीं भी बोलेगा तो डेटा देख के समझ में आ जाएगा ये मेथड लगेगा। इस मेथड से आने वाली वैल्यू को एक और नाम से जाना जाता है, earning value of the company, earning value of the company नाम से भी जाना जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि सर यहाँ पे आप कंपनी की अर्निंग्स को बेस बना के कंपनी की वैल्यू निकाल रहे हो। हम कंपनी की वैल्यू निकाल रहे हैं कैसे? कंपनी की अर्निंग्स को बेस बनाकर, इसलिए इस मेथड के नाम, इस मेथड से जो वैल्यू आती है उसे earning value of the company भी बोला जाता है। समझ में आई है? ये value of business value of firm ही, पर इसे earning value of the company भी बोला जाता है। कई बार एग्जाम में आ जाए, मान लो earning value of the company calculate करो, आप तो बोलो कैसे टीचर से हमने क्लास ले ली, क्या पढ़ाया उसने, ये तो टॉपिक ही नहीं पढ़ाया। हमारा टीचर तो value of firm value of equity करता रह गया और institute earning value of the company पूछ लिया। अरे कुछ अलग नहीं पूछा उन्होंने, यही चीज पूछी है, बस आपको नोट्स ध्यान से देखने हैं, इसलिए नोट्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। वही है कि वापस मैं वही बोलूँ कि डायरेक्ट क्वेश्चन करने जाओगे तो बस यही अटकते रहोगे, रट लोगे, इस क्वेश्चन में अर्निंग वैल्यू पूछ ली तो ऐसे निकाल ली। रटना क्यों है, सब चीज़ आप लिंकेज से समझो ना, नया क्वेश्चन भी आएगा तो कभी गलती नहीं होगा। तो earning value of the company आपको निकालनी है, यानी आपको अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड से वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालनी है। समझ में आ गई, जो कि एक क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट पूछता भी है। जब अपन क्वेश्चन रिवाइज करेंगे तो मैं आपको दिखा दूंगा वो चीज़।
अब सर इस मेथड से वैल्यू निकालनी है तो टोटल चार स्टेप में वर्किंग होगी, ठीक है, जिसमें लास्ट फोर्थ स्टेप तो एकदम फालतू है, तीन स्टेप में अपने को वैल्यू मिल जाएगी। अब इस मेथड को स्टार्ट करूं पढ़ाना, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं। ये जो मेथड है ना, इस मेथड से जो वैल्यू आएगी वो एक्चुअल में Value of Equity होनी चाहिए। इस मेथड से जो वैल्यू आती है वो एक्चुअल में Value of Equity होनी चाहिए, कि ना कि Value of Firm, ना कि वैल्यू ऑफ बिजनेस। इस मेथड से आने वाली वैल्यू Value of Equity होनी चाहिए। इंस्टीट्यूट हमारा बहुत महान है जिसे वैल्यू ऑफ बिजनेस बोलता है। बिल्कुल गलत है, सरासर गलत है ये, आप खुद अभी पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा। पूरी सामने सामने दिखने वाली गलती है जो कि मैंने आपको बताई थी, पूरा प्रूफ देके लेक्चर के अंदर। यहाँ पे भी मैं आपको फटाफट से वो गलती बता दूंगा, ठीक है। बाकी एग्जाम में अब क्या करना है सर, एग्जाम में तो हम इसे वैल्यू ऑफ बिजनेस ही मानेंगे, ठीक है। हमें एग्जाम में वैल्यू ऑफ बिजनेस ही माने, एग्जाम में आप ये मत सोचना सर हम तो Value of Equity बोल के आ गए क्योंकि इंस्टीट्यूट गलत करता अब सही कर देगा। भाई पिछले बीस पच्चीस तीस साल से इंस्टीट्यूट वही करता आ रहा है, आज भी वही कर रहा है और आगे भी वही करेगा। कुछ लोग आके ज्ञान देते हैं कि इंस्टीट्यूट अब ऐसा करेगा, बहुत मेजर चेंज आ जाएगा, सब कुछ ऐसे लेवल का हो जाएगा, वो कभी एक्सपेक्ट करना मत। जो हाल इंस्टीट्यूट के पहले थे आज भी वही है और आगे भी वही रहेंगे, कभी भी चेंज नहीं होने वाले, ये मैं आज ही आपको गारंटी देके बोल रहा हूँ, ठीक है। तो जो है बस वो पढ़ लो, एक्स्ट्रा फालतू लोगों के चक्करों में मत पढ़ो। सिंपल सा कहने का मतलब ये है, अपने आप रिजल्ट भी आएगा, सारी नॉलेज भी मिलेगी। तो यहाँ पे गलती है, वो गलती अपन आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन हमें एग्जाम में बोलेगा तो हम इसे वैल्यू ऑफ बिजनेस के नाम से ही बताएंगे, ठीक है। हम इसे वैल्यू ऑफ बिजनेस की तरह ही ट्रीट करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में इस मेथड से आने वाली वैल्यू Value of Equity होती है। चलिए अब देखते हैं इस मेथड में वैल्यू कैसे आएगी। इस मेथड में हम कंपनीज की कंपनी की जो अर्निंग्स है उसको कैपिटलाइज करने की बात कर रहे हैं, कंपनी की अर्निंग्स पे हक देख रहे हैं। तो सर कंपनी से फ्यूचर में अर्निंग्स क्या मिलेगी, रिलायंस लिमिटेड को अपना बनाऊंगा तो फ्यूचर में अर्निंग्स क्या मिलेगी? भाई फ्यूचर की अर्निंग्स हर साल जो मिलेगी उसका पीवी कर लो तो आज की वैल्यू, ठीक है। अर्निंग्स का पीवी कर लिया तो वैल्यू, फ्यूचर में क्या अर्निंग्स मिलेगी यानी क्या प्रॉफिट होगा, क्योंकि पूरे प्रॉफिट को बेस बनाना है, केवल डिविडेंड को बेस नहीं बनाना, पूरे के पूरे प्रॉफिट को आपको बेस बनाना है, कंपनी से क्या फ्यूचर में प्रॉफिट मिलने वाला है। तो फ्यूचर में जो प्रॉफिट मिलेगा उसे हम बोलते हैं फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। इस मेथड में हम उसे बोलते हैं फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, शॉर्ट में एफएमपी। तो फर्स्ट स्टेप पे वही कैलकुलेट करना है। तो सर इसे एफएमपी क्यों बोला, सुनना इसमें। इस मेथड की एक बेसिक प्राइमरी अजम्पशन है कि फ्यूचर में जो आपका प्रॉफिट मिलेगा वो हर साल सेम मिलने वाला है, हर साल सेम मेंटेन होने वाला है, कोई ग्रोथ नहीं होगी उसमें। सबसे प्राइमरी अजम्पशन है। हर मेथड में कुछ ना कुछ अजम्पशन होती है। एक मेथड जब तैयार होता है जब उसमें कुछ अजम्पशन लगाई जाए, बिना अजम्पशन के कोई मेथड बन नहीं सकता। तो ये मेथड जिस भी बंदे ने प्रपोज किया था उसकी अजम्पशन थी कि फ्यूचर में कोई ग्रोथ नहीं होगी, फ्यूचर में प्रॉफिट मेंटेन रहेगा, हर साल सेम प्रॉफिट रहेगा। तो यानी इस केस में क्या होगा, परपिचुअल कैश फ्लो, जिसे आप बोलते हो बेसिक्स ऑफ एएफएम में चले जाओ, परपिचुअल कैश फ्लो फिक्स होगा और उसको डिस्काउंटिंग रेट से डिवाइड कर देंगे तो वैल्यू मिल जाएगी। समझ में आई, बस वही करना है। तो पहला परपिचुअल प्रॉफिट पता कर लें जो जिंदगी भर मिलेगा, इसलिए हम इसे बोल रहे हैं फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, ऐसा प्रॉफिट जो फ्यूचर में हर साल मेंटेन रहने वाला है। निकालोगे कैसे सर फ्यूचर का प्रॉफिट, यानी फ्यूचर देखें, फ्यूचर देखने के लिए कोई टाइम मशीन है? नहीं सर, फ्यूचर आज तक किसी ने नहीं देखा, टाइम मशीन हम तो बना नहीं सकते, कोई नहीं बना सकता। तो क्या करें सर, फ्यूचर का एस्टिमेशन लगाओ। एस्टिमेशन कैसे लगाया जाता है, पास्ट डेटा देख के। तो सर पास्ट डेटा उठाओ, यानी कंपनी का रिसेंट प्रॉफिट उठा लो पास्ट, और उसके बेसिस पे आप फ्यूचर का एस्टिमेशन लगाओ फ्यूचर के एडजस्टमेंट करके। तो रिसेंट सर पास्ट का प्रॉफिट उठा लूंगा चलो कंपनी का, तो पास्ट का कौन से पास्ट का, पिछले साल का, पिछले पाँच साल का, दस साल का, पंद्रह साल पहले का कौन सा प्रॉफिट? आप बताओ कौन सा प्रॉफिट ज़्यादा एक्यूरेट एस्टिमेशन देगा फ्यूचर का? जो सबसे रिसेंट होगा, जो प्रीवियस ईयर जस्ट अभी खत्म हुआ होगा, वो प्रॉफिट है तो ज़्यादा अच्छा एस्टिमेशन देगा ना। तो बस प्रॉफिट बिफोर टैक्स उठा लो आप रिसेंट प्रीवियस ईयर का जो भी अभी खत्म हुआ है, जिसकी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में देगा आपको। समझ में? तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स ही क्यों लिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स क्यों नहीं लिया? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वो अपन बाद में एडजस्टमेंट करेंगे टैक्स का, एक बार बिफोर टैक्स लो, बाकी और भी एडजस्टमेंट कर रहे हैं टैक्स का लास्ट में इफेक्ट देंगे अपन। प्रॉफिट बिफोर टैक्स उठा लिया आपने रिसेंट प्रीवियस ईयर का, अब इसमें एडजस्टमेंट करने हैं। एडजस्टमेंट क्या है देखिए, अगर इस प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम इंक्लूडेड है तो वो हटाओ, लेस करो। सुनना क्या हुआ, प्रॉफिट बिफोर टैक्स मतलब सारी इनकम ले ली और सारे खर्चे हमने लेस कर दिए टैक्स के अलावा, यही मतलब है इसका। तो सर सारी इनकम का मतलब हमारे इस प्रॉफिट में कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम भी इंक्लूडेड थी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनकम मतलब ऐसी इनकम जो ऑर्डिनरी कोर्स में बिजनेस में नहीं होती, जो फ्यूचर में नहीं होगी जनरली, वो बस कभी कभी गलती से हो जाती है। Example profit on sale of fixed asset, क्या हम फिक्स असेट को जनरली बेचते रहते हैं? नहीं, तो profit on sale of fixed asset extra ordinary income है, फ्यूचर में नहीं होगी और वो इस प्रॉफिट में इंक्लूडेड है। हमें तो फ्यूचर का प्रॉफिट निकालना है, तो सर वो फ्यूचर में नहीं होगी तो हटाओ ना, अगर इसमें इंक्लूडेड है तो हटा दो। ऐसे ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस अगर इस प्रॉफिट में कुछ इंक्लूडेड है तो वापस रिवर्स करो यानी एड बैक करो। लॉस है तो प्रॉफिट कम हुआ होगा तो रिवर्स करना है यानी एड बैक करो। तो सर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस, वही example loss on sale of fixed asset, sir ये ऑर्डिनरी कोर्स में नहीं होता, फ्यूचर में नहीं होगा, तो इसे भी हटाओ, रिवर्स बैक करो, आप एड बैक करो। समझ में आई बात। इसके अलावा ये तो हमने कुछ नॉर्मल एडजस्टमेंट करे। अब एक और पॉइंट है, मान लीजिए जैसे ही मैं कंपनी खरीद लूंगा मेरे दिमाग में चल रहा है कि मैं एग्जिस्टिंग मालिक से भी ज़्यादा समझदार हूँ, और मैं ज़्यादा समझदार हूँ तो मैं नए नए प्रोडक्ट लॉन्च करूंगा और नए प्रोडक्ट लॉन्च करने पे इतनी सेल्स होगी, इतनी कॉस्ट आएगी, यानी नए प्रोडक्ट लॉन्च करने पे आपको प्रॉफिट क्या नजर आ रहा है हर साल फ्यूचर में, वो भी कंसिडर कर लो फिर आप लोग। तो प्लस कर दो profit from launch of new product अगर कुछ गिवन है तो, यानी वो कैसे आएगा, सेल्स ले लो, उसमें से material cost, labour cost, fixed cost या कोई भी अदर कॉस्ट है वो लेस कर दो, तो आपको profit from launch of new product मिल जाएगा। तो ये आ गया आपका फ्यूचर का प्रॉफिट। लेकिन ये फ्यूचर का प्रॉफिट ऐसा है जिसमें अभी तक हमने टैक्स का एडजस्टमेंट नहीं किया, तो टैक्स लेस कर दो जो भी टैक्स की रेट है, तो आपको मिल जाएगा फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट। समझ में आप, बहुत आसान है, सारी इन्फॉर्मेशन गिवन होगी। प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत दिक्कत होती है ये सब एस्टिमेशन में, पर एग्जाम में तो सब कुछ गिवन होगा, फ्री के मार्क्स हैं एग्जाम में तो, अगर लॉजिकली समझ लिया, याद कर लिया तो। स्टेप वन कंप्लीट। अब स्टेप टू में आ जाइए। देखिए मुझे पता चल गया परपिचुअली जिंदगी भर मेरे को प्रॉफिट क्या मिलने वाला है, यानी एक तरीके से परपिचुअल कैश फ्लो। इसको पीवी करना है क्योंकि ये तो फ्यूचर में मिलेगा तभी तो आज की वैल्यू मिलेगी पीवी करने पे। परपिचुअल कैश फ्लो को पीवी करना है यानी perpetual cash flow divide by discounting rate, क्योंकि ग्रोथ तो कुछ है नहीं, तो ये होना चाहिए। डिस्काउंटिंग रेट को इस मेथड में कैपिटलाइजेशन रेट का नाम दिया गया है। इस मेथड को डेवलप करने वाले बंदे ने बोला कि मैं तो इसे कैपिटलाइजेशन रेट बोलूंगा, कोई बात नहीं बोल दो भाई, स्टेप टू में पता कर लो कैपिटलाइजेशन रेट यानी डिस्काउंटिंग रेट। फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी, स्पेशली गिवन इन क्वेश्चन, जो आपको गिवन होगी क्वेश्चन में कि टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट, अरे भाई फ्यूचर में ये प्रॉफिट आपका मेंटेन रहेगा जो आपको फ्यूचर में हर साल मिलेगा।
और आपकी डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट। इसका मतलब क्या है, मेरी रिक्वायर्ड रिटर्न क्या है, मुझे कितनी रिटर्न चाहिए। भाई फ्यूचर के प्रॉफिट में से पीवी करने का मतलब क्या होता है, इतना परसेंट से रिटर्न हटाना, ताकि मुझे आज की वैल्यू पता चल जाए कि मैं आज इतना इन्वेस्ट कर सकता हूँ। ये मैंने लॉजिक बेसिक्स ऑफ AFM में पीवी के टाइम बता दिया था, तो पीवी के बेसिक्स पे मैं ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली वहाँ से रेफरेंस दे रहा हूँ आप लोगों को, तो वो रिवाइज कर लेना अगर किसी को ऐसा लग रहा हो कि ये लॉजिक तो एक्सप्लेन ही नहीं। पहली बात तो रिविजन वीडियो है, दूसरी चीज़ ये चीज़ ऑलरेडी बेसिक्स में Covered है, तो बेसिक्स में जो बता दिया वो रिपीटेशन फालतू का है फिर। तो आप पीवी कर लो, इस रेट से कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड प्रायोरिटी, अगर सर स्पेशली क्वेश्चन में कैपिटलाइजेशन रेट गिवन नहीं है तो क्या करेंगे? तो सेकंड प्रायोरिटी को पढ़ने से पहले अब मैं आपको बताता हूँ इंस्टीट्यूट गलती क्या करता है, फिर आपको सेकंड प्रायोरिटी पे आना है। देखिए यहाँ पे अपन ने लिया future maintainable profit. Future maintainable profit है क्या सर? एक तरीके से कंपनी का पैट ही है, कंपनी का पैट है फ्यूचर के एडजस्टमेंट के साथ। भाई हमने कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स उठाया, फ्यूचर के एडजस्टमेंट करे और टैक्स का एडजस्टमेंट करा तो एफएमपी आ गया। यानी हमने एक तरीके से पैट लिया और पैट में फ्यूचर के एडजस्टमेंट करे, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं है ना। तो सर पैट प्रॉफिट, पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो किसके लिए अवेलेबल होता है सर? इक्विटी। नहीं सर पैट में तो प्रेफरेंस का डिविडेंड भी लेस करते हैं ना। अरे भाइयों प्रेफरेंस नहीं होता जनरली, कभी होगा तो अलग बात है, बाकी क्वेश्चन में नहीं मिलने वाला आपको। तो प्रेफरेंस होगा नहीं तो पैट ही जो है वही इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए अवेलेबल होगा। यानी सर मैं वो प्रॉफिट उठा रहा हूँ, मैं देखूंगा इस कंपनी से फ्यूचर में क्या पैट मिलेगा मुझे, मैं फ्यूचर का पैट ले रहा हूँ, फ्यूचर का पैट ही है ये, प्रीवियस पैट में मैंने बस फ्यूचर के एडजस्टमेंट करें और कुछ भी नहीं। तो सर पैट का मतलब इक्विटी शेयर होल्डर को क्या अवेलेबल प्रॉफिट जनरेट करके देगी ये कंपनी। तो सर ये जो अर्निंग्स मैं देख रहा हूँ ये किसके लिए अवेलेबल देख रहा हूँ? इक्विटी शेयर होल्डर वाले के लिए, यानी इक्विटी शेयर होल्डर को कितना प्रॉफिट मिलने वाला है। तो सर इस मेथड से बताओ किसकी वैल्यू आएगी, इक्विटी की पूरी फर्म की? पूरी फर्म की तो जब वैल्यू आती है जब कंपनी ऐसा प्रॉफिट लेती है जिसमें इक्विटी और डेट दोनों के लिए अवेलेबल होता। भाई इस प्रॉफिट में से तो इक्विटी और डेट वालों का इंटरेस्ट वगैरह पहले ही लेस हो रखा होगा ना, क्योंकि हमने पीबीटी से स्टार्ट किया है, तो डेट वालों को तो ऑलरेडी पेमेंट हो रखा है। और फर्म की वैल्यू का मतलब क्या होता है? फर्म की वैल्यू का मतलब होता है डेट प्लस इक्विटी दोनों की वैल्यू। बेसिक्स में यही तो समझाया। फर्म की वैल्यू क्या होती है? डेट और इक्विटी दोनों की वैल्यू को मिला दिया जाए तो वही होती है फर्म की वैल्यू। पर ये जो प्रॉफिट हम देख रहे हैं ये प्रॉफिट तो केवल इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल है, डेट वालों को तो सारा पेमेंट हो चुका। तो सर ये तो केवल इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल प्रॉफिट है, तो इसको पीवी करोगे तो वैल्यू किसकी मिलनी चाहिए? इक्विटी की। बिल्कुल लॉजिकल है, पर हमारा इंस्टीट्यूट केवल ये पॉइंट भी नहीं देख पाया। इतना महान क्या ही बोला जाए इस इंस्टीट्यूट के बारे में, पर छोड़ो जो भी है। तो होनी चाहिए थी Value of Equity. तो सर इसको पीवी करने के लिए हम क्या लेते हैं? रिक्वायर्ड रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी केई से हमें पीवी करना चाहिए था, केई से, क्योंकि केई तो इक्विटी वालों की रेट होती है। पर हमारा इंस्टीट्यूट इसे क्या मानता है? ये ऐसा प्रॉफिट है जो इक्विटी और डेट दोनों के लिए अवेलेबल है। इंस्टीट्यूट की नज़र में ये एफएमपी इक्विटी और डेट दोनों के लिए अवेलेबल है और इसे पीवी करोगे तो Value of Firm मिलेगी एज पर इंस्टीट्यूट, तो आपको यही मानना पड़ेगा। तो सर अगर ये प्रॉफिट दोनों के लिए अवेलेबल है तो पीवी किससे करना चाहिए? दोनों की केई से, दोनों की कॉस्ट से। दोनों की कॉस्ट को आप डब्ल्यू बोलते हो। तो यानी पहली प्रायोरिटी तो क्वेश्चन में गिवन होगी discounting rate, second priority cost of capital of company ले लो डब्ल्यू। भाई अगर इक्विटी का कैश फ्लो होता है तो हम इक्विटी की डिस्काउंटिंग रेट लेते हैं केई, अगर कंपनी का कैश फ्लो है यानी कंपनी का प्रॉफिट है तो डिस्काउंटिंग रेट भी कंपनी की के ओ डब्ल्यू ए सी सी। समझ में आया डब्ल्यू ए सी सी क्यों जरूरी थी इस चैप्टर में, यहाँ काम में आएगी आपके पास। इसको और भी तरीके से समझा जा सकता है, जो डिटेल में मैंने आपको बताया था, एक बार फटाफट से बताता हूँ इधर भी रिवीजन वीडियो में भी। आप समझिए, देखिए फ्यूचर में जो प्रॉफिट होगा, जो डब्ल्यू ए सी सी है ना, वो एक तरीके से minimum required rate of return होती है, क्योंकि कंपनी ने देखो इक्विटी से डेट से पैसा उठाया और इसे बिजनेस में इन्वेस्ट करती है, बिजनेस में रिटर्न कमाती है कंपनी। तो इक्विटी डेट से पैसा उठाया तो इस पर भी कंपनी की कॉस्ट आ रही है, तो बिजनेस में कम से कम इतना पैसा तो कमाना पड़ेगा ना कि इतनी कॉस्ट पे हो जाए, जो हमने पैसा उठा रखा है कम से कम उस कैपिटल पे तो हम कॉस्ट बियर कर पाए, इतना तो बिजनेस से रिटर्न करें। तो ये एक तरीके से minimum required rate of return ही है डब्ल्यू ए सी सी। इस वजह से हम इससे पीवी करते हैं कंपनी के कैश फ्लो को। और आप ऐसे भी समझ सकते हो कि देखो फ्यूचर में जो प्रॉफिट आएगा वो इक्विटी और डेट दोनों के लिए अवेलेबल होगा, एज पर इंस्टीट्यूट दोनों के लिए अवेलेबल है, हमें वही समझना है। तो दोनों के लिए अवेलेबल है तो सर इस प्रॉफिट में से हमें डेट और इक्विटी वालों का पेमेंट करना है, तो वो फ्यूचर में, फ्यूचर के प्रॉफिट में से अगर वो पेमेंट करना है यानी वो हटाना है, यानी डब्ल्यू ए सी सी की रेट से हर साल परसेंटेज हटाना है, तो सर पीवी करने का मतलब क्या है, उस रेट से रिटर्न हटाना, यानी डेट और इक्विटी का उस रेट से पेमेंट हटा दोगे तो क्या मिल जाएगी वैल्यू, और वो वैल्यू कौन सी होगी, वैल्यू ऑफ बिजनेस। तो ये मेथड पूरा का पूरा इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग गलत है, ये इक्विटी का प्रॉफिट है तो के ई से पीवी करके Value of Equity बोलना चाहिए था, पर इंस्टीट्यूट इसे मान लेता है डेट और इक्विटी के लिए अवेलेबल प्रॉफिट, जो कि उनकी गलती है, आप कुछ नहीं कर सकते, आपको यही फॉलो करना है। थर्ड स्टेप में वैल्यू ऑफ बिजनेस आ जाएगी, फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट परपिचुअल है, जिंदगी भर कोई ग्रोथ नहीं है, डिवाइड बाय डिस्काउंटिंग रेट यानी कैपिटलाइजेशन रेट, खत्म, बस आ गई वैल्यू ऑफ बिजनेस। इसके बाद फोर्थ स्टेप, ये और भी फालतू है, मतलब इंस्टीट्यूट इस मेथड में जितनी गलती करता है उतनी कहीं नहीं करता होगा। फोर्थ स्टेप जब लगेगा जब इंस्टीट्यूट एक स्पेशल पॉइंट क्वेश्चन में पूछे, अदरवाइज नहीं लगेगा। क्वेश्चन में बोला गया per share earning value of the company बताओ, sir earning value of the company यानी इस मेथड से आई हुई वैल्यू पर शेयर बताओ, यानी सर इसका मतलब ये बोलना चाहता है इंस्टीट्यूट वैल्यू ऑफ बिजनेस आ गई, इसको एडजस्ट करो बेसिक इक्वेशन में डेट और कैश से, तो आपको Value of Equity मिल जाएगी, उसको divide by number of share करके Value of Equity per share, वो पूछ रहा है ना, ये वो नहीं पूछ रहा, महान इंस्टीट्यूट है। यहाँ पे इक्विटी वैल्यू पर शेयर नहीं बोला, यहाँ बोला है per share earning value of the company. Earning value को पर शेयर कर दो डायरेक्टली, अर्निंग वैल्यू को पर शेयर कर दो, जिसका कोई सर पैर कोई तुक कोई सेंस नहीं बनता, इसका कोई इंटरप्रिटेशन नहीं बनता, पर बोलेगा तो आपको करना पड़ेगा। तो आपको क्या उठाना है, अर्निंग वैल्यू यानी वैल्यू ऑफ बिजनेस जो आपने निकाली वो एज इट इज ले लो, divide by number of shares कर दो। इसका कोई इंटरप्रिटेशन नहीं है, कुछ नहीं है, क्वेश्चन में एक क्वेश्चन में पूछता है, उसमें आप करोगे, मैं आपको रेफरेंस में दिखा दूंगा जो अपन ने रेगुलर बैच में किया हुआ है क्वेश्चन। इसी के साथ ये मेथड भी आपका कंप्लीट हो गया, एफएमपी वाला अर्निंग्स कैपिटलाइजेशन मेथड। देखिए अब आप लोग आगे तो अर्निंग्स कैपिटलाइजेशन मेथड आपने बता दिया, अब इस मेथड में भी कोई कमी है जिसकी वजह से हम नेक्स्ट मॉडल्स पे जाएंगे? बिल्कुल इसमें भी कमी है। इसमें कमी क्या है? इसमें हमने अर्निंग्स उठाई, अर्निंग्स उठाई कंपनी की और अर्निंग्स को उठा के हमने उसे कैपिटलाइज करके वैल्यू निकाल ली। तो इसमें गलती यही है ना कि जो इंस्टीट्यूट गलत कर रहा है वो तो इंस्टीट्यूट की गलती है। प्रैक्टिकली बताओ ना क्या इस मेथड में क्या कमी है, प्रैक्टिकल वाली कमी बताओ ना, इंस्टीट्यूट की गलती की बात नहीं करें। प्रैक्टिकल कमी ये है कि आप कंपनी की टोटल अर्निंग्स को बेस बना के वैल्यू निकाल रहे हो, जबकि टोटल अर्निंग्स में तो कंपनी के कुछ नॉन कैश एक्सपेंस भी हो सकते हैं, जैसे कि डेप्रिसिएशन मेजरली वही होता है। तो सर डेप्रिसिएशन तो कोई एक्चुअल खर्चा हुआ नहीं, जबकि आपने प्रॉफिट उठाया होगा उसमें डेप्रिसिएशन वगैरह सब लेस हो रखा है। आप कंपनी के कैश प्रॉफिट पे, कैश पे फोकस करो ना, कैश फ्लो पे। भाई जो एक्चुअल में आपका खर्चा है ही नहीं, बस केवल बुक्स में एंट्री पास करके जो खर्चा आया है उसके बेसिस पे थोड़ी ना कंपनी की वैल्यू डेविएट करवा रहे हो आप, उसके बेसिस पे आप कंपनी की वैल्यू कम करवा रहे हो। तो जो नॉन कैश एक्सपेंसेस वगैरह हैं उन सबको हटा के कैश फ्लो पे फोकस करो कि कंपनी कैश फ्लो कितना जनरेट कर पा रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि बहुत बड़ा रीज़न है। मैं आपको मार्केट में ऐसी कंपनी भी बता सकता हूँ जो आपको बुक्स में टेन लाख रुपीज़ का प्रॉफिट दिखा रही है और उनका जब आप कैश वाला प्रॉफिट निकालने बैठोगे ना तो वो दस हज़ार रुपये भी नहीं आएगा। ऐसे पागल बनाती है। और समझ जाना, अगर ऐसी कोई कंपनी है ना तो वो कंपनी से बड़ी फ्रॉड कंपनी कोई नहीं है। ये सारी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, ये आपके इन्वेस्टमेंट डिसीजन में बहुत काम में आती है प्रैक्टिकल लाइफ में, पर वो सिलेबस का पार्ट नहीं होती तो अपन उस सब पे इतना डिस्कशन नहीं कर सकते, वरना सिलेबस पाँच सौ छः सौ घंटों से भी ऊपर पहुंच जाएगा। ठीक है, वो अलग प्रैक्टिकल लाइफ के ज्ञान की बातें हैं, पर बहुत छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं वो। तो कैश फ्लो को कन्वर्ट करो, अर्निंग्स को कैश फ्लो में कन्वर्ट करो, अर्निंग्स को कैश फ्लो में कन्वर्ट करके वैल्यू निकालो। तो सर फिर नेक्स्ट मॉडल है कैश फ्लो बेस्ड मॉडल। मैं आपको बता दूं ये जो कैश फ्लो बेस्ड मॉडल है ना, प्रैक्टिकल लाइफ में इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल का ही पार्ट होते हैं, ये अलग से कोई मॉडल नहीं होते। पर इंस्टीट्यूट अलग से मॉडल मानता है तो कोई बात नहीं, इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, अलग से मॉडल बोल दिया तो क्या ही फर्क पड़ गया, कैलकुलेशन सेम होनी चाहिए। तो कैलकुलेशन इधर सबको सही करता है, बस एक जगह गलत करता है इंस्टीट्यूट। ठीक है, बाकी ये अर्निंग बेस्ड मॉडल का ही पार्ट होते हैं, क्योंकि इन मॉडल्स में आप है ना अर्निंग्स को बेस बनाओगे और उन अर्निंग्स को बेस बना के कैश फ्लो में कन्वर्ट करोगे, अर्निंग्स उठाओगे और उनको कैश फ्लो में कन्वर्ट करके वैल्यू निकालोगे। भाई अर्निंग बेस्ड मॉडल में कमी क्या आती है कि अर्निंग्स उठाई पर उसमें कुछ नॉन कैश एक्सपेंस वगैरह भी हो सकते हैं, तो वो एडजस्ट करके हम उन्हें कैश फ्लो में कन्वर्ट करेंगे। तो बस कैश फ्लो बेस्ड मॉडल में पहला मेथड देखिए, free cash flow to firm FCFF method, most important method होता है ये और बहुत आसान मेथड है, इससे आसान कुछ भी नहीं है अगर कंसेप्चुअली पढ़ा तो। मैं आपको बता रहा हूँ एकदम करेक्ट है, इसमें कहीं इंस्टीट्यूट कुछ गलत भी नहीं कर रहा, ये पहले क्लैरिफाई कर रहा हूँ। तो free cash flow to firm FCFF method नाम से पता चल जाना चाहिए, free cash flow to firm आपको पता करना है। फ्री कैश फ्लो का मतलब क्या है? तो फ्री कैश फ्लो मतलब ऐसे कैश फ्लो जो फ्रीली कंपनी के पास अवेलेबल है, यानी कंपनी ने सारे खर्चे पे कर दिया, अब उनके पास जो कैश फ्लो बच गया, जो company free cash flow generate कर रही है, सारे खर्चे, अर्निंग्स कमाई, अर्निंग्स में से सारे खर्चे हटा दिए तो फ्री कैश फ्लो कंपनी के पास कितना बच गया। ऐसा कैश फ्लो जो फ्रीली अवेलेबल है कैपिटल पे देने के लिए, तो वो फ्री कैश फ्लो होता है। Free cash flow to firm, आपको फ्री कैश फ्लो पता करना है फर्म के लिए अवेलेबल, पूरी फर्म के लिए अवेलेबल फ्री कैश फ्लो। ध्यान देना, पूरी फर्म के लिए available free cash flow. Firm के लिए मतलब इक्विटी और डेट दोनों के लिए ऑलरेडी बता चुका हूँ। इक्विटी और डेट दोनों की वैल्यू को ही तो हम फर्म की वैल्यू बोलते हैं। यानी पूरी फर्म, पूरी कंपनी के लिए अवेलेबल कैश फ्लो का मतलब कंपनी में दो लोग हैं, इक्विटी और डेट, दोनों लोगों के लिए अवेलेबल कैश फ्लो कितना है। यानी ऐसा कैश फ्लो पता करो जिसमें अभी इक्विटी और डेट वालों को पेमेंट कर सकते हैं हम, अभी उनको पे किया नहीं है, अभी हमने इक्विटी और डेट वालों को पे किया नहीं है, उनको पेमेंट हम इस कैश फ्लो में से करने वाले हैं, वो वाला कैश फ्लो पता करो। इसको एक और तरीके से समझाया जा सकता है, ऐसा कैश फ्लो पता करो जिसमें आप ये मान लो इक्विटी और डेट दोनों ही ओनर हो कंपनी के। तो ओनर को हमेशा ध्यान रखना, अर्निंग्स जो ओनर को जो पेमेंट किया जाता है ना वो पी एंड एल में नहीं किया जाता, उनको अप्रोप्रिएशन में से पेमेंट किया जाता है, पी एंड एल अप्रोप्रिएशन होता है, इक्विटी वालों का ऐसा ही करते हो ना। तो बस यहाँ पे free cash flow to firm, पूरी फर्म के लिए कैश फ्लो पता करना है इक्विटी और डेट दोनों के लिए, यानी इस मेथड में इक्विटी और डेट दोनों को ओनर मान के चलोगे आप। यानी ये मेथड पता आपको क्या वैल्यू देगा, Value of Firm. तो सही है क्या? बिल्कुल ये मेथड सही है, Value of Firm, इंस्टीट्यूट यहाँ कुछ गलत नहीं कर रहा। इस मेथड से Value of Firm आएगी क्योंकि आप कैश फ्लो ही पूरी फर्म के अवेलेबल करोगे। आप पूरी कैश फ्लो वो जो कंपनी अवेलेबल करवाएगी वो पूरी फर्म के वाले कैश फ्लो लोगे कि वो कंपनी पूरी फर्म के लिए कितने अवेलेबल कैश फ्लो जनरेट कर पा रही है वो पता करोगे आप, उसके बेसिस पे वैल्यू निकालोगे। इसमें पहला स्टेप तो सर यही है, free cash flow to firm पता कर लो, जो कि बहुत आसान है, बस सामने आपके सामने लिखा हुआ है, बस इसका लॉजिक समझ लो ऐसा क्यों होता है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। Free cash flow to firm FCFF पता करने हैं सर, यानी ऐसे कैश फ्लो जो पूरी कंपनी के लिए अवेलेबल होने चाहिए, डेट और इक्विटी दोनों लोगों के लिए अवेलेबल होने चाहिए। सर डेट और इक्विटी दोनों लोगों के लिए अवेलेबल कैश फ्लो, यानी अर्निंग्स से स्टार्ट करना पड़ेगा अपने को, अर्निंग्स को ही तो कैश फ्लो में बदलना है। तो ऐसी कौन सी अर्निंग्स होगी जो डेट और इक्विटी दोनों के लिए अवेलेबल है? Sir earning before interest and tax, EBIT। Sir ऐसी अर्निंग जिसमें अभी इंटरेस्ट और टैक्स लेस नहीं किया, भाई इंटरेस्ट का पेमेंट लेस मत करो, यानी ये ऐसा प्रॉफिट है जिसमें से अभी इंटरेस्ट भी पे होना है और इक्विटी वालों को तो वैसे ही बाद में पे होता है। हमने दोनों को ओनर मान लिया, भाई जिनको ओनर मानते हैं उनका पेमेंट अभी हम प्रॉफिट में से लेस नहीं करते हैं, तो बस EBIT उठा लो। समझ में आया? ये ऐसा प्रॉफिट है इसमें से इक्विटी को भी पे होना है, डेट को भी पे होना है, यानी earnings available for equity and debt ले ली मैंने, बस बात इतनी सी है। अब इसमें से लेस कर दो टैक्स ऑन EBIT, क्योंकि टैक्स तो जो है वो तो पे कर दो ना भाई, टैक्स तो खत्म करो, टैक्स तो जाना है, वो इक्विटी और डेट से रिलेटेड नहीं है, वो तो गवर्नमेंट का है, तो लेस टैक्स ऑन EBIT। यहाँ ध्यान रखना टैक्स EBIT का परसेंटेज लगेगा, ऐसा नहीं कि जो PBT पे एक्चुअल टैक्स का अमाउंट है वो लेस कर रहे हो, वो मत कर देना। यहाँ हम EBIT में से टैक्स लेस करेंगे डायरेक्टली। EBIT पे कितना परसेंटेज ऑफ टैक्स है, एक तरीके से मान लो कंपनी में इंटरेस्ट वगैरह है ही नहीं, डेट है ही नहीं, तो EBIT PBT होता है, इस पे टैक्स की रेट अप्लाई हो जाती। तो EBIT पे टैक्स की रेट अप्लाई करके लेस कर दो तो आपको क्या मिल जाएगा, net operating profit after tax, जिसे आप नोपैट भी बोलते हो। ध्यान से देखना इस वर्डिंग को, ध्यान रखना नोपैट आप बहुत काम में आएगा ये।
इसे नो पैट क्यों बोला सर? नॉर्मल है, जैसे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में से टैक्स लेस करते हो तो क्या बोलते हो? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो ईबीआईटी को हम बोलते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट। सर कैसे पता? बेसिक्स ऑफ एएफएम में चल जाओ, इनकम स्टेटमेंट बनवाया था, उसमें लिखवाए थे इनके सिनोनिम क्या क्या बोला जाता है, ताकि एग्जाम में कुछ भी लिख दे तो आप कंफ्यूज ना हो, वो इसी पर्पज से लिखवाया था आपको। तो ईबीआईटी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बोलते हैं। तो ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, इसमें से टैक्स लेस किया तो क्या बोलोगे? ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो हम इसे बोलते थे net operating profit after tax. समझ में आया? तो कुछ नहीं किया, बस मैंने एक तरीके से हम पैट लेते तो उसकी जगह हमने ईबीआईटी ले लिया, क्योंकि हमें ऐसा प्रॉफिट लेना है जो इक्विटी और डेट दोनों के लिए अवेलेबल है। समझ में आया? तो यानी no PAT, EBIT minus tax यानी नो पैट। नो पैट आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऐसा प्रॉफिट जो इक्विटी और डेट के लिए अवेलेबल है। पर ये तो सर पूरे प्रॉफिट है, हमें तो कैश फ्लो चाहिए, तो sir non cash expense add करना है। तो देखो कैसे करोगे। तो sir non cash expense add करना है तो जो कि जनरली आपका डेप्रिसिएशन होगा वो ऐड करो। भाई ये ऐसा प्रॉफिट है, आपने सारी अर्निंग्स ले ली और सारे खर्चे लेस कर दिए एक्सेप्ट इंटरेस्ट। इंटरेस्ट के अलावा आपने सारे खर्चे लेस कर दिए, तो सर डेप्रिसिएशन वगैरह भी लेस हो गया होगा, वो वो तो नॉन कैश है, एक्चुअल में तो कैश गया नहीं। ऐड करो सर, वापस से कर दिया। तो सर यही होता है कि एडजस्टमेंट, डेप्रिसिएशन ही नॉन कैश होता है क्या? नॉन कैश और भी हो सकता है, पर जनरली डेप्रिसिएशन ही होता है, और एग्जाम में तो हर क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन ही मिलेगा। नॉन कैश आइटम और कोई मिलने वाला ही नहीं है इस मेथड के क्वेश्चंस में एग्जाम में। अगर मिल जाए तो कर देना वो भी एडजस्ट, पर वो होता नहीं है तो मैं ऐसे तो कितनी भी लिस्ट बनाता जाऊँ बिना बात के कोई सेंस नहीं बनता, आपको लॉजिक पता होना चाहिए। तो हमने डेप्रिसिएशन एड बैक किया। अब इसके अलावा और भी एडजस्टमेंट होंगे सर, हो तो गया, अब और क्या एडजस्टमेंट करोगे, ध्यान से सुनो। हमें कैश फ्लो निकालने हैं कंपनी के, कैश फ्लो क्या क्या होंगे। तो सर हम फ्यूचर में बात करें, फ्यूचर में रिलायंस लिमिटेड क्या क्या कैश फ्लो जनरेट करके देगी हर साल। तो सर इसके लिए मैं आपको बता दूं, जब कोई बड़ी कंपनी होती है ना, उनके फ्यूचर में हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर भी करने पड़ते हैं उनको। जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, अगर उनको अपना धंधा ग्रो करना है तो हर साल वो मशीन वगैरह पे, पीपी वगैरह पे खर्चा करते हैं, जिसे हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कैपेक्स बोलते हैं। तो उनका हर साल कैपिटल एक्सपेंडिचर भी होगा, कैपेक्स पे भी पैसा जाएगा। तो सर हर साल जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा उससे भी तो पैसा कम होगा, लेस करो। हमें तो कैश फ्लो निकालना है, वो भी आप लेस कर दीजिए। समझ में आया? अब इस चीज़ को इंस्टीट्यूट है ना एक डायरेक्टली तरीके से करके दिखा दिखाता है, नेट कैपेक्स करके। नेट कैपेक्स करके लेस करता है, कहते हैं capex minus depreciation. Capex minus depreciation वाले अमाउंट को डायरेक्टली नेट करके लेस करता है। एग्जाम्पल से समझिए, डेप्रिसिएशन ऐड हो रहा है एट्टी रुपीज़ का सपोज, और कैपेक्स लेस होता है जो कैपेक्स फ्यूचर में करेंगे सपोज हर साल, वो हंड्रेड रुपीज़ का है, तो ये हंड्रेड रुपीज़ लेस होना चाहिए, पैसा जाएगा। तो नेट देखो इन दोनों का नेट क्या हो रहा है, एट्टी प्लस का माइनस का हंड्रेड, बेसिक मैथमेटिक्स में बताया था, इससे आपको माइनस का ट्वेंटी मिलेगा। समझ में आती है? बेसिक मैथमेटिक्स में सिखाया हुआ है, चाहे स्कूल में मैथ्स पढ़ी भी ना हो तो भी आपने ये भी सिखाया था मैंने आपको। तो माइनस ट्वेंटी हो रहा है, तो आप ऐसे भी तो कर सकते हो सर, हंड्रेड का कैपेक्स माइनस एट्टी का डेप्रिसिएशन यानी नेट कैपेक्स, नेट कैपेक्स ट्वेंटी का, नेट कैपेक्स क्या होता है लेस, तो ट्वेंटी लेस कर दो। तो इंस्टीट्यूट ऐसे नेट करके भी दिखाता है, जो कि आपको पता होना चाहिए, कुछ क्वेश्चंस में अपन करते हैं और जरूरत पड़ती है इसलिए करना पड़ता है, तो ये ध्यान रखना नेट कैपेक्स। तो सर इसका कोई लॉजिक है बस, या फिर इंस्टीट्यूट ऐसे ही कर देता है? लॉजिक है इसका प्रॉपर, जो कि आपको इलेवंथ क्लास में जब से आप अकाउंटिंग पढ़ रहे हो तब से पता होना चाहिए, पर हमें पता नहीं होता तो वो मैं समझा देता हूँ।
देखो जब आपके बिजनेस में कोई मशीन लग रही है तो उस मशीन पे वियर एंड टीयर होता है, वो पुरानी होती है, तो उस पर आपका डेप्रिसिएशन आप बुक्स में रिकॉर्ड करते हो। वो डेप्रिसिएशन आप इसलिए रिकॉर्ड करते हो क्योंकि फ्यूचर में आपको मालूम है ये मशीन पुरानी होती जा रही है, नई मशीन की आपको जरूरत पड़ेगी, कैपेक्स और करना पड़ेगा। तो डेप्रिसिएशन के नाम पे आप पैसा एक्यूमुलेट करने लगते हो बस एक तरीके से। तो सर यानी मैंने एट्टी रुपीज़ डेप्रिसिएशन के नाम से पैसा इस साल एक्यूमुलेट किया और एक्चुअल में इस साल नई मशीन पे खर्चा कितना हुआ, हंड्रेड रुपीज़ का। तो सर नेट मेरे को जेब से अलग से कितना लगाना पड़ा, ट्वेंटी रुपीज़। समझ में आई बात? तो बस ये इसके पीछे का लॉजिक है। तो आप क्या करोगे, नोपैड में नेट केपेक्स लेस करोगे, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर माइनस डेप्रिसिएशन। आप चाहो तो plus depreciation minus capital expenditure भी कर सकते हो, पर हमें कुछ क्वेश्चन में तो नेट वाले तरीके से ही करना पड़ेगा। वो क्वेश्चन भी मैं आपको दिखा दूंगा क्यों करना पड़ेगा, अभी अपन रिवाइज कर लेंगे क्वेश्चन के पॉइंट भी। इसके बाद एक और एडजस्टमेंट हो जाएगा, फिर उसके बाद एफ सी एफ एफ मिल जाएगा। वो एडजस्टमेंट क्या है, प्लस या माइनस, डिक्रीज या इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल। ये क्या है सर? सर अगर इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल हो तो लेस करना, और डिक्रीज इन वर्किंग कैपिटल हो तो ऐड करना। सर ये तो हमें पता चल रहा है, वर्किंग कैपिटल बढ़ेगी तो हम लेस कर देंगे, कैश फ्लो कम होगा, और वर्किंग कैपिटल गिर, गिर रही है हर साल तो हम ऐड कर देंगे क्योंकि कैश इनफ्लो होगा। पर ये हो क्यों रहा है, मैं आपको बता दूं, वर्किंग कैपिटल में भी इन्वेस्टमेंट होता है। जब वर्किंग कैपिटल बढ़ती है इसका मतलब बिजनेस वर्किंग कैपिटल में पैसा लगा रहा है तो कैश आउटफ्लो हो रहा है, पैसा लेस करो। और वर्किंग कैपिटल गिर रही है यानी वर्किंग कैपिटल से पैसा निकाल रहे हैं, इनफ्लो आ रहा है, ऐड करो। समझ में आई बात? फॉर एग्जाम्पल के लिए वर्किंग कैपिटल आप समझते हैं current asset minus current liabilities. एक बार के लिए मैं अज्यूम कर लेता हूँ एक ऐसी कंपनी है जिसमें केवल डेटर्स है और कोई करंट एसेट करंट लाइबिलिटी कुछ नहीं है, तो डेटर ही क्या हो गया, वर्किंग कैपिटल। तो सोचो अगर मैं मेरा डेटर बढ़ा दूँ, मेरा डेटर अगर मैं बढ़ा दूँ यानी मैंने वर्किंग कैपिटल बढ़ा दी, यानी मेरा पैसा डेटर में इन्वेस्ट हो गया, भाई मेरा पैसा स्टक हो गया ना, वो डेटर में मेरा पैसा स्टक हो गया क्योंकि उस डेटर से पैसा कलेक्ट करना था, डेटर बढ़ गया यानी पैसा स्टक हो गया, यानी कैश आउटफ्लो, यानी लेस करो। और अगर मेरा डेटर गिर जाए यानी वर्किंग कैपिटल कम हो गई, डेटर गिरने का मतलब उससे कैश आ गया होगा यानी कैश इनफ्लो, यानी वर्किंग कैपिटल डिक्रीज होने पे है। इसके अलावा इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट, ये तो लॉजिक बताए, इसको पूरा लॉजिकली एक एग्जांपल से मैं एक्सप्लेन भी करता हूँ, जो कि आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट जब से आप पढ़ रहे हो, जो कि शायद ट्वेल्थ क्लास से पढ़ रहे हो, क्योंकि उस टाइम से हमें, हमारे टाइम पे हम पढ़ते थे स्कूल लेवल में कैश फ्लो स्टेटमेंट, तभी उसका लॉजिक बता दिया जाता है कि increase decrease in working capital का एडजस्टमेंट। कैश फ्लो स्टेटमेंट में भी तो यही होता था, प्रॉफिट को कैश फ्लो में कन्वर्ट करते वक्त increase decrease in working capital का एडजस्टमेंट वो यहीं से आया है। उसके पीछे का लॉजिक वही है जो यहाँ पे लगेगा, वही लॉजिक था। सर हमें तो पढ़ाया ही नहीं गया तो वो उनकी गलती है। मैं एक बार फटाफट से एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट जो आप पढ़ते हो ना फाइनल लेवल पे भी, उसका भी लॉजिक क्लियर हो जाएगा, ध्यान से देख लेना। इसके बाद आप वर्किंग कैपिटल का जो एडजस्टमेंट का लॉजिक है ना, कभी भी नहीं भूलोगे, क्यों होता है उसका रीजन हमेशा के लिए पता चल जाएगा आपको।
वर्किंग कैपिटल में एक बार के लिए मैं अज्यूम कर रहा हूँ केवल डेटर से, मैं डिटेल एग्जांपल नहीं ले रहा, लॉजिक समझाने के लिए एग्जांपल ले रहा हूँ, इसलिए छोटा एग्जांपल लेंगे। सिर्फ डेटर है कंपनी की वर्किंग कैपिटल में, सिर्फ डेटर है, और डेटर का मान लो ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है हंड्रेड, क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है वन वन फाइव। आप लेजर अकाउंट बनाओ, इसी तरीके से हम समझेंगे। ड्यूरिंग द ईयर डेटर को सेल करिए to sales, debtor to sales twenty rupees, कोई दिक्कत नहीं है। सर इस अकाउंट में बैलेंसिंग फिगर फाइव रुपीज़ का डिफरेंस आ रहा है क्रेडिट साइड में, तो सर उसे बाई बैंक कैश डाल दो, ये मान लेते हैं उसे कैश आ गया होगा। कैश फ्लो स्टेटमेंट में भी तो ऐसे ही लेजर अकाउंट बना के करते थे आप। अब देखना इसका मतलब क्या है, interpretation. Sir during the year इस डेटर को मैंने ट्वेंटी रुपीज़ की सेल करी है और जिसमें से ड्यूरिंग द ईयर इस डेटर से फाइव रुपीज़ मेरे को मिल गए, यानी मैं ऐसा बोल सकता हूँ जो बीस रुपए की मैंने सेल करी थी डेटर को, उसमें से फाइव रुपीज़ की कैश सेल थी और बचे हुए फिफ्टीन रुपीज़ की क्रेडिट सेल थी, उधार वाली सेल थी। यही बात है, पाँच रुपए की कैश सेल, पंद्रह रुपए की क्रेडिट सेल। लेकिन सर जब हमने यहाँ पे कैश फ्लो में जो ईबीआईटी लिया है, ईबीआईटी में तो सारी अर्निंग्स ले ली, सारी अर्निंग का मतलब सारी सेल, हम सेल में कैश और क्रेडिट तो बाइफरकेट किया नहीं होगा, हमने तो पूरे बीस रुपए की सेल ले रखी है। लेकिन सर फिफ्टीन रुपीज़ की, बीस रुपए की अगर टोटल सेल है और पाँच रुपए की कैश में सेल हुई है तो पंद्रह रुपए की, फिफ्टीन रुपीज़ की ऐसी सेल है जो क्रेडिट सेल है, फिफ्टीन रुपीज़ की क्रेडिट सेल है, तो सर ये वो सेल है जिसके बदले पैसा आया ही नहीं, जबकि मेरी अर्निंग्स का पार्ट है और मुझे तो कैश फ्लो चाहिए, तो सर फिफ्टीन रुपीज़ मुझे इसमें से लेस करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए? तो सर पंद्रह रुपये मुझे इसमें से लेस करने चाहिए, तो पंद्रह रुपये लेस करने चाहिए, वो लॉजिक समझ में आ गया। अब इस लॉजिक को हम अलग तरीके से अप्लाई करते हैं। देखो डेटर, मेरा जो वर्किंग कैपिटल है उसमें डेटर ही है, तो वर्किंग कैपिटल का opening balance hundred, closing balance working capital का वन वन फाइव, तो सर वर्किंग कैपिटल हंड्रेड से वन वन फाइव हो रही है, यानी फिफ्टीन रुपीज से वर्किंग कैपिटल इंक्रीज हो रही है, और वर्किंग कैपिटल इंक्रीज में मैंने क्या बताया था, लेस करना है, समझ में आया। तो ये पंद्रह रुपये किस चीज़ का लेस हो रहा है, वो क्रेडिट सेल वाली चीज़ का लेस हो रहा है। पूरा लॉजिकली एक्सप्लेन कर दिया, और अगर भी अब, अब भी समझना है ना तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। तो बस इसी तरीके से क्रेडिटर वगैरह भी वर्किंग कैपिटल में हुए तो क्रेडिट परचेज वगैरह एडजस्ट हो जाएंगी। तो वर्किंग कैपिटल का एडजस्टमेंट का पूरा लॉजिक बता दिया, वर्किंग कैपिटल इंक्रीज हो तो लेस होगा, डिक्रीज हो तो ऐड होगा, बस बात खत्म। एफ सी एफ एफ आपको मिल जाएगा। ये है कंपनी का free cash flow to firm. अब देख लो कुछ भी नहीं है इसमें, बस लॉजिकली ये सब चीज़ें कैलकुलेट करनी आनी चाहिए। एफ सी एफ एफ मिल गया। सेकंड स्टेप में तो आप कुछ नहीं करना। सर फ्यूचर में इस कंपनी से free cash flow to firm कितने अवेलेबल होंगे, यानी डेट और इक्विटी के लिए फर्म कितना कैश फ्लो जनरेट कर पाएगी हर साल, वो पता चल गया। अब वैल्यू पता करनी है तो sir free cash flow firm के लिए है तो उनको पीवी करोगे क्योंकि फ्यूचर के है, तो आपको वैल्यू जो मिलेगी वो भी जीरो टाइम की मिलेगी, तो जो वैल्यू मिलेगी वो भी फर्म की मिलने वाली है, क्योंकि जो कैश फ्लो है वो फर्म के है तो वैल्यू भी फर्म की आएगी। तो Value of Firm आप कैलकुलेट कर लीजिए by discounting the free cash flow to firm. Cash flow to firm को पीवी करना है, डिस्काउंट करने का मतलब using cost of capital of company W A C C K O. जब कैश फ्लो आपने कंपनी के लिए है, पूरी फर्म के लिए है, तो डिस्काउंटिंग रेट भी पूरी फर्म की अवेलेबल होनी चाहिए। पूरी फर्म यानी पूरी कंपनी की इक्विटी और डेट वालों दोनों की डिस्काउंटिंग रेट लो ना भाई। कैश फ्लो ऐसा है कि जिसमें इक्विटी और डेट दोनों को पेमेंट होना है, इसमें से ये कैश फ्लो दोनों के लिए अवेलेबल है तो डिस्काउंटिंग रेट भी दोनों वाली लो आप। मैंने हमेशा बताया है कि एफएम में एक फिक्स कंसेप्ट है कि जैसा कैश फ्लो होगा वैसे डिस्काउंटिंग रेट, और उसका लॉजिक भी होता है जो बार बार एक्सप्लेन कर चुके हैं पहले ये पर।
यहाँ पे भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। फ्यूचर में सर जो कैश फ्लो मिलेंगे वो टोटल ऐसे कैश फ्लो होंगे जिसमें से इक्विटी और डेट का पेमेंट होना है, अभी किया नहीं है अपन ने, एफसीएफएफ का मतलब ये है। तो सर फ्यूचर में इक्विटी डेट का पेमेंट होना होना है, वो किया नहीं है, वो वाले कैश फ्लो हमने निकाल लिए। तो आप डब्ल्यू ए सी से पीवी करोगे। डब्ल्यू ए सी सी से पीवी करने का मतलब क्या है, फ्यूचर के कैश फ्लो में से डब्ल्यू ए सी सी वाला अमाउंट हटाना, यानी इक्विटी और डेट का पेमेंट हटाना, इक्विटी और डेट का पेमेंट हटा देना, इक्विटी और डेट का पेमेंट हटा देना, यही तो हम काम कर रहे हैं। तो आपको एक नेट वैल्यू मिल जाएगी ना फर्म की क्या होनी चाहिए, समझ में आई बात। तो आप पीवी कैसे करोगे, देखो अगर परपिचुअल, ये तो बिल्कुल बेसिक्स ऑफ AFM वाला, कुछ नया नहीं है। परपिचुअल एफसीएफएफ है विद कांस्टेंट ग्रोथ, जिंदगी भर एक फिक्स ग्रोथ रेट से आपको एफसीएफएफ मिलता रहेगा। तो sir first perpetual cash flow divide by discounting rate minus growth rate, यानी FCFF one divide by KO minus G. FCFF one कैसे आएगा at the end of first year वाला, FCFF zero one plus G. अगर आपका परपिचुअल एफसीएफएफ है विद वेरिएबल ग्रोथ, यानी एक लिमिटेड टाइम तक आपको एक ग्रोथ मिलेगी, उसके बाद जिंदगी भर एक फिक्स ग्रोथ के साथ ये कंटिन्यू करेगा। फॉर एग्जाम्पल पाँच साल तक आपको एक ग्रोथ बताई और six year onwards six year onwards आपको बोला कि जिंदगी भर एक, एक रेट से ग्रो करेगा। तो सर जो फर्स्ट फाइव ईयर्स है, जो सर्टेन पीरियड है, उसका अनइवन एफसीएफएफ ले लो, अनइवन यानी अलग अलग एफसीएफएफ टेबल में, और टेबल में केओ डाल के आप केओ के पीवी फैक्टर डाल के पीवी करो, पीवी टेबल से अपन कैलकुलेट करते हैं, यानी यहाँ पे टू स्टेज मॉडल लगेगा। और six year onwards six year onwards जो जिंदगी भर आपको एफसीएफएफ मिलेगा फिक्स ग्रोथ रेट के साथ, तो वो first perpetual cash flow six year वाला divide by discounting rate minus growth rate, उसको पीवी करोगे तो वैल्यू कब की आएगी, फिफ्थ ईयर एंड की, फिफ्थ ईयर एंड की वैल्यू आती है। मैंने बताया था ऐसा जो कैश फ्लो होता है ना परपीचुअल वाला, उसको पीवी करते हो तो जस्ट एक साल पहले की वैल्यू आती है। भाई सिक्स ईयर ऑनवर्ड जिंदगी भर मिलेगा तो वैल्यू देगा फिफ्थ ईयर एंड की, जिसे कि आप टर्मिनल वैल्यू भी बोलते हो। क्योंकि सोचो ना यार, फिफ्थ ईयर के एंड में अगर मेरे को Value of Firm पता करनी हो तो फ्यूचर के कैश फ्लो देखूंगा, फ्यूचर के कैश फ्लो कौन से सिक्स ईयर ऑनवर्ड्स, उनका पीवी करूंगा तो फिफ्थ ईयर एंड की वैल्यू आएगी, यानी इस वैल्यू पे मैं कंपनी को टर्मिनेट कर सकता हूँ, मैं भी बेच सकता हूँ, यानी फिफ्थ ईयर एंड की Value of Firm. ये Value of Firm कब की आएगी, फिफ्थ ईयर एंड की, जिसे आप टर्मिनल वैल्यू बोल रहे हो। इसे आप जीरो टाइम पे लाना है क्योंकि हमें तो आज की वैल्यू चाहिए, तो टर्मिनल वैल्यू का आप पीवी कर लो। तो पीवी ऑफ परपेचुअल एफसीएफएफ कैसा होता है, पीवी ऑफ टर्मिनल वैल्यू करके तो Value of Firm मिल जाती है। क्वेश्चन से चाहे वेरीफाई करा दूंगा, लेकिन ये बेसिक्स ऑफ AFM में पीवी में अपने एग्जाम्पल के साथ किया हुआ है, बस उसकी एप्लीकेशन यहाँ पे वापस से आ रही है, जो कि सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी आएगी। इसी के साथ ये मेथड कंप्लीट होता है। अब इस मेथड में मैं कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान की बातें बता देता हूँ जो एग्जाम के लिए काम की नहीं है, पर लोगों को ज्ञान चाहिए होता है तो उसके लिए बता रहा हूँ। उनको कन्फ्यूजन आते हैं, वो क्वेश्चन सॉल्व होना हो पर एक्स्ट्रा दिमाग लगाना हमारे लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है। तो उसके लिए देखो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा सर यहाँ पे जब एफसीएफएफ निकाल रहे हैं तो हम डेप्रीशिएशन को नोपैट में ऐड कर रहे हैं, तो इससे अच्छा सर यहाँ पे हम ईबीआईटी लिए तो earning before depreciation interest and tax ले लेते, क्या फ़र्क पड़ जाता है। अरे सर डेप्रीशिएशन पे टैक्स सेविंग तो मिलती है ना, इनकम टैक्स में अलाउ होता है, टैक्स का बेनिफिट मिलता है, इसलिए पहले डेप्रीशिएशन हटाया, टैक्स सेविंग ली उस पर, और उसके बाद डेप्रिसिएशन को एड बैक किया। समझ में आया? तो सर ऐसे तो इंटरेस्ट आपने लेस नहीं किया, पर इंटरेस्ट भी इनकम टैक्स में अलाउ होता है, उस पर भी टैक्स सेविंग मिलती है, उसका क्या? तो सर इंटरेस्ट की टैक्स सेविंग हम अलग तरीके से ले लेते हैं इस मेथड में। कैसे? जब आप फ्यूचर के कैश फ्लो का पीवी कर रहे हो तो क्या काम में ले रहे हो, डब्ल्यू ए सी सी, और डब्ल्यू ए सी सी में के डी आती है, वो क्या होती है, पोस्ट टैक्स। इंटरेस्ट रेट को आप वन माइनस टैक्स, उसमें ऑलरेडी टैक्स सेविंग कंसीडर करके इंटरेस्ट रेट लेते हो आप। समझ में आया? तो वो ऑलरेडी आप कंसिडर कर लेते हो हर चीज़, तो हर चीज़ लॉजिकल है, कुछ अलग इसमें नहीं है। तो इसी के साथ आपका F C F F method complete हो गया। अब नेक्स्ट मेथड पे आ जाइए, कैश फ्लो बेस्ड मॉडल में free cash flow to equity F C F E method. ये मेथड बिल्कुल free cash flow to firm की जैसे ही है, अगर वो समझ आ गया तो इसमें कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। अब समझिए आप लोग इस मेथड को। देखिए ये मेथड किसी अलग पर्सन ने दिया है, पहले माइंड में ये क्लैरिटी रखना। देखिए एक इंसान था जिसके मन में था कि मेरे को फर्म की वैल्यू निकालनी है कैश फ्लो के बेसिस पे, उसके दिमाग में रात दिन यही चलता था, तो उसने free cash flow to firm वाला मेथड डेवलप कर दिया। बिल्कुल लॉजिकली अपन ने पूरा देखा, कोई कहीं दिक्कत की बात नहीं है। ऐसे ही एक पर्सन और था पैरेलली कहीं पे, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, उसके दिमाग में चल रहा था मुझे Value of Equity निकालने का डायरेक्ट मेथड पता करना है कैश फ्लो बेस्ड मॉडल पे, दिन रात यही चलता था। तो उसने एक मेथड डेवलप कर दिया free cash flow to equity, F C F E method. तो इस मेथड में आप फ्री कैश फ्लो पता करोगे, फर्म जो अवेलेबल करवाएगी इक्विटी वालों के लिए, यानी जो कंपनी है वो कैश फ्लो जनरेट कितना करके देगी इक्विटी वालों को, वो पता कर लो। यानी इक्विटी वालों का कैश फ्लो लोगे तो इस मेथड से क्या आएगी, Value of Equity. वही दो स्टेप में वर्किंग होगी, पहला क्या होगा, free cash flow to equity निकाल लो। लॉजिक वही रहने वाले हैं, बस कुछ एक्स्ट्रा अपन चीज़ें करेंगे इसके अंदर, वो अपन को समझनी है। सबसे पहले free cash flow to equity, तो सर सबसे पहले ऐसी अर्निंग्स अवेलेबल पता कर लो जो इक्विटी वालों के लिए हो। Sir PAT, profit after tax, sir इसमें तो प्रेफरेंस का डिविडेंड भी लेस होता ना, मैंने बोला होगा ही नहीं क्वेश्चन में, किसी क्वेश्चन में नहीं मिलेगा, एग्जाम में आता ही नहीं है, होता ही नहीं है प्रेफरेंस। और अगर मान लो कभी गलती से आ भी गया तो आप हटा देना। तो अगर प्रेफरेंस नहीं होगा तो पैट ही तो earning available to equity share holders है, तो पैट ले लो। ठीक है सर, पैट उठा लिया। हमने क्या किया, पीबीटी माइनस टैक्स पैट, ऊपर क्या कर रहे थे, EBIT minus tax no PAT. यहाँ फर्म की अर्निंग्स ले रहे थे, यहाँ हमने इक्विटी वालों की अर्निंग्स ले ली, बस इतना ही तो फर्क किया। इसके बाद एडजस्टमेंट, अब एडजस्टमेंट के लॉजिक दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, वही net capex, capex minus depreciation less कर दो। इसके बाद plus minus decrease increase in working capital, decrease हो तो ऐड करो और इंक्रीज इन वर्किंग कैपिटल हो तो लेस करो, एफसीएफई आ जाएगा। सेम लॉजिक है, बस एक एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट है वो ध्यान रखना है। नेट केपेक्स और decrease increase in working capital जब करोगे आप एडजस्ट, उसको मल्टीप्लाई करना वन माइनस डेट रेशियो से, फिर एडजस्ट करना। नेट केपेक्स में देखो मैंने मल्टीप्लाई किया वन माइनस डेट रेशियो से, और decrease increase in working capital को भी मैंने मल्टीप्लाई किया वन माइनस डेट रेशियो से। अगर ये नहीं करोगे ना तो पूरा सॉल्यूशन गलत होगा, और ज़्यादातर बच्चे यही नहीं करते हैं, पूरा लिखा हुआ है फिर भी नहीं करते हैं, और आधों को लॉजिक नहीं पता होता इसलिए नहीं कर पाते हैं, उनको समझ नहीं आता, वो सोचते हैं फालतू चीज़ है, क्या ही फर्क पड़ता होगा, छोड़ो। तो कोई फालतू चीज़ नहीं है, बिल्कुल लॉजिकल, आप समझ लो क्या कर रहे हैं अपन, ये इसके पीछे का लॉजिक क्या है।
सबसे पहले हमने देखो पैट उठाया, इक्विटी वालों की अर्निंग्स, एडजस्टमेंट वही करें, बस इन एडजस्टमेंट में हमने multiply by one minus debt ratio कर दिया दोनों एडजस्टमेंट में। ये क्यों कर रहे हैं उसका रीजन समझ लो। सबसे पहली चीज इक्विटी रेशियो क्या होता है, बेसिक्स ऑफ AFM में जाके देख लेना, one minus debt ratio equity ratio होता है। तो डेट रेशियो क्या होता है पहले ये बता दो। तो डेट रेशियो भी लिखवाया हुआ है, debt divided by debt plus equity. भाई कंपनी ने जो टोटल कैपिटल उठा रखी है, डेट और इक्विटी से पैसा उठा रखा है, उसमें से डेट में से कितना पैसा उठा रखा है वो बताता है डेट रेशियो। यानी मान लीजिए कंपनी ने थर्टी रुपीज डेट से उठाए, और मान लीजिए देखो जैसे बैलेंस शीट है कंपनी की, इक्विटी से सेवेंटी उठाए, डेट से थर्टी, यानी टोटल हंड्रेड रुपीज उठा रखे हैं। तो डेट से thirty divide by debt plus equity seventy plus thirty यानी हंड्रेड, यानी टोटल कैपिटल में से थर्टी परसेंट तो डेट से पैसा उठाया हुआ है। <coughs> ऐसे equity ratio, equity divide by equity plus debt, यानी टोटल कैपिटल में से सेवेंटी परसेंट पैसा इक्विटी से उठाया हुआ है, यानी टोटल कैपिटल में से डेट से कितना पैसा उठाया हुआ है ये डेट रेशियो बताता है। तो आप देखो टोटल कैपिटल में से अगर थर्टी परसेंट डेट से उठाया हुआ है, तो अगर वन में से thirty percent, one minus point three zero, thirty percent को डेसिमल्स में लिखोगे तो यही होगा, तो क्या आएगा पॉइंट सेवन जीरो, यानी सेवेंटी परसेंट पैसा किससे उठाया हुआ है, इक्विटी रेशियो से। इसमें तो कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए आपको। यानी इक्विटी रेशियो क्या बताता है कि सेवेंटी परसेंट इतना पैसा आपने इक्विटी से उठाया है, ये आपको पता चल गया। यानी आप वन माइनस डेट रेशियो से इस एडजस्टमेंट को मल्टीप्लाई कर रहे हो, इसका मतलब है आप इक्विटी रेशियो से मल्टीप्लाई कर रहे हो। इक्विटी का रेशियो क्या है, वो क्यों कर रहे हैं, आप उसका रीजन सुनना। उसका रीजन क्या है, मान लीजिए कंपनी है, इसने इक्विटी से सेवेंटी रुपीज़ उठाए मैंने और डेट से थर्टी उठाए, हंड्रेड रुपीज़ आ गए। और ये हंड्रेड रुपीज़ देखो कंपनी को अगर बिजनेस चलाना है, इक्विटी डेट से पैसा उठाती है और यही पैसा बिजनेस में डाला जाता है, यही पैसा आगे बिजनेस में लग जाता है। अब देखो जब कंपनी पैसा उठाती है और इसी पैसे को बिजनेस में लगाती है, बिजनेस में लगाने का मतलब कैपेक्स पे खर्च करना या वर्किंग कैपिटल में पैसा डालना, पैसा तो यही लगता है, तो यही पैसा बिजनेस में लगेगा, यानी कैपेक्स में लगेगा, वर्किंग कैपिटल में लगेगा। सपोज एक बार के लिए मैं एग्जांपल के लिए ले लेता हूँ कि जो मैंने हंड्रेड रुपीज़ उठाए ये पूरा का पूरा कैपेक्स पे खर्चा कर दिया, यानी मशीन खरीद ली मैंने हंड्रेड रुपीज़ की, बस पूरा का पूरा खर्चा वहाँ कर दिया। तो सोचो अब जो मैंने हंड्रेड रुपीज़ की मशीन खरीदी है उसके लिए पैसा कहाँ से आया, तो सौ रुपये आए सेवेंटी इक्विटी से, थर्टी रुपीज़ डेट से। यानी इस मशीन को खरीदने के लिए मैं ऐसा बोल सकता हूँ सत्तर रुपये इक्विटी वालों ने दिए, डेट वालों ने थर्टी दिए, बात खत्म। सिंपल सी बात है, दोनों लोग पैसा देते हैं, वही पैसा बिजनेस में कैपेक्स और वर्किंग कैपिटल में लगता है। क्लियर है ये पॉइंट तो आप लोगों को। तो अब मेरी बात सुनना, यहाँ पे हम किसके लिए कैश फ्लो अवेलेबल निकाल रहे हैं, इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल कितना कैश फ्लो होगा। इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल कैश फ्लो यानी इक्विटी के अलावा जितने भी लोग हैं उनका सारा पेमेंट कर दो, केवल इक्विटी को ओनर मानो। तभी तो हमने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लिया, इंटरेस्ट वगैरह डेट पे सब कुछ पे कर दिया भाई, केवल इक्विटी ओनर है उनका पेमेंट अभी मत करो। समझ में आई बात? तो सर हमने प्रॉफिट उनका लिया, किनका, सिर्फ इक्विटी वालों का, डेट वालों को सबका पेमेंट कर चुके हैं हम। तो ये प्रॉफिट किसके लिए अवेलेबल है, सिर्फ इक्विटी के लिए। अब इस प्रॉफिट में से हमें कैपेक्स का खर्चा करना है और वर्किंग कैपिटल का खर्चा करना है, एक बार के लिए मानते हैं हम।
तो सर ये प्रॉफिट इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल था। जब आपको कैपेक्स मशीन खरीद के लानी है तो इक्विटी वाले क्या बोलेंगे, हंड्रेड रुपीज़ की मशीन है और आप यहाँ पे पूरा हंड्रेड लेस करो, हम क्या पागल दिखते हैं आप लोगों को? भाई धंधे में सेवेंटी परसेंट हमने पैसा कॉन्ट्रीब्यूट किया तो थर्टी परसेंट डेट का कॉन्ट्रीब्यूशन है हमारा, तो सेवेंटी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है ना इक्विटी वालों का। तो मशीन अगर सौ रुपये की खरीदनी है ना तो हम तो सेवेंटी रुपीज़ जितना ही पैसा देंगे, सेवेंटी परसेंट जितना, थर्टी परसेंट मांगो डेट वालों से। भाई हमारा कंट्रीब्यूशन तो सेवेंटी परसेंट ही बनना चाहिए ना। तो आप अगर हमारा प्रॉफिट देख रहे हो तो हमारे प्रॉफिट में हम डेट वालों का हिस्सा क्यों भुगते हैं, हम बेवकूफ़ थोड़ी हैं। डेट वालों का हिस्सा आप उनके प्रॉफिट में तो उनके पास जाके मांगो। तो यहाँ पे केवल इक्विटी का हिस्सा ही तो भुगतेंगे या अपना हिस्सा ही तो भुगतेंगे। आप लॉजिकली एक जनरल एग्जांपल से बताता हूँ जो रेगुलर लेक्चर में दिया था, आपको याद करो। आप मान लीजिए तीन भाई बहन हैं और आपके घर वालों ने आप तीनों को five hundred five hundred five hundred rupees दिए हैं कि जाओ मजे करो। आप गए बाहर पार्टी करने रेस्टोरेंट में, आपने अच्छा खासा डिनर किया और डिनर का बिल तीन सौ रुपये आया, ठीक है, आप ज़्यादा नहीं खाते तो तीन सौ रुपये बिल आया एक बार के लिए मानते हैं। तो अब ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ का जो डिनर का बिल आया है वो बताओ कौन भुगतेगा? सर तीनों भाई बहनों को हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ भुगतने चाहिए, तीनों को घर वालों ने पाँच सौ पाँच सौ रुपये दिए थे तो तीनों सौ सौ रुपये अपना कॉन्ट्रीब्यूट करें भाई उस डिनर के अंदर। लेकिन एक बच्चा जो था ना घर वालों का एक बेटा था, वो बेचारा थोड़ा दया वाला था, बोला मेरे पाँच सौ रुपये में से तीन सौ काट लो पूरे। तो यानी वो बाकी दो ज़्यादा समझदार निकले, ये बेचारा बेवकूफ़ निकला। वो दोनों ने तो फ्री के पैसे पे ऐश कर ली, फ्री का खाना खा लिया और वो सबके पैसे दे रहा है अपने कॉन्ट्रीब्यूशन। मतलब कॉन्ट्रीब्यूशन उसको सौ रुपये का करना था, वो तीन सौ का पूरा का पूरा उसने कर दिया। सेम वही चीज़ है, ये प्रॉफिट तो सर इक्विटी वालों के लिए अवेलेबल है, डेट वालों को तो पैसा हम दे चुके। तो भाई हमें अगर मशीन पे, कैपेक्स पे, वर्किंग कैपिटल पे खर्चा करना है तो डेट और इक्विटी अपने अपने रेशियो में करेंगे ना। तो भाई मेरे प्रॉफिट में से तो मेरा जितना हिस्सा बनता है इक्विटी का जितना कॉन्ट्रीब्यूशन है मैं तो उतना ही करूंगा, यानी multiply by equity ratio. Equity ratio को हम वन माइनस डेट रेशियो भी बोलते हैं, बस वो आप कर दीजिए। समझ में आ गई बात, पॉइंट कंप्लीट। यही था बस एक एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट जो बताना था वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, पूरा लॉजिकली समझा दिया है। एफ सी एफ ई आ जाएगा आपके पास। एफ सी एफ ई आ गया तो सेकंड स्टेप में एफ सी एफ ई है, पी वी कर लोगे तो क्या मिलेगी, Value of Equity, क्योंकि कैश फ्लो इक्विटी वाला है। पीवी करना है तो आप डिस्काउंटिंग रेट क्या लोगे, कॉस्ट ऑफ इक्विटी, क्योंकि कैश फ्लो इक्विटी क्या है। वही पीवी करने के लिए F C F E constant growth के साथ है तो F C F E one divide by K E minus G. और अगर perpetual F C F E with variable growth है तो जो सर्टेन पीरियड है जिसमें अनइवन एफ सी एफ ई है उनको तो टेबल में पीवी करो, और जो परपीचुअल एफ सी एफ ई जिंदगी भर मिलेगा एक फिक्स ग्रोथ के साथ, उसको कहते पीवी करना है, first perpetual cash flow divide by discounting rate minus growth rate करके एक पर्टिकुलर ईयर पे आएगा जस्ट पिछले साल पे, जिसे आप टर्मिनल वैल्यू बोलते हो, उस टर्मिनल वैल्यू को खींच के जीरो टाइम पे लाओगे, यानी पीवी ऑफ टर्मिनल वैल्यू, ये टोटल कर लोगे तो Value of Equity हो जाएगा। इसी के साथ ये मॉडल भी आपका कंप्लीट है, F C F E model. F C F F, F C F E दोनों मॉडल बता दिया। अब इसमें मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा ज्ञान की बातें बता देता हूँ।
कुछ स्टूडेंट्स के मन में आ सकती है चीज़ कि sir F C F F model से मान लो मैंने Value of Firm निकाल दी और बेसिक इक्वेशन जो इस चैप्टर में लिखवाई थी उसमें डेट और कैश एडजस्ट करके Value of Equity निकाल ली, और एफ सी एफ ई मॉडल से भी Value of Equity निकाल ली, या फिर मैंने एफ सी एफ एफ से Value of Firm निकाली और एफ सी एफ से एफ सी एफ ई से Value of Equity निकाल के बेसिक इक्वेशन में डेट कैश एडजस्ट करके यहाँ से Value of Firm निकाल ली। तो क्या ये दोनों वैल्यू सेम होंगी, एफ सी एफ एफ की Value of Equity और एफ सी एफ ई की Value of Equity, या एफ सी एफ एफ की Value of Firm और एफ सी एफ ई की Value of Firm, क्या दोनों मेथड से आई हुई वैल्यू सेम होगी? क्योंकि दोनों मेथड तो हमें सिमिलर लग रहे हैं, बिल्कुल भी सेम नहीं होगी, कोइंसिडेंटली सेम हो जाए तो अलग बात है। ऑलरेडी मैंने बताया था हर मेथड अपनी अलग डिफरेंट वैल्यू देगा, दोनों मेथड का बेस ही अलग है यार, दो अलग अलग लोगों ने मेथड दिए, दोनों कंसेप्चुअल हैं पर दोनों का लॉजिक बिल्कुल अलग है, दोनों की अजम्पशंस अलग है। यहाँ हम पूरे नोपैट से स्टार्ट करते थे, इंटरेस्ट वगैरह लेस करते नहीं थे, और जो कै, जो कैपेक्स और वर्किंग कैपिटल है वो भी पूरा एडजस्ट कर देते थे, डिस्काउंटिंग रेट में डब्ल्यू ए सी सी लेते थे। यहाँ आप इंटरेस्ट हटा रहे हो, उसके बाद वन माइनस डेट रेशियो वाला एडजस्टमेंट, इसके बाद आप के ही काम में ले रहे हो, वैल्यू सेम आ ही नहीं सकती, कोइंसिडेंटली आ जाए वो अलग बात है, ठीक है। सब मेथड अपने आप में डिफरेंट वैल्यू देंगे, ये ध्यान रखना आप हमेशा, ठीक है। बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता है, मैं बता रहा हूँ। जब मैं पढ़ता था ना, मेरे टाइम पे मेरी आदत थी, क्योंकि मैं आपको बता दूँ मैंने पूरा सेल्फ किया था, मैंने आपको पहले ही बताया था, जो फाइनल की स्टडीज़ है ca final की, वो मैं और अतुल भैया मिलकर हम दोनों ने सेल्फ स्टडीज़ करी थी। इंटर लेवल तक हमने CLASSES ली थी, पर फाइनल लेवल में इतना अच्छा फाइनेंशियल बैकग्राउंड भी नहीं था, और जो पैसे लगते थे मार्केट में आपको मालूम है क्या क्या टीचर थे, तो वो बकवास करते थे। उस टाइम पे भी हमें मालूम था कि वो टाइम पास करा रहे हैं, वो फेल ही कराते हैं। उस टाइम से हम बोलते थे वो फेल कराने वाले टीचर थे, वो बस पैसा कमा रहे हैं, समझ आ जाता था, कोई थोड़ा ध्यान से सोचेगा समझ आ जाएगा ये बंदा क्या कर रहा है। और ऊपर से इतना हमारा फाइनेंशियल बैकग्राउंड कुछ भी नहीं था, इतना तो छोड़ो, आज बहुत अच्छा आप लोगों की कृपा ही है, आप लोगों का आशीर्वाद सपोर्ट है और भगवान की कृपा है, बस उसी से है जो भी है। तो उस टाइम पे मेरे मन में आता था जब मैं पढ़ता था, एफ आर एस एफ एम जो है वो मैंने ही प्रिपेयर किया था और बाकी सब्जेक्ट भैया प्रिपेयर करते थे, तो हम उसी अकॉर्डिंग नोट्स बनाते थे और वही एक्सचेंज करके हम आपस में पढ़ते थे साथ में, तो वही सब्जेक्ट आज हम पढ़ा रहे हैं। तो जब मैं ये नोट्स बनाता था तो मैं सोचता था इसके पीछे क्या रहा होगा लॉजिक, तो ये बहुत रिसर्च लगी, वो चीज़ मैंने आपको बताई। साथ में उस टाइम पे मेरे मन में भी आता था कि यार एफ सी एफ ई की Value of Equity, F C F F की Value of Equity सेम होनी चाहिए ऐसा, पर तब तक मेरे को कुछ नहीं पता था, एग्जाम हो गए। लेकिन जब मैंने पढ़ाना चालू किया तब मैंने और रिसर्च करी, तब अब जाके मुझे इस पर पूरा आपको बताने का मौका मिला है कि नहीं इससे वैल्यू अलग ही आएगी पूरी रिसर्च करने के बाद। तो बहुत ये चीज़ें हैं जो किसी के मन में आती हैं, इसलिए मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि ठीक है ऐसा भी होता है, जिसकी जिज्ञासा रहती है जानने की उन लोगों के लिए, एग्जाम के लिए तो सब लिखा हुआ है नोट्स में। आगे आ जाइए, अब कुछ और बातें मैं आपको बताता हूँ। नोट है इसके अंदर cash flow based model, F C F F, F C F E दोनों मेथड के लिए कॉमन नोट है। पहला, if there is no debt, अगर कंपनी में कोई डेट ना हो, कंपनी में कोई डेट ना हो ना, तो मैं आपको बता दूं पैट और नो पैट दोनों सेम हो जाएंगे। पैट और नो पैट सेम हो गए ना तो एफ सी एफ ई और एफ सी एफ एफ भी सेम आ जाएंगे। ऐसे क्वेश्चन में कैसे आएंगे ध्यान से देखना।
देखो अगर कंपनी में डेट नहीं है तो सर ईबीआईटी और पीबीटी सेम ही हो गया ना भाई, इंटरेस्ट का तो खर्चा ही नहीं है तो इसमें से इंटरेस्ट का खर्चा जीरो ही होगा वैसे भी, तो ईबीआईटी और पीबीटी सेम हो गया, तो ईबीआईटी पीबीटी सेम हो गया तो टैक्स भी सेम हो गया, तो नो पैट और पैट सेम हो गया। समझ में आया? तो कैपेक्स और वर्किंग कैपिटल का एडजस्टमेंट करना है, डेट नहीं है तो वन माइनस डेट रेशियो जैसा एडजस्टमेंट तो हो ही नहीं सकता। तो सर ऐसे क्वेश्चन में एफसीएफएफ और एफसीएफई भी अपने आप सेम हो गया ना। तो मैं आपको बता दूं, अगर किसी क्वेश्चन में आपको बोला हुआ है या कोई कंपनी प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसी है जिसके पास डेट नहीं है, दे नहीं रखी क्वेश्चन में डेट की इन्फॉर्मेशन, तो ऐसे क्वेश्चन में पैट को ही नो पैट मान लेना, एफसीएफएफ को ही एफसीएफई मान लेना। आप बोलो सर इंस्टीट्यूट गलत करा, कुछ गलत नहीं करा, आप अपना दिमाग चलाओ थोड़ा। आपके पास एक ऐसा क्वेश्चन भी आएगा, रेफरेंस भी दिलवाऊंगा, रिवाइज कराऊंगा जब क्वेश्चन। एक क्वेश्चन होगा जिसमें पैट दे रखा होगा आपको और क्वेश्चन में एफसीएफएफ की जरूरत होगी, आपको Value of Firm निकालने की जरूरत होगी। आप बोलोगे सर पैट दे रखा है, Value of Firm कैसे निकालें, नो पैट देना चाहिए था, क्वेश्चन ही गलत है। कुछ गलत नहीं है, क्वेश्चन में डेट है ही नहीं, क्वेश्चन में डेट है ही नहीं तो पैट ही नो पैट है, और जो एफ सी एफ है, एफ सी एफ एफ है वही एफ सी एफ ही है, सब कुछ बराबर है, Value of Firm आएगी वही Value of Equity होगी, बात कंप्लीट। ये आपको पॉइंट ध्यान रखना है। ये इसलिए लिखवाया है क्योंकि क्वेश्चन में आए तो आप क्वेश्चन को गलत मत ठहराओ, आप अपने आप आइडेंटिफाई करो, आप अपना दिमाग चलाओ, आप ही कहीं ना कहीं गलत हो सकते हो। तो कभी एक्सेप्ट करना सीखो कि हम भी कहीं पे गलत हो सकते हैं सामने वाले को गलत ठहराने से पहले। सेकंड नोट देखिए अब इसमें इंपॉर्टेंट नोट, मैंने बोला था इस चैप्टर का पर्पस एक है मर्जर एंड एक्विजिशन, लेकिन उसके अलावा एक और पर्पस है strategic decision making. Strategic decision making में मैंने बताया कि कंपनी चाहती है कि नई स्ट्रेटेजी फॉलो करना, कि अब इस तरीके से प्रोडक्ट सेल करेंगे, मार्केटिंग की ये स्ट्रेटेजी लगाएंगे, प्रोडक्शन की ये स्ट्रेटेजी, डिस्ट्रीब्यूशन की ये स्ट्रेटेजी। नई स्ट्रेटेजी कंपनी इसलिए लगाती है ताकि वो बिजनेस में ग्रोथ कर सके। बिजनेस में ग्रोथ करने के लिए नई स्ट्रेटेजी लगाती है कंपनी। तो नई स्ट्रेटेजी कंपनी इंप्लीमेंट करे कि नहीं करे वो डिसीजन लेना है। तो सर वो डिसीजन कैसे लेंगे, नई स्ट्रेटेजी से कंपनी को क्या फायदा होगा, बिजनेस की वैल्यू क्या हो जाएगी, फर्म की वैल्यू क्या हो जाएगी नई स्ट्रेटेजी से, वो पता कर लो। तो सर आपको पता करनी है incremental value due to adoption of new strategy. नई स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करने से कंपनी की इंक्रीमेंटल वैल्यू क्या होगी, एक्स्ट्रा फायदा क्या होगा। यानी कंपनी अगर नई स्ट्रेटेजी फॉलो नहीं करती, यानी एग्जिस्टिंग जो स्ट्रेटेजी है वही कंटिन्यू करेगी, तो एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी कंटिन्यू करेगी तो भी कुछ ना कुछ तो वैल्यू होगी ना कंपनी की। तो बस देखो एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी पे क्या वैल्यू है और नई स्ट्रेटेजी पे क्या वैल्यू है, इन दोनों का डिफरेंस ही होगा incremental value due to adoption of strategy. इसका क्वेश्चन आता है, दिखाऊंगा मैं आप लोगों को। तो value of firm after adoption of new strategy निकालो, आपको पूरी फर्म की बिजनेस की वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालोगे, एफसीएफएफ मेथड लगा के निकाल लेना, नई स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग फ्यूचर के कैश फ्लो वगैरह देके रखेगा, पीवी कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, समझा दिया। लेस क्या करनी है, existing value of firm before strategy. Strategy implement नहीं करेंगे तो एग्जिस्टिंग फर्म की वैल्यू क्या है वो आप कैसे निकालोगे, existing NOPAT divide by KO कर देना, existing NOPAT divide by KO. Sir ऐसे कैसे आई एग्जिस्टिंग Value of Firm, ध्यान से सुन लेना अब आप लोग, इसका पूरा लॉजिक बता रहा हूँ। एक क्वेश्चन है जिसको स्टूडेंट्स गलत बोल देते हैं सर ऐसे कि इंस्टीट्यूट ही गलत करता है, लेकिन वो क्वेश्चन गलत नहीं है क्योंकि हमारा कंसेप्ट क्लियर नहीं है, आप इसलिए क्वेश्चन को गलत ठहराते हो और मार्केट में तो बढ़िया चीज़ें चल ही रही है, पढ़ाने वाले स्पेशल जो बस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट जो कर रहा है उसको यूट्यूब पे सॉल्व कर देते हैं, हम समझते हैं कितना बढ़िया टीचर है, जबकि उसको खुद को नहीं पता कि क्या कर रहा है इंस्टीट्यूट, वो ये नहीं बता पा रहा है कि इसके पीछे का लॉजिक ये इसलिए कर रहा है, बस वो सॉल्व कर रहा है, हम खुश हो जाते हैं, हमारे तो क्वेश्चन फ्री में सॉल्व हो गए। तो फ्री के चक्कर में आप अपना ही बेवकूफ़ी बन रहे हो वहाँ पे। तो हर चीज़ की कॉस्ट होती है, वो समझो आप कहाँ क्या कॉस्ट लगा रहे हो। अब यहाँ पे देखो आप, existing value of firm before strategy यानी existing NOPAT divide by discounting rate यानी क्यू। आपको Value of Firm निकालनी है बिफोर स्ट्रेटेजी, यानी आप अभी नई स्ट्रेटेजी नहीं लगाओ तो क्या फर्म की वैल्यू होगी। तो सिंपल सा माइंड में पहला पॉइंट ये आना चाहिए कि नई स्ट्रेटेजी लगाना क्यों चाहती है कंपनी। नई स्ट्रेटेजी इसलिए लगाना चाहती है क्योंकि वो कंपनी ग्रो करना चाहती है। कोई भी इंसान अगर ग्रो करना चाहता है तो वो नई स्ट्रेटेजी लगाता है। आप अगर नई स्ट्रेटेजी फॉलो नहीं करोगे ना तो आप कभी भी ग्रो नहीं कर सकते, आप सेम लेवल पे चलोगे, ठीक है, आपका लेवल बिल्कुल सेम रहेगा। अगर नई स्ट्रेटेजी नहीं लगाते तो आपका जो भी लेवल चल रहा है, जो अभी अर्निंग्स चल रही हैं वही फ्यूचर में रहेंगी, जो अभी कैश फ्लो चल रहे हैं वही फ्यूचर में रहेंगे। तो हमेशा ध्यान रखना, एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी का मतलब है कंपनी में कोई ग्रोथ नहीं है, बस ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। हम हम नई स्ट्रेटेजी फॉलो ही इसलिए करते हैं ताकि कंपनी में ग्रोथ आए। आप लॉजिकली सोचो एक बार, नई स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट करने का पर्पज ये होगा ना कि कंपनी में ग्रोथ हो, तो यानी एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी जो कंपनी में चल रही होगी उसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी, तो एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी में कोई ग्रोथ नहीं होती, यानी जो एग्जिस्टिंग कैश फ्लो है वही फ्यूचर में कंटिन्यू करेंगे, एग्जिस्टिंग कैश फ्लो ही फ्यूचर में कंटिन्यू करेंगे। तो अब ध्यान देना, मेरी एग्जिस्टिंग Value of Firm मेरे को निकालनी है, यानी एग्जिस्टिंग कैश फ्लो फ्यूचर में कंटिन्यू करवाने हैं मुझे। तो अगर आपको एग्जिस्टिंग कैश फ्लो फ्यूचर में कंटिन्यू करवाने हैं, Value of Firm चाहिए, तो आपको नोपैट चाहिए। हम नोपैट से स्टार्टिंग करते हैं एफ सी एफ एफ निकालने के लिए, तो आप एग्जिस्टिंग नोपैट उठा लो, एग्जिस्टिंग नोपैट उठा लिया सर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जिस्टिंग नोपैट तो ले लिया, पर सर इसमें एडजस्टमेंट करो ना, नेट केपेक्स का यानी डेप्रिसिएशन एड लेस केपेक्स और plus minus decrease increase in working capital. अब बात ध्यान से सुनना, अगर हमें हमारी फर्म में कोई ग्रोथ नजर नहीं आ रही तो पता है क्या होता है, ग्रोथ नजर नहीं आ रही तो हमारी फर्म जो है ना, ग्रोथ नहीं हो रही तो उसकी वैल्यू डिक्लाइन नहीं हो रही, ये भी हम मान के चलते हैं साथ में। एग्जिस्टिंग वैल्यू का मतलब है कि हम बस फर्म की value as it is continue करेंगे, इसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी तो कोई डिक्लाइन भी नहीं होगा। तो अगर आपको अपनी फर्म की वैल्यू गिरानी नहीं है ना, आपको क्या करना होता है, हर साल कंपनी, मैंने क्या बोला, पुरानी मशीन होती है उन पर डेप्रिसिएशन इसलिए लगाते हैं क्योंकि वो पुरानी होती जा रही है, वियर एंड टीयर हो रहा है, आपको नई मशीन की जरूरत पड़ेगी क्योंकि अगर वो पुरानी मशीन एक दिन खराब हो गई पूरे तरीके से तो बिजनेस पूरा बंद हो जाएगा। समझ में आई? तो वो डेप्रिसिएशन इसलिए लगाते हैं ताकि वो एक्यूमुलेटेड अमाउंट आप नई मशीन पे खर्च कर सको। तो यानी जब कंपनी में कोई ग्रोथ नहीं होती ना, तो आप कैपेक्स पे उतना ही पैसा खर्च करते हो जितना आपका डेप्रिसिएशन है, आप कैपेक्स पे उतना ही पैसा खर्च करते हो जितना आपका एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, यानी कैपेक्स माइनस डेप्रिसिएशन यानी जो नेट कैपेक्स है ना वो जीरो हो जाता है ऐसे केस में। क्योंकि अगर आप मान लीजिए ऐसे केस में कैपेक्स पे एक रुपया भी खर्च नहीं करने वाले हैं, ऐसे केस में तो आपकी वैल्यू बढ़ेगी तो नहीं, लेकिन वैल्यू गिरना भी चालू हो जाएगी, क्योंकि एक दिन जो पुरानी मशीन है वो बिल्कुल बंद हो जाएगी, आपकी अर्निंग नहीं कर पाओगे, कैश फ्लो नहीं आएगा, प्रोडक्शन नहीं होगा, तो कुछ नहीं होने वाला आपका। समझ में आई बात? तो एग्जिस्टिंग स्ट्रेटेजी के केस में कोई ग्रोथ नहीं होती, ग्रोथ नहीं होगी तो आप कैपेक्स पे एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करोगे, लेकिन इस केस में आप जितना डेप्रिसिएशन का अमाउंट है उतना ही कैपेक्स पे खर्चा करोगे। तो हमेशा ध्यान रखना जब नो ग्रोथ का केस होगा कैपेक्स माइनस डेप्रिसिएशन का अमाउंट जीरो होगा, इसलिए ऐसे केस में नेट कैपेक्स हम जीरो में बोलते हैं, नेट कैपेक्स जीरो। तो एग्जिस्टिंग नोपैट में नेट कैपेक्स जीरो एडजस्ट कर दोगे तो क्या फर्क पड़ेगा, कुछ नहीं। ऐसे ही जब कंपनी में कोई ग्रोथ नहीं करनी तो वर्किंग कैपिटल में क्यों आपको इंक्रीज डिक्रीज करना, वो भी सेम मेंटेन करो तो वो भी जीरो। तो एग्जिस्टिंग नोपैट ही क्या बन गया, फ्री कैश फ्लो बस। तो फ्री कैश फ्लो जिंदगी भर मिलेगा, कोई ग्रोथ नहीं है, तो फ्री कैश फ्लो जिंदगी भर एग्जिस्टिंग नोपैट मिलेगा, डिवाइड बाय डिस्काउंटिंग रेट की हो, आ गई Value of Firm एग्जिस्टिंग। समझ में आ गई वैल्यू अब आप लोगों को कैसे निकालते हैं एग्जिस्टिंग Value of Firm. और एक क्वेश्चन अपने पास जिसमें आप लोग इसे गलत समझते हो, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन हमारे लॉजिक क्लियर नहीं होते, इसलिए हम इसे गलत समझ लेते हैं। वर्किंग कैपिटल का भी देखो लॉजिक है कि वर्किंग कैपिटल में जब आपको ग्रोथ नहीं करवानी तो आप वर्किंग कैपिटल में पैसा नहीं डालते, पूरा लॉजिकल है, ध्यान से सुनना। आज मान लीजिए मेरे को अगर अपना बिजनेस ग्रो करना है ना, तो मैं क्या करता हूँ, मैं बहुत सारे लोगों को मार्केट में जाके अपना प्रोडक्ट उनकी दुकान पे रख के आ जाता हूँ। मैं बोलता हूँ यार तुम प्रोडक्ट रखो ना दुकान पे, पैसा बाद में देते रहना। यानी मैंने डेटर बढ़ा दिए, मैं वर्किंग कैपिटल इंक्रीज कर रहा हूँ, मैं बोलता हूँ पैसा आराम से दे देना। मैं ऐसा करता हूँ उन लोगों के साथ, क्योंकि मेरे को बिजनेस ग्रो करना है, उनकी दुकान पे फ्री में प्रोडक्ट रख के आऊँगा ना, बाद में पैसा मांगूंगा, बोलेंगे ठीक है रख लेते हैं, अभी कौन सा पैसा देना पड़ रहा है। तो मेरा बिजनेस ग्रो करेगा क्योंकि दुकान पर प्रोडक्ट रखा रहेगा तो कोई ना कोई कस्टमर आके खरीद लेगा उनके पास से। लेकिन अगर वही मुझे अपने बिजनेस में ग्रोथ नहीं चाहिए ना, तो मैं ये माथापच्ची नहीं करूँगा। मैं बोलूँगा जितने डेटर हैं चलने दो, इनको कोई फ्री में प्रोडक्ट रख के आने की जरूरत नहीं है। जिस टाइम पे मेरे को कलेक्ट करना है पैसा, मैं उसी टाइम पे कलेक्ट करूँगा डेटर से, ठीक है। मैंने फिक्स रूल बना रखा है, तो मेरे को बिजनेस में कोई ग्रोथ नहीं चाहिए, मेरा जो चल रहा है मैं उसमें संतुष्ट हूँ। समझ में आई बात? तो बिजनेस में अगर आपको छेड़खानी करनी है, यानी ग्रोथ बढ़ानी है कम करनी है, तो ही वर्किंग कैपिटल आप चेंज करते हो, वरना कम वर्किंग कैपिटल में भी कोई चेंज नहीं करते, आप सेम रहती है आपकी। क्लियर? तो ये पॉइंट भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। इसी के साथ आपका कैश फ्लो बेस्ड मॉडल भी कंप्लीट हो चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट मॉडल था ये आपका, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा काम में लिए जाने वाला मॉडल है प्रैक्टिकल लाइफ में, और एग्जाम के लिए भी सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है। अब सर कैश फ्लो बेस्ड मॉडल में भी कुछ कमी है क्या? हर मेथड में कमी थी, बिल्कुल इसमें भी कमी है। ये जो मेथड है ना, हर तरीके से लॉजिकली सब कुछ सही है, पर एक्यूरेसी किसी भी मेथड में नहीं है। इसी वजह से ये मेथड भी आपको एकदम एक्यूरेट वैल्यू तो नहीं ला के दे पाएगा। क्यों सर एक्यूरेट वैल्यू कैसे नहीं दे पाएगा ये मेथड? तो देखो ये जो मेथड है ना, इस मेथड में आपको प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत सारे एस्टिमेशन लगाने पड़ते हैं। फ्यूचर में क्या कैश फ्लो होगा, क्या कैपेक्स करोगे, क्या वर्किंग कैपिटल के चेंज होंगे, एस्टिमेशन आसान नहीं है। मैंने बोला वैल्यूएशन का जो काम करते हैं ना प्रैक्टिकल लाइफ में, उनसे पूछना बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क है।
ठीक है, बहुत सारे जजमेंट लगते हैं, बहुत टाइम लगता है। एग्जाम में तो सारा डेटा गिवन होता है, डेटा डालो आंसर निकालो, ये हाल है। बस प्रैक्टिकल लाइफ में दिक्कत आती है। तो एस्टिमेशन का खेल है, तो एस्टिमेशन प्रॉपर होंगे ये गारंटी नहीं है, इसलिए वैल्यू एक्यूरेट आएगी कोई नहीं बोल सकता। तो ये कमी है इस मेथड की भी, एक्यूरेसी कहीं पे भी किसी भी मेथड में नहीं है। तो सर एक्यूरेसी यानी किसी भी मेथड में नहीं आएगी, किसी में भी नहीं आएगी, मैंने बोला था। तो सर सारे मॉडल कंप्लीट हो गए, बस एक लास्ट मॉडल है Relative Valuation Model. अब ये देख लो क्या है। देखो जो जनरल मेथड्स ऑफ वैल्यूएशन थे वो सारे मैंने आपको पढ़ा दिया। अभी Relative Valuation Models जो है ना, ये कुछ अलग तरीके के मॉडल है, इनका मैं यूज़ आपको बताता हूँ। वो जो मैंने अभी तक आपको मॉडल्स बताए ये जनरली मार्केट में यूज़ करे जाते हैं, लेकिन जो ये Relative Valuation Model है ये कुछ अलग तरीके के मॉडल है। सुनना, इसका मतलब क्या है, नाम ये Relative Valuation Model, यानी आप रिलेटिव वैल्यू पता करोगे। रिलेटिव वैल्यू मतलब आप अपनी जैसी सिमिलर बिजनेस की इंडस्ट्री, सिमिलर बिजनेस की कंपनी ढूंढ लो। मैं जिस बिजनेस में हूँ उसी बिजनेस की सिमिलर कंपनी ढूंढ लूंगा और सिमिलर कंपनी का कोई रेशियो या मल्टीपल उठा लूंगा और उसे अपनी कंपनी के डेटा पे अप्लाई कर दूंगा और उससे अपनी कंपनी की वैल्यू निकाल दूंगा। यानी मैं रिलेटिव डेटा यूज में ले रहा हूँ, सिमिलर कंपनी का रेशियो मल्टीपल उठा के अपनी कंपनी के डेटा पे अप्लाई कर रहा हूँ, उसे हम बोलते हैं रिलेटिव वैल्यू। तो ये जो वैल्यू है सर ये कौन सी एक्यूरेट हुई? भाई हमें तो एक्यूरेट चाहिए थी ना, ये वैल्यू एक्यूरेसी के लिए नहीं निकाली जाती, ये वैल्यू सपोर्टिंग वैल्यू निकाली जाती है। क्या होता है ना प्रैक्टिकल लाइफ में, ध्यान से सुनिएगा, कंपनी बाकी मेथड से वैल्यू निकाल लेती है। सपोज किसी कंपनी ने अपनी एफ सी एफ एफ मेथड से वैल्यू निकाली, एफ सी एफ ई से निकाली, suppose value of equity rupees three hundred per share, <coughs> ये वैल्यू निकाली प्रैक्टिकल लाइफ में किसी कंपनी ने। रिलेटिव वैल्यूएशन मैंने यूज में लेके value of equity per share पता करी तो 290 आई, यानी कोई सिमिलर कंपनी का रेशियो उठाया अपनी कंपनी की डेटा पे लगाया तो Value of Equity मिली 290। यानी ये जो 290 की रिलेटिव वैल्यू है ना, इस वैल्यू को सपोर्ट करने के लिए, इसको कंफर्म करने के लिए, क्रॉस वेरीफाई करने के लिए, भाई हमने हमारे मॉडल से 300 वैल्यू निकाली, रिलेटिव 290 है, यानी आप आप बोल सकते हो कहीं ना कहीं ये एक्यूरेट है, 300 की वैल्यू ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर यहाँ पे ये 300 आई होती है हमारे अकॉर्डिंग एफ सी एफ ई से वैल्यू, और रिलेटिव वैल्यू जो हमने निकाली होती वो अगर 200 होती, तो सर ये वैल्यू इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रही है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। या तो आपने इस वैल्यूएशन में जो एस्टिमेशन उसमें गलती करी है एफ सी एफ ई में, या फिर आप जस्टिफिकेशन दीजिए, ऐसा कुछ हो कि भाई फ्यूचर में आप एकदम से कोई ज़्यादा ग्रोथ में जंप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कंपनी ज़्यादा ग्रोथ ले लेगी या कोई ज़्यादा कॉस्ट कटिंग कर लेगी, वो एक अलग सिनेरियो हो सकता है, तो वो सब है तो आप वो एक्सप्लेन करिए। तो ये एक तरीके से हमको एक कॉन्फिडेंस दे देगी कि जो हमने वैल्यू निकाली है वो सपोर्टिंग लगभग उतनी आ रही है रिलेटिव वैल्यू जितनी, यानी ठीक है, एक्यूरेसी ठीक है हमारी, उसके लिए काम में ली जाती है। तो एग्जाम में तो आपको ये सब कुछ नहीं है, एग्जाम में तो जिस मेथड से बोलेगा रिलेटिव वैल्यू से तो उससे वैल्यू निकाल देंगे। रिलेटिव वैल्यूएशन में चार मेथड पढ़ने हैं अब आपको। सर चार मेथड बहुत आसान है, इनसे तो कुछ भी नहीं है, पाँच मिनट का भी काम नहीं है, देखना आप ध्यान से आप लोग। एक चीज़ और बताता हूँ आप लोगों को, इसमें प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है ना, कई बार रिलेटिव वैल्यूएशन के जो मेथड्स है ना उनको नॉर्मल मेथड की तरह ट्रीट कर लिया जाता है। मैंने बोला कि प्रैक्टिकल लाइफ में कंपनी तीन चार मेथड से वैल्यू निकाल के एवरेज वैल्यू पता कर लेती है। तो कई बार प्रैक्टिकल लाइफ में पता है कंपनीज क्या करती हैं, एक वैल्यू तो निकाली एसेट बेस्ड मेथड से, एक निकाली एफ सी एफ ई मेथड से, एक वैल्यू निकाली मार्केट प्राइस मेथड से और एक वैल्यू निकाली रिलेटिव वैल्यूएशन मेथड से, और इन चारों का एवरेज करके काम में ले लिया। यानी Relative Valuation Model को भी एक नॉर्मल मॉडल की तरह ट्रीट कर लिया जाता है कई बार प्रैक्टिकल लाइफ में, तो कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हो, मॉडल अवेलेबल है तो करो।
पर इसका जो मेन पर्पज है वो मैंने आपको बता दिया। रिलेटिव वैल्यूएशन मॉडल में पहला मेथड देखिए आप, सेल्स या रेवेन्यू मल्टीपल मेथड। सेल्स या रेवेन्यू का सेम मीनिंग है भाई, सेल्स को रेवेन्यू बोल सकते हैं तो पता होना चाहिए। तो सेल्स मल्टीपल मेथड यानी आप सिमिलर कंपनी का सेल्स मल्टीपल उठाओ और उसको अपनी कंपनी के सेल्स पे अप्लाई कर दो तो आपको अपनी कंपनी की फर्म की वैल्यू मिल जाएगी, आपको अपनी फर्म की वैल्यू मिल जाएगी। मैंने क्या बताया, रिलेटिव वैल्यूएशन का बेसिक फंडामेंटल हमेशा सेम रहेगा, लॉजिक सेम रहेगा। आप सिमिलर कंपनी का डेटा रेशियो उठाओ, अपनी कंपनी के डेटा डेटा पे डालो, आपको वैल्यू मिल जाएगी। रेशियो को मल्टीपल भी बोला जाता है, रेशियोज को मल्टीपल भी बोला जाता है। देखो इसमें क्या होगा, देखिए मान लीजिए मेरे को जियो, मेरी कंपनी है जियो, मुझे इसकी वैल्यू पता करनी है रिलेटिव वैल्यूएशन से। तो मेरे को पहले इसकी सिमिलर कंपनी ढूंढनी है, सिमिलर कंपनी ढूंढनी मार्केट में एयरटेल, वही टेलीकम्युनिकेशन बिजनेस में सेम तरीके का बिजनेस चलता है, सेम तरीके की इनकी कॉस्ट आती है, सब कुछ वैसा ही है, बिल्कुल सेम मॉडल है इनका बिजनेस का, सिमिलर कंपनी। तो मैंने एयरटेल का सेल्स मल्टीपल पता किया। सर सेल्स मल्टीपल होता क्या है सर? रेशियो सेल्स का। कैसा रेशियो? देखो enterprise value divide by sales, enterprise value यानी Value of Firm. बस सेल्स मल्टीपल जब यहाँ पे बात करेंगे ना इस मॉडल में, हम इसे Enterprise Value का नाम देते हैं, बाकी है तो Value of Firm. तो सेल्स मल्टीपल यानी Enterprise Value बाई सेल्स, इसका मतलब पता है क्या हुआ कि एयरटेल की सेल्स का कितना टाइम्स इसकी फर्म की वैल्यू है, सेल्स का कितना टाइम्स Enterprise Value है, सेल्स का कितना टाइम्स फर्म की वैल्यू है। भाई सेल्स जो है उसको क्या मतलब इक्विटी से पैसा उठा रखा है कंपनी ने, डेट से, सेल्स तो पूरी कंपनी की है, तो सेल्स का कितना टाइम्स कंपनी की वैल्यू है, एक अच्छा फैक्टर है, मार्केट में चलता है। तो सर यहाँ पे तो किसी भी चीज़ का मल्टीपल लिया जा सकता है, एक्सपेंसेस का किसी का भी ले लो, बिल्कुल आप किसी का भी ले सकते हो, पर ऐसे थोड़ा ना मैं लिस्ट बनाता जाऊँगा, किसी की भी लिस्ट बना दो। हम जो सिलेबस में है वो मल्टीपल की बात करेंगे और मार्केट में सबसे ज़्यादा फेमस मल्टीपल में भी यही है। दो मल्टीपल हैं जिनकी बात करेंगे, पहला सेल्स मल्टीपल और एक और होगा जो अगला है, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा है। तो सेल्स मल्टीपल मार्केट में सबसे ज़्यादा यूज में लिया जाता है जनरली। तो सेल्स मल्टीपल एयरटेल का पता कर लो, मान लो एयरटेल की value of firm rupees five lakh है मार्केट में अवेलेबल, इसने कभी वैल्यूएशन कराया होगा, और इसकी सेल्स थी रुपीज़ वन लाख जब, तो यानी इसका फाइव टाइम, इसकी सेल्स का फाइव टाइम्स इसकी वैल्यू थी, फर्म की वैल्यू। तो सर यानी एयरटेल मेरे सिमिलर बिजनेस में है, सब कुछ सिमिलर है, तो अगर वो सेल्स का फाइव टाइम्स अपनी फर्म की वैल्यू बना पा रही है तो मेरी भी जितनी सेल्स होगी उसका फाइव टाइम्स मेरी फर्म की वैल्यू होनी चाहिए, क्योंकि हम दोनों का बिजनेस सेम है। बस यही इसका पीछे का लॉजिक है। तो मेरी Enterprise Value कैसे आएगी, तो इसी फॉर्मूला से देखिए, इसी फॉर्मूला में अगर Enterprise Value निकालनी है तो बेसिक मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग सामने सेल्स मल्टीपल, यहाँ सेल्स डिवाइड में तो सामने जाएगा तो मल्टीप्लाई में, तो Enterprise Value कैसे आएगी, sales multiply, sales multiple multiply by sales. तो बस अब अपने को जियो को अपनी वैल्यू निकालनी है तो जियो अपनी Enterprise Value कैसे निकालेगा, सेल्स मल्टीपल तो ले लेगा सिमिलर कंपनी एयरटेल का, और डेटा अपना लेना है, डेटा कौन सा, सेल्स का डेटा, ये अपना ले लेना। कभी ये भी एयरटेल का ले लो, फिर तो एयरटेल की वैल्यू मिल गई ना, आपको लॉजिकली एक्सप्लेन कर दिया। तो मेरी सेल्स है सपोज रुपीज़ वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, यानी मेरी Enterprise Value आ गई seven lakh fifty thousand complete. बस यही था सेल्स मल्टीपल यानी रिलेटिव वैल्यूएशन कंप्लीट है, इसमें कुछ भी नहीं है। यहाँ पे मैंने रेड में लिखा है Enterprise Value अपनी कैसे आएगी, सेल्स मल्टीपल तो उठा लो सिमिलर कंपनी का, मल्टीप्लाई कर दो सेल्स अपनी।
इसके बाद नेक्स्ट इबिड्डा मल्टीपल मेथड, ये सबसे ज़्यादा फेमस मेथड है इसके अंदर। इसमें आपको क्या करना है, सिमिलर कंपनी का इबिड्डा मल्टीपल उठाओ, अपने इबिड्डा पे अप्लाई करो, अपने Enterprise Value आ जाएगी, Value of Firm. वही इबिड्डा मल्टीपल क्या होगा, enterprise value divide by EBITDA, यानी इबिड्डा का कितना टाइम्स Enterprise Value है। तो एयरटेल के इबिड्डा का कितना टाइम्स Enterprise Value है सर, उतना ही मेरे इबिड्डा की Enterprise Value होगी। तो बस सेम उसी तरीके से सारे वही लॉजिक है। तो ये ज़्यादा फेमस क्यों है तो सर, इबिड्डा का मतलब होता है earning before interest tax depreciation and amortization. Amortization क्या होता है सर, इंटेंजिबल एसेट के डेप्रिसिएशन को अमोर्टाइजेशन ही बोलते हैं। तो एक तरीके से पता है हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम ऐसी अर्निंग्स ले रहे हैं जिसमें इंटरेस्ट और टैक्स अभी लेस नहीं हुआ, यानी एक तरीके से फर्म के लिए डेट और इक्विटी के लिए अवेलेबल अर्निंग्स, जिसमें अभी तक हमने डेप्रिसिएशन भी लेस नहीं किया, यानी एक तरीके से कैश वाली अर्निंग्स, कैश वाली अर्निंग्स। तो यानी ये ऐसी अर्निंग्स है जो पूरी फर्म की है, वो भी कैश के फॉर्म में, तो इनसे कौन सी वैल्यू मिलेगी, पूरी फर्म की वैल्यू। तो ये ज़्यादा फेमस मेथड है रिलेटिव वैल्यूएशन में प्रैक्टिकल लाइफ के यूज़ के लिए। तो बस ये आप यूज़ में लेते हैं। इबिड्डा, जब आप इसमें अपना वाला इबिड्डा जो काम में लोगे ना Enterprise Value अपनी निकालने के लिए, तब अपने इबिड्डा को एडजस्ट करना पड़ेगा, एडजस्टेड इबिड्डा लेना, बस ये मत भूल जाना। अपने इबिड्डा को एडजस्ट कैसे करोगे वो ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन में ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप इबिड्डा जो क्वेश्चन में दे रखा है कंपनी ने कैलकुलेट करके अपना वाला वो ले लेना। इसमें आप ध्यान रखना अगर इस इबिड्डा में कोई एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन इंक्लूडेड है तो उसे आप लेस करना, क्योंकि सोचना आप क्या पता कर रहे हो आपकी कंपनी की वैल्यू, तो आपको नॉर्मल इबिड्डा चाहिए। इबिड्डा का मतलब अर्निंग्स में से हमने सारे खर्चे लेस कर दिए इंटरेस्ट टैक्स और डेप्रिसिएशन के अलावा, तो सर सारी अर्निंग्स ले ली होगी, चाहे वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन ही क्यों ना हो, तो वो हटाओ सर, वो तो जनरली होगी नहीं हमको, अब वो तो कभी कभी हो जाती है। ऐसे कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉस लेस हो रखा हो तो वो वापस एड बैक करो, क्योंकि वो जनरली होगा नहीं। इसके अलावा मान लीजिए क्वेश्चन में बोला हुआ है कुछ एक्सपेंस है जो अभी तक हमने रिटर्न ऑफ नहीं किया, यानी अभी तक हमने पी एंड एल में नहीं डाला। अरे सर हमें तो टोटल अर्निंग्स लेनी थी बिफोर इंटरेस्ट टैक्स और डेप्रिसिएशन, यानी सारे खर्चे लेस कर दो इंटरेस्ट टैक्स और डेप्रिसिएशन के अलावा। पर क्वेश्चन में बोला सेल्स प्रमोशन कॉस्ट पंद्रह रुपए की है जो अभी तक लेस नहीं करी, तो करो ना लेस। तो ये पॉइंट प्रैक्टिकल लाइफ में तो नहीं होगा, पर एग्जाम में क्वेश्चन बड़ा बनाने के लिए करेगा तो आप कर देना। Expense pending to be return off है तो हटाओ ना, हमें तो सारे खर्चे हटाने, एग्जाम्पल सेल्स प्रमोशन कॉस्ट। ऐसे ही बोलते कि ये इनकम है जो पेंडिंग टू बी रिकॉग्नाइज्ड है बुक्स में, तो इसको ऐड कर लो तो आ जाएगा एडजस्टेड इबिड्डा। बस ये क्वेश्चन बड़ा बनाने के लिए और कुछ भी नहीं है, कंप्लीट हो चुका है ये मेथड। नेक्स्ट आइए कंपेरेबल कंपनीज मल्टीपल या सीसीएम मेथड, शॉर्ट में सीसीएम मेथड भी बोलते हैं। वही लॉजिक है, बहुत आसान है, सुन लो अब इस मेथड में क्या होगा। आप सिमिलर कंपनी उठाओ और सिमिलर कंपनी के अब आप कंपेरेबल कंपनी के चार रेशियोज पता कर दो। इस मेथड में अभी तक हम सिमिलर कंपनी का एक मल्टीपल एक रेशियो यूज में लेते थे, मल्टीपल यानी रेशियो। आपकी बार इस मेथड में आप सिमिलर कंपनी के चार रेशियो काम में लोगे, चार रेशियो लोगे। वो चार रेशियो जो लोगे आप, उन चारों रेशियो को यूज में लेके जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू होगी Value of Equity. इस वजह से इस मेथड में जो वैल्यू मिलेगी वो Value of Equity मिलने वाली है, क्योंकि इस मेथड में जो चारों रेशियो यूज में लिए जाते हैं ना सिमिलर कंपनी के, वो आपको इक्विटी की वैल्यू देने वाले मेथड होते हैं। अभी आप देखोगे यहाँ पे देखो रेशियोज कौन कौन से क्वेश्चन में देगा आपको। Market value to book value यानी market value divide by book value. Sir ये रेशियो बेसिक्स ऑफ एएफएम में तो नहीं थे। अरे ये मतलब ये कोई रेशियो थोड़ी ना है, कुछ भी बना लो आप, मार्केट वैल्यू टू एक्सपेंस, तो मार्केट जो पहले लिखा होता है न्यूमरेटर में, जो बाद में लिखा डिनोमिनेटर में, बात खत्म।
ऐसे market value to replacement cost, market value to sales, market value to net income. Generally ये चार रेशियो आपको यूज में लेने होते हैं सिमिलर कंपनी के। एग्जाम में सर इसके अलावा भी कोई दूसरा रेशियो दे सकता है क्या? बिल्कुल दे सकता है, पर जनरली ये चार लिया जाता है, कोई दूसरा दे दे तो भी कोई बात नहीं। लॉजिक आपको समझ में आना चाहिए। सिमिलर कंपनी के चार रेशियो पता है आपको, आपको Value of Equity निकालनी है, क्या करोगे? सबसे पहले स्टेप में आप इन चारों रेशियो से अपनी वैल्यू निकाल लीजिए। मार्केट वैल्यू कैसे आएगी सर? पहले रेशियो से market value to book value ratio similar company का मल्टीप्लाई बाय बुक वैल्यू अपनी, ऐसे दूसरे रेशियो से, ऐसे थर्ड, ऐसे फोर्थ रेशियो से, चार वैल्यूज आ गई। सर अब चार में तो कौन सी वैल्यू अपनी इक्विटी की वैल्यू माने? सर सेकंड स्टेप में अपनी इक्विटी की वैल्यू क्या होगी? इन चारों वैल्यू का एवरेज कर दो, बस बात खत्म। बहुत आसान है। सिमिलर कंपनी के चार रेशियो देगा, उनसे अपनी Value of Equity आएगी, उनका एवरेज कर दो तो हमें एवरेज वैल्यू अपनी इक्विटी की मिल जाएगी। अब इसमें एक स्पेशल पॉइंट ध्यान रखना है, यहाँ पे नोट में मैंने लिखा हुआ है, जब सिमिलर कंपनी के आपको रेशियो देगा ना तो ऐसा भी हो सकता है आपको दो सिमिलर कंपनीज के रेशियो दे दे। फॉर एग्जांपल मैं जियो हूँ तो मेरी सिमिलर कंपनी एक तो एयरटेल है, इसके अलावा मेरी एक और सिमिलर कंपनी है वोडाफोन आइडिया वी आई करके। तो सर मान लो आपको क्वेश्चन में दे दिया market value to book value ratio एक एयरटेल का एक वी आई का, ऐसे market value to replacement cost ratio एक एयरटेल का एक वी आई का। सर दो दो सिमिलर कंपनी के रेशियो दे रखे हैं, मैं कौन सी कंपनी का उठाऊं? वैल्यूएशन करने के लिए एक कंपनी का उठाना पड़ेगा ना सर, किसी एक का मत उठाओ, दोनों के रेशियो का एवरेज करके एवरेज रेशियो उठा लो। यानी market value to book value ratio Airtel और वीआई दोनों का अवेलेबल है ना, इसका एवरेज रेशियो पता कर लो, वो average market value to book value ratio काम में लेना। ऐसे ही market value to replacement cost ratio Airtel VI दोनों का अवेलेबल है ना, इसका एवरेज कर दो और वो एवरेज रेशियो काम में लेना। इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। तो if above four ratios are given for two similar companies in the question, then average each ratio of these two similar companies firstly. पहले उनके रेशियो का आप एवरेज करो, उसके बाद आप ये स्टेप्स पे वर्किंग करना, उसके बाद तो कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में। नेक्स्ट और लास्ट अप्रोच इस मेथड के अंदर, मॉडल के अंदर रिलेटिव वैल्यूएशन में चॉप शॉप अप्रोच या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच। सर ये क्या है? सर चॉप शॉप काटा पीटी की बात चल रही है, या फिर ब्रेकअप हो गया किसी का, एग्जाम में ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच का क्वेश्चन आ गया और अभी बेचारे का किसी का हुआ हो, वो तो उसको देख के डिप्रेशन में आ जाए एग्जाम में, तो डिप्रेशन में मत आना, ये वो वाला ब्रेकअप नहीं है, ये अलग ब्रेकअप है, ठीक है। तो हर चीज़ में आप वो ढूंढने मत बैठ जाना एग्जाम में, वरना उस ब्रेकअप के चक्कर में सीए वाले आपका ब्रेकअप कर देंगे पेपर से। तो ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच या चॉप शॉप अप्रोच, इस अप्रोच में क्या होता है, ये अप्रोच वो कंपनी यूज में लेती हैं जो कि मल्टीपल सेगमेंट्स में काम करती है, मल्टीपल बिजनेस सेगमेंट्स में। मान लीजिए मेरी कंपनी का एक डिवीजन है फूड डिवीजन और एक डिवीजन है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स। मैं फूड बिजनेस में भी हूँ, यानी बिस्किट चिप्स वगैरह भी बनाता हूँ, और एक ऐसा बिजनेस भी है जिसमें मैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम टीवी फ्रिज ऐसी ये सब भी बना के सेल करता हूँ एक ही कंपनी के अंडर। तो दो बिजनेस सेगमेंट है, दो से तीन चार पाँच कितने भी सेगमेंट हो सकते हैं, दो का एग्जाम्पल लिया मैंने। तो ऐसी कंपनी को अगर फर्म की वैल्यू पता करनी है ना, तो ऐसे केस में जो कंपनी है अपनी कंपनी को वो डिफरेंट सेगमेंट्स में चॉप शॉप कर लेती है, काट लेती है, ब्रेकअप कर लेती है। ऐसी कंपनी जो अपने आप को अलग अलग सेगमेंट्स में ब्रेकअप करके रख रखी है, अलग अलग सेगमेंट्स में टुकड़ों में बांट रखी है, इसलिए ये मेथड को चॉप शॉप अप्रोच या ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच बोला जाता है। एक कंपनी है जिसके दो सेगमेंट है, सेगमेंट वन और टू। अब आपको पता है क्या करना है इस मेथड में, सेम वैसा ही। अब इस मेथड में आप सेगमेंट वन, हर सेगमेंट की हर सेगमेंट की सिमिलर बिजनेस की कंपनी ढूंढो, और उसका एक रेशियो उठाओ और वो इसके डेटा पे लगाओ तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी। ऐसी सेगमेंट टू की सिमिलर कंपनी ढूंढो इस बिजनेस में जो है और उसका रेशियो उठाओ, वो इसके डेटा पे लगाओ तो इसकी वैल्यू मिल जाएगी और इस तरीके से आपको Value of Firm मिलेगी। तो इस मेथड में तीन रेशियो यूज में लिए जाते हैं। वो तीन रेशियो क्या है? Capitalisation to sales, capitalisation to assets, capitalisation to operating income, यानी capitalisation by sales, capitalisation by asset, capitalisation by operating income. Capitalisation का मतलब सर पूरी बिजनेस का कैपिटलाइजेशन यानी Value of Firm. ये मेथड आपको Value of Firm ही देगा, ठीक है, ये मेथड Value of Firm देगा। सिंपल सी बात है कि सेल्स कैपिटलाइजेशन एक तरीके से सेल्स मल्टीपल ही है, ठीक है, और असेट कैपिटलाइजेशन यानी पूरी असेट कंपनी की और पूरी ऑपरेटिंग इनकम ये पूरी कंपनी की होती है, डेट इक्विटी से मतलब नहीं है, इसलिए इनसे आपको Value of Firm ही मिलती है, फॉर्मूला में लिखा हुआ अभी है कैपिटलाइजेशन यानी Value of Firm. तो आपको क्या करना है, फर्स्ट स्टेप में आपका सबसे पहला काम होगा ये जो तीनों रेशियोज हैं सिमिलर कंपनी के उठाओ और हर सेगमेंट की हर सेगमेंट की वैल्यू पे आप अप्लाई करके निकालो। देखो आप तीनों रेशियो से तीन वैल्यू आ जाएंगी फर्म की। कैसे आएगी, मान लो पहले कैपिटलाइजेशन टू सेल्स रेशियो, तो सेगमेंट वन पे कैपिटलाइजेशन टू सेल्स रेशियो पता करके सेगमेंट वन की सेल्स पे लगाओ तो सेगमेंट वन का कैपिटलाइजेशन आ जाएगा। ऐसे सेगमेंट टू का कैपिटलाइजेशन टू सेल्स रेशियो से कैपिटलाइजेशन निकाल लेना, टोटल कर दोगे तो पूरी फर्म की वैल्यू आ जाएगी, पहला रेशियो कंप्लीट। ऐसे दूसरे रेशियो से फर्म की वैल्यू, ऐसे ही तीसरे रेशियो से फर्म की वैल्यू। सेकंड स्टेप में सर तीन फर्म की वैल्यू आ चुकी है, तीनों का एवरेज कर दो, इसे हम फर्म की वैल्यू मान लेंगे। सेम वैसा ही है सीसीए मेथड जैसा, बस इसमें हम फर्म को ब्रेकअप कर रहे हैं सेगमेंट्स के अंदर और कुछ भी नहीं है। इसी के साथ Relative Valuation Model कंप्लीट हो गया और सेकंड पार्ट इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट अपन ने कंप्लीट कर लिया है। अब इस चैप्टर के थर्ड पार्ट पे आ जाइए, EVA and MVA. Third part इस चैप्टर का EVA एंड MVA. अब देखिए फटाफट से समझिए इस पार्ट को, कुछ ज़्यादा नहीं है इसमें। ये इस चैप्टर में कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक है, Economic Value Added EVA और MVA यानी Market Value Added, ये दो टॉपिक पढ़ने हैं आपको इसके अंदर। पहला है Economic Value Added, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आप EVA बोलते हो। EVA होता क्या है सर? EVA का मतलब है कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस मेजर करने का तरीका, यानी कंपनी अपनी मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न से ऊपर, मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न से ऊपर कितना एक्सेस प्रॉफिट जनरेट कर पा रही है, उसे आप EVA बोलते हो। सर ये होता क्या है, इसके पीछे का लॉजिक मैं एक एग्जांपल से बताता हूँ, फिर इसकी कैलकुलेशन पे डायरेक्टली आ जाएंगे अपन। इसको समझ लो क्योंकि ये लोगों को पता होता नहीं, होता क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए Economic Value Added को समझना है आप लोगों को, तो इसके नाम को एनालाइज करो पहले। Economic Value Added यानी पहले पता करो इकोनॉमिक वैल्यू का मतलब क्या होता है। इकोनॉमिक वैल्यू का मतलब होता है कंपनी जो ऑर्डिनरी कोर्स में गुड्स और सर्विसेज में डील करके बेनिफिट ले रही है, उस बेनिफिट को ही हम इकोनॉमिक वैल्यू बोलते हैं। सर ऑर्डिनरी कोर्स में गुड्स सर्विसेज में डील करके जो बेनिफिट मिलता है वो तो प्रॉफिट लॉस है, बिल्कुल प्रॉफिट लॉस को ही इकोनॉमिक वैल्यू बोला गया है। तो सर क्या हमें कंपनी का प्रॉफिट लॉस निकालना है इस टॉपिक में? नहीं, कंपनी का प्रॉफिट लॉस नहीं निकालना, पूरा नाम पढ़ो Economic Value Added. Economic value में एडिशन कितना हुआ, एडेड वर्ड का मतलब तो समझते हो ना, एडिशन, यानी प्रॉफिट लॉस में एडिशन, कंपनी ने प्रॉफिट लॉस में कितना एडिशन दिया। ईवीए एक पर्टिकुलर टाइम का होता है, मान लीजिए एक टाइम पीरियड है एक साल का, उस टाइम पीरियड के लिए अपन निकाल रहे हैं। तो सर एक साल में हमने कितना प्रॉफिट में एडिशन किया वो निकालना है, बिल्कुल। तो सर यानी उस साल में जो प्रॉफिट कमाया वही तो एडिशन होगा, नहीं वो नहीं होता, अलग तरीके से सोचा जाता है यहाँ पे। सुनना अब क्या होगा, सर यहाँ पे एडिशन का मतलब है कंपनी को जो मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न चाहिए थी, कंपनी को मिनिमम जो पैसा कमाना था अपने बिजनेस से, उससे ऊपर उससे कितना एक्सेस कंपनी ने प्रॉफिट कमाया, उसे बोलते हैं आप इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन, यानी इतना कंपनी ने एडिशन किया अपने प्रॉफिट में। सर इसे ही ऐसा क्यों बोलते हैं और ये मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न है क्या, क्या चीज़ की बात कर रहे हो, तो पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, ध्यान से सुनिएगा अब आप लोग। मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न हर बिजनेस की होती है, होती कैसे वो ध्यान से सुनिए। मान लीजिए मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, कंपनी चलाई है, तो मैं इक्विटी और डेट से पैसा उठाता हूँ और इस पैसे को बिजनेस में लगाता हूँ, बिजनेस से रिटर्न कमाऊंगा। तो मैं बिजनेस से रिटर्न का कितनी कमाना चाहता हूँ मिनिमम। आप सोचो जब आप पैसा उठाते हो तो फ्री में तो आता नहीं, उस पर कॉस्ट आती है, इक्विटी पे के ई और डेट पे के डी। तो ये ओवरऑल कॉस्ट क्या बोल सकता हूँ, W A C C cost of capital. तो मेरी इस कैपिटल पे कॉस्ट भी आ रही है। मान लीजिए overall cost of capital ten percent है और मैंने टोटल टेन लाख रुपीज़ की कैपिटल एम्प्लॉयड है, डेट और इक्विटी से टेन लाख रुपीज़ उठा रखे और W A C C ten percent है, यानी अमाउंट के टर्म्स में बोलूँ तो रुपीज़ वन लाख का तो मेरा खर्चा है जहाँ से मैंने पैसा उठाया हुआ है, यानी जहाँ से पैसा उठाया हुआ है इस पैसे को बिजनेस में डाल के जो मैं अर्निंग्स कमाऊंगा कम से कम वन लाख तो कमाना ही पड़ेगा ना। अगर वन लाख भी नहीं कमाऊंगा तो मैं इन लोगों को पैसा कहाँ से दूंगा, जेब से पैसा दूंगा, कंपनी बर्बाद है। अगर कंपनी ये पैसा भी नहीं कमा रही ना तो वो कंपनी बर्बाद है, कोई मतलब की कंपनी नहीं है। तो ये मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न होती है कंपनी की, आपको समझाया मैंने। तो कंपनी इस मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न के ऊपर कितना एक्सेस कमा रही है वही है ईवीए। देखिएगा सर इससे ऊपर कंपनी कितना कमा रही है। सर हम मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, डेट और इक्विटी दोनों पे देखा ना हमने कितनी कैपिटल पे पे करना है। तो यही चीज कमाई जब हम देखेंगे, अर्निंग्स जब देखेंगे वो भी कंपनी की देखेंगे, यानी नोपैट। नोपैट ईबीआईटी माइनस टैक्स को ही तो नोपैट बोलते हैं। तो नोपैट यानी कंपनी के लिए, पूरी कंपनी के अवेलेबल अर्निंग्स, डेट और इक्विटी दोनों के लिए अवेलेबल अर्निंग्स, कि इस अर्निंग्स में से तो हमें पे करना है आगे कैपिटल वालों को जो उनकी कॉस्ट है। तो यानी धंधे का प्रॉफिट उठाना है। मान लो नोपैट तीन लाख का कमाया, मिनिमम हमें एक लाख कमाना था क्योंकि इतना तो खर्चा ही हमारा जा रहा था कैपिटल जहाँ से पैसा उठाया था। तो सर एक्सेस प्रॉफिट कंपनी के पास टू लाख रुपीज़ का है, यही हमारा ईवीए है, बस खत्म, यही टॉपिक है। सर ये टू लाख रुपीज़ का ईवीए है तो ये रिफ्लेक्ट क्या करता है, आप ध्यान से सुनना। ये दो लाख रुपये क्या है, कंपनी ने पैसा कमाया, देखो नोपैट का मतलब सारी अर्निंग्स और सारे खर्चे हटा दिए इंटरेस्ट टैक्स के अलावा। अब हमने क्या है केई और केडी पे करनी थी तो इस प्रॉफिट में से वो भी पे कर दी। तो सर ये टू लाख रुपीस का जो प्रॉफिट है ना प्योर कंपनी का खुद का प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट कंपनी के पास बच गया बस। अब इस प्रॉफिट को चाहे तो कंपनी अब बिजनेस में इन्वेस्ट करे और बिजनेस में इन्वेस्ट करके अब आगे इस पे और बिजनेस कमाना चालू करे, यानी अब ये एक्सेस प्रॉफिट है ना कंपनी बिजनेस में लगा के इस पे और पैसा कमाना चालू करेगी। सिंपल सी बात है, अगर मान लो आप बिजनेस में एक रुपया लगाते हो और उससे प्रॉफिट कमाते हो और वो प्रॉफिट भी अगर बिजनेस में इन्वेस्ट कर दोगे तो अगली बार ज़्यादा पैसा कमाओगे क्योंकि ज़्यादा पैसा लग गया बिजनेस में। तो ये प्रॉफिट अब बिजनेस में लगेगा तो बिजनेस की वैल्यू बढ़ना चालू होगी ना। तो यानी आपने कंपनी ने इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन किया है, इकोनॉमिक वैल्यू यानी प्रॉफिट लॉस में इतना एडिशन किया है जिसकी वजह से इतना पैसा कंपनी अब बिजनेस में और डाल पाएगी। समझ में आई बात? ये होता है ईवीए का मतलब। तो मैंने ईवीए का मतलब बता दिया। ईवीए फाइनेंशियल परफॉर्मेंस मेजर करने का तरीका है जो excess return minimum required return के ऊपर आप कमा रहे हो। ये जितनी ज़्यादा होगी उतनी अच्छी है। सिंपल सी बात है, जितना ज़्यादा ईवीए होगा उतना अच्छी बात है, वो कंपनी उतनी ज़्यादा अच्छी होगी इन्वेस्टमेंट करने के पर्पज से।
अब इसमें एक पॉइंट और लिखा है, ईवीए कैलकुलेशन को इन्वेंट किया था यूएस की एक consulting firm Stern Stewart and company, और इन्होंने ही रजिस्टर्ड कराया हुआ है। सर ये क्यों बता रहे हो, एग्जाम में ये थोड़ी पूछेगा, ये नहीं पूछेगा, पर ये बता क्यों रहा हूँ, ध्यान देना। हर थियरी को, हर कंसेप्ट को किसी ना किसी ने तो इन्वेंट किया, वहां तो अपन ने डिस्कशन नहीं किया, यहाँ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने वर्डिंग लिखी है एंड रजिस्टर्ड। यूएस की एक फर्म है, उनके दिमाग में एक दिन आया कि कंपनी की हम फाइनेंशियल परफॉर्मेंस मेजर करें एक्स्ट्रा एडिशन वाले प्रॉफिट से, तो उन्होंने ईवीए का कंसेप्ट डेवलप कर लिया, फॉर्मूला डेवलप कर लिया, उसमें कुछ एडजस्टमेंट वगैरह भी करे, फॉर्मूला बेसिक फॉर्मूला समझाया मैंने, पर उन्होंने कुछ एडजस्टमेंट भी करे और उस फॉर्मूला को उन्होंने रजिस्टर करवा लिया। ठीक है, रजिस्टर कॉपीराइट ट्रेडमार्क जिसे आप बोलते हो वो करा लिया उन्होंने, रजिस्टर करा लिया। अब रजिस्टर कराने का मतलब क्या है, दुनिया में अगर किसी को भी अब ईवीए निकालना है ना तो उनको बोलना पड़ेगा कि स्टर्न स्टेवार्ट ने जो रजिस्टर कराया है वो वाला ईवीए हम निकाल रहे हैं। और इसके अलावा जो एडजस्टमेंट उन्होंने कर रखे थे उस फॉर्मूला के अंदर, जो फॉर्मूला उन्होंने रजिस्टर कराया है as it is formula apply करके लोगों को कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, उसे ही ईवीए बोलेंगे। अगर लोगों ने फॉर्मूला में थोड़ा भी ऊपर नीचे कर दिया, एक दो एडजस्टमेंट भी, आप उसे ईवीए नहीं बोल सकते। बाकी जितने भी मॉडल्स होते हैं ना उनको प्रैक्टिकल लाइफ में अपने अकॉर्डिंग लोग ऊपर नीचे कर लेते हैं, मॉडिफाई कर लेते हैं, वो ओपन मॉडल्स हैं। लेकिन ईवीए रजिस्टर्ड है तो उसमें आप ऊपर नीचे कुछ नहीं कर सकते। तो सेम एग्जाम में भी जो एडजस्टमेंट यूएस कंसल्टिंग फर्म ने करे थे ना, वो एज it is हम करेंगे, उसमें कुछ ऊपर नीचे नहीं करेंगे, अपना यानी एक्स्ट्रा दिमाग नहीं चलाना। वो एडजस्टमेंट जो उन्होंने करे थे वो लॉजिकल है, तो सर फिर एक्स्ट्रा दिमाग चलाने की जरूरत ही क्या है। एक्स्ट्रा दिमाग पता है कुछ स्टूडेंट्स चलाएंगे, कुछ लोगों की आदत होती है चलाने की, वो क्या बोलेंगे सर ये एडजस्टमेंट करें लॉजिकल, मैं लॉजिक्स भी एक्सप्लेन करूंगा, सब ठीक है, पर उन एडजस्टमेंट से रिलेटेड उनके दिमाग में आएगा सर फिर तो ये एडजस्टमेंट भी तो होना चाहिए था, ये एडजस्टमेंट भी तो कर सकते थे। यार करने में तो कुछ भी कर सकते थे, पर जिस कंपनी ने ईवीए डेवलप किया, जिन लोगों ने, जिस फर्म ने, उन्होंने उसे एज इट इज रजिस्टर करा दिया, अब आप उस फॉर्मूला को मॉडिफाई कर ही नहीं सकते हो, आप अपने एडिशनल लॉजिक्स उसमें डाल ही नहीं सकते हो, तो वो एडिशनल लॉजिक डालना तो सोचना भी मत इस फॉर्मूला में आप दूर दूर तक भी। तो ये पॉइंट मेरे को क्लियर करना था, इसके लिए इस फॉर्मूला में कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ती हैं। देखिए अब ईवीए की कैलकुलेशन, सर नोपैट ले लो, कितना कमाया माइनस कंपनी को कैपिटल पे कितनी कॉस्ट जा रही है, कैपिटल यानी कैपिटल एम्प्लॉयड को यहाँ इन्वेस्टेड कैपिटल बोलेंगे क्योंकि एडजस्टमेंट करेंगे, इंटू WACC, बस यही तो था ईवीए, अभी बताया एग्जांपल से। अब सर इसमें आपको नोपैट चाहिए, इन्वेस्टेड कैपिटल और WACC। WACC इस चैप्टर के बेसिक में पहले ही समझा दी थी, बात खत्म। नोपैट और इन्वेस्टेड कैपिटल चाहिए, तो सर नोपैट जो है हमें आता है EBIT माइनस टैक्स, लेकिन मैंने बोला कुछ एडजस्टमेंट, तो बस नोपैट एडजस्ट करके लोगे तो नोपैट आएगा कहते हैं EBIT माइनस टैक्स नोपैट। ये नोपैट आप जानते हो, नोपैट में एक ही एडजस्टमेंट करना है जो उस फर्म ने किया था, ऐड करने हैं non cash expenses, example provision for bad debts, adjusted NOPAT मिल जाएगा, ये काम में लोगे। तो sir non cash expense add क्यों किया? सर प्रॉफिट में मान लीजिए खर्चा कंपनी ने डाला हुआ है जो कि नॉन कैश एक्चुअल में तो खर्चा हुआ ही नहीं, कंपनी का कैश प्रॉफिट तो पूरा अच्छा खासा कमाया है, ये तो बिना बात बुक्स की एंट्री की वजह से खर्चा दिख रहा है, तो सर इसको क्यों कंसीडर कर रहे हो, हमें तो डिसीजन मेकिंग दिख रही है कंपनी ने कितना प्रॉफिट कमाया।
बुक्स में जो एंट्री के पर्पज से खर्चा डाला वो हटाओ आप, तो उसे एड बैक करो, तो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स इसमें एक है। सर डेप्रिसिएशन भी तो नॉन कैश है, बिल्कुल है, वो भी ऐड होता पर वो किसी भी क्वेश्चन में नहीं आएगा। आ गया तो सर ऐड कर देना, पर वो नहीं आता। उसके पीछे रीजन ये है क्योंकि इस फॉर्मूला में डेप्रिसिएशन आप एड बैक तो करते हो नॉन कैश की वजह से, पर एक इकोनॉमिक डेप्रिसिएशन करके चीज़ होती है वो लेस करना होता है फिर, और वो क्या होता है उसका पूरा डिटेल कंसेप्ट है जो कि आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, इसलिए इंस्टीट्यूट डेप्रिसिएशन वाला पॉइंट इस टॉपिक के अंदर कभी पूछेगा भी नहीं और ना ही दे रखा है उन्होंने, ठीक है। तो उस पर अपन बात भी नहीं करेंगे जो सिलेबस का पार्ट नहीं है, बस ये ध्यान रखना। अब यहाँ पे देखो एक्स्ट्रा दिमाग चलाने वाले क्या चलाते हैं, तो नॉन कैश एक्सपेंस कर रहे हैं तो नॉन कैश एक्सपेंस में तो टैक्स का इफेक्ट का किया ही नहीं भाई, नॉन कैश एक्सपेंस जब एड बैक करना है तो फिर टैक्स के इफेक्ट के साथ करो, तो वो वाली चीज़ है, वही लॉजिक है यहाँ पे कि भाई टैक्स का तो बेनिफिट एक्चुअल में मिलेगा और ये जो नॉन कैश एक्सपेंस है ये आप एड बैक इसलिए कर रहे हो क्योंकि वो एंट्री का अमाउंट है, जबकि टैक्स का बेनिफिट तो एक्चुअल में मिल जाता है। और बाकी सेम वही चीज़ की एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट दिमाग में लाना नहीं है, जो इन्होंने कर दिया वही फाइनल है, क्लियर है। इसके बाद देखिए कई बार क्वेश्चन में ऐसा होगा ईबीआईटी गिवन नहीं होगा, सर ईबीआईटी गिवन नहीं होगा तो क्या होगा, हमें तो नॉपैट चाहिए, नॉपैट कैसे निकालोगे जब ईबीआईटी नहीं होगा? तो सर ऐसे क्वेश्चन में क्वेश्चन गलत है नहीं, ऐसे क्वेश्चन में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जिसे आप नेट इनकम नेट प्रॉफिट भी बोलते हो, income statement basics of AFM में लिखवाया था आपको, वो दे रखा होगा। तो सर आपको रिवर्स कैलकुलेशन करनी है, ईबीआईटी में से इंटरेस्ट हटाते हो तो आता है पीबीटी, पीबीटी में से टैक्स हटाते हो तो आता है पैट, तो बस पैट पे टैक्स ऐड करो, तो पैट में टैक्स ऐड करोगे तो पीबीटी आएगा, तो वो कैसे आएगा, PAT divide by one minus tax rate, जो कि इक्वेशन से वेरीफाई करके भी दिखाया था मैंने, देखो आपको पीबीटी में से ये लेस करते हो पैट आता है, तो इस इक्वेशन से आपकी पीबीटी का मतलब PAT divide PAT divide by one minus tax rate यानी पीबीटी, पीबीटी आ गया, पीबीटी प्लस इंटरेस्ट एक्सपेंस कर दोगे तो क्या आ जाएगा ईबीआईटी। बस आपको दिमाग खुद से चलाना है कई चीज़ों में, तो उसके लिए कंसेप्ट नोट्स पढ़े हुए होने चाहिए, रटने से क्वेश्चन करने से सिर्फ काम नहीं चलेगा। ये नोट्स अगर याद है तो जो रिपीटेड क्वेश्चन आएगा बुक का वो तो कभी गलत होना ही नहीं है, और नया क्वेश्चन आएगा वो भी आप पूरा सॉल्व करके आओगे, कभी भी पेपर टफ नहीं लगने लगेगा, ये ध्यान रख लेना। इसलिए हमेशा बोलता हूँ ये पढ़ लो आप, तो ये नोट्स सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, फ्री में देता हूँ मैं ये नोट्स, तो सभी के लिए फ्री में पढ़ो, इनके पैसे भी नहीं मांग रहा, मेरे को कोई पैसा आ रहा हो तो भी ऐसा लगे कि प्रमोशन कर रहा हूँ, फ्री में सबके लिए अवेलेबल करा के, चाहे क्लास लियो कुछ नहीं लिया हो तो भी वेबसाइट पे फ्री रिसोर्सेज में आराम से पढ़ो। और रिवीजन वीडियो भी आप लोगों को यूट्यूब पे फ्री में मिलेगा, जिन्होंने चाहे कभी मेरी क्लास देखी भी ना हो, चाहे गालियाँ देनी आते हो मुझे दूसरों के पास पढ़ के, लेकिन उनको भी सब कुछ फ्री में है, तो फॉलो कर लो, आप लोगों के भले के लिए बोल रहा हूँ, आप लोगों को ही मज़ा आ जाएगा पढ़ के। इसके बाद देखिए कई बार क्वेश्चन में सर ईबीआईटी दे नहीं रखा, तो सर पैट पैट भी नहीं दे रखा, तो ऐसे क्वेश्चन में फाइनेंशियल लीवरेज दे रखा होगा तो ईबीआईटी निकाल सकते हो। तो फाइनेंशियल लीवरेज कुछ याद आ रहा है, इंटर में पढ़ा था फाइनेंशियल लीवरेज, इसका फॉर्मूला था EBIT divide by EBIT minus interest expense. तो ये सिलेबस में है क्या? सिलेबस में नहीं है, फॉर्मूला बस पता होना चाहिए क्योंकि इस फॉर्मूला में डेटा डाल के ईबीआईटी आप बेसिक मैथमेटिक इक्वेशन सॉल्व करके निकाल सकते हो। आप अगर फाइनेंशियल लीवरेज का फॉर्मूला याद रख लो, बेसिक मैथमेटिक्स की तरह सॉल्व कर लेना, क्वेश्चन करके दिखाया था। या फिर आपको बेसिक मैथमेटिक्स नहीं आती तो मैंने डायरेक्टली भी बोला था ईबीआईटी कैसे निकाल सकते हो, इसी को इसी क्वेश्चन को अगर मैं सॉल्व करूँ तो ईबीआईटी आ जाएगा financial leverage into interest expense divide by financial leverage minus one, तो भी ईबीआईटी मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन को थोड़ा डिफिकल्ट बनाने के लिए किया जाता है, जबकि डिफिकल्ट नहीं है अगर आपको ये प्रोसेस पता हो तो।
नोपैट सीख लिया, डब्ल्यू ए सी सी हमें आता है, बस इन्वेस्टेड कैपिटल और देखो इन्वेस्टेड कैपिटल क्या है, कैपिटल एम्प्लॉयड, ताकि हम उसको डब्ल्यू ए सी सी से मल्टीप्लाई करके मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न पता कर लें। तो सर इसे कैपिटल एम्प्लॉयड क्यों नहीं बोला? क्योंकि सर हम कैपिटल एम्प्लॉयड में कुछ एडजस्टमेंट करेंगे, तो आप अगर किसी चीज़ में एडजस्टमेंट करते हो ना तो उसका नाम वो नहीं दे सकते जो आप उसे पहले बोल रहे थे। मान लीजिए आप लोगों के पास मेरा QUESTION BANK है और मेरा QUESTION BANK के साथ आपने मार्केट से, मेरी वेबसाइट से ना लेके मार्केट से कहीं से उठा लिया, उसने मेरे QUESTION BANK के साथ लास्ट में दो चैप्टर किसी और टीचर की बुक के उठा दिए, तो अब आप उसे मेरा QUESTION BANK तो नहीं बोल सकते, आप उसे मिक्स कंपाइलर कुछ भी नाम दो, पर मेरा QUESTION BANK तो नहीं बोल सकते कि अजय सर का QUESTION BANK, वो तो नहीं बोल सकते ना। तो बस वही चीज़ है, जब आप कैपिटल एम्प्लॉयड में कुछ एक्स्ट्रा एडजस्टमेंट कर दोगे तो उसे आप कैपिटल एम्प्लॉयड तो नाम नहीं दे सकते, वो कुछ और चीज़ बन चुकी है, इसलिए उसका नाम रख दिया इन्होंने इन्वेस्टेड कैपिटल। तो ये दो तरीकों से निकाल सकते हो, लाइबिलिटी साइड से, असेट साइड से सेम आंसर आएगा। अरे भाई कैपिटल एम्प्लॉयड भी तो दो तरीके से आती थी, बेसिक्स में बताया था, equity share capital plus reserve and surplus plus debt, तो वही कैपिटल एम्प्लॉयड लिए equity share capital plus reserve and surplus plus debt. या फिर दूसरा तरीका total assets minus current liabilities सिर्फ, तो ये करोगे तो भी सेम आएगा। तो अभी हम लाइबिलिटी साइड से बात करते हैं, आपको इस साइड से निकालना हो तो ये तीनों का टोटल करो कैपिटल एम्प्लॉयड। दो एडजस्टमेंट आपको करने होते हैं अगर अवेलेबल है तो। पहला इंटेंजिबल एसेट यानी पेटेंट अगर बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है, सर बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है यानी बुक्स में होता तो टोटल एसेट बढ़ती सर, कैपिटल एम्प्लॉयड बढ़ती है ना, सोचो total asset minus current liability होता है तो वो बढ़ती, तो ये बढ़ती, वो ऐड किया। इसके अलावा नॉन कैश एडजस्टमेंट जो नोपेट में किया था ना, example provision for bad debts, वो यहाँ पे भी ऐड करना है। तो यहाँ पे क्यों ऐड किया उसको, ध्यान से सुन लेना इसका लॉजिक। नॉन कैश एक्सपेंस अपन इसलिए किया था कि सर ये तो बुक्स की एंट्री एक्चुअल में तो ऐसा कोई खर्चा नहीं है, तो प्रॉफिट बढ़ा लो वापस से। पर सर हमारी बुक्स में तो प्रॉफिट कम था, बुक्स में प्रॉफिट कम था, वही प्रॉफिट रिजर्व एंड सरप्लस में गया होगा, इसी में वही तो प्रॉफिट जाता है। तो सर रिजर्व एंड सरप्लस में तो वो प्रॉफिट है जिसमें नॉन कैश एक्सपेंस लेस हो रखा है, जबकि हम तो बोल रहे हैं नॉन कैश एक्सपेंस लेस होना ही नहीं चाहिए था, तो नॉन कैश एक्सपेंस अगर नहीं होता तो वो प्रॉफिट ज़्यादा होता, रिजर्व एंड सरप्लस ज़्यादा होते, तो ऐड करो ना उसको यहाँ पे भी, समझ में आया। बस अब ऐसे ही असेट साइड अप्रोच से निकालना हो तो total assets minus current liability, वही share capital plus reserve plus debt हो गया, वही प्लस इंटेंजिबल एसेट कर दो, पेटेंट जो कि बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है तो क्वेश्चन में आता है एक अपने पास, और non cash adjustment done in NOPAT add कर दो। तब वही दोनों एडजस्टमेंट यहाँ पे भी प्लस हुई, ये इंटेंजिबल एसेट का ठीक है, नॉन कैश वाला क्यों? अब सुनना, ये आपका अकाउंटिंग एंट्रीज आपको पास करनी आनी चाहिए तो ये एडजस्टमेंट का लॉजिक आपका क्लियर होगा। इलेवंथ क्लास में आपने अकाउंटिंग करना सीखा था, कोई भी एक्सपेंस हो, मान लो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स की बात करें तो एंट्री क्या होती थी, P and L to provision for bad debts. तो एक एडजस्टमेंट हुआ पी एंड एल यानी एक्सपेंस, दूसरा to provision for bad debts एक तरीके से लाइबिलिटी बन रही थी। तो हम क्या कर रहे हैं, total asset minus current liabilities, सारी लाइबिलिटीज हम करंट वाली लेस कर रहे हैं, तो सर ये भी लेस हो गई होगी। और हम तो मान रहे हैं कि अगर ये नॉन कैश एक्सपेंस होता ही नहीं, होता ही नहीं तो इसकी कोई लाइबिलिटी नहीं बनती, लाइबिलिटी नहीं बनती तो लेस नहीं होती, आपने तो लेस कर दी क्योंकि बुक्स में तो बनी हुई थी, तो वापस एड बैक करो। या फिर इसका एक और एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन के अकॉर्डिंग, डेप्रिसिएशन की एंट्री डेप्रिसिएशन टू मशीन, तो सर डेप्रिसिएशन खर्चा पी एंड एल में वहाँ एडजस्टमेंट हो गया, टू मशीन यानी फिक्स असेट का बैलेंस कम हुआ, तो सर टोटल असेट हमारी कम हो रखी है क्योंकि डेप्रिसिएशन तो चार्ज है, पर वो होना नहीं चाहिए था, नॉन कैश है, तो अगर होता नहीं तो मशीन का बैलेंस ज़्यादा होता, तो ऐड करो ना। तो लॉजिक भी मैंने बता दिया, बाकी याद रखो कुछ भी नहीं है।
बस आप ईवीए निकाल लीजिए, सारे एडजस्टमेंट हो चुके हैं। कुछ अदर पॉइंट्स ईवीए से रिलेटेड ध्यान रख लेना, कई बार पूछ लेता है। कोई कंपनी जिसका हायर ईवीए है वो ही बेस्ट इन्वेस्टमेंट मानी जाती है। मान लो आपके पास तीन कंपनीज है, जिसका सबसे ज़्यादा ईवीए हो ना उस कंपनी को इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप सोचना, क्योंकि वो बेस्ट है, वो ज़्यादा प्रॉफिट बिजनेस में इन्वेस्ट कर पाएगी। इसके बाद ईवीए डिविडेंड। ईवीए डिविडेंड क्या होता है? ईवीए डिविडेंड मतलब ईवीए जो आपने कैलकुलेट किया, अगर उसी को आप एज ए डिविडेंड बांट दो तो पर शेयर डिविडेंड क्या मिलेगा शेयर होल्डर्स को। देखिए एग्जाम्पल से, मान लीजिए कंपनी का ईवीए है टू लाख रुपीज़ का, कंपनी का जो ईवीए है वो दो लाख रुपए का आया और नंबर ऑफ शेयर थे वन लाख, यानी रुपीज़ टू पर शेयर आ गया। यही है ईवीए डिविडेंड, यानी रुपीज़ टू पर शेयर का कंपनी डिविडेंड बांटती है तो इसे बोलेगा ईवीए डिविडेंड। आप अब ईवीए डिविडेंड का मतलब क्या हुआ सर? इसका मतलब हुआ कि it means the amount of dividend that company can pay before its value start declining. मतलब कंपनी दो रुपए पर शेयर का डिविडेंड अपने शेयर होल्डर को पे कर सकती है, इससे ज़्यादा अगर पे करेगी ना तो इस कंपनी की वैल्यू डिक्लाइन होने लग जाएगी, इस कंपनी की वैल्यू ही डिक्लाइन होने लग जाएगी अगर कंपनी ने two point one rupees पर शेयर का भी कर दिया। तो सुनना कैसे होगा, क्यों होगी वैल्यू डिक्लाइन? देखो टू लाख रुपीज़ कंपनी के पास एक्सेस प्रॉफिट है, कैपिटल वालों को भी सारा पैसा दे दिया, तो टू लाख रुपीज़ का तो डिविडेंड कंपनी अपने शेयर होल्डर को खुश करने के लिए एक्स्ट्रा में बांट सकती है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा बांटा तो क्या होगा, कंपनी को अपनी जेब से पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि और कोई तो प्रॉफिट बचा नहीं, जेब से पैसा देगा तो कंपनी की वैल्यू गिरेगी ना, तो बस इसीलिए तो इसका इंटरप्रिटेशन ये होता है। बाकी इसको मैं और डिटेल में एक और पॉइंट बताता हूँ जो कि बहुत बार मैं बता चुका हूँ, लेकिन हम लिंकेज नहीं लगा पाते हैं, उसको इंटरप्रिटेड ढंग से नहीं कर पाते हैं। आप देखिए, हम मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न निकालते हैं, वो लेस करते हैं नोपैट में से, तब ईवी आता है। तो सर ये टू लाख का जो डिविडेंड की हम बात कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं शेयर होल्डर को डिविडेंड बांटे, यानी कंपनी डिविडेंड ना बांटे तो क्या होगा सर, कंपनी की वैल्यू नहीं गिरेगी, यानी कंपनी को डिविडेंड नहीं बांटना चाहिए तो शेयर होल्डर नाराज हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, शेयर होल्डर नाराज नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि आपने मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न पहले ही लेस कर दी है। मिनिमम रिक्वायर्ड रिटर्न में केई केडी दोनों ले ली थी। केई का मतलब एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ इन्वेस्टर बताया था, उनको कितनी रिटर्न चाहिए वो तो हम ऑलरेडी दे चुके हैं उनको जितनी एक्सपेक्टेशन थी। ये तो हम एक्स्ट्रा देने की बात कर रहे हैं उनकी खुशी के लिए, उनको और ज़्यादा खुश करने के लिए। तो कंपनी अगर ये बांट देती है तो कोई दिक्कत नहीं है एक्स्ट्रा उनको खुश करने के लिए, पर इससे ज़्यादा बांटा तो वैल्यू गिरेगी। तो कंपनी अगर इसे बांटे ना, इस डिविडेंड को बांटे ना और इस डिविडेंड को अगर बिजनेस में इन्वेस्ट करे, दो चॉइस है, या तो इसे खुश करने के लिए शेयर होल्डर को बांट दे और या फिर इसे बिजनेस में इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमाए एक्स्ट्रा फ्यूचर में ज़्यादा। तो बिजनेस में अगर इन्वेस्ट करेगी तो सर ज़्यादा प्रॉफिट कैसे कमाएगी? बिजनेस में पैसा लगेगा तो अगली बार बिजनेस में ग्रोथ होगी, भाई बिजनेस में पैसा लगेगा उतनी ग्रोथ होगी, ग्रोथ होगी यानी ईबीआईटी बढ़ेगा, और ईबीआईटी बढ़ेगा तो एफसीएफएफ, ये मेन मॉडल जो बिजनेस के वैल्यूएशन के थे उसमें क्या था, ईबीआईटी के बेस पे तो जितना ज़्यादा ईबीआईटी उतनी Value of Firm ज़्यादा। बस ये इसका कंक्लूजन है। तो ईवीए डिविडेंड में मैंने यही लिखा है, It is the amount of dividend that company can pay before its value start declining, because if company does not pay any dividend, then value of firm increases. Since amount can be used for investment which will increase EBIT growth, hence if EBIT becomes higher, value of firm will also increase. ये एक्सप्लेन मैंने आपको कर दिया है। ईवीए कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट है Market Value Added MVA।
MVA का मतलब है wealth that company is able to create for its stakeholder since its foundation, यानी कंपनी अपने फाउंडेशन से, कंपनी टिल डेट अपने स्टेक होल्डर्स के लिए कितनी वेल्थ क्रिएट कर पाई, कंपनी अपने स्टेक होल्डर्स की कितनी वैल्यू बढ़ा पाई टोटल, उसकी बात कर रहे हैं टिल डेट, यानी जब से ये कंपनी बनी है सिंस इट्स फाउंडेशन, वो आपको बतानी है। स्टेक होल्डर, स्टेक होल्डर और शेयर होल्डर में फर्क होता है। शेयर होल्डर यानी इक्विटी, स्टेक होल्डर मतलब इक्विटी प्लस डेट दोनों, जो भी स्टेक होल्डर हैं कंपनी के। तो कंपनी सभी के लिए, यानी कंपनी सभी के लिए कितनी वैल्यू क्रिएट कर पाई सिंस इट्स फाउंडेशन, जब से स्टार्ट हुई है तब से कंपनी अपनी वैल्यू में कितना एडिशन कर पाई, नाम है Market Value Added, कंपनी अपनी मार्केट वैल्यू में कितना एडिशन कर पाई, यानी सर कंपनी की आज के दिन क्या वैल्यू हो गई और बुक्स में कंपनी की क्या वैल्यू आ रही है, वही है Market Value Added. बस कैलकुलेशन सिंपल सी है। ये भी ईवीए वाले बंदों ने ही डेवलप किया था, तो उसी अकॉर्डिंग यहाँ पे भी आएगा लिंकेज। तो MVA निकालने के दो तरीके होंगे इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग, जबकि जो पहला मेथड है ना वही मार्केट में किया जाता है, पर इंस्टीट्यूट दो तरीकों से करता है, तो हम दोनों तरीके देखेंगे कब कौन सा तरीका लगेगा। क्वेश्चन में यहाँ पे लिखा हुआ भी है, फिर भी स्टूडेंट्स कुछ पूछ लेते हैं, मैंने क्लास में तो पूरा करवाया था, तो उनको भी मैं बता दूंगा क्वेश्चन से रेफरेंस देके। अगर market value of firm company की क्वेश्चन में गिवन है तो सर पूरी फर्म की वैल्यू गिवन है वो ले लो, माइनस बुक्स में वैल्यू क्या आ रही है सर, कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं, इन्वेस्टेड कैपिटल लेना एडजस्टमेंट के साथ, क्योंकि ईवीए वाले बंदे ही नहीं तो MVA निकाला है, तो बस वो आप लेस करना, value of firm minus capital employed adjusted वाली यानी इन्वेस्टेड कैपिटल, MVA मिल जाएगी कंप्लीट। अगर आपको मार्केट वैल्यू फर्म की क्वेश्चन में गिवन ही नहीं है, लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर्स की मार्केट वैल्यू गिवन है, इक्विटी शेयर्स वालों की, तो सर अब कैसे निकालें? सर सर मार्केट वैल्यू इक्विटी वालों के ले लो आप, मार्केट Value of Equity कैसे आ जाएगा, MPS into number of equity shares question में गिवन होगा। अब इसमें से लेस सर इन्वेस्टेड कैपिटल, ये गलती मत कर देना। जब आप मार्केट Value Equity की ले रहे हो तो आप एक तरीके से ये बोलना चाह रहे हो इक्विटी वालों के लिए वैल्यू एडिशन कितना करके दिया मार्केट वैल्यू में, तो सर केवल इक्विटी वालों की बुक वैल्यू लेस करना, इक्विटी वालों की बुक वैल्यू यानी net worth share holders fund यानी equity share capital plus reserve and surplus, क्योंकि रिजर्व एंड सरप्लस उन्हीं का होता है, ये तो बुक्स में वैल्यू आ रही होगी, ये इनके मार्केट वैल्यू यानी इतना वैल्यू एडिशन आपने इक्विटी वालों को करके दे दिया। क्वेश्चन में कौन सा मेथड लगाना है सर, सिंपल सा क्वेश्चन में देखो मार्केट वैल्यू फर्म की गिवन है तो ये वाला लगेगा। क्वेश्चन में देखो मार्केट वैल्यू फर्म की गिवन नहीं है, आपको क्या दे रखा है, इक्विटी की value, market value of equity, market price of equity, तो ये वाला लगेगा। मार्केट Value of Firm का मतलब इतने सारे मेथड पढ़े हैं ना फर्म की वैल्यू निकालने के, वो सब लगा के वो आपको दे रखा होगा क्वेश्चन में। बस यही था MVA निकालना। इसके अलावा MVA के अंदर एक लास्ट पॉइंट है, आप MVA को यूज करके फर्म की वैल्यू भी निकाल सकते हो। सर MVA को यूज करके फर्म की वैल्यू कैसे आएगी, value of firm equal to MVA plus invested capital. Formula कैसे आया सर, ये जो मेन फार्मूला था इसमें देखो MVA में मार्केट Value of Firm में से आपने इन्वेस्टेड कैपिटल हटाई तो आया MVA। तो अगर Value of Firm निकालनी है तो सामने MVA माइनस का इन्वेस्टेड कैपिटल सामने गया तो प्लस, तो MVA प्लस इन्वेस्टेड कैपिटल। तो सर ये तो आपका क्रॉस रेफरेंस हो गया, एक सर्कल बन गया, सर्कल सर्कुलर रेफरेंस जिसे आप एक्सेल में बोलते हो, सर्कुलर रेफरेंस हो गया, क्योंकि यहाँ पे हम Value of Firm अलग मेथड वाली ले रहे थे, जो भी मेथड्स हमने पढ़े थे वो वाले मेथड की इन्वेस्टेड कैपिटल हटा रहे थे तो MVA आ रहा था। तो सर ये तो एक तरीके से बैलेंसिंग फिगर निकालना हुआ ना, ये क्या बैलेंसिंग फिगर है कि MVA आपको दे दिया क्वेश्चन में, इन्वेस्टेड कैपिटल ऐड कर दो तो Value of Firm मिल जाएगी। बैलेंसिंग फिगर वाली बात तो है, इसके अलावा MVA को यूज में लेके एक पर्टिकुलर वैल्यू भी आ सकती है।
तो सर MVA निकालने का फिर कोई और अलग मेथड होगा, क्योंकि उसके लिए MVA चाहिएगा आपको। तो सर ये मेथड, ये नहीं, ये तो इंस्टीट्यूट कर रहा है। MVA निकालने का एक प्रॉपर मेथड भी होता है, जिस अगर उसको यूज़ में लेके आपने Value of Firm निकाली ना तो बहुत अच्छी आपको प्रॉपर Value of Firm मिलती है। पर वो जनरली लोग प्रैक्टिकल लाइफ में फॉलो नहीं कर पाते क्योंकि वो और भी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। MVA निकालने का दूसरा एक और मेथड है जिस पे क्वेश्चन भी नहीं बनता, वो क्या है, आप फ्यूचर के जितने भी EVA हैं वो पता कर लो, एस्टिमेट लगा लो, उनका PV कर लो WACC से, वही होगा MVA। क्यों सर? फ्यूचर के EVA आप एस्टिमेट कर लीजिए। फ्यूचर के EVA एस्टिमेट करना बहुत खतरनाक है, कैश फ्लो एस्टिमेट करने में दिक्कत थी, EVA में तो पता नहीं एडजस्टमेंट भी करने हैं, हर साल की WACC भी चाहिए कि बहुत दिक्कत की बात है, इसलिए मेथड जनरली यूज नहीं ले पाते लोग। तो फ्यूचर का EVA यानी फ्यूचर में इकोनॉमिक वैल्यू यानी प्रॉफिट में कितना एडिशन होगा जो बिजनेस में लग पाएगा। तो सर फ्यूचर का अगर इकोनॉमिक वैल्यू एडिशन मिल गया, उसका पीवी करोगे, क्योंकि इकोनॉमिक वैल्यू बढ़ेगी तभी तो बिजनेस की वैल्यू बढ़ेगी। तो फ्यूचर में प्रॉफिट कितना बढ़ेगा जो बिजनेस में लगेगा, अगर उसका पीवी कर लिया तो बिजनेस की वैल्यू कितनी बढ़ेगी वो मिल जाएगी, यानी MVA मिल जाएगा। तो फ्यूचर के पीवी एस्टिमेट कर लो, उनका पीवी कर लो, पीवी करोगे किससे, WACC से, क्योंकि EVA business का है तो WACC कैपिटल कॉस्ट जो आप लोगे पीवी करने की वो भी WACC की होनी चाहिए। ये आ जाएगा MVA, इसमें इन्वेस्टेड कैपिटल ऐड कर दो तो Value of Firm, इसका जनरली क्वेश्चन आपके पास होता नहीं है। इसी के साथ ये थर्ड पार्ट भी आपका कंप्लीट हो चुका है, सिंपल सा पार्ट था। लास्ट पार्ट इस चैप्टर का पार्ट फोर अदर टॉपिक्स। इस पार्ट में से जनरली क्वेश्चन बनता नहीं है, एग्जाम में आता नहीं है क्वेश्चन। बाकी ये जो पार्ट है इस पार्ट में आप क्या सीखोगे सर, अदर टॉपिक्स है इस चैप्टर में वैल्यूएशन रिलेटेड ही है, जो अपन ने वैल्यूएशन की बातें करी थी ना सेकंड पार्ट में, पर कुछ स्पेसिफिक बिजनेस, कुछ स्पेसिफिक टाइप की कंपनीज में आप वैल्यूएशन कैसे करोगे, क्योंकि जब कोई स्पेसिफिक बिजनेस होता है ना तो वैल्यूएशन जो जनरल अप्रोचेज मैंने बताई आपको सेकंड पार्ट में वो सभी कंपनीज पे लग जाएंगी, पर कुछ ऐसे स्पेसिफिक बिजनेस होंगे जिनका नेचर ही अलग होगा, तो उनमें आप वैल्यूएशन के वो तरीके तो लगाते ही हो पर उनको थोड़ा कस्टमाइज करते हो, उनमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें कर लेते हो, बस ये आपको करना होता है। जिसका मैंने एक एग्जाम्पल दिया था, मार्केट में आप जाते हो चाय की बहुत सारी दुकानें मिल जाती हैं आपको, ठीक है। चाय बनाने का बेसिक फंडामेंटल तो वही है, चाय में पानी, दूध, चाय पत्ती, चीनी जो डालना है वो आप डालिए, ये फिक्स चीज़ें ये डलेंगी। लेकिन एक दुकान वाला अदरक अलग से डालता है, एक इलायची अलग से डालता है, एक अपना अलग से मसाला डालता है, तो सबकी अपनी अपनी स्पेसिफिकेशन होती है। तो वैल्यूएशन का जनरल अप्रोचेस तो वो है जो सभी कंपनीज पे लगेंगी, पर कुछ स्पेसिफिक कंपनीज होंगी जो कि जनरल अप्रोच तो लगाओगे पर उसमें थोड़ा सा मॉडिफाई करके, जनरल अप्रोच में थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ों का एडिशन करके आप मेथड यूज में लोगे, जनरल मेथड्स को ही। तो ये कोई ज़्यादा काम के नहीं होते क्योंकि इनमें कुछ आपका अलग से क्वेश्चन बनने का रोल होता नहीं है, थोड़ी बहुत जगह होता है, वो मैं एग्जाम्पल लेके आपको बता दूंगा। जो रेगुलर लेक्चर में तो पूरा एग्जाम्पल क्वेश्चन के साथ मैंने करवा दिया था, एग्जाम्पल वाले क्वेश्चन इंस्टीट्यूट के तो होते नहीं है इसके क्वेश्चन, तो ज़्यादा कुछ इसमें होगा नहीं। आप आराम से अगर सेकंड पार्ट का पूरा कंप्लीट कर लेते हो, उसके सारे क्वेश्चन कर लेते हो, तो इसके अपने आप ही हो जाएंगे, क्योंकि आपको वही मेथड लगाने हैं थोड़े से चेंज के साथ, और कुछ भी नहीं है।
देखिए अब इस फोर्थ पार्ट को फटाफट से, इस फोर्थ पार्ट में आप तीन चीज़ें पढ़ेंगे, तीन टॉपिक्स में इसमें पढ़ाऊंगा। पहला valuation of digital platform. Digital platforms का वैल्यूएशन कैसे करेंगे, मैंने बोला ना स्पेसिफिक बिजनेस होंगे, उनके वैल्यूएशन में कुछ एक्स्ट्रा बातें ध्यान रखनी है। तो डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं ना वो एक स्पेसिफिक बिजनेस है। डिजिटल प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक बिजनेस है तो उसके वैल्यूएशन में आपको क्या फॉलो करना है वो आप यहाँ सीखोगे। तो सब पहले ये तो बताओ डिजिटल प्लेटफॉर्म क्या होता है, हमें तो यही नहीं पता, तो वही मैंने लिखा है। डिजिटल प्लेटफॉर्म आपको नाम से समझ आएगा, डिजिटल यानी ऑनलाइन। आज तो आप आराम से जानते हो डिजिटल का मतलब ऑनलाइन, मोदी जी ने वैसे फेमस कर दिया डिजिटल वर्ड को, ठीक है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है डिजिटल प्लेटफॉर्म है। तो ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म वाले बिजनेस हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वाले बिजनेस हैं यानी ऐसे बिजनेस जो ऑनलाइन वर्किंग करते हैं, जिनका ऑनलाइन स्पेस, ऑनलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर है पूरा का पूरा, वो ऑनलाइन स्पेस में ही एग्जिस्ट करते हैं। ऑफलाइन उनका कोई ट्रांजेक्शन नहीं होता, ऑनलाइन ही होते हैं जिनके ट्रांजेक्शन, जिनमें जो यूजर्स हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, ऑनलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर पे जाते हैं और वहीं पे इंटरेक्शन और ट्रांजेक्शन करते हैं, आपस में कर लेते हैं यूजर्स या डायरेक्ट उस डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ इंटरेक्शन या ट्रांजेक्शन करते हैं। तो ये डिजिटल प्लेटफॉर्म एक सॉफ्टवेयर बेस्ड होता है, ऑनलाइन है तो सॉफ्टवेयर बेस्ड बनेगा, online infrastructure for interaction and transaction between users. ये तो इसकी डेफिनेशन हो गई, एग्जाम में नहीं आनी लेकिन समझ में आए इसलिए लिखा है मैंने। एग्जाम्पल कुछ सर जिससे और क्लैरिटी मिले तो एग्जाम्पल से तो पूरी क्लैरिटी मिल जाएगी। Sir Amazon, Uber, Google, YouTube, WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Paytm, Netflix, ये सब डिजिटल प्लेटफॉर्म है। अमेजन पे क्या होता है, प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, वहीं आप ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस करते हो, अकाउंट क्रिएट करके सब काम ऑनलाइन हो जाता है। ऐसे ही उबर आप ऑनलाइन एक प्लेटफॉर्म है, ऐप पे जाते हो, कैब बुक करनी है, कैब बुक कर लेते हो। ऐसे ही आपका टेलीग्राम ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, यूजर्स नंबर्स के थ्रू आपस में चैट, वीडियो कॉल जो करना है वो करो। इसके बाद पेटीएम ऑनलाइन, यूपीआई वगैरह जो ट्रांजेक्शन कर रहे हो, नेटफ्लिक्स ऑनलाइन, इतना सारा मूवीज वेब सीरीज का कंटेंट है, कितना ही कंज्यूम करो, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर इनका ऑनलाइन है। तो ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है ना, इनके केस में जो जनरल Approaches of Valuation है वो एज इट इज नहीं लगा सकते, आपको कुछ चेंज करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा उसका रीजन समझते जाना। तो sir general approaches of valuation में सर मार्केट प्राइस मेथड, वो तो मार्केट बेस्ड मॉडल, वो तो वैसे ही फालतू मॉडल थे, तो उनको तो साइड में हटा दो बिल्कुल। ये जितने भी अपन पढ़ने वाले हैं ना अदर टॉपिक्स में, मार्केट बेस्ड मॉडल तो बिल्कुल साइड में रखेंगे, वो तो वैसे ही फालतू होता है, इंस्टीट्यूट फॉलो करता है। दूसरा asset based model, sir digital platform में किस बात की है सर, डिजिटल प्लेटफॉर्म को आप असेट बेस्ड मॉडल से वैल्यू कर ही नहीं सकते। आप नेटफ्लिक्स पे जाओगे उसको बोलोगे फिजिकल एसेट दिखाना क्या है, क्या फिजिकल एसेट भाई, उसका तो पूरा प्लेटफॉर्म ही ऑनलाइन है। तो डिजिटल प्लेटफॉर्म वालों का असेट बेस्ड मॉडल पे वैल्यूएशन नहीं हो सकता। जैसे मैंने मेरा एग्जाम्पल दिया था, मेरा जो इंस्टीट्यूट है वो भी तो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ही है, उसमें आप असेट, आपने देखा था ना असेट बेस्ड मॉडल, उसमें कोई काम का नहीं था, इसलिए डिजिटल प्लेटफॉर्म में असेट बेस्ड मॉडल भी नहीं लग सकता। तो sir income earning based model, cash flow based model, बिल्कुल ये इनकम अर्निंग बेस्ड मॉडल और कैश फ्लो बेस्ड मॉडल हमेशा लगेंगे, हर जगह काम में आएंगे। कैश फ्लो बेस्ड मॉडल तो सबसे फेमस होता है, यही सब जगह काम में आएगा, ये तो हमेशा काम में आएगा। वैसे मैंने बोला था इनकम अर्निंग बेस्ड मॉडल का ही पार्ट होता है, इसलिए ये अलग से लिख दिया बस।
तो अब ये जो दोनों मॉडल है same as it is apply कर देना डिजिटल प्लेटफॉर्म के वैल्यूएशन के लिए भी, जो अदर कंपनीज के लिए किया था। यानी अगर आपको नेटफ्लिक्स का वैल्यूएशन करना है तो कैश फ्लो बेस्ड मॉडल लगा रहे हो तो सेम वही लगाना जैसे अदर कंपनीज में क्या था, F C F F, F C F E, जो कुछ किया था सेम वही लगेगा, कुछ भी अलग नहीं है। बस दो अलग से पॉइंट ध्यान रखने हैं। वो दो अलग पॉइंट क्या है वो एग्जाम्पल से बता देता हूँ। पहला पॉइंट, फाइंड कैश फ्लोज या profit by estimating share of our digital platform, जिसे आप सैम बोलोगे इन टैम। ये क्या है सर सैम टैम? सुनना, ये है ना प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, एग्जाम के लिए तो ये भी नहीं है काम का। आपको फ्यूचर के कैश फ्लो एस्टिमेट करने पड़ते हैं, कैश फ्लो बेस्ड मॉडल है तो, अर्निंग बेस्ड मॉडल है तो फ्यूचर का प्रॉफिट मैं कैश फ्लो के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ आपको। आपने डिसाइड कर लिया F C F F, F C F E, जो भी मॉडल वॉट एवर आपने डिसाइड किया वो मॉडल आप उसके अकॉर्डिंग कैश फ्लो एस्टिमेट करोगे। तो सर फ्यूचर के कैश फ्लो एस्टिमेट करने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म के केस में बताया हुआ है कैसे एस्टिमेट करोगे। इन्होंने बोला कि आप टोटल एड्रेसेबल मार्केट पता कर लो, आप जिस बिजनेस में उसका टोटल मार्केट कितना है, जिसे बोला जाता है टैम, टोटल एड्रेसेबल मार्केट। कुछ ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, बस इसलिए शॉर्ट में लिख दिया मैंने टैम, ध्यान रखो टैम। टोटल मार्केट कितना है। जैसे मान लेते हैं पेटीएम, पेटीएम का केवल बिजनेस मैं एक बार के लिए अज्यूम कर रहा हूँ कि यूपीआई ट्रांजेक्शन का बिजनेस है और कोई बिजनेस नहीं है। तो यूपीआई ट्रांजेक्शन के बिजनेस वाले जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उसका टोटल मार्केट देखो। तो प्लेटफॉर्म्स और भी होते हैं क्या है ना, गूगल पे, फोन पे, भारत पे, फलाना पे, पता नहीं कितने कितने पे हैं आज के दिन। तो ये सारे यूपीआई ट्रांजेक्शन करवाते हैं। तो सर इन सब का, ये सब भी तो मार्केट में शेयर ले रहे हैं, तो पूरा मार्केट कितना है यूपीआई ट्रांजेक्शन का वो पता करो, टोटल एड्रेसेबल मार्केट मेरे बिजनेस का सर वो सपोज हंड्रेड करोड़ है साल भर का, तो sir hundred crore total addressable market यानी टेन। आप इसमें अपना शेयर एस्टिमेट कर लो। मैंने एस्टिमेट किया सर मेरा ट्वेंटी परसेंट हिस्सा रहने वाला है पूरे मार्केट में, तो यानी हंड्रेड करोड़ का ट्वेंटी परसेंट ट्वेंटी करोड़, बस यही मेरे कैश फ्लो है, ये तरीका बताया। तो सर अपने शेयर को बोला जाता है सैम, सर्विसेबल एड्रेसेबल मार्केट, यानी टोटल मार्केट में से मैं कितने मार्केट को सर्विस दे पाऊंगा, समझ में आया, मेरा कितना शेयर होगा, उसे सैम बोल दिया जाता है। तो प्रैक्टिकल लाइफ के लिए, एग्जाम के लिए तो पता है क्या करेगा, क्वेश्चन दे दिया, ज़्यादा से ज़्यादा बोलेगा cash flow total addressable market इतना इतना है, और आपका शेयर आपको बता देगा ट्वेंटी परसेंट, टेन परसेंट जो भी है, तो आप सैम निकाल लेना और सैम ही आपका फाइनल कैश फ्लो होगा, उसका पीवी कर लेना, बस कंप्लीट। ज़्यादा से ज़्यादा इतना मॉडिफाई होगा। बताओ अब इसमें कोई अलग से क्वेश्चन की जरूरत भी है क्या? नहीं है जरूरत, इसलिए है, आते भी नहीं है। इसके बाद देखिए इसमें एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो और ध्यान रखना है, company specific risk premium is to be added in cost of equity. Company specific risk premium भी आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी में ऐड करना है। इसका मतलब जब आप कैश फ्लोज पता कर लोगे तो पीवी करने के लिए रेट चाहिए, एफ सी एफ एफ होगा तो डब्ल्यू ए सी सी यानी उसके लिए भी के ई चाहिए होगा, और एफ सी एफ ई होगा तो यानी के ई, तो के ई तो आपको चाहिए। के ई आता कहते हैं R F plus beta R F minus R F. Sir इसमें जो आर एफ वाला पोर्शन है ना, आर एफ वाला जो पोर्शन है वो हम इसलिए लेते हैं, इसका मैंने ऑलरेडी आपको समझाया हुआ है कितनी तो रिस्क फ्री में रिटर्न मिल रही है वो तो हम मांगेंगे ही मांगेंगे, बाकी हम कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करें तो कंपनी में रिस्क है उसके लिए रिस्क प्रीमियम मांगते हैं।
जब आप डिजिटल प्लेटफॉर्म का वैल्यूएशन करोगे ना तो केई निकालने के लिए फॉर्मूला में इतना तो करोगे, साथ में प्लस करोगे CSRP, company specific risk premium. ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है इनमें स्पेसिफिक रिस्क प्रीमियम और होता है अलग से इन कंपनीज के अंदर एक्स्ट्रा, जो बाकी कंपनीज में नहीं होता। तो आप वो रिटर्न भी मांगोगे, भाई इनमें ज़्यादा रिस्क है। कैसे भाई, पेटीएम जो है मान लेते हैं यूपीआई प्लेटफॉर्म है, तो ये डिजिटल प्लेटफॉर्म में भयंकर रिस्क होती है। एक तो इनमें कॉम्पिटिशन बहुत है आज के दिन, दूसरी चीज़ ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है इनमें बग्स आ सकते हैं सिक्योरिटीज़ के, किसी भी चीज़ के। यूपीआई प्लेटफॉर्म है और किसी दिन अगर सिक्योरिटी बग आया, मेरे को करना था टू थाउजेंड का पेमेंट और कस्टमर के टू थाउजेंड जब वो पे कर रहे हैं तो उनकी जगह टू लाख डेबिट हो रहे हैं अकाउंट से, तो भाई कंपनी रातों रात बर्बाद हो जाएगी, रातों रात ही बर्बाद होगी कंपनी, पूरी तरह क्रैश कर जाएगी। तो यहाँ पे आपका कंपनी स्पेसिफिक रिस्क प्रीमियम भी होता है। जैसे मैंने नेटफ्लिक्स का एग्जांपल दिया था आपको, नेटफ्लिक्स जो है ऑनलाइन पूरी मूवीज वेब सीरीज दे रहा है, उसका सिक्योरिटी जो है उसकी जो नेटफ्लिक्स की जो सिक्योरिटी वाला पार्ट है वो अगर एकदम वीक हो जाए, एकदम वीक सिक्योरिटी हो जाए उनकी, मान लो उनकी सारी मूवीज ऐसे ही कोई भी बंदा आराम से बाहर निकाल रहा है, सारे उनके जो भी वेब शोज हैं, वेब सीरीज हैं, सब कुछ, तो नेटफ्लिक्स को कौन पूछने वाला है, रातों रात बर्बाद। समझ में आई बात। तो ये है, इनमें ज़्यादा रिस्क प्रीमियम आपको मांगना होता है। तो बस ये दो एक्स्ट्रा पॉइंट ध्यान रखने हैं, इसके अलावा कंप्लीट। तो बस ऐसे ही क्वेश्चन होगा, ऐसे क्वेश्चन में सी एस आर पी अलग से और दे देगा तो के ई में वो भी कंसिडर कर लेना, कंप्लीट। Relative Valuation Model हर किसी में लगेंगे, ये भी भाई सिमिलर कंपनी हर किसी की मिल जाती है, पेटीएम की सिमिलर, गूगल पे वगैरह बताया, उनका डेटा उनका रेशियो उठाओ, अपने डेटा पे लगाओ, वैल्यू ले लो, सेम एज अदर कंपनी, कुछ भी अलग नहीं करना। इसके अलावा एक एक्स्ट्रा अप्रोच और दी गई इसमें, कॉस्ट अप्रोच है। डिजिटल प्लेटफॉर्म की वैल्यू आप total cost of building the platform के बेसिस पे भी निकाल सकते हो। एकदम फालतू अप्रोच है, कोई काम के नहीं है। इसमें आप बोलते हो कि भाई इस प्लेटफॉर्म को बनाने में टोटल कॉस्ट क्या लगी है, वही इसकी वैल्यू मान लो। भाई नेटफ्लिक्स को बनाने में टोटल कॉस्ट एक करोड़, सर बनाने की कॉस्ट यानी इन प्लेटफॉर्म में जो टोटल कॉस्ट होती है ना बनाने की, वो डेवलपमेंट या कोडिंग की कॉस्ट होती है, सॉफ्टवेयर ही तो बनता है। अगर सर इस कॉस्ट अप्रोच को फॉलो करना है ना तो आज के दिन मैं नेटफ्लिक्स खरीदने को तैयार हूँ एक करोड़ में, कोई बुराई नहीं है, ठीक है। तो ये एकदम फालतू मोड है, कोई हाँ, मॉडल है कॉस्ट अप्रोच वाला, कोई फॉलो नहीं करता इसे। इसी के साथ डिजिटल प्लेटफॉर्म का वैल्यूएशन कंप्लीट, कुछ है ही नहीं इसमें। अब अब आ जाइए वैल्यूएशन ऑफ Distressed Companies, ये फिर भी अच्छा वैल्यूएशन है, इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें सीखने को मिलेंगी, इसमें थोड़ा दिमाग भी आपको चलाना पड़ेगा, बाकी इजी है ये भी, इसमें कोई ऐसा डरने की बात नहीं है। कुछ लोग इसमें डरा देते हैं, डराते भी हैं, डरा भी रहे हैं कि बहुत खतरनाक है, ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, कुछ नहीं है, बहुत आसान है। अभी पूरा एग्जाम्पल से ही समझाऊंगा आपको, रिविजन वीडियो में भी टेंशन मत लो। Distressed Companies का वैल्यूएशन कैसे करेंगे? डिस्ट्रेस्ड कंपनी का मतलब समझो पहले। सर डिस्ट्रेस्ड कंपनी मतलब ऐसी कंपनी जो अत्यंत दुख या अत्यंत पीड़ा में है। डिस्ट्रेस्ड वर्ड का हिंदी अगर मैं मीनिंग बोलूँ ना तो अत्यंत दुख या अत्यंत पीड़ा, भयंकर दुख के अंदर है जो कंपनी। भाई स्ट्रेस का मतलब होता है कोई इंसान दुख में, डिस्ट्रेस यानी भयंकर दुख में। बस ये एक तरीके से आप नॉर्मल इंसान के लिए सोचो, एक बार इंडिविजुअल के लिए कंपनी भूल जाओ, नॉर्मल इंसान भयंकर दुख में कब होता है? जब बेचारे को कोई हो जाते हैं आजकल के ज़माने में तो स्कूल के बच्चे भी भयंकर दुख में चले जाते हैं, सुसाइड करने पे आ जाते हैं, कोई भी उसको छोड़ के चला जाता है तो समझते ही नहीं है। या फिर मान लो नॉर्मल इंसान है, मार्केट से पैसा उठा लिया लोन पे, अब पैसा चुका नहीं पा रहा, ठीक है, आगे पैसा कहीं लगाया था वो डूब गया, पैसा चुका नहीं पा रहा तो वो तो आ गए घर पे, गालियाँ दे के चले गए, मार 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 के चले गए, थप्पड़ वगैरह, तो भयंकर डिप्रेशन में आ गया, डिस्ट्रेस हो चुका है ये इंसान। तो ये इंसान अपनी अब ज़िंदगी ख़त्म करना चाहता है, सुसाइड, पंखे पे लटक के, तो ये है डिस्ट्रेस इंसान। सेम ऐसे ही Distressed Companies भी होती हैं। Distressed Companies क्या है? ऐसी कंपनी जो अपनी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन मीट नहीं कर पा रही, जो भयंकर दुख में है। भयंकर दुख में कब होगी? जब बेचारे ने डेट उठा रखी है कंपनी ने और डेट का पेमेंट नहीं कर पा रहा, अपने ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पे नहीं कर पा रहा। सर ये जो दुख है ना, इसकी वजह से मैं कभी भी कभी भी अपनी ज़िंदगी ख़राब कर सकता हूँ, मैं अपनी कंपनी को कभी भी ख़त्म कर सकता हूँ। कंपनी ख़त्म करने का मतलब है कंपनी बैंकरप्ट हो जाए, कंपनी अपने आप को दिवालिया घोषित कर दे कि भाई अब हमारे पास कुछ नहीं है। कंपनी खत्म करने का मतलब बैंकरप्टसी पे जाना। Distressed कंपनी ऐसी कंपनी जो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन मीट नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से वो कभी भी बैंकरप्ट हो सकती है, तो ऐसी कंपनीज को Distressed Companies बोलते हैं हम। तो सर Distressed कंपनी का भी वैल्यूएशन क्यों पढ़ा रहे हो? सर ऐसी कंपनी जो बर्बाद है, जो अपनी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन मीट नहीं कर पा रही, यानी उन्होंने पैसा उठाया, आगे बिजनेस में पैसा लगाया और रिटर्न वो कमा नहीं पा रही, हो सकता है उनको धंधा करना नहीं आ रहा है या जो भी रीज़न है उसकी वजह से वो रिटर्न नहीं कमा पा रही और आगे कैपिटल वालों को पैसा नहीं दे पा रही, ठीक है, जेब से जितना भरना था उतना भर दिया, अब उनके पास कुछ नहीं बचा। तो सर ऐसी कंपनी, बर्बाद कंपनी की क्या वैल्यूएशन करना, कोई वैल्यू थोड़ी ना होगी। आपके अकॉर्डिंग आप बोलोगे डिस्ट्रेस कंपनी वर्थलेस है, पर मैं आपको बता दूं ऐसा नहीं है, डिस्ट्रेस कंपनी की भी एक वैल्यू हो सकती है। तो बस यही पॉइंट लिखा है ताकि आपके माइंड में ये क्लियर हो जाए, it does not mean that distress company is worthless, it may have, it may also have some value. Distress company भी एक वैल्यू हो सकती है। सर कैसे हो सकती है? अरे सर फ्यूचर की कैपेसिटी देखो, अभी क्या किया है इस कंपनी ने पुराने पास्ट में, उससे कोई मतलब नहीं है। फ्यूचर में कैश फ्लो अगर ये कंपनी जनरेट कर पाएगी तो कैश फ्लो जनरेट होगा, पैसा आएगा, पैसा आएगा तो पैसा पे भी करवाएगी, यानी वैल्यू है पोटेंशियल फ्यूचर के अकॉर्डिंग। देखो पास्ट में जो किया वो तो हिस्ट्रिकल कॉस्ट है, संक कॉस्ट है। बार बार आपको भी बोलता हूँ, आप में तो कोई स्टूडेंट है सर अभी तक तो कुछ सिलेबस ही नहीं हुआ, लेक्चर ही चल रहे हैं, एग्जाम आने वाले हैं, आप भयंकर डिस्ट्रेस्ड हो रखे हो आप मान लो, और आपका दिमाग खराब हो चुका है, आप ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है, आपको ऐसा लग रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, आपने जो किया अभी तक वो मैटर नहीं करता। अब आप आगे देखो, आगे वाले टाइम में आप कितनी पढ़ाई करके किस तरीके से उसको कवर कर सकते हो। अगर वो ढंग से कर लिया ना आने वाले टाइम में, तो आप इस डिस्ट्रेस से बाहर निकल जाओगे, एक नॉर्मल इंसान बन जाओगे। लेकिन अगर नहीं किया तो फिर आप वही है कि बैंकरप्टसी जैसे कंपनी जा रही है वैसे ही आपके हाल होंगे, क्योंकि पास्ट कभी भी मैटर नहीं करता। मैं हमेशा बोलता हूँ हिस्ट्रिकल कॉस्ट संक कॉस्ट होती है। तो हिस्ट्री में जो आपने किया, पास्ट में जो किया, वो डिसीजन मेकिंग के लिए रेलिवेंट है नहीं, वो भूल जाओ। जो आपने टाइम बर्बाद किया, जो भी हुआ वो भूल जाओ आप लोग। फ्यूचर में क्या कर सकते हो वही आपका रिजल्ट डिसाइड करेगा, बस वही Distressed Companies के साथ है, वही उसकी वैल्यू डिसाइड करता है।
तो सर डिस्ट्रेस कंपनी के वैल्यूएशन में सबसे main model cash flow based model ही लगने वाला है। डिस्ट्रेस कंपनी के वैल्यूएशन में चार मेथड मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिसमें से तीन method cash flow based model ही है। तीन method cash flow based model पे ही टिके हुए हैं। एक कौन सा मॉडल है सर? एक Relative Valuation Model है। सबसे पहले मैं Relative Valuation Model ही बोल देता हूँ, ये सेम एज अदर कंपनी है। सर सेम एज अदर कैसे? डिस्ट्रेस कंपनी तो इसकी जैसी और भी होंगी क्या? बिल्कुल, जैसे आप बोल रहे हो कि आपकी प्रिपरेशन नहीं हुई, आप डिस्ट्रेस में पढ़े हो, तो आपके जैसे पता नहीं कितने बच्चे हैं, आप अकेले नहीं हो, ऐसा मत सोचना। तो ऐसे ही अकेली एक डिस्ट्रेस कंपनी खुद नहीं होती, उसकी जैसी बहुत अवेलेबल होती है मार्केट में। तो सिमिलर का उठाओ, अप्लाई करो, वैल्यू आ गई, बात खत्म। Sir market price based model वो फालतू होते हैं। असेट बेस्ड मॉडल लगाओगे ही कहाँ सर? जिस कंपनी के पास असेट ही होती है तो पैसा पे ही कर देती ना, तो वो तो लग ही नहीं सकता, तो सर वो भी नहीं हो रहा। तो बस कैश फ्लो बेस्ड मॉडल ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है। इनकम या अर्निंग बेस्ड मॉडल उसी का पार्ट है, तो उसको एक तरीके से आप इधर ही कंसिडर कर लो। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कैश फ्लो बेस्ड मॉडल। तो कैश फ्लो बेस्ड मॉडल ही लगेगा, उसके ही तीन मेथड है। सबसे पहला मेथड देख लो, modified discounted cash flow method. इसमें क्या करना है आपको, कैश फ्लो बेस्ड मॉडल जो मैंने आपको जनरल कंपनीज के लिए बताया था, पहले माइंड में वो लाना, ठीक है, क्योंकि उससे आगे की बात कर रहे हैं अपन। अगर वो नहीं समझ आया तो सब बेकार, आप छोड़ दो, कोई मतलब नहीं है फिर पढ़ने का आगे, क्योंकि ये समझ में ही नहीं आएगा फिर अगर वो नहीं समझ आया तो। तो आप एफ सी एफ एफ या एफ सी एफ ई जो भी आपको निकालना है, value of firm, value of equity, वो मेथड चूज कर लो, उसके अकॉर्डिंग वैल्यू निकालो। अब आपको बस फर्क क्या करना है, मॉडिफाई कर लेना है। आपको कैश फ्लो फ्यूचर के पता करने हैं, पीवी करने हैं, चाहे F C F F, F C F E, same process है, सब कुछ सेम है, बस कैश फ्लो को मॉडिफाई करना है। कैश फ्लो को मॉडिफाई करना है, यानी same as cash flow based model for other companies except that expected future cash flows are calculated as follow. Expected future cash flow है ना, उनको कैलकुलेट किस तरीके से करोगे? Expected future cash flow of time T कैसे आएगा? Cash flow of time T multiply by one minus probability of distress of time T. ये क्या है सर, क्या किया, क्या लॉजिक है, एग्जांपल से समझ लो, बहुत आसानी से समझ आएगा। देखो देखो आपको दे रखा है कंपनी है, Distressed company, next five years ये कैश फ्लो जनरेट कर सकती है, बस पाँच साल का डेटा ले रहे हैं हम। एफ सी एफ एफ के बेस पे वैल्यूएशन करना चाहते हैं, हम एफ सी एफ एफ के बेस पे वैल्यूएशन करना चाह रहे हैं। देखो हम एफ सी एफ एफ के बेस पे वैल्यूएशन करना चाह रहे हैं, तो मैंने बोला बाकी सब चीज़ें तो सेम जो other cash flow based model में जनरल कंपनीज के लिए पढ़ा था वो आप कर लोगे। पाँच साल के एफ सी एफ एफ पता कर लो, जो मैंने पता करे thousand, fifteen hundred, nine hundred, seven hundred, twelve hundred. PV factor W A C C के अकॉर्डिंग आ जाएंगे, इनका पीवी करोगे Value of Firm आ जाएगी। नॉर्मल कंपनी होती है तो यही करते आप, लेकिन ये डिस्ट्रेस्ड कंपनी दे तो आप क्या करोगे, जो कैश फ्लोज है उनको मॉडिफाई कर लो, मॉडिफाई कैश फ्लो मेथड लगा रहे हो। मॉडिफाई करने का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना, आपको हर साल की ऐसे क्वेश्चन में हर साल की प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस गिवन होगी क्वेश्चन में। फर्स्ट ईयर की point two zero, second point one, point four, point one five, point one five, probability का टोटल हमेशा वन होगा, ये ध्यान रख लेना। प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू जीरो का मतलब क्या हुआ था, ट्वेंटी परसेंट, ठीक है सर। प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस का मतलब क्या हुआ, डिस्ट्रेस की प्रोबेबिलिटी का मतलब है कि ये कंपनी इतना डिस्ट्रेस में चली जाए कि ये बंदी हो जाए, बैंकरप्ट हो जाए, बस खत्म, कंपनी खत्म हो जाए।
तो कंपनी बंद हो जाए उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? भाई डिस्ट्रेस कंपनी है तो कभी भी बंद हो सकती है ना। मैं सोच तो रहा हूँ कि यार फ्यूचर में रेवेन्यू ले आएगी तो चल जाएगी, उस अकॉर्डिंग वैल्यू निकाल रहा हूँ, पर क्या गारंटी है फ्यूचर में चलेगी? डिस्ट्रेस कंपनी है, कभी भी बंद हो सकती है, कोई भी साल बंद हो सकती है। तो सर हर साल आप देखो प्रोबेबिलिटी कितनी है डिस्ट्रेस होने की। तो सर फर्स्ट ईयर में मैंने देखा ट्वेंटी परसेंट चांसेस हैं कंपनी के बंद होने के, पॉइंट टू जीरो यानी ट्वेंटी परसेंट चांस है कंपनी बंद हो जाए, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस ये बता रही है। तो सर कंपनी अगर बंद हो गई तो कोई कैश फ्लो आएगा क्या? कोई कैश फ्लो नहीं आएगा फिर आपके पास, कोई कैश फ्लो नहीं आएगा। कैश फ्लो कब आएगा? जब कंपनी चलेगी। तो ये जो मैंने कैश फ्लो निकाले है ना, नॉर्मल गोइंग कंसर्न वाले कैश फ्लो निकाले हैं, कंपनी चलती रहेगी तो क्या कैश फ्लो आएगा? तो फर्स्ट ईयर में थाउजेंड का कैश फ्लो आएगा, वो तो तब आएगा ना जब कंपनी चलेगी। कंपनी डिस्ट्रेस होकर बंदी हो गई तो नहीं आएगा। तो सर अगर ट्वेंटी परसेंट चांस कंपनी बंद होने के हैं तो यानी एट्टी परसेंट चांस है कंपनी चलते रहने के। तो sir one minus point two zero यानी पॉइंट एट जीरो यानी एट्टी परसेंट चांस है कंपनी चलने के। और थाउजेंड का कैश फ्लो कब आएगा? सर जब कंपनी चलेगी। तो प्रोबेबिलिटी वेटेड कैश फ्लो पता कर लो ना, थाउजेंड का cash flow multiply by probability point eight zero आ गया। ऐसे सेकंड ईयर में फिफ्टीन हंड्रेड का कैश फ्लो जनरली, लेकिन चांसेस है सेकंड ईयर में टेन परसेंट कंपनी बंद होने के, तो नाइन्टी परसेंट कंपनी चलने के, बस आ गया। बस ऐसे आप एक मॉडिफाइड कैश फ्लो निकाल लो, पीवी कर लो, Value of Firm Complete. इतना ईजी मेथड है, आपको मैं बोल रहा हूँ ना, कुछ भी डरने का नहीं है। लोग डरा रहे हैं इसमें, पर डरने का कुछ है ही नहीं, बिल्कुल बेसिक है। आपको जो मेन मेथड है वो आने चाहिए, बस एक्स्ट्रा जो चीज़ें करनी है वो मैं बता दूंगा। Next method, cash flow based valuation plus distress sale value method. ये मेथड क्या बोलता है, कैश फ्लो बेस्ड जो वैल्यूएशन है, जो नॉर्मल आप जनरल कंपनीज के लिए करो, वो एज इट इज अप्लाई कर लो। वो तो एज इट इज अप्लाई करके ये मान के कर लो कि जैसे नॉर्मल कंपनी हो, गोइंग कंसर्न वाली कंपनी हो, कोई डिस्ट्रेस नहीं हो तो क्या वैल्यू होती वो पता कर लो नॉर्मल तरीके से। यानी कैश फ्लो वगैरह कुछ मॉडिफाई मत करो, नॉर्मल कैश फ्लो लेके पीवी करके वैल्यू निकाल लो, प्लस डिस्ट्रेस सेल वैल्यू अलग से जोड़ दो। तो इस मेथड में आप पता है क्या करोगे, इस मेथड में आप value as per cash flow based model, F C F F या एफ सी एफ ई जो भी आप पता कर रहे हो, मान लो एफ सी एफ एफ की बात कर रहे हो तो Value of Firm आपने निकाली, value as per cash flow based model same as other company, कोई कैश फ्लो मॉडिफाई कुछ मत करना, एफ सी एफ एफ ले लेना, डब्ल्यू ए सी सी ले लेना, पीवी कर लेना, आगे Value of Firm. इसको मल्टीप्लाई करोगे one minus probability of distress से, इसमें प्लस करना distress sale value multiply by probability of distress, ये आ जाएगी आपकी value of distressed company. Sir ये कैसे आया, लॉजिक क्या है वो समझ जाना, लॉजिक समझ लो, एग्जाम्पल से समझोगे, एग्जाम्पल दे देता हूँ क्लास वाला। देखो आपने cash flow based model use करके जो वैल्यू निकाली वो सपोज थाउजेंड आ गई, फ्यूचर के कैश फ्लो एफसीएफएफ लिए, डब्ल्यू ए सी सी से पीवी किया, वैल्यू आ गई। ये तो नॉर्मल है, आपको अभी तक करते आए हो, वही चीज़ करनी है, कुछ अलग किया नहीं। इसको आपको मल्टीप्लाई करना है one minus probability of distress. अब ऐसे क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस केवल एक, एक ही प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस गिवन होगी इस वाले मेथड में। ये वाला जो मेथड था इसमें हर साल की गिवन थी, इस वाले मेथड में केवल एक प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस गिवन होगी, वो भी जीरो टाइम की।
ऐसा क्यों सर? क्योंकि वैल्यू आप पहले निकाल रहे हो, फ्यूचर के कैश फ्लो नॉर्मल ले लिए, उनको वैल्यू करके जीरो टाइम की वैल्यू निकाल ली, तो आज के दिन की वैल्यू पता चल गई थाउजेंड। तो सर आज फर्म की वैल्यू थाउजेंड होगी, इसका मतलब क्या है, ये वैल्यू वो वैल्यू है जब अगर फर्म नॉर्मल चलती रहे, गोइंग कंसर्न फर्म हो तो। लेकिन ये फर्म तो डिस्ट्रेस्ड है, कभी भी बंद हो सकती है। तो ये थाउजेंड रुपीज़ की वैल्यू कब मिलेगी? जब कंपनी चलती रहेगी। तो सर कंपनी बंद हो जाएगी, उसकी प्रोबेबिलिटी सपोज आपको फोर्टी परसेंट पॉइंट फोर जीरो दे रखी है डिस्ट्रेस प्रोबेबिलिटी, तो one minus probability of distress यानी पॉइंट सिक्स जीरो चांसेस है कंपनी चलती रहेगी, यानी सिक्स हंड्रेड वैल्यू। समझ में आया? प्रोबेबिलिटी वेटेड बस यहाँ कर दिया और कुछ भी नहीं है। इसके बाद सर ये वैल्यू तो मिलेगी जब कंपनी चलेगी, लेकिन कंपनी अगर बंद हो गई तो कंपनी जब बंद होगी तो हम हमारी जो भी थोड़ी बहुत असेट होगी वो बेचते हैं मार्केट में, तो हमें एक डिस्ट्रेस सेल वैल्यू मिल जाती है। डिस्ट्रेस सेल करने पे एक पैसा मिल जाता है, बहुत कम होता है, जो कि क्वेश्चन में गिवन होगा। सपोज बता दिया दो सौ रुपये डिस्ट्रेस सेल पे पैसा मिलेगा आज के दिन अगर बेचोगे तो, और डिस्ट्रेस सेल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, फोर्टी परसेंट। तो यानी अगर डिस्ट्रेस सेल हुई तो आपको टू हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे, तो डिस्ट्रेस सेल होगी तो मिलेंगे ना, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, फोर्टी परसेंट, यानी प्रोबेबिलिटी वेटेड एट्टी रुपीज़। ये total value of distress company आ गई, खत्म। हमने बस ये देखा जीरो टाइम पे अगर कंपनी चलेगी तो वैल्यू क्या रहेगी, थाउजेंड, लेकिन चलने के चांसेस पॉइंट सिक्सटी। और अगर जीरो टाइम पे कंपनी बंद हो गई तो बिल बंद होने पे वैल्यू मिलेगी टू हंड्रेड और बंद होने के चांसेस पॉइंट फोर्टी। तो ये आ गई वैल्यू। ये किया इस मेथड में और कुछ भी नहीं है। तो इस मेथड में पता है एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा, फ्यूचर के कैश फ्लो दे दिए, नॉर्मल डब्ल्यू ए सी थी आप पीवी कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आज की प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस दे देगा, आज की डिस्ट्रेस सेल वैल्यू दे देगा। बताओ आप कर सकते हो क्या सॉल्व? अगर अब भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए और सॉल्व ना कर पाओ, बोलो टफ पेपर आ गया, हमको तो एकदम ऐसा आउट ऑफ बॉक्स क्वेश्चन पूछ लिया जो आज तक पूछा ही नहीं था, फिर वो क्या ही बोलूँ मैं, मतलब बार बार बोलूँगा आपको बुरा लग जाएगा। ठीक है, आजकल क्या सहन शक्ति बची नहीं है हमारे अंदर कि हम कुछ सुन सकें, तो वो वाली चीज़ है। तो आप लॉजिकली पढ़ो, सब चीज़ें एकदम ईजी लगेंगी, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। तो ये मेथड आपका कंप्लीट हो चुका है। इसमें नेक्स्ट और लास्ट मेथड पढ़ना है इसका, adjusted present value APV method. ये मेथड थोड़ा अच्छा होता है, ध्यान से सुनना। एपीवी मेथड जो है ना बहुत चीज़ों में काम में आता है वैल्यू निकालने के लिए, जो इस सब्जेक्ट के अंदर एएफएम में अपन बाकी चैप्टर्स में भी देखेंगे। पहले इस चैप्टर में अपन बात कर लेते हैं, जितना यहाँ रोल है उतना एक बार एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी में और डिटेल में आता है ये, यहाँ ज़्यादा डिटेल में नहीं है। एपीवी मेथड में आप क्या करते हो, सबसे पहले कंपनी की वैल्यू पता करते हो विदाउट डेट। अगर इस कंपनी में कभी डेट होती ही नहीं तो इस कंपनी की वैल्यू क्या होती? सर कंपनी में डेट होती नहीं तो यानी क्या कैश फ्लो होते हैं सर, एफसीएफएफ। डेट नहीं होती तो ईबीआईटी होता, इंटरेस्ट होता ही नहीं, यानी एफसीएफएफ, यानी फ्यूचर के एफसीएफएफ ले लो। पीवी करो सर, एफसीएफएफ को पीवी किससे करते हैं, डब्ल्यूएसीसी। पर यहाँ ये गलती मत करना, यहाँ कंपनी में डेट होगी आपके पास, लेकिन बस आप अज्यूम कर रहे हो डेट नहीं होती तो, तो आप जब अज्यूम कर रहे हो डेट नहीं होती तो इस केस में आप केई से पीवी करना, केई से पीवी करना, क्योंकि हम अज्यूम कर रहे हैं कंपनी में डेट नहीं है। आपको क्वेश्चन में केओ मिल जाएगी डब्ल्यूएसीसी क्योंकि क्वेश्चन में डेट होगी, पर केओ से पीवी मत कर देना, क्योंकि हम सिर्फ अज्यूम कर रहे हैं डेट नहीं होती तो, डेट नहीं होती तो केई, कॉस्ट ऑफ इक्विटी होती, बस यही कंपनी की कॉस्ट होती, तो एफ सी एफ एफ लेना और उसको के ई से पीवी करना, ये काम होता है सबसे पहला काम इस मेथड में। और इसके बाद इसमें हम डेट का इफेक्ट प्लस या माइनस करते हैं। सोचो इस, इस मेथड में प्रोसेस क्या होता है सोचने का, वो समझो। हमारी कंपनी डिस्ट्रेस में क्यों जा रही है? क्योंकि कंपनी ने डेट से पैसा उठाया था। अगर डेट से पैसा नहीं उठाता ना तो इतना मेरी भयंकर पीड़ा में, इतने भयंकर दुख में नहीं होता, क्योंकि डेट से पैसा उठाया तो डेट वाले ऐसे लोग होते हैं जिनको पैसा देना जरूरी होता है, वो घर पे आके गालियाँ दे के जाते हैं, मार के जाते हैं पैसा लेने के लिए, तो इसलिए मैं डिप्रेशन में आ गया। अगर केवल इक्विटी से पैसा उठाया होता तो उनकी तो बात सिंपल थी, उनको मालूम है कि अगर पैसा दिया तो वो रिस्क पर है, कंपनी चलेगी तो पैसा मिलेगा वरना नहीं मिलेगा। लेकिन डेट वालों को पैसा चाहिए होता है अपना। तो हम ये देख रहे हैं कि अगर मैंने कभी डेट से पैसा उठाया नहीं होता तो मेरे को कितना सुकून होता मेरी ज़िंदगी में, पहले वो वैल्यू मैंने निकाली। पर असलियत क्या है, मेरे पास तो डेट है तभी तो मैं डिस्ट्रेस कंपनी हूँ, तो डेट की वजह से मेरी वैल्यू पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, प्लस या माइनस। डेट की वजह से इफेक्ट प्लस या माइनस। तो डेट की वजह से दो चीज़ें होती हैं, एक फ़ायदा भी होता है एक नुकसान। फ़ायदा क्या, तो डेट की वजह से हर साल इंटरेस्ट जाएगा तो उस पर टैक्स सेविंग होगी, भाई इंटरेस्ट का खर्चा इनकम टैक्स में अलाउ होगा तो टैक्स बचेगा, जिसे हम टैक्स शील्ड बोलते हैं, टेक्निकली टैक्स शील्ड बोलते हैं, समझा दिया टैक्स शील्ड का मतलब। तो हर साल टैक्स सेविंग होगी इंटरेस्ट के ऊपर। तो सर हर साल फ्यूचर में इंटरेस्ट के ऊपर टैक्स सेविंग होगी, हमें तो जीरो टाइम की वैल्यू चाहिए, तो फ्यूचर में जो टैक्स सेविंग होगी उसका पीवी कर लो। पीवी हम किस तरीके से करते हैं टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट को, प्री टैक्स डेट की रेट से, जो कि एपीवी मेथड आगे भी अलग चैप्टर में आएगा तब डिटेल में डिस्कशन हो जाएगा, ठीक है। प्री टैक्स, क्योंकि टैक्स सेविंग इंटरेस्ट पे हो रही है तो डेट रेट प्री वाले लोगे और उससे पीवी करोगे। सिंपल सी बात है, जैसा कैश फ्लो वैसी डिस्काउंटिंग रेट। तो ये तो डेट की वजह से फायदा है तो ये तो प्लस होगा, लेकिन सर डेट की वजह से नुकसान भी तो है। डेट की वजह से तो मैं डिस्ट्रेस्ड कंपनी बना तो नुकसान है वो माइनस करो। नुकसान क्या है, एक्सपेक्टेड बैंक्रप्सी कॉस्ट। भाई ये डेट वालों की वजह से मैं डिस्ट्रेस्ड कंपनी बना और इसकी वजह से मेरी कंपनी कभी भी बैंकरप्ट हो सकती है, कभी भी दिवालिया हो सकती है। तो वो दिवालिया होने की वजह से क्या कॉस्ट हो रही है कंपनी की, क्या कॉस्ट आ रही है, क्या नुकसान हो रहा है कंपनी का, वो लेस कर दो। तो वो एक्सपेक्टेड बैंक्रप्टी बैंक बैंक्रप्सी जो कॉस्ट है वो आप निकालोगे कैसे, वो आती है value of company without debt minus distress sale value multiply by probability of distress. अरे भाई कंपनी की वैल्यू विदाउट डेट क्या होती है, अगर कंपनी में डेट ना होती, जो अभी हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो कंपनी की वैल्यू क्या होती, माइनस डेट की वजह से कंपनी क्या है डिस्ट्रेस है तो कभी भी बिक सकती है डिस्ट्रेस सेल में, तो ये वैल्यू मिलेगी। डेट की वजह से ये वैल्यू होती और कंपनी डिस्ट्रेस है तो ये वैल्यू मिलेगी डिस्ट्रेस सेल, तो यही तो डेट की वजह से नुकसान होगा। ये जो डेट की वजह से नुकसान होगा ये कब होगा, अगर कंपनी डिस्ट्रेस हो जाए, कंपनी बंद हो जाए, तो multiply by probability of distress. तो एक्सपेक्टेड बैंक्रप्सी कॉस्ट, मैं इसको एग्जांपल से आपको बताता हूँ और अच्छे से इस पर क्लैरिटी मिल जाएगी, बहुत आसान है, देखिएगा। सबसे आप पहले आप value of company without debt निकालो, क्वेश्चन में आपको एफ सी एफ एफ वगैरह की इन्फॉर्मेशन देगा, के ई से पीवी करना, बस ये ध्यान रखना, क्योंकि हम ये माने डेट है ही नहीं तो क्या होता, तो डेट नहीं होती तो के ई आपकी कॉस्ट ऑफ कैपिटल होती है, उससे पीवी कर लिया, थाउजेंड आ गई।
ये सुकून तो जब मिलता है जब डेट नहीं होती, पर एक्चुअल में डेट है तो डेट का इफेक्ट हम एडजस्ट करेंगे। अब डेट का इफेक्ट यानी फ्यूचर में डेट के ऊपर इंटरेस्ट आएगा तो टैक्स सेविंग मिलेगी, तो उसका पीवी कर लो सर, क्योंकि वो बेनिफिट है, बेनिफिट है तो ऐड करो सर। फ्यूचर में जो इंटरेस्ट जाएगा उसकी टैक्स सेविंग का पीवी किया, वो अमाउंट आया सपोज रुपीज थ्री हंड्रेड, कोई दिक्कत नहीं है, ले लिया प्लस। लेकिन डेट की वजह से नुकसान है, हमारी कंपनी कभी भी दिवालिया हो सकती है, नुकसान कितना सर? अगर डेट नहीं होती तो कंपनी की वैल्यू थाउजेंड होती, ठीक है, लेकिन डेट की वजह से कंपनी डिस्ट्रेस सेल में बिक सकती है और बिकेगी तो कितना पैसा मिलेगा डिस्ट्रेस सेल में? टू हंड्रेड, यानी एट हंड्रेड रुपीज़ का नुकसान हो रहा है इन डेट वालों की वजह से। डेट नहीं होती तो एट हंड्रेड का नुकसान नहीं होता, तो डेट की वजह से एट हंड्रेड का नुकसान होगा। लेकिन ये नुकसान जब होगा जब कंपनी एक्चुअल में बिक जाएगी, डिस्ट्रेस हो जाएगी, तो डिस्ट्रेस होने की प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू जीरो है, तो यानी आपका नुकसान होने के चांसेस ट्वेंटी परसेंट, यानी नुकसान कितना हुआ eight hundred into point two zero यानी वन सिक्सटी, तो ये नुकसान है तो ये लेस करो तो ये नेट पॉजिटिव आया वन फोर्टी। नेट नेगेटिव भी आ सकता है, ज़्यादातर नेट नेगेटिव होगा, मान लो पॉइंट फोर्टी प्रोबेबिलिटी होती तो ये आता आपका थ्री ट्वेंटी, तो ये नेगेटिव माइनस का ट्वेंटी आता, वो आप एडजस्ट कर देते, वैल्यू ऑफ Distressed Companies आ जाती। सिंपल सी बात है, पूरा समझा दिया मैंने आपको। एग्जाम में अब क्वेश्चन कैसे आएगा, नॉर्मल कैश फ्लो दे दिए, केई वगैरह दे दी, value of company without debt में तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इफेक्ट ऑफ डेट के लिए आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो क्वेश्चन में आपको इंटरेस्ट का अमाउंट दे देगा डेट पे और टैक्स रेट दे देगा, तो टैक्स सेविंग पता कर सकते हो हर साल के इंटरेस्ट इंटू टैक्स। अब ये टैक्स सेविंग फ्यूचर की है, जीरो टाइम की पता करना है, प्री टैक्स डेट रेट से आप पीवी कर लेना, तो ये आ जाएगा ये वाला अमाउंट। अब एक्सपेक्टेड बैंक्रप्सी कॉस्ट चाहिए तो value of company without debt निकाल चुके हो, डिस्ट्रेस सेल वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगी, प्रोबेबिलिटी ऑफ डिस्ट्रेस आज की क्वेश्चन में गिवन होगी, तो ये तो आराम से आ जाएगी, बस आ गई। मतलब बहुत आसान मेथड है, बस आपका तरीका सही होना चाहिए, आप गलती मत करना, जो मैंने बताया लॉजिकली बस वो फॉलो करना, अपना एक्स्ट्रा दिमाग बिल्कुल मत चलाना, और कोई इधर उधर जो वीडियो दे के आपको कुछ ज़्यादा ज्ञान बांटे हैं, कोई डराएं तो उनसे दूर रहना, तो आपको कोई दिक्कत नहीं। यानी इसी के साथ Distressed Companies का वैल्यूएशन अपन ने कंप्लीट कर लिया है। लास्ट आ जाइए वैल्यूएशन ऑफ Startups. स्टार्टअप का वैल्यूएशन कैसे करेंगे? देखिए स्टार्टअप होते क्या है, स्टार्टअप ऐसी कंपनी होती है जो अभी इनिशियल स्टेज में है बिजनेस के, उन्होंने बिजनेस अभी इनिशियली चालू ही करा है, ज़्यादा कुछ बिजनेस में ग्रोथ हुई नहीं है अभी, पर ग्रोथ का पोटेंशियल है। और स्टार्टअप स्टेब्लिश करे जाते हैं यूनिक प्रोडक्ट और सर्विस देने के लिए अपने क्लाइंट को। आप अपने कस्टमर्स की यूनिक प्रोडक्ट और सर्विस देना चाहते हो, उनकी कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप नए प्रोडक्ट, यूनिक टाइप के प्रोडक्ट और सर्विस लाते हो और बिजनेस इनिशियल स्टेज में है, तो ऐसे बिजनेस को, ऐसी कंपनी को आप स्टार्टअप कंपनी बोलते हो। तो Startups का वैल्यूएशन कैसे करोगे, इसके बहुत सारे मेथड्स हैं, बिल्कुल डिफरेंट मेथड्स होते हैं। आज के टाइम पे पता क्या हो गया है, स्टार्टअप के नाम पे मजाक हो चुका है, बहुत सारे मार्केट में आ जाते हैं सो कॉल्ड फाउंडर्स, आता जाता उनको कुछ नहीं है, फालतू ज्ञान की बातें करा दो उनकी अगर आप बात सुन लोगे दस मिनट समझ में आ जाएगा ये आदमी कितना पागल बना रहा है। और आजकल चाय वाले ज़्यादा स्टार्टअप खोल के बैठे हैं, B tech, M B A, B B A चाय वाला, फलाना चाय वाला, गोलगप्पे वाले, पानी पूरी वाले चाय स्टार्टअप हो गए हैं। मतलब सोचो दुनिया कहाँ जा रही है, कितने मतलब, और पागल लोग वो हैं जो उनको फेमस कर रहे हैं, उनके पास जाके हाँ भाई ये हमारा स्टार्टअप वाला बंदा है, तो उनसे बड़ा बेवकूफ़ वो है। सबसे बड़ा बेवकूफ़ आदमी वो है जो उनको देख रहा है, उनको देख के आगे बढ़ने की सोच रहा है, तो कितना पागल बना रहे हैं। तो स्टार्टअप का काम होता है यूनिक प्रोडक्ट और सर्विस देना। आज के ज़माने में हो चुका है यूनिक नाम रखने वाला स्टार्टअप है, ठीक है। तो बेवकूफ़ी है वो एक अलग बात है। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है स्टार्टअप का, मान लीजिए मेरे माइंड में एक दिन आया बिजनेस करना है, स्टार्टअप करना है, तो मैंने देखा यार लोगों की एक प्रॉब्लम है मेजर, जिसको सॉल्व कर दिया तो मैं बहुत तगड़ा बिजनेस बना लूँगा। मैं ऐसी मशीन बनाना चाहता हूँ जो मशीन में बस लोग ऑर्डर दे कि भाई मुझे अभी पाव भाजी खानी है तो मशीन में ऑर्डर दिया, मशीन बना दे। मैंने बोला डोसा बना दे तो डोसा बना दिया। मैंने बोला भाई ये पर्टिकुलर आइटम बना दे, वो मशीन तुरंत वो बना के दे दे। ऐसी मेरे को मशीन बनानी है और मेरे पास मेरे दिमाग में उसके लिए पूरी कैलकुलेशन है कि कैसे बनेगी ऐसी मशीन। और उस मशीन में एक बार मटेरियल डालना है लोगों को और वो मशीन जो ऑर्डर दोगे वो बना के दे देगी, कोई मेहनत नहीं करनी। अगर ये मशीन मैंने बना दी तो मार्केट में मैं इसमें बिजनेस कर सकता हूँ, मेरे दिमाग में आइडिया है, मेरे को ये स्टार्टअप करना है। अब स्टार्टअप वैल्यूएशन के मेथड्स आप देखिए किस तरीके से काम करेंगे। स्टार्टअप में मार्केट प्राइस मेथड वो तो बिल्कुल फालतू है। इसके बाद asset based model, sir startup में असेट बेस्ड मॉडल नहीं लगा सकते, इनिशियल फेज पे होते हैं वो वैसे भी। इसके बाद cash flow based model, cash flow based model ही लगेंगे मेजरली, लेकिन इसके अलावा भी स्टार्टअप में कुछ एक्स्ट्रा मॉडल्स होंगे, Relative Valuation Model भी होंगे और कुछ एक्स्ट्रा मॉडल भी होंगे। तो पहले अपन एक्स्ट्रा मॉडल में पहले मॉडल की बात करते हैं, कॉस्ट टू डुप्लीकेट अप्रोच। ये मेथड क्या बोलता है, स्टार्टअप को सेटअप या कॉस्ट जो आपकी लगेगी स्टार्टअप को सेटअप करने में इनिशियली, वो सारी कॉस्ट बता दो। स्टार्टअप में जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट करना है आपको उसमें क्या एक्सपेंसेस लगेंगे, स्टार्टअप में आपको इनिशियली कोई फिजिकल असेट परचेस करनी पड़ेगी तो उसमें क्या खर्चे लगेंगे, वो सारी कॉस्ट को स्टार्टअप की वैल्यू मान लो। ये मेथड है ना एकदम इनिशियल फंडिंग के टाइम लगाया जाता है। देखो स्टार्टअप जो लोग करते हैं ना वो ऐसे लोग होते हैं जिनके पास आइडिया तो है पर पैसा नहीं है, तो वो इनिशियली स्टार्टअप में इनिशियली फंडिंग लेना चालू कर देते हैं, जिसके लिए हम एक चैप्टर पढ़ेंगे स्टार्टअप फाइनेंस, पूरा डिटेल में पढ़ेंगे स्टार्टअप पैसा कैसे उठाता है। तो यहाँ पे समझिए मेरी कंपनी में मेरे पास आइडिया था कि इस तरह का प्रोडक्ट बनाना है, पर मुझे पैसे की ज़रूरत थी फंडिंग की, तो मैं लोगों के पास गया स्टार्टअप में फंडिंग करवाने के लिए। तो उन्होंने बोला यार देख फंडिंग करनी अभी इनिशियल है तो कैसे करें। तो मैंने बोला देखो मेरे को स्टार्टअप को सेटअप करने में यार टोटल मिला के इस बिजनेस को सेटअप करने में एक करोड़ का खर्चा चाहिए होगा, स्टार्टअप भी सेटअप हो जाएगा, उसमें प्रोडक्ट भी डेवलप कर लूँगा मैं, और फिजिकल असेट कोई मुझे रिक्वायर्ड होगी अपने स्टार्टअप में वो भी परचेस कर लूँगा। तो उसने बोला ठीक है एक करोड़ वैल्यूएशन रख देते हैं जितनी तेरी कॉस्ट आएगी स्टार्टअप को एक बार सेटअप करने में। तो ये था कॉस्ट टू डुप्लीकेट अप्रोच, ये जनरली इनिशियल फंडिंग के टाइम पे काम में आता है। बाकी कुछ नहीं, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा, बोलेगा following are cost required for setup of a startup, initial cost required, product development cost required, purchase of physical assets cost required, तीनों का टोटल कर दो बस आपके आगे फाइनल टोटल कॉस्ट, ये वैल्यूएशन ऑफ स्टार्टअप है। अब देखो क्या ही क्वेश्चन बनेगा इसमें। Next Berkus approach. Berkus approach sir नाम कैसा है ये, देखो स्टार्टअप में जो वैल्यूएशन, स्टार्टअप में जो पैसा लगाने वाले लोग होते हैं वो फर्म्स होती हैं जो जिनका बिजनेस होता है, वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं, तो उनके फर्म के नाम पे ही उन्होंने रख दिया बर्कस अप्रोच, जिन्होंने ये मेथड डेवलप किया था।
तो वैल्यू ऑफ स्टार्टअप इस मेथड में कैसे निकाली जाती है, इन्होंने बोला इनके अकॉर्डिंग, इस मेथड के अकॉर्डिंग एक स्टार्टअप के फाइव की फैक्टर्स होते हैं। अगर एक स्टार्टअप फाइव की फैक्टर्स में सक्सेस पा जाता है तो वो स्टार्टअप आराम से ग्रो कर जाएगा, वो स्टार्टअप भयंकर ग्रोथ कर जाएगा। अगर एक स्टार्टअप फाइव की सक्सेस फैक्टर्स अचीव कर लेता है तो फाइव की फैक्टर्स में वो सक्सेस अचीव कर लेता है। तो, तो इस मेथड के अकॉर्डिंग वो फाइव की फैक्टर्स क्या है, basic value, technology, execution, strategic relationship और प्रोडक्शन एंड सेल्स। तो इस मेथड के अकॉर्डिंग आप पांचों फैक्टर्स के अकॉर्डिंग स्टार्टअप की वैल्यू अपने अकॉर्डिंग एस्टिमेट करो और टोटल कर लो, वही एस्टिमेटेड वैल्यू। एग्जाम में तो एकदम ईजी फालतू मेथड है, प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत खतरनाक है। देखना अब इस मेथड में क्या हो रहा है। फाइव की फैक्टर्स ये हैं स्टार्टअप के। तो आप देखो एक स्टार्टअप का मुझे वैल्यूएशन करना है तो मैं देखूंगा इस स्टार्टअप की बेसिक वैल्यू कितनी है। सपोज वही वाला मशीन ऑटोमेटिक खाना बना दे, मैंने देखा यार पचास लाख रुपए का तो एक बेसिक वैल्यूएशन मान के ही चलते हैं इसका। इसके बाद अब आप टेक्नोलॉजी के नाम पे एक एस्टिमेटेड वैल्यू बताओ, यार इसकी टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी मतलब उसके पास जो टेक्नोलॉजी है उस मशीन को डेवलप करने की वो है क्या, तो टेक्नोलॉजी तो है, इसके बाद दो करोड़ रुपए का उसका वैल्यूएशन मान के चलो। इसके बाद एग्जीक्यूशन कितना है इस स्टार्टअप का, एग्जीक्यूशन लेवल, सर टेक्नोलॉजी वगैरह सब है पर उसके फाउंडर्स वगैरह एग्जीक्यूशन करना आता ही नहीं है, बिजनेस बिजनेस ज़्यादा चला ही नहीं पाएंगे, तो सर उसके अकॉर्डिंग मुझे लगा बीस लाख रुपए वैल्यू बनती है। इसके बाद स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप कैसी है इस स्टार्टअप वाले लोगों की मार्केट में, यानी डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ जिनको आगे वो प्रोडक्ट वगैरह सप्लाई करवाएंगे, या सप्लायर जिनसे रॉ मटेरियल चाहिए, क्योंकि अगर उनके साथ रिलेशनशिप खराब है तो बिजनेस ज़्यादा ढंग से नहीं चल सकता। तो मैंने सोचा वो ठीक ठाक है, एक करोड़ रुपए का उसका अकॉर्डिंग मैंने वैल्यू बताई। इसके बाद प्रोडक्शन एंड सेल्स, स्टार्टअप जो है वो यूनिट्स कितनी प्रोड्यूस कर रहा है और कितनी सेल कर रहा है यूनिट्स, क्योंकि ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा होगा तो ज़्यादा सेल हो रही होंगी तभी कर रहा होगा। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने देखा अभी तो कुछ ज़्यादा नहीं है इनिशियल फेज पे, तो तीस लाख रुपये उसके अकॉर्डिंग वैल्यू। तो बस ये टोटल कर दो, ये फोर करोड़ रुपीज़ ही स्टार्टअप की वैल्यू है। मतलब पांच की फैक्टर्स की आप एस्टिमेटेड वैल्यू करो, उसका टोटल आपका स्टार्टअप वैल्यूएशन। एग्जाम में बोल देगा following are the values of five key factors, इनका नाम दे देगा, वैल्यू दे देगा, टोटल कर देना, valuation of startup complete. Next method देखिए, कंपेरेबल ट्रांजैक्शंस मेथड, यानी इसके नाम से समझ आ गया होगा स्टार्टअप की वैल्यू बेस्ड ऑन होगी वैल्यूएशन ऑफ सिमिलर स्टार्टअप। कोई सिमिलर स्टार्टअप आपके बिजनेस में जो है उसका सिमिलर स्टार्टअप ढूंढो और उसकी जो वैल्यू थी उसका कोई वैल्यूएशन हो रखा ऑलरेडी, उसको बेस बना के आप अपनी वैल्यू पता कर लो। कंपेरेबल ट्रांजैक्शन मेथड यानी रिलेटिव वैल्यूएशन मॉडल है ये, रिलेटिव वैल्यूएशन मॉडल। इसका एग्जांपल मैंने लिखा है, ए लिमिटेड एक स्टार्टअप है जिसके टेन लाख यूजर्स हैं। ये कौन सा स्टार्टअप है, सपोज लॉजिस्टिक्स बिजनेस का। मार्केट में बड़ी बड़ी जो कंपनीज है ना, उनको जब प्रोडक्ट कुरियर कराने होते थे अपने कस्टमर्स को, तो कुछ पिन कोड ऐसे थे जिन पे डीटीडीसी जाता था, कुछ पिन कोड पे डिलीवरी वाला जाता था, कुछ पे एक्सप्रेस भी थी, यानी कोई एक फिक्स कुरियर वाला नहीं था, तो कंपनी वालों को दिक्कत आती थी। तो मैंने सोचा था इस प्रॉब्लम का मैं रिजोल्यूशन दूंगा, तो मैंने एक कंपनी बनाई लॉजिस्टिक बिजनेस की। मैंने सभी लोगों को बोला कि आप मुझे प्रोडक्ट दीजिए, कोई भी पिन कोड पे भेजना हो मैं भेजूंगा, मैं इंटीग्रेट करूँगा बाकी सारे जो डिलीवरी पार्टनर्स हैं, डीटीडीसी, डिलीवरी, एक्सप्रेस भी, उन सबको जहाँ जहाँ जिस जिस पिन कोड पे जाना होगा वो सारी हेडेक मेरी होगी, आप तो मुझे दो।
तो मैंने वो बिजनेस चालू किया लॉजिस्टिक्स का ए लिमिटेड, और मेरे टेन लाख यूजर्स यानी क्लाइंट भी हो चुके हैं। बी लिमिटेड मेरा सिमिलर बिजनेस स्टार्टअप है, जिसका एग्जांपल मैं ले लेता हूँ शिप रॉकेट वाले। शिप रॉकेट यही तो बिजनेस करता है। तो बी लिमिटेड के टू टू करोड़ यूजर्स है मार्केट में, और बी लिमिटेड का भी एक वैल्यूएशन हुआ है ट्वेंटी सिक्स करोड़ रुपीज़ में, बी लिमिटेड का वैल्यूएशन हुआ है। तो सर बी लिमिटेड का पर यूजर पर क्लाइंट क्या वैल्यूएशन हुआ है, छब्बीस करोड़ रुपए मिले हैं, जबकि उनके दो करोड़ क्लाइंट थे, यानी रुपीज़ थर्टीन पर यूजर का वैल्यूएशन। और मेरे तो टेन लाख यूजर ही है, तो मेरा वैल्यूएशन कितना हुआ, ten lakh into rupees thirteen per user, यानी वन पॉइंट थ्री करोड़ कंप्लीट। यही मेथड है, बस ये इसका जो क्वेश्चन बन सकता है आपके सामने लिख दिया। Next score card valuation method. Score card valuation method क्या है समझिए फटाफट से। ये भी रिलेटिव वैल्यूएशन मेथड है, इसमें भी आप सिमिलर कंपनी का डेटा उठाते हो। आप इसमें कैसे कैलकुलेशन करते हो वो देखिए। स्कोर कार्ड वैल्यूएशन मेथड में आप स्कोर कार्ड बनाते हो, आप स्टार्टअप का स्कोर कार्ड बनाते हो, यानी मार्कशीट। जैसे आपकी मार्कशीट होती है एग्जाम की, एफ आर में इतने मार्क्स आए, ए एफ एम इतने, ऑडिट इतने, डी टी इतने, I D T इतने, ऐसे ही आप अपने स्टार्टअप की मार्कशीट स्कोर कार्ड बनाइए। स्टार्टअप को आप मार्क्स दीजिए अलग अलग फील्ड में। सर कैसे कैसे मार्क्स देंगे किस फील्ड में, तो स्टार्टअप की क्वालिटीज़ के बेसिस पे आप मार्कशीट बनाइए, स्कोर कार्ड। तो फर्स्ट स्टेप में आप स्टार्टअप का स्कोर कार्ड बनाइए, स्कोर कार्ड मल्टीप्लायर परसेंटेज के लिए। तो क्वालिटीज़ ऑफ स्टार्टअप, तो सर इसके लिए सेवन क्वालिटीज़ के बेसिस पे आप मार्क्स दोगे। पहले स्ट्रेंथ ऑफ टीम, यानी जो स्टार्टअप जिसकी आप बात कर रहे हो, जो मान लीजिए अभी इस मशीन वाले की बात कर रहा था, ऑटोमेटिक फूड प्रोडक्ट बना दे, तो इसके जो फाउंडर हैं इनके बीच में आपस में स्ट्रेंथ ही नहीं है, आपस में ही नहीं बनती, लड़ाई झगड़े करते रहते हैं, तो क्या टिकेगा। साइज ऑफ अपॉर्चुनिटीज, स्टार्टअप की अपॉर्चुनिटी, हाँ अपॉर्चुनिटी में कितनी साइज है, मतलब मार्केट में अपॉर्चुनिटी दिख रही है नहीं दिख रही। प्रोडक्ट और सर्विस, जो प्रोडक्ट और सर्विस है वो किस तरीके का है। कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट, यानी कॉम्पिटिटर्स कैसे है, ज़्यादा कॉम्पिटिशन है कम कॉम्पिटिशन है। मार्केटिंग ये स्टार्टअप कर पा रहा है नहीं कर पा रहा ज़्यादा। इसके बाद एडिशनल इन्वेस्टमेंट नीड, इस स्टार्टअप को बाद में फ्यूचर में और इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी क्या, और अदर क्वालिटीज़ फिर एक अलग से डाल दी। तो ये क्वालिटीज़ फिक्स रहेंगे इसके अंदर हमेशा। अब आपको इसकी इन क्वालिटीज़ के बेसिस पे स्टार्टअप को मार्क्स देने तो वो कैसे देते हो, आप असाइन करते हो quality percentage for comparison with similar startup. आपको सिमिलर स्टार्टअप ढूंढना पड़ेगा, मैंने बोला ना रिलेटिव वैल्यूएशन मॉडल है, सिमिलर स्टार्टअप होगा ही तो मेथड लगेगा, अदरवाइज नहीं लग पाएगा। तो सिमिलर स्टार्टअप ढूंढो और सिमिलर स्टार्टअप के अकॉर्डिंग आप अपना कंपैरिजन करो कि इस क्वालिटी में मैं कहाँ स्टैंड कर रहा हूँ मेरे सिमिलर स्टार्टअप के अकॉर्डिंग। सबसे पहले देखो स्ट्रेंथ ऑफ टीम में मैंने देखा मेरा जो सिमिलर स्टार्टअप है ना, एग्जाम्पल ही बना दिया मैंने इसका, देखना मेरा जो सिमिलर स्टार्टअप है उसके अकॉर्डिंग मेरी स्टार्टअप में टीम में स्ट्रेंथ 110% है, उसका जितना है उसके में अगर 100% है टीम में स्ट्रेंथ, मेरी टीम में स्ट्रेंथ 110% की उसके टाइम। साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी, उसके पास मैं मानता हूँ पुराना स्टार्टअप है तो उसके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, मेरे पास कम अपॉर्चुनिटी है, तो सर उसके पास जितनी अपॉर्चुनिटी है उसका 70% ही मेरे पास है। प्रोडक्ट और सर्विस, सर उसका मेरा जो प्रोडक्ट है ना उससे तो अच्छा है, तो सर उसका प्रोडक्ट का 120% है मेरा product. Competitive environment, sir healthy competition है, जितना मैं फेस कर रहा हूँ कॉम्पिटिशन उतना ही वो फेस कर रहा है, यानी 100% है दोनों का। मार्केटिंग, सर उसको ज़्यादा मार्केटिंग आती है मुझे नहीं आती है, यानी उसका 50% मैं मार्केटिंग करता हूँ, ऐसा दे रखा है।
Additional investment need, sir मुझे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की जरूरत पड़ेगी क्योंकि मैं नया हूँ, तो मुझे उसके 105% टाइम्स एडिशनल इन्वेस्टमेंट चाहिएगा। अदर्स, बाकी अदर क्वालिटी में हम दोनों सिमिलर हैं 100% ही। बस आपको सिमिलर स्टार्टअप के अकॉर्डिंग आपका कंपैरिजन परसेंट डालना है हर क्वालिटी में, और हर क्वालिटी का फिर वेट देना है। वेट कैसे होता है सर? वेट फिक्स है। स्ट्रेंथ ऑफ टीम का वेट है 0.30, साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी का वेट है 0.25, प्रोडक्ट और सर्विस का 0.15, कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट 0.10, marketing 0.10, additional investment 0.05, others 0.05। ये वेट आपको याद रखने पड़ेंगे और ये क्वालिटीज आपको याद रखनी पड़ेंगी इनके वेट। इनका मतलब क्या है सर, एक स्टार्टअप में सबसे ज़्यादा जरूरी क्वालिटी कौन सी है सर? स्ट्रेंथ ऑफ टीम 0.30 30%। तो ये वेट फिक्स है, प्रैक्टिकल लाइफ में भी यही वेट लिए जाते हैं, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है एक आध परसेंट, लेकिन एग्जाम में आप यही काम में लोगे। जब तक कि क्वेश्चन में कुछ स्पेसिफिक खुद से वेट ना दे दे तो फिर वो काम में ले लेना। अब आपको क्या करना है, आपने ये परसेंटेज निकाला, इसको मल्टीप्लाई बाय वेट कर दो तो आपको मिल जाएगा आपके स्टार्टअप में स्ट्रेंथ ऑफ टीम कितना है, आपके स्टार्टअप में साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी कितना है, यानी इसका टोटल कर दिया तो मल्टीप्लायर परसेंट मिल गया, यह है 93.75%। इसका मतलब पता है क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो सिमिलर स्टार्टअप है उसके कंपैरिजन में मेरा जो स्टार्टअप है 93.75% टाइम्स है। यानी आप अपनी स्टार्टअप की वैल्यू कैसे निकालोगे? सिमिलर स्टार्टअप की वैल्यू मल्टीप्लाई बाय जो मल्टीप्लायर परसेंट निकाला, यानी उसकी अगर वैल्यू 1 लाख है और मैं उसका 93.75% टाइम्स हूँ तो मेरी वैल्यू कितनी हुई? 93,750, बस कंप्लीट। एग्जाम में पता है क्वेश्चन कैसे आएगा? बोल देगा following are the qualities of a startup, जिसका आपको वैल्यूएशन करना है, ये क्वालिटी के नाम, और इनका क्वालिटी परसेंटेज कंपैरिजन दे देगा जो ये मैंने लिखा। वेट्स क्वेश्चन में देगा नहीं, फिक्स है, वो आप अप्लाई करो, मल्टीप्लाई परसेंट निकालो और वैल्यू ऑफ स्टार्टअप मिल जाएगी। कंप्लीट ये मेथड। नेक्स्ट मेथड देखिए अब आप लोग, इस मेथड में बस फर्स्ट स्टेप में आप ये कैलकुलेट करोगे, सेकेंड स्टेप में वैल्यू ऑफ स्टार्टअप आ जाएगी। नेक्स्ट फर्स्ट शिकागो मेथड, बिल्कुल इजी मेथड है ये, कैश फ्लो बेस्ड मॉडल है। कैश फ्लो बेस्ड मॉडल लगा लो जो कंपनी के लिए लगा रहे थे, बस except expected future cash flow अलग तरीके से कैलकुलेट करोगे। जैसे फर्स्ट शिकागो मेथड क्यों बोला, क्योंकि मैंने बोला ना वेंचर कैपिटलिस्ट स्टार्टअप में पैसा लगाते हैं, स्टार्टअप फाइनेंसिंग चैप्टर में अपन देखेंगे, थियोरेटिकल है। वेंचर कैपिटलिस्ट वो लोग होते हैं जिनका धंधा होता है स्टार्टअप में पैसा लगाना और एक टाइम बाद स्टार्टअप से पैसा निकाल लेना जब स्टार्टअप ग्रो कर जाए रिटर्न के साथ, बस ये काम होता है वेंचर कैपिटलिस्ट का। तो एक वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म थी फर्स्ट शिकागो बैंक करके, उन्होंने ये मेथड डेवलप किया था, तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने नाम रख दिया फर्स्ट शिकागो मेथड। अब इसमें एक्सपेक्टेड फ्यूचर कैश फ्लो कैसे निकालोगे, एग्जाम्पल से समझ लो। आप देखो स्टार्टअप में आप फ्यूचर कैश फ्लो एक फिक्स एस्टिमेट नहीं कर सकते, आप हर साल के 3 कैश फ्लो एस्टिमेट करना। फिर स्टार्टअप में कोई गारंटी नहीं है क्या होगा, तो आप 3 कैश फ्लो एस्टिमेट करो। वर्स्ट सिनेरियो में क्या कैश फ्लो होगा फर्स्ट ईयर में, नॉर्मल सिनेरियो में फर्स्ट ईयर में इस स्टार्टअप से क्या कैश फ्लो होगा और बेस्ट सिनेरियो में इस स्टार्टअप से क्या कैश फ्लो होगा, और तीनों सिनेरियो की प्रोबेबिलिटी। तो प्रोबेबिलिटी वेटेड हर साल का कैश फ्लो पता कर लो। एग्जाम्पल से देखो, एक स्टार्टअप है जिसका worst scenario, normal scenario, best scenario में कैश फ्लो बता रखा है ईयर 1 2 3। तो फर्स्ट ईयर में ये 3 कैश फ्लो हो सकते हैं और तीनों सिनेरियो की प्रोबेबिलिटी दे रखी है। तो सर फर्स्ट सिनेरियो फर्स्ट ईयर के कैश फ्लो की बात करते हैं। फर्स्ट ईयर में टेन थाउजेंड का कैश फ्लो हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू जीरो, फिफ्टीन थाउजेंड की पॉइंट सेवन जीरो और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की पॉइंट वन जीरो। इसके अकॉर्डिंग प्रोबेबिलिटी वेटेड किया तो फर्स्ट ईयर का प्रोबेबिलिटी वेटेड कैश फ्लो आ गया। ऐसे सेकंड ईयर का निकाल लो, ऐसे थर्ड ईयर का, फ्यूचर के कैश फ्लो पता चल गए, डिस्काउंटिंग रेट वही F C F F F C F A के अकॉर्डिंग ले लेना, पीवी कर लेना, वैल्यू आ जाएगी। बस यही मेथड था, कुछ है ही नहीं इस मेथड में, इतना आसान मेथड है। मैंने पहले ही बोला था बहुत आसान है। बस आप हर साल के कैश, हर साल जो भी कैश फ्लो है तीनों सिनेरियो के, उनको प्रोबेबिलिटी वेटेड करके एक single single expected cash flow पता करते जाना बस, और सब कुछ सेम है cash flow based model. Next method venture capital method और लास्ट मेथड है ये स्टार्टअप में वैल्यूएशन करने का। ये मेथड भी वेंचर कैपिटलिस्ट लोग ही जनरली यूज में लेते हैं स्टार्टअप की वैल्यू निकालने के लिए, तो इसका नाम वेंचर कैपिटल मेथड है। दो स्टेप में वर्किंग होगी। देखो वेंचर कैपिटल वाले जो लोग होते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट, ये मेथड भी पूरा कैश फ्लो बेस्ड मॉडल है। वेंचर कैपिटलिस्ट जो लोग होते हैं ना, इनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू होता है, जब ये स्टार्टअप में पैसा लगाते हैं उसी दिन ये डिसाइड कर लेते हैं कि इस स्टार्टअप में से पैसा कब निकालना है वापस, उसे बोलते हैं एग्जिट टाइम। ठीक है, तो ये सोच लेते हैं कि यार पाँच साल बाद वापस पैसा निकाल लेंगे, जो ग्रोथ वगैरह होगी सारा पैसा निकाल लेंगे पाँच साल बाद, पूरी कैलकुलेशन रखते हैं और कितनी रिटर्न चाहिए वो भी इनके दिमाग में चलती है। तो सबसे पहला ये काम करते हैं, एस्टिमेट करते हैं value of startup at the time of exit. इनको जब एग्जिट करना है उस टाइम पे स्टार्टअप की वैल्यू क्या होगी। सपोज पाँच साल बाद एग्जिट करना है तो पाँच साल बाद स्टार्टअप की वैल्यू क्या होगी वो पता कर लो। वो एस्टिमेटेड वैल्यू होगी क्वेश्चन में गिवन डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली भी हो सकती है, बोल दे कि पाँच साल बाद इस स्टार्टअप का ईवी अपॉन इबिड्डा मल्टीपल क्या होगा। इबिड्डा मल्टीपल दे रखा है, इबिड्डा दे देगा पाँच साल बाद का तो ईवी निकाल सकते हो। इबिड्डा मल्टीपल बताया फाइव, इबिड्डा बताया वन लाख फाइव ईयर्स बाद का, तो फाइव ईयर्स बाद इस स्टार्टअप की वैल्यू हो जाएगी फाइव लाख। ये पता कर लिया at the time of exit, estimation लगाते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, एग्जाम में गिवन होगा। सेकंड स्टेप में आप स्टार्टअप की वैल्यू निकालो। सर ये वैल्यू जो आई है तो फिफ्थ ईयर एंड की है और हमें वैल्यू चाहिए जीरो टाइम की, तो सर वो कैसे आएगी, फ्यूचर की वैल्यू का पीवी कर लो। पीवी कैसे करते हैं, रिक्वायर्ड रिटर्न ऑफ इन्वेस्टर। तो इन्वेस्टर यानी वेंचर कैपिटल को कितनी रिटर्न चाहिए वो पहले डिसाइड करते हैं, one time, two time, three time, four time, इस अकॉर्डिंग। तो स्टार्टअप में जनरली ज़्यादा रिटर्न मांगते हैं इन्वेस्टर वेंचर कैपिटलिस्ट, क्योंकि उनमें ग्रोथ पोटेंशियल ज़्यादा होता है। तो रिक्वायर्ड रिटर्न सपोज इनकी फोर्टी परसेंट थी, तो सर फोर्टी परसेंट के अकॉर्डिंग फिफ्थ ईयर का पीवी फैक्टर ले लो, पीवी कर दो, वैल्यू आ गई। फाइव लाख का पीवी फैक्टर लगाया, नाइन्टी थ्री थाउजेंड वैल्यू। कुछ भी नहीं है इस मेथड में, आप एस्टिमेट कर लीजिए वैल्यू ऑफ स्टार्टअप हमारे according at the time of exit क्या होगी। टाइम ऑफ एग्जिट मतलब जब वेंचर कैपिटलिस्ट एग्जिट करना चाहता है, क्वेश्चन में गिवन होगी आपको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो बताया मैंने। सेकंड स्टेप में इन्वेस्टर की रिक्वायर्ड रिटर्न गिवन होगी वेंचर कैपिटलिस्ट की, उससे पीवी कर लेना, इस वैल्यू को स्टार्टअप की वैल्यू आ गई। इसी के साथ ये मेथड भी कंप्लीट। और अब आपको समझ में आ गया होगा सारे कितने ईजी थे और पूरा चैप्टर एकदम आसान चैप्टर अगर सही तरीके से पढ़ो तो। सारे कंसेप्ट रिवाइज करा दिए, नोट्स पढ़ लेना, फ्री में अवेलेबल है सभी के लिए, जिन्होंने क्लास ली उनको तो मिलता ही है, और जो यूट्यूब से देख रहे हैं उन लोगों के लिए फ्री में पूरे नोट्स अवेलेबल करा रखे हैं। वेबसाइट से डाउनलोड कर लिया करो free resources A I R one C A dot com. चाहे नोट्स लेने हो चाहे QUESTION BANK करना हो, वेबसाइट से क्या करो, फालतू इधर उधर से करोगे, कहीं मार्केट से ले आए किसी के पास उठा के, क्योंकि हम कहीं अवेलेबल और नहीं कराते, या कोई ऐसे ही किसी और Telegram Channel से उठा ले, या तो हमारे Telegram Channel या फिर किसी और Telegram Channel से उठा रहे हो तो फिर जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि फिर उसमें आप किसी का भी कुछ भी उठाते हो और वो लोग क्या है कवर पेज चेंज कर देते हैं, अंदर नोट्स QUESTION BANK को कुछ भी सब पुराना चिपकाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स के इशू आते हैं और फिर वो गालियाँ हमको दे के जाते हैं, जबकि गलती उनकी है कि फ्री का उनको माल ऐसे कहीं से यूज़ करना है। फ्री का भी यूज़ करो तो कम से कम ऑथेंटिक सोर्स से यूज़ करो ना आप। AIR1ca.com पे फ्री में रिसोर्सेज में नोट्स डाले हुए हैं, वहाँ से डाउनलोड कर लेना, रेफर करना और फिर QUESTION BANK के सारे क्वेश्चंस गो थ्रू कर लेना, आप लोग आराम से सॉल्व हो जाएंगे। क्लास में मैंने जो क्लास वाले स्टूडेंट है, क्लास वाले सॉल्यूशन जो मैंने आपको सारे डिटेल में सॉल्व कराए थे वो आप साथ में रेफर करना, उनसे आप रिवाइज करोगे तो आपको कोई दिक्कत आएगी नहीं। और जो स्टूडेंट केवल यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप लोग पहले फिर सॉल्यूशन सॉल्व करना मेरे वाले तरीके से जो मैंने नोट्स में दिया है, और फिर सॉल्यूशन QUESTION BANK वाले से मैच करना, क्योंकि QUESTION BANK में तो इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन रहता है। एक बार मैं आपको QUESTION BANK में जो स्पेशल क्वेश्चन है उनमें भी कुछ पॉइंट्स हैं वो बता देता हूँ जहाँ पे आप अटकते हो या गलतियाँ करते हो। देखिए एक ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपको पहले बोला वैल्यू निकालो, नेटवर्थ यानी नेट एसेट वैल्यू से एडजस्ट कर दो आप current value for land and building plus estimated average PAT ले लेना नेक्स्ट फाइव ईयर्स का एसवीएल कंपनी का। तो एसवीएल कंपनी की कैलकुलेशन करनी है ना, तो इस क्वेश्चन में आईसीएल का जो डेटा है ना वो टाइम पास के लिए दे रखा है, एग्जाम में कोई काम का नहीं है, सिर्फ आपको परेशान करने के लिए दे रखा है। तो एसवीएल की नेट एसेट्स यानी टोटल एसेट्स माइनस लाइबिलिटी, एक तरीके से कैपिटल आपको total asset minus total liability यानी share capital plus reserve and surplus चाहिए होता है। तो share capital plus reserve and surplus आप ले लोगे इसका, जो कि आपको दिया हुआ है सेवन एट्टी फाइव, ये आपको दे रखा है सेवन एट्टी फाइव एसवीएल का। इसको आपको एडजस्ट करना है current value of land and building. तो एसवीएल की लैंड एंड बिल्डिंग जो है तीन साल पहले रिवैल्यू हुई थी, तो तीन साल में वैल्यू बढ़ी होगी, तो बताया थर्टीन थर्टी परसेंट पर ईयर बढ़ी है, तो हर साल थर्टी थर्टी परसेंट बढ़ा देना बुक वैल्यू। एसवीएल की लैंड एंड बिल्डिंग की बुक वैल्यू वन नाइन्टी, तीन साल में इफेक्ट क्या आएगा उसके लिए इन्होंने फ्यूचर वैल्यू इंटरेस्ट फैक्टर दे रखा है थर्टी परसेंट के अकॉर्डिंग ये रहा, तो इसको अप्लाई कर देना। तो देखो इसका सॉल्यूशन जो मैंने आपको कराया था उससे ही करा देता हूँ। तो ये तो इन्होंने ले ली, देखो सबसे पहले तो equity share capital plus reserve and surplus, land and building की वैल्यू में कितना इंक्रीज है उसका इफेक्ट देना, क्वेश्चन में बोला वो फॉलो करना पड़ेगा। तो आज के दिन ये लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू हो गई, बुक्स में ये वैल्यू है तो इतना इंक्रीज हुआ। इसके अलावा बोला है कि आपको प्लस करना है estimated average profit for next five years, next five years SVL का क्या प्रॉफिट होने वाला है। तो सर एसवीएल के प्रॉफिट में बताया फिफ्टीन परसेंट पर एनम की ग्रोथ होगी हर साल, और इसका प्रॉफिट दिया हुआ है अभी ढाई सौ। तो नेक्स्ट फाइव ईयर्स का प्रॉफिट पता करो, उसका एवरेज करना। तो नेक्स्ट फाइव ईयर्स का प्रॉफिट यानी हर साल प्रॉफिट फिफ्टीन परसेंट एड से इंक्रीज करके टोटल करते जाना, यानी यहाँ पे आपको एफ वी ए एफ चाहिए, तो फिफ्टीन परसेंट का एफ वी ए एफ गिवन है आपको फाइव पाँच साल का, तो ये अप्लाई कर दो टू फिफ्टी करोड़ का जो एग्जिस्टिंग प्रॉफिट है उस पर, तो ये नेक्स्ट फाइव ईयर्स का टोटल प्रॉफिट। ये नेक्स्ट फाइव ईयर्स का हमें तो एवरेज चाहिए यानी डिवाइड बाई फाइव ईयर्स, ये ऐड करना है, तो बस ये आ गई इसकी आपकी Value of Equity, क्योंकि ये दोनों मेथड, ये आपका इक्विटी का मेथड था तो इक्विटी वैल्यू आ गई। इक्विटी वैल्यू पर शेयर निकाल सकते हो। फिर प्रीमियम पूछा आप मार्केट प्राइस के ऊपर कितना प्रीमियम है, तो आज के दिन जो मार्केट प्राइस गिवन है उससे आप कंपेयर करके प्रीमियम परसेंट बता दो।
नेक्स्ट इस क्वेश्चन में डिविडेंड ग्रोथ फार्मूला से पूछा है, तो इसमें बताया है एस वी एल जो है expected to grow at eighteen percent each year after merger. Merger के बाद इस रेट से ग्रो करेगी तो ये काम में आएगी आपके D one divide by K E minus G के टाइम पे। तो डी जीरो आपको क्वेश्चन में गिवन है एस वी एल का, एस वी एल का D zero one twenty five crore का गिवन है। देखो डी जीरो गिवन है वन ट्वेंटी फाइव करोड़ का, ये टोटल अमाउंट गिवन है, तो आप पर शेयर भी निकाल सकते हो। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड किया तो रुपीज़ टेन आ गया, हमें पर शेयर चाहिए तो पर शेयर मैंने डिवाइडेड निकाल दिया डी जीरो। डी वन चाहिए तो ग्रोथ ऐड करनी है, कौन सी, एक्सपेक्टेड आफ्टर मर्जर एटीन परसेंट वाली, ये आ गया D one growth rate. K E हमें चाहिए तो सी ए पी एम का डेटा नहीं है, तो सेकंड प्रायोरिटी क्या थी, D one divide by current market price into hundred plus G. पर यहाँ पे जो भी ग्रोथ रेट काम में लोगे वो करंट वाली लोगे, तो एस वी एल की करंट ग्रोथ रेट कितनी थी क्वेश्चन में बता रखी है फिफ्टीन परसेंट, तो बस फिफ्टीन परसेंट के according D one current market price, तो ये आ गई के ई। अब बस फॉर्मूला में डाल दो, Value of equity per share मिल जाएगी, वही प्रीमियम आ गया। ठीक है, इसी के साथ ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, देख के बड़ा लगता है, पर आपको क्लास में पूरा नॉर्मल तरीके से अपन ने किया था, कुछ इसमें स्पेशल नहीं है। ये आपका अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड का क्वेश्चन है, तो फर्स्ट पार्ट में तो अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड लगेगा। नॉर्मल वैल्यू ऑफ बिजनेस पूछिए, डेटा ऐसा दे रखा है कि अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड के अलावा कुछ लगा ही नहीं सकता। सेकंड पार्ट में देखो मार्केट प्राइस पर शेयर पूछिए आपसे, तो सर उसी क्वेश्चन का पार्ट है तो अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड लगा दे, ऐसी गलती मत करना। इस पार्ट में देखो पी रेशियो दे रखा है, यानी पी रेशियो मॉडल लगा हुआ है। ठीक है, सेकंड पार्ट में हम पी रेशियो मॉडल लगा रहे थे इसमें, तो ये मैंने बता दिया आपको पॉइंट। अब देखिए जो special cash flow based model के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, इन क्वेश्चन में सारा डेटा दिया हुआ है, कैश फ्लो एस्टिमेट पूरा क्लास में मैंने कराया था, तो वो तो अपन रिवाइज पूरा नहीं करेंगे यहाँ पे, सिर्फ एक स्पेशल पॉइंट बताता हूँ। ये capital expenditure are offset by depreciation वाला क्या बोला गया है, स्टार्टिंग के पीरियड में हाई ग्रोथ है, उसके बाद हाई ग्रोथ का पीरियड कितने टाइम का होता है, चार साल का, उसके बाद ग्रोथ रेट एकदम स्टेबलाइज हो जाएगी, तो यानी फ्यूचर में कोई नई स्पेशल ग्रोथ रेट नहीं होगी। तो जब मैं बोला था कोई स्पेशल ग्रोथ नहीं होती तो आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन ऑफसेट हो जाता है जीरो। तो इस वाले फेज में पता क्या होगा, नेट कैपेक्स जीरो होगा। तो ऐसे क्वेश्चन में आप प्लस डेप्रिसिएशन माइनस कैपेक्स करके करोगे तो स्टार्टिंग के चार साल का तो कैश फ्लो निकालोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, पर जब आप फिफ्थ ईयर ऑनवर्ड्स का कैश फ्लो निकालोगे ना तो उस कैश फ्लो में आप कहीं ना कहीं गड़बड़ कर दोगे, क्योंकि उस कैश फ्लो में आपको कैपेक्स और डेप्रिसिएशन दोनों का अमाउंट सेम करवाना है, क्योंकि बोला हुआ है कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन आपस में ऑफसेट हो जाएंगे तो नेट कैपेक्स जीरो हो जाएगा। तो यानी पिछले सालों में भी आप पता है क्या करो, नेट कैपेक्स ले लो, जीरो टाइम का नेट कैपेक्स कितना है, टू एट्टी माइनस टू हंड्रेड यानी एट्टी करोड़, और एट्टी करोड़ को ग्रो करवाते जाओ तो कैपिटल एक्सपेंडिचर और डेप्रिसिएशन की हमेशा एक साथ ग्रोथ देगा, तो इस रेट से नेट कैपेक्स को ग्रो करवाते जाना। एक बार मैं देखो सॉल्यूशन दिखाता हूँ इसमें अपन ने कैसे किया था। देखिए सबसे पहले डब्ल्यू ए सी सी की जरूरत थी तो वो निकाल ली थी अपन ने। फिर एफ सी एफ एफ के लिए अपने को है ना एक तो increase decrease in working capital चाहिए था, तो क्वेश्चन में लिखा हुआ था आपका कि वर्किंग कैपिटल है रेवेन्यू का 25% होनी चाहिए। तो रेवेन्यू आप फ्यूचर का रेवेन्यू पता कर लो, क्योंकि फ्यूचर की ग्रोथ रेवेन्यू की बता रखी है। तो नेक्स्ट फाइव ईयर का, चार साल का normal period, fifth year onwards आपका परप्यूचुअल हो जाएगा। तो हर साल का आपने रेवेन्यू पता कर लिया, रेवेन्यू आ गया, इसका वर्किंग कैपिटल 25% मेंटेन करनी है, हर साल की वर्किंग कैपिटल पता चल गई। ऐसे क्वेश्चन में देखो वर्किंग कैपिटल का इंक्रीज का अमाउंट नहीं दे रखा, आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, वर्किंग कैपिटल का परसेंटेज दे रखा है, रेवेन्यू का कितना होना चाहिए, इतना मेंटेन करना है। तो increase decrease in working capital निकालना पड़ेगा। तो फर्स्ट ईयर में देखो हंड्रेड रुपीज़ का इंक्रीज किया, सेकेंड ईयर में वन ट्वेंटी का इंक्रीज हुआ, इस तरीके से अपन ने ये निकाला पहले। इसके बाद आ जाइए अब आप एफ सी एफ एफ में, तो हर साल का E B I T less tax no PAT ये सब आ गया। अब नेट केपेक्स, नेट केपेक्स देखिए अपना जीरो टाइम पे बेस ईयर की इन्फॉर्मेशन में नेट केपेक्स कितना था, कैपेक्स माइनस डेप्रिसिएशन 80 करोड़। तो जीरो टाइम का अपन ने नेट केपेक्स देखा 80 करोड़। अब इसमें हर साल ग्रोथ करनी है, नेट केपेक्स में कितनी करनी है, ये रहा ट्वेंटी परसेंट चार साल तक, तो 80 में 20% बढ़ाया इतना 96, फिर 96 में 20% और बढ़ाओ फिर इतना हुआ। कुछ लोगों को लगता है सर केपेक्स बढ़ रहा है तो जितना इंक्रीमेंट वाला अमाउंट है उतना ही लेना चाहिए था ना, 80 से 96 हुआ तो 16। भाई ये बैलेंस शीट का फिक्स असेट का बैलेंस नहीं दे रखा, कैपिटल एक्सपेंडिचर कितना करेंगे वो बता रहा है कि अगले साल हम 20% बढ़ा के करेंगे, तो 80 प्लस 20% यानी 96 करेंगे, इसके अगले साल और 20% बढ़ा के करेंगे, तो मीनिंग समझना पड़ेगा। और लास्ट ईयर में ऑफसेट बोला था तो देखो जीरो कर दिया, ये वर्किंग कैपिटल का एडजस्टमेंट एफ सी एफ एफ आ गया, वैल्यू निकालो, तो ये अपनी वैल्यू हो गई थी, पूरा अपने सॉल्यूशन किया था, ये वैल्यू आ गई थी। तो इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन में एक और स्पेशल पॉइंट है, जो स्टेबल ग्रोथ पीरियड है ना उसके लिए डब्ल्यू ए सी सी अलग निकलेगी और हाई ग्रोथ की अलग निकलेगी। तो स्टेबल ग्रोथ पीरियड के लिए जब परपिचुअल कैश फ्लो का पीवी करोगे, देखना स्टेबल ग्रोथ पीरियड में देखो हमने क्या किया था, इसलिए मैंने ये टेबल आपके लिए बनाई थी। तो फोर्थ ईयर एंड का बैलेंस आएगा क्योंकि फिफ्थ ईयर ऑनवर्ड्स आपको परपिचुअल कैश फ्लो मिलेगा। तो कैश फ्लो कब का है, फिफ्थ ईयर ऑनवर्ड्स, तो फिफ्थ ईयर ऑनवर्ड्स यानी स्टेबल ग्रोथ पीरियड, तो उस टाइम की डिस्काउंटिंग रेट काम में लेना आप, ठीक है। वो वाली अपन ने डब्ल्यू ए सी सी ली, उससे जो वैल्यू आई वो कब की आएगी, फोर्थ ईयर एंड की, यानी यहाँ की टर्मिनल वैल्यू, और इसको जीरो टाइम पे लाना है। अब ये जो वैल्यू आई टर्मिनल वैल्यू वो फोर्थ ईयर एंड की हो गई, तो अब ये जो वैल्यू आई ना टर्मिनल वैल्यू, इसको अब आपको जीरो टाइम पे लाना है। तो अब आप जो हाँ हाई ग्रोथ पीरियड था उसकी डिस्काउंटिंग रेट लेना, हाई ग्रोथ पीरियड वाली डब्ल्यू ए सी सी लेना। इस क्वेश्चन में दो डब्ल्यू ए सी सी है, क्यों लोगे, क्योंकि कैश फ्लो देखना है, कैश फ्लो जब का होता है डिस्काउंटिंग रेट तब की होती है, बस इतना ध्यान रखो। ये मैंने आपको थोड़ा बता दिया है, ध्यान रहे आपको। इसके बाद एक ये क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बस बहुत ईजी है, देखने में बड़ा लगता है। इस क्वेश्चन में फ्यूचर की सेल्स दे दी आपको, फ्यूचर के खर्चे बता दिए, इसके बाद फ्यूचर में बता रखा है डेप्रिसिएशन किस रेट पे लगेगा, तो टेबल बना लो, डेप्रिसिएशन का अमाउंट निकालो, ओपनिंग बैलेंस प्लस हर हर साल आप कैपिटल एक्सपेंडिचर करोगे वो आपको बता रखा है बिगनिंग ऑफ द ईयर, तो डेप्रिसिएशन इस पर भी लगेगा क्योंकि डब्ल्यू डी वी मेथड है, तो हर साल का आप डेप्रिसिएशन निकाल लो। कैपेक्स आपको दे रखा है, वर्किंग कैपिटल बोला हुआ है ट्वेंटी परसेंट ऑफ रेवेन्यू रहेगा, तो हर साल का रेवेन्यू दे रखा है, इसका ट्वेंटी परसेंट आपको वर्किंग कैपिटल मेंटेन करनी है। स्टार्टिंग में वर्किंग कैपिटल कितनी है, करंट एसेट है, लाइबिलिटी वगैरह कुछ है नहीं, तो यही वर्किंग कैपिटल है। तो बस आप increase decrease in working capital निकालोगे, बाकी सारा डेटा दे रखा है आपको। Value of firm, value of firm दे रखी है, Value of Firm आ जाएगी एफ सी एफ एफ से। फिर Value of Equity पूछी है, तो वैल्यू ऑफ डेट लेस कर दो, कैश कुछ है तो ऐड कर दो, तो डेट दे रखा है लेस, कैश कुछ दे नहीं रखा तो बस ये एडजस्ट कर दो। देखो इसका सॉल्यूशन अपन ने इसी तरीके से करा था कुछ, देखना। डब्ल्यू ए सी सी निकाली, फिर अपने को डेप्रिसिएशन चाहिए था, आपको जो जो इन्फॉर्मेशन चाहिए सारी सॉल्व करने के लिए एफ सी एफ एफ वो पहले ही निकाल लो। तो opening balance of fix asset available था, एडिशन कितना किया तो टोटल बैलेंस बिगिनिंग में ये हुआ, इस पर डेप्रिसिएशन ये लगा during the year, closing balance ये अगले साल का ओपनिंग बना था। इस तरीके से मैंने हर साल का डेप्रिसिएशन निकाल लिया था। ऐसे increase decrease in working capital के लिए हर साल का रेवेन्यू, स्टार्टिंग वर्किंग कैपिटल, उसके बाद हर साल ट्वेंटी परसेंट मेंटेन करनी है वर्किंग कैपिटल रेवेन्यू का, तो increase decrease in working capital आ जाएगा। इस क्वेश्चन में डिक्रीज भी आएगा, तो इसके अकॉर्डिंग बस फिर डेटा आप सेल्स में से सारे खर्चे हटा दो, ई बी I T आ गया, इसके बाद टैक्स हटाया नोपेट आ गया। इस क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन केपेक्स अलग अलग कैलकुलेट किया हुआ है, तो आप नेट केपेक्स कर लो चाहो तो, तो वो दोबारा मेहनत करोगे उससे अच्छा प्लस डेप माइनस केपेक्स कर दो, आंसर तो वही आना, कोई फर्क नहीं पड़ना। इंस्टीट्यूट भी ऐसे ही कर लेता है। Decrease increase in working capital का इफेक्ट दिया, पीवी किया, फर्म की वैल्यू आ गई, फर्म की वैल्यू में से डेट हटा दी तो इक्विटी की वैल्यू आ गई। इसमें पूरा कंसेप्ट आपका अप्लाई हो जाता है डिटेल के अंदर। एक ये क्वेश्चन है, इसमें देखो क्या होता है इस क्वेश्चन के अंदर, सबसे बड़ी इस क्वेश्चन में गलती करते हैं स्टूडेंट। इस क्वेश्चन में वैल्यू ऑफ शेयर आपसे पूछी है, तो एक शेयर की वैल्यू निकालनी है आपको, कौन सा मेथड लगाएं सर, डेटा देख के आपको समझ आ जाएगा, कैश फ्लो मॉडल। अब उसमें भी F C F F F C F E में कंफ्यूज होते रहते हैं। मैं कंफ्यूज क्यों ना, डेट रेशियो आपको दे रखा है तो डेट रेशियो यानी आप एफ सी एफ ई लगा लो डायरेक्टली, और आपसे पूछी वैल्यू ऑफ शेयर है, वैल्यू ऑफ कंपनी तो पूछी नहीं, value of share directly F C F E से तो वैल्यू ऑफ शेयर मिलती है। मान लो डेट रेशियो नहीं होता तो एफ सी एफ एफ लगाते और फिर डेट गिवन होती वो एडजस्ट करते, पर डायरेक्टली दे रखा है तो वो। इसके अलावा वैल्यू ऑफ शेयर पूछी है, पूरी इक्विटी की वैल्यू नहीं पूछी, तो आप एफ सी एफ ई है ना, जो free cash flow to equity है वो पर शेयर कैलकुलेट कर लो, तो आपको direct value of equity per share मिल जाएगी। अगर आप free cash flow to equity total लोगे तो Value of Equity टोटल आएगी, divide by number of share करके Value of Equity per share आएगी। तो एक चीज़ ये भी कर सकते हो इस क्वेश्चन में। दूसरा पॉइंट, इस क्वेश्चन में जो सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स अपना अलग ही दिमाग चला के गलती करते हैं वो ये है। यहाँ पे देखो कैपेक्स पर शेयर दे रखा है, डेप्रिसिएशन पर शेयर दे रखा है और वर्किंग कैपिटल पर शेयर दे रखी है आपको। तो कुछ ज़्यादा ज्ञानी है जो सोचते हैं हमने ज्ञान ले लिया तो ज्ञान का गलत एप्लीकेशन करने वाले लोग होते हैं ना, वो यहाँ करते हैं। वो क्या करते हैं सर, एक शेयर पे कितना कैपेक्स कितना वर्किंग कैपिटल का चेंज है वो दे रखा है, तो ये डेट रेशियो की जरूरत ही नहीं है ना, ये डायरेक्टली इक्विटी वालों का कितना हिस्सा है वो दे दिया। अरे भाई ये पर शेयर है, यानी डिवाइड बाय कैपिटल एक्सपेंडिचर का जितना टोटल अमाउंट था उसको divide by number of share कर दिया, क्योंकि आपको पर शेयर निकाल लो डेटा, ये बोलना चाह रहा है हिंट कि पर शेयर ही एफ सी एफ ई ले लो और directly value of equity per share मिल जाएगी। इसका मतलब ये नहीं दे रखा कि share of equity in capital expenditure. English की वर्डिंग्स का मीनिंग सीख लो थोड़ा सा, ठीक है, वर्डिंग्स का इंटरप्रिटेशन निकालना सीख लो, थोड़ा सा वर्ड इधर उधर किया इंटरप्रिटेशन बदल जाता है। तो यह लिखा हुआ है पर शेयर, यानी जो अमाउंट था उसको पर शेयर में कन्वर्ट किया divide by number of share करके। यहाँ ऐसा नहीं लिखा हुआ share of equity in capex, share of equity in change in working capital, ये नहीं लिखा हुआ। यहाँ पर शेयर यानी divide by number of share, तो यानी ये टोटल है, यानी डेट और इक्विटी दोनों का हिस्सा है इसमें, तो multiply by one minus debt ratio जो कि ट्वेंटी सेवन परसेंट है, ये करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने कराया था आपको इसी अकॉर्डिंग।
इसके अलावा वो स्ट्रेटेजी वाला जो मैं क्वेश्चन बोल रहा था कि नई स्ट्रेटेजी कंपनी फॉलो करना चाहती है जिसमें सेल्स ग्रो होगी ट्वेंटी परसेंट पर एनम तीन साल के लिए और fourth year onwards cash flow stabilise हो जाएंगे, फिक्स हो जाएंगे, यानी कोई ग्रोथ नहीं है कैश फ्लो में। फिर net profit ratio, asset turnover ratio और इनकम टैक्स रेट है वो चेंज नहीं होंगी, फ्यूचर में भी वही रहेंगी। ये क्यों बोला? क्योंकि कैपेक्स में क्या चेंज आएगा, वर्किंग कैपिटल में क्या चेंज आएगा, वो इस क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन नहीं है। हर क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन थी वर्किंग कैपिटल इतना मेंटेन हो रही है, तो वो इन डेटा को यूज में लेके आप कैलकुलेट करोगे। डेप्रिसिएशन बोला है नेट फिक्स असेट जो बिगिनिंग में बैलेंस रहेगा उसका टेन परसेंट लगेगी, यानी वही डब्ल्यू डी बी वाला तरीका। कंपनी की रिक्वायर्ड रिटर्न फिफ्टीन परसेंट है, स्ट्रेटेजी की इंक्रीमेंटल वैल्यू निकालो। तो इस क्वेश्चन का देखो अपने सॉल्यूशन किया था। देखिए पहली बात तो इस क्वेश्चन में आपको कहीं पे भी डेट वगैरह नहीं दे रखी, तो डेट नहीं दे रखी तो पैट दिया हुआ है, पैट ही क्या बन जाएगा, नो पैट, और F C F F ही एफ सी एफ ही बन जाएगा। और हमें एफ सी एफ एफ चाहिए क्योंकि वैल्यू ऑफ स्ट्रेटेजी के लिए Value of Firm चाहिए होती है, तो ये बात ध्यान रखना जो मैंने लिखवाई थी। तो पैट नो पैट बन गया, वो मैंने आपको यहाँ पे सॉल्यूशन जो अपने क्लास में किया था उसमें भी मेंशन करा दिया था। अब इस क्वेश्चन में पहले एग्जिस्टिंग रेशियोज निकालो, PBT, PAT, fix asset turnover ratio, current asset turnover ratio. ये मैंने आपको बेसिक्स में सारे रेशियो के फॉर्मूला लिखवाए हुए हैं। क्यों निकाले? क्योंकि फ्यूचर में भी यही कंटिन्यू करेंगे, इसी के बेस पे कैलकुलेशन होगी। तो पैट रेशियो सेवन परसेंट आ गया, तो पता क्या है फ्यूचर के मैं आपको बता रहा सेल्स कितनी ग्रो होगी, तो हर साल की सेल्स मिल जाएगी, उस पर डायरेक्ट पैट रेशियो लगा दोगे तो डायरेक्ट पैट मिल जाएगा, और पैट ही नो पैट है, ये हमें मालूम है इस क्वेश्चन में। सारी चीज़ नोट्स में कवर अगर सही से पढ़ लिया तो आपने, ठीक है। तो वो नो पैट तो मिल गया। आप कैपेक्स चाहिए हमें, डेप्रीशिएशन और आपका increase decrease in working capital. तो उसके लिए पहले फ्यूचर की सेल्स पता कर लेते हैं जो आपके काम में आएगी। तो फ्यूचर की सेल्स मैंने पता कर ली, चार साल नेक्स्ट तीन साल तो ग्रो करेगी, फोर्थ ईयर से स्टेबलाइज हो जाएगी, यानी कोई ग्रोथ नहीं है, वो सेम आ जाएगी सेल्स। इसके बाद हर साल अब फिक्स असेट का क्लोजिंग क्या बैलेंस होगा वो पता कर लो। तो फिक्स असेट का क्लोजिंग बैलेंस कैसे आएगा सर? हर साल का असेट टर्नओवर रेशियो आपको पता चल गया कि ये सेम ही आगे फ्यूचर में काम करेगा। इसका फॉर्मूला होता है टर्नओवर डिवाइड बाय आपका फिक्स असेट, असेट टर्नओवर का फॉर्मूला। तो टू पॉइंट फाइव ये रेशियो आ गया। तो फ्यूचर का टर्नओवर आपको मालूम है हर साल का, तो उस फॉर्मूला में डेटा डालो तो फ्यूचर की फिक्स असेट का क्लोजिंग बैलेंस नहीं मिल जाएगा क्या आपको नेक्स्ट फोर ईयर्स का? तो ये मिल गया। तो स्टार्टिंग में देखना फिक्स असेट का लेजर अकाउंट बनाना, balance BD, opening balance fix asset का गिवन है, गिवन है, क्लोजिंग बैलेंस फर्स्ट ईयर का भी निकाला है, डेप्रीशिएशन सर ओपनिंग बैलेंस पे टेन परसेंट लगा दो तो बचा हुआ क्या है सर? यही तो कैपेक्स है, बैलेंसिंग फिगर, और क्या मानोगे इसे, यही आपका कैपेक्स है। ऐसे second year, third year, fourth year में आप कर लेना, ठीक है। फोर्थ ईयर में कैपेक्स माइनस डेप्रीशिएशन देखोगे ना ऑटोमेटिकली जीरो आएगा क्योंकि कोई ग्रोथ नहीं है। जो मैं आपको लॉजिक बता रहा था वो हर जगह वेरीफाई भी होते चले जाएंगे। ऐसे increase decrease in working capital चाहिए आपको, तो उसके लिए वही करंट असेट टर्नओवर रेशियो लगा लो क्योंकि करंट लाइबिलिटी वगैरह कुछ है नहीं, वही आपका काम में आ जाएगा। तो करंट असेट टर्नओवर रेशियो में आप हर साल का सेल्स का डेटा डाल दोगे तो करंट असेट हर साल की आपको मिल जाएंगी। करंट असेट ही वर्किंग कैपिटल है क्योंकि और कोई डेटा है नहीं आपके पास। तो आपको जीरो टाइम की करंट असेट मालूम है, हर साल की फ्यूचर की पता कर ली तो चेंज इन वर्किंग कैपिटल मिल गया। तो लास्ट देखो फोर्थ ईयर ऑनवर्ड जब स्ट्रेटेजी में कोई ग्रोथ नहीं है तो ये इंक्रीज डिक्रीज ऑटोमेटिकली जीरो हो गया। तो बस अब आपको कुछ करना ही नहीं है इस क्वेश्चन में। एफ सी एफ एफ आ गया, नई फर्म की वैल्यू, हाँ नई स्ट्रेटेजी लगाने के बाद फर्म की वैल्यू क्या हो जाएगी वो पता चल गई। एग्जिस्टिंग वैल्यू ऑफ स्ट्रेटेजी यानी एग्जिस्टिंग नो पैट जो कि पैट के बराबर है, रीजन बताया था, डिवाइड बाय एग्जिस्टिंग आपकी डिस्काउंटिंग रेट फिफ्टीन परसेंट, तो ये आ गई एग्जिस्टिंग वैल्यू, ये नेगेटिव आई यानी स्ट्रेटेजी अच्छी नहीं है। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। ये देखो जो क्वेश्चन मैं स्पेशल बताता है इंस्टीट्यूट करता है, per share earning value of the company. Sir earning value क्या होती है, अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड लगा लो, प्रॉफिट दे रखा है, एक्सपेंसेस दे रखा है, लेस कर दो, बस यही एफएमपी है, फ्यूचर का कोई एडजस्टमेंट नहीं है। एफएमपी आ गया। अब सर हमें क्या चाहिएगा, एफएमपी तो हमें मिल गया, अब हमें चाहिए discounting rate, capitalisation rate, question में गिवन है नहीं है, तो क्या मान लोगे W A C C. W A C C निकालने के लिए सर के ई के ई के डी की सर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है क्वेश्चन में, पर रिस्क फ्री रिटर्न दे रखी है आपको, मार्केट रिटर्न दे रखी है, beta of the company, beta of the company होता है बीटा ऑफ असेट दे रखा है, केडी वगैरह कहीं दे रखी है नहीं, तो W A C C normal formula नहीं, नॉर्मल फार्मूला से नहीं निकल सकती, डब्ल्यू ए सी सी आप इस वाले फार्मूला से निकालोगे। याद आ रहा है, हर चीज़ मैंने नोट्स में लिखवाई है, हर चीज़ बस क्वेश्चन में अप्लाई करो आपको आंसर मिलेगा। तो बस आपको Value of Firm मिल जाएगी, earning value of the company. क्या बोला, per share earning value, sir इस अर्निंग वैल्यू को ही पर शेयर कर दो डायरेक्टली। आप दिमाग लगा लो कुछ कि पर शेयर बोला है तो मैं डेट को एडजस्ट करूँ, कैश एडजस्ट करूँ, Value of Equity निकालूँ, फिर पर शेयर करूँ, तो आपकी बेवकूफ़ी है। इंस्टीट्यूट की जो बेवकूफ़ी है उसके अकॉर्डिंग आपको वही फॉलो करना है, क्योंकि इंस्टीट्यूट की गलती है, आप फिर इसमें बेवकूफ़ी अपनी ओर मत लगाना बस। तो ये वाली चीज़ हो गई अर्निंग वैल्यू पर शेयर। अब आ जाइए आगे, इस क्वेश्चन में और कुछ नहीं है, ये नॉर्मल क्वेश्चन आपका। ये आपका जो सीसीएम अप्रोच था, कंपेरेबल कंपनीज मेथड, चार रेशियो दे रखे दो कंपनीज के, देखो एस के लिमिटेड, ए एस लिमिटेड, तो इनके चारों रेशियोज आपको पता है, चारों रेशियोज का एवरेज क्या, क्योंकि दो कंपनीज हैं, और ये चारों रेशियो आपने अपने डेटा पे एक्स वाई लिमिटेड के इन सारे डेटा पे अप्लाई कर दिया, तो एस के लिमिटेड की चार वैल्यू पता चल गई, चारों वैल्यू का एवरेज किया तो ये फाइनल वैल्यू आ गई। ठीक है, तो क्लास में स्टेप्स वाइज सॉल्यूशन किया था, वही रेफर करना आप, बाकी यहाँ तो मैंने इसे समझा दिया आपको। ये आपका ब्रेकअप वैल्यू अप्रोच सेम उसी तरीके से कुछ है नहीं। इसके अलावा देखो एक क्वेश्चन, अब ये ईवीए वाला, ईवीए वाला एक क्वेश्चन है, इसमें देखना आप, इस क्वेश्चन में एक स्पेशल पॉइंट है। इस क्वेश्चन में आपको केडी दे रखी है, ठीक है, आरएफ दे रखा है, मार्केट रिस्क प्रीमियम यानी आरएफ माइनस आरएफ, सीएपीएम के टाइम पे समझाया हुआ है जिस चैप्टर में सीएपीएम की बात हुई है। असेट बीटा दे रखा है आपको टीएसआर का, beta of asset, sir RF minus RF, RF और बीटा असेट दे दिया, डब्ल्यू ए सी सी यहीं से निकाल लें, नहीं, केडी अवेलेबल है, शॉर्टकट पे मत चले जाना, जब केडी अवेलेबल हो ये नहीं लगेगा। तो सर ये असेट बीटा दिया क्यों है, अब आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। आपकी कंपनी है एस टी आर लिमिटेड, आपको टी एस आर का असेट बीटा दिया, पोर्टफोलियो चैप्टर याद करो, पोर्टफोलियो चैप्टर में मैंने बताया था जब कोई कंपनी अनलिस्टेड हो तो उसको इक्विटी का बीटा कैसे पता करना है, वो सिमिलर कंपनी का असेट बीटा पता करती है, उसके असेट बीटा को अपना मान लेती है, और असेट बीटा की इक्वेशन दी थी beta of equity into weight of equity plus beta of debt into weight of debt. इस इक्वेशन में डाल के आप बीटा ऑफ इक्विटी कैलकुलेट कर लोगे। पोर्टफोलियो चैप्टर का रिवीजन वीडियो सुन लेना, याद नहीं आ रहा हो तो पूरा डिटेल में लॉजिक के साथ बताया था। तो यहाँ पे बीटा ऑफ असेट आपको सिमिलर कंपनी का अवेलेबल है, उसको अपना असेट बीटा मान के अपना इक्विटी बीटा निकालो, अपना इक्विटी बीटा मिल जाएगा तो इससे अपनी केई आएगी, ये आपकी प्री टैक्स इंटरेस्ट रेट है, आफ्टर टैक्स करके केडी मिल जाएगी, डब्ल्यू ए सी से निकालोगे। बस ये पॉइंट एक्स्ट्रा था। ये क्वेश्चन है जो फाइनेंशियल लीवरेज वाला मैंने आपको कराया था, दिखाता हूँ इसका सॉल्यूशन जो था अपना। देखो इंटरेस्ट एक्सपेंस था, अब फाइनेंशियल लीवरेज का फॉर्मूला उसमें डेटा डाला, ईबीआईटी खाली छोड़ दिया, मैथमेटिक इक्वेशन सॉल्व करके निकाल दिया। और मैंने डायरेक्ट भी बताया था आपको, जो मैंने फॉर्मूला बना के दिया इक्वेशन उसी को सॉल्व करके दिया था, तो उससे डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, आपकी मर्जी है। इसके बाद ये स्पेशल क्वेश्चन जिसमें आपको बता रखा है कि पेटेंट है एक जो कि बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है फोर्टी लाख का, तो बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है तो ये एक तो कहाँ इसके एडजस्टमेंट कहाँ होता है सर, आपको ईवीए निकालने का क्वेश्चन है तो हमें नोपैट में कुछ होता है नहीं, इन्वेस्टेड कैपिटल में होता है, बिल्कुल ऐड करते हो, आपने ऐड किया। इसके अलावा एक और जगह होता है W A C C, W A C C के स्टार्टिंग में लिखवाया था, ई की जो वैल्यू लेते हो, ई का जो वेट लेते हो उसके अंदर ई की वैल्यू में equity share capital plus reserve and surplus plus intangible asset जो बुक्स में नहीं है वो भी आपको लेनी होती है, तो ध्यान रखना वहाँ पे भी लोगे। बाकी इस क्वेश्चन में कॉस्ट ऑफ कैपिटल दे रखी है, अगर नहीं होती तो वहाँ पे भी आप लेते, ये ध्यान रखना। ऐसे ही अगला क्वेश्चन उसमें भी सेम उसी तरीके से। अब देखो मैं एक वो पॉइंट जहाँ आप जल्दबाजी में गलती करोगे, कितना भी समझा दूँ मैं नोट्स के टाइम पे, कितना भी आपको बोल दूँ पर मानोगे नहीं आप, तो वो बता रहा हूँ आपको। इस क्वेश्चन में market value of DY limited जो कंपनी उसकी दे रखी है और Market Value Added आपसे पूछा है, तो डीवाई लिमिटेड यानी पूरी कंपनी की मार्केट वैल्यू दे रखी है, मार्केट Value of Firm, तो कौन सा वाला फॉर्मूला लगेगा, market value of firm minus invested capital, MVA निकालने के लिए, तो वही लगाया है इसमें, ठीक है। इसके बाद ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको मार्केट Value of Firm दे रखी है, तो इसमें भी इन्वेस्टेड कैपिटल लेस करके आप MVA निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। इस क्वेश्चन में एक पॉइंट और है और बता देता हूँ, वो भी हाथ के हाथ। इस क्वेश्चन में देखो आपका नॉन कैश वाला एडजस्टमेंट है, बैड डेट का प्रोविजन, तो सर ये एडजस्टमेंट नोपैट में होगा तो आपने नोपैट में ऐड किया। इसके अलावा ये एडजस्टमेंट आपका इन्वेस्टेड कैपिटल में होगा तो वहाँ ऐड किया, कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करते हैं जल्दबाजी में ये एडजस्टमेंट ई की वैल्यू डब्ल्यू ए सी सी के लिए जो वेट ऑफ इक्विटी लेते हैं, डब्ल्यू ए सी सी के लिए, डब्ल्यू ए सी सी के लिए जो वेट ऑफ इक्विटी लेते हैं उसमें ई की वैल्यू में हमें रहता है कि equity share capital reserve and surplus लेना है, इंटेंजिबल एसेट जो बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है वो लेनी है। तो हम जल्दबाजी में क्या सोचते हैं, नॉन कैश एक्सपेंस भी लेना है, क्योंकि क्वेश्चन तो है ईवीए वाला, नॉन कैश एक्सपेंस का एडजस्टमेंट होता है, ये गलती मत कर देना। मैंने बोला जिस चीज़ का वेट जहाँ एडजस्टमेंट आ रहा वहीं लेना। भाई नॉन कैश एक्सपेंस का एडजस्टमेंट यहाँ इसलिए था क्योंकि फर्म ने रजिस्टर करा रखा था एडजस्टमेंट। डब्ल्यू ए सी तो पूरी दुनिया जनरली यूज में लेती है, वहाँ नहीं होता नॉन कैश एडजस्टमेंट। तो डब्ल्यू ए सी सी के लिए तो जो आपकी इन्वेस्ट कैपिटल एम्प्लॉय ई की वैल्यू है वो कितनी रहेगी आपकी, share capital plus reserve and surplus eight hundred, और डेट कितनी रहेगी हंड्रेड, यानी डब्ल्यू ए सी सी के लिए तो टोटल नाइन हंड्रेड ही रहेगी। तो कुछ स्टूडेंट सोचते हैं तो यहाँ तो नाइन हंड्रेड लिया, यहाँ नाइन ट्वेंटी, वो आपके कंसेप्ट सही नहीं है, आपने पढ़ा है वो गलत पढ़ा है आपको, ठीक है, अगर कुछ ज़्यादा ज्ञान दे के पढ़ा है तो।
तो वो आपको सही करना पड़ेगा। इसके अलावा एक लास्ट इस क्वेश्चन में और देखिए, इस क्वेश्चन में क्या है, आपको MVA पूछा है, कहीं पे भी क्वेश्चन में मार्केट वैल्यू ऑफ फर्म नहीं दे रखी है, आप पूरा चेक कर लेना। आपको शेयर की करंट मार्केट प्राइस दे रखी है, क्या है शेयर की करंट मार्केट प्राइस। तो सर इस क्वेश्चन में मार्केट वैल्यू ऑफ फर्म नहीं है, फिर बोलते हैं सर इस क्वेश्चन में तो अलग मेथड से किया, उसमें अलग से, अरे कम से कम क्वेश्चन तो रीड कर लो। हम क्वेश्चन रीड नहीं करना चाहते और ब्लेम कर देते हैं कि गलत मेथड है। यहाँ market price of share given है, तो आप क्या करोगे, मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर्स निकाल सकते हो, फर्म की वैल्यू तो आ ही नहीं सकती अब आपके पास मार्केट वैल्यू, तो मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर ले लो, मार्केट वैल्यू ऑफ शेयर आ जाएगी, 50 का एक शेयर है, टोटल शेयर ये है, माइनस आपको क्या करना है, शेयर होल्डर्स की बुक वैल्यू, शेयर होल्डर्स की बुक वैल्यू यानी share holder fund, equity share capital plus reserve and surplus देना, इन्वेस्टेड कैपिटल लेस मत कर देना। तो इस क्वेश्चन में जो MVA है वो इस तरीके से निकलेगी, मार्केट वैल्यू ऑफ इक्विटी और शेयर होल्डर फंड, ये MVA आएगा। बस ये कुछ स्पेशल पॉइंट थे जो क्वेश्चंस वगैरह में भी थे जो मैंने आपको बता दिए हैं, सारा पूरे कंसेप्ट रिवाइज करा दिए, क्वेश्चंस के स्पेशल पॉइंट जहाँ गलतियाँ कर सकते हो वो भी बता दिया, बाकी सब जनरल था। तो क्वेश्चंस भी आपके ऑलमोस्ट अपन ने रिवाइज कर लिए हैं क्योंकि मेजर चीज़ें यही थी। तो अब आप अच्छे से रिवाइज़ कर लेना, कोई डाउट हो बताना, और जो ऐसा भी वीडियो आपको लगा हो, आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट करके बताना या मुझे फीडबैक शेयर करना, क्योंकि मैं हर बार बोलता हूँ आप बताते हो कि ये अच्छा लगा तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है, आगे मेहनत करने का मन करता है और भी ज़्यादा आप लोगों के लिए। कोई डाउट हो तो इस वीडियो में आप कमेंट में पूछ लेना या मैसेज करके मुझे पूछ लेना, और अच्छा लगे तो अपने जूनियर्स को आप रिकमेंड कर सकते हो, उन्हें शेयर कर सकते हो। तो बस यही चीज़ है। तो आप नोट्स रेफर कर लीजिएगा, QUESTION BANK के क्वेश्चन देख लेना, जो क्लास वाले स्टूडेंट्स हैं वो क्लास सॉल्यूशन से रेफर करके रिवाइज करना, जो यूट्यूब वाले हैं आप लोग खुद से सॉल्व करना, फिर QUESTION BANK से अपना आंसर मैच करना। बस एक पॉइंट बताता हूँ, यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स अब इसमें ये कमेंट करने मत बैठना है, मुझे ये मैसेज मत करना, इसे क्लास वाले सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा दीजिए, वो मैं क्लास में ही लिखवाता हूँ, वो कोई अलग से अवेलेबल होते ही भी नहीं है और हो भी नहीं पाते। वो आपने अगर क्लास ले रखी है तो आप क्लास में लिख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, तो उसके लिए आप प्लीज़ मैसेज मत करना, पहले ही मना कर रहा हूँ, कोई मतलब नहीं निकलेगा उसके लिए आप मैसेज करोगे तो, ठीक है, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।